नवस्का दोस्तों तो चलिए हम लोग बात कर रहे थे NCEIT बुक्स के बारे तो याद रखिए अगर आप सिविल सर्विस या किसी स्टेट PCS की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए NCEIT बहुत जरूरी है ठीक फिर कह सकते हैं कि अगर यह स्टेट PCS हो सकता है निकल जाए बना NCEIT बढ़े लेकिन सिविल सर्विस इसमें कोई समझाता ना करें पहले ही पढ़ लें ठीक तो आपके लिए बहुत बेटर दी रहेगा तो कक्छा चटवी की हम लोग सभी बुक्स देख चुके हैं कक्छा साथ बी की और कक्छा आटवी की हम लोग तीन बुक्स देख चुक का एक के बारे में फिर कक्छा चटवी की दूसरी NCEIT की बुक्स थी आपका हमारा दीत के नाम से हमारा दीत भष्ट के नाम से जो आपकी बुक्स है उसे तीसरी कक्छा चटवी की बुक्स थी आपकी पित्वी हमारा आवाज कक्छा चटवी की चौत्री ती आपकी बिक्द्ध के लिए चारी गोक्स पड़ना है आपको कक्छा चटवी की फिर पहुंचेते हम लोग कक्छा साथ भी में to कप्छा साथ भी में अब हैं आपके 4 वुक्स हमारे लिए जरूरी कौन-कौन से सामाजिक एवं राजनितिक जीवन बाग्व तो हमारा तीत दो हमारा पढ़्यावन और विध्यान ए चार वुक्स आपकी कक्चा 7 विधी होगे कक्छा आठीवी की बात करें तो हम लोग इसमें भी हमें चारी इबुक्स पढ़नी है पहले थी आपकी सामाजी केवं विराजनितिक जीवन भागतीन दूसरी थी हमारा अतीप भागतीन तीसरी थी संसारन और विकास और यह बुक है आपकी जो हम पढ़ने जा रहे हैं यह पिग्यान यह लाष्ट बुक है आपकी कक्छा आठीवी की इसके बाद हम लोग कक्छनवी की बुक्स में बात करेंगी कक्छनवी की बुकों के बारे में बात करेंगी याद रखिए आपकी जो भी बूक्स होती हैं उनके चेप्टर वाई चेप्टर हम लोग खतम कर रहे हैं वह सभी NCERT पून कबरेज के नाम से बिलेज्ट सूची बनी हुए उसी में चले रहे थे हैं आपके सभी लेक्चर ठील तो चलते हैं हम लोग इसमें देखते हैं कि आखिर पढ़ना क्या है विग्ञान करचा आठवी की विग्ञान इसमें हमें बिसे सूची देख लिए थे हैं आखिर प लेकर पढ़िए ति आपको बहुतर समझ में आएगा और आप लोगों ने अक्सर देखा हुआ कि जब सरल सब्दों में किताबे हो या सरल सब्दों तो हमारा पढ़ाई सी मन ऊबने लगता है तो आपको बड़े धहर लगकर पढ़ना है और पढ़कर निकल जाना है आपके कॉंसेप्ट के लिए हो जाएंगे जो आपको जरूरी है वह 100% के लिए हो जाएंगे अगर आप लोग बड़े धहर के साथ और मन लगा कर पढ़ते हैं तो पहले हम लोग इसके बिसह सूची में देखिए बते हैं बिक्यान की बिसह सूची तो इसमें पड़ेंगे हम लोग पहला अध्याय होगा आपका फसल उत्तपाधन एवं परबंद्धन दूसरे अध्याय में बात करेंगे हम लोग सूक्षमजीव मित एवं सत्तरूफ तीसरा अध्याय होगा हमारा संसलेसिक, संसलेसिक रेसे और पिलाश्टिक अध्याय चार में हम लोग बात करेंगे पदार्थ, दातु और अधातु के बारे में अध्याय पांच में बात करेंगे कोईला और पैटॉलियम अध्याय चडवे में बात करेंगे दहिन और ज्वाला अध्याय साथ में बात करेंगे पौधे एवं जन्तूं का सरचन अध्याय आठ में बात करेंगे हम लोग कोईली का सरचन एवं पिकार अध्याय नौ में बात करेंगे जन्तूं में जनन जनन के अध्याय दस में बात करेंगे किसोरा वस्ता की ओर अध्याय ग्यारे में बात करेंगे बल तफंद्याप की बारे में अध्याय बारे में देखेंगे गहर संड अध्याय तिरे में दोनी की बारे में जानेगे अध्याय 14 में विद्धुधारा की रसायनिक प्रभाव के बारे में जानेगे अध्याय 15 में कुछ प्राक्तिक परिगणनाओं के बारे में जानेगे अध्याय 16 में हम लोग परिकास के बारे में जानेगे अध्याय 17 में तारे एवं सौर परिवार के बारे में जानेगे और अध्याय 18 में वायू और जलका पिदूसन देखेंगे कुछ परिवासित सब्दा बली होगी विग्यान से संभले उन्हें भी देखेंगे तो यह आपके अठारे जेक्रण होगी कितने अठारे तो यहने हम लोग करम भाई करम देखेंगे यहां आपके लिए मौलिक कर्तब दिये गए हैं यहने हम बारत का समिधान बाग चार में न का समाधान हो जाएगा उसकी लेकिन हम क्या करते हैं कहीं मूल करतब पढ़ते हैं तो मूल अधिकार चोड़ देते हैं मूल अधिकार पढ़ते हैं मूल करतब चोड़ देते हैं अगर इन दोनों को समझ में आ गया इन दोनों के बारे में आप क्यान गए तो आप एक मानव क करतब friendly प्रब्द कानरी का हुआ करतब का मतलब इस तरह से ले लिघे जैसे आपके माबाप ने आपको 18 साल तक से वा की 14-15 साफ जट तक सेवा की अब आपका करतब कबंता है आपका भी दुखर तब बनता है कि जब बोड़ाप आए तो उनकी सेवा करे या माबाब का मतलब यह मतल लिजे कि जिसने जनम दे दिया उसी देखो इस टाइम में हकीगत साथ किसी को बुरा लगे कि लोग लिकन हकीगत यही है कि जनम देना कोई बड़ी बात हकीगत है पालन पोसन करना समझ रहे कि उन्हें अच्छी सिक्षा देना अच्छी जिन्दगी देना क्योंकि आप भी देख रहे कि गाउं में दददस बच्चे पैदा कर देते हैं जो नहीं देते हैं सिक्षा बहुसी गरीवी में गुट-गुट कर मर जाती है तो आप के लिए भगवान से बढ़कर वो इंसान है जो आपकी जिन्दगी बतले और आपकी पढ़ाई लिखाई जो भी है आपको नहीं उचाहियां दे तो उससे बड़े बढ़ा आपके लिए कोई नहीं हो सकता है परिचाहिए उससे आपका खूंड करिस्ता हो या ना हो मेरा मानना देखिए वाई अब आप अपने साथे कर सकते हैं क्योंकि जन्म देना बहुत नॉर्मल बात है लेकिन पालन पोशन करना बहुत बढ़ी बात हो जाती है क्योंकि जन्म तो हर कोई दे देता है देखते तो आप लोग इतना तो समझदार है आप लोग जा सकते हैं मूल करतब की बात करें तो समिधान का पालन करें और उसके आधरसों संस्थाओं राष्टदर राष्टगान का आधर करें सुदंता के लिए हमारे राष्टी आंद्वलन को फेरित करने बाले उच आधरसों को हिदय में सजुगर रखें और उनका पालन करें भारत की संप्रभूता एक्ता और अकंड़ता की रक्षा करें उसे अच्छन बनाये रखें देश की रक्षा करें और आहान किये जाने पर विद्राष्ट की सेवा करें बारत के सभी लोगों में समरष्टा और समान भातित्त की बाहरना का निर्मार करें और धरम भासा और प्यदेश या बरग परादारित सभीत भिद्भारों भिद्भावों से परे हों ऐसी पिथाओं का त्याग करें जो महिलाओं के सम्मान की विरुद्धों हमारी सामासिक संस्कती की गौरबसाली परंपरागमत समझें उनका परी रख्चन करें पराक्तिक पर्यावन की जिसके इंतकत बन, जील, नदी और बनने जीव हैं इनकी रख्चा करें और उसका संबल्धन करें तथम पराणी मात के पिती दया बाव रखें बिज्ञानिक दिरुष्टी कौर और मानावार और ज्ञान पर जन तथा सुधार की बावना का विकास करें आगे आपका सारुजनेक संपत्ती को सुरक्षित रखें और हिंसा से दूर हैं बैक्तिगत और सामविक गतिविदियों के सभी चित्रों में पुतकरश की और बढ़ने का सतत प्रयास करें जिसे राष्ट नेंतर बढ़ते हुए प्रयतन और अलब्दी की नहीं उचाहियों को छूर दके यदि माता पिता यह संरक्षन है छे वर्ष से चौदे वर्ष तक की आयुवाले अपने एथा इस्तिती बालक या पिती बाल को सिख्चा की आउसर पिदान करें तो याद रखे यह मूल करतब आपके कप जोड़ें गया है उननीस सो चैंतर में 42 भी संविदान संसोधन द्वार पर यह आपका लाख्ट जो करतब यह कर जोड़ा गया था दोजार दो में 86 भी संविदान संसोधन द्वार 11 अगर कभी आपका मैंस राइटिंग में यह आपको याद नहीं है तो आप करम भूल कर भी ना लिखें ठीक है उने टेक्स्ट लगाकर लिख सकते है ठीक है अगर आपको पिलियर याद है तो आप लोग उसे करम डालकर लिख सकते हैं तो चली आगे से हम लोग कक्छा आटवी का विज्ञान का पहला बंद्यार हम लोग के बारे में बात करेंगे तो चली हम लोग बात कर रहे थे LCRT कक्छा आटवी की विज्ञान के बारे में तो आज हम लोग फर्ष्ट चेप्टर देखते हैं फसल उत्पादन इबं प्रवंदन इससे पहले हम लोग क्या-क्या पढ़ना है कच्छाटवी की विज्ञान के बारे में उसे देख चुके थे तो यह आपका फसल उत्पादन इबं प्रवंदन बार-बार में यह की सब्द नहीं है बड़े अच्छे से पढ़ना है दहर रख कर ठीक है गिरिसमा और कास में पहली इवंबू जो अपने चाचा की गए उसने चाचा ये उसका चाचा एक किसाने एक दिन उन्होंने खेत में कुछ औजार देखे जैसे की खुरपी दराची बैलचा हल देखिए कितना अच्छी कहानी के रूप देकर आपको समझाया जाता है फिर भी आप समझ में में दिख आप पढ़ चुके हैं कि सभी सजीवों को बोजन की आपसदक्ता होती है पौदे अपना बोजन स्वयम बना सकते हैं क्या आपको याद है कि हर पौदे अपना बोजन किस पेकास संसल सभी प्रापिक्रमों ने सिसित करते हैं मनुष्च सरसाइद सभी जन्तू बोजन बनाने में आ अ समर्द है तो जन्तूं के बोजन का सरोध क्या है परन्तु हम भोजन गिरहन ही क्यों करते हैं। आप जानते हैं यह हैं कि सजी भोजन से प्राप्त उज्या का उप्यों विविन्य जैविक पिक्रमों जैसे बाचन, सौसन एवन उस्ताजन के संपादन में करते हैं। हम अपना भोजन पौधों अत्वा जनतुओं या दोनों से प्राप्त करते हैं। एक विसाल जन संख्या को भोजन प्यदान करने के लिए इसका नेमेत उत्पादन, उचित प्रवंद, उबितरन आवस्त है। बात करते हैं किर्शी पद्दितियां। लगभग 10,000 इसापूर तक मनुस्व गुमन्तू थे। यानि कि वे एक जगए से दूसरे जगए गुमते रहते थे। इस्थाई जीवन या पन उनका नहीं तक। वे एक इस्तान से दूसरे इस्तान तक भोजन एवं आवास की कोज में समू में विजरन कलते रहते थे। बे कच्छे फल और सब्जियां खाते थे और उन्होंने भोजन के लिए जंतूं का सिकार करना प्यारम किया। कलांतर में केती कर चावल गयमों एवं अन्य खाद फसलों को उत्वादिक कर सके। इस पिकार किर्शी का प्यारम हुआ। जब एक ही किस्म के पौधों पौधी किसी इस्थान पर बड़े फिर्माने पर उगाया जाते हैं तो उसे फसल कहते हैं। क्या कहते हैं। फसल कहते हैं। उधारन के लिए आप गयमों की फसल का अर्थ है कि खेत में उगाया जाने वाले सभी पौधी गयमों की है। आप जानते हैं कि फसलें विविट पिकार की होती हैं जैसे कि अन्न, सब्जियां एवं फल जिस मौसम में यह पौदी उगाए जाते हैं उसके आधार पर हम फसलों का वर्गिकान कर सकते हैं बारत एक विशाल देश है जहां ताप आती था और बरसा जैसी जलवाई भी परिस्तितियां एक चित से दूसरे छेत को में फिर्णा अता देश के विमिन भागों में विवित पिकार की फसलें हुगाए जाती हैं इस विवित ता कि बाद जूद मौटे तोर पर फसलों को दो भागों में या दो बारगों में बाटा जा सकता है बेज पेकार है पहला है आपका खरीब फसल और दूसरा रवी खरीब फसल की बात करें तो वह है फसल जिने बरसा रितू में बोया जाता है कब बोया जाता है खरीब फसल को बरसा रितू में और खरीब फसल कहलाती है भा ऐत्यादी खरी फसल ये आपका पूंच लेता है याद रखे प्रेलम्स मे की उंच लेनता है ये खरी फसल एक गार्वी फसल है किरम से लगाने के लिए के उधारने इसके आलावक कई स्थानों पर आपकी दाले और सब्जियां ग्रेस में उगाई जाती हैं अधिकारिक फसल पद्धितीना फसल होगाने के लिए किसान को अनेक क्रिया कलाब सामिग भवधीमे करने पड़ते हैं आप देखेंगे कि वह यह क्रिया कलाब उस पिकार के हैं जिनका प्रियोग माली अथवा आप सजाव़्टी पोदे उगाने के लिए करते हैं एक्रियाकलाब अत्वा कारिक्रसी पद्धितियां जो भांगी दिए गए जैसे मिट्टियों तयार करना प्रयापका बुआई खाद देवं और वक्त देना से चाई खरपदबाल से सुरक्षां कटाई बंडारण खेती किसाननी करना इतना आसान भी नहीं होता है देख ली दिया कितनी मेहनत होती है प्रयापका बात करते हैं मिट्टी त्यार करना फसलोगाने का प्रयापका बात करते हैं मिट्टी त्यार करना पिथम चर्ण है फसलोगाने का मिट्टी को पलगना तथा इसे पोला बनाना क किर्सी का अतिंत मत्वून कारिए इससे जड़े भूमी में गहराई तक जा सकती हैं पोली मिट्टी में गहराई में तसें जड़ी भी सर्वता से सुसन कर सकती है पोली मिट्टी किस पेकार पोदों की जड़ों को सर्वता से सुसन करने में सहाय खुत है आपने दूब देखा क्रिस्टी करने से बोने से पहले उसकी जुदाई की जाती है पोली मिट्टी में रहने वाले केंचुओं और सोक्षन जीवों की बिद्धी करने में भी सायब करती हैं यह जीव किसानों के मित्थ हैं क्योंकि यह मिट्टी को और फलट कर पोला करते हैं तता हीूमस बनाते हैं परन्तु मिर्टी को पलटना और पूला करना क्यों आवस्सक है? याद रखिए केंचुए को क्या कहते हैं? किसान का मिर्ट आप पिछली कक्छाओं में पढ़ चुके हैं कि मिर्टी में खने जलबाई तथा कुछ सजीब होते हैं इसके अतरिक मिर्ट पौदे एवं जन्तु भी मिर्टी में पाये जाने वाले जीवों द्वारा अबगटित होते हैं इस पिक्रम में मिर्ट जीवों में पाये जाने वाले पोशक मिर्टी में निरख निर्युक्त होते हैं ये पौसक पौद्रेस द्वाना आसी सित कीए जाते हिं क्योंकि उपने परत के कुछ सेंटी मीट्र की मिट्छी इपौदे की विद्धी में साहिक है इसे उलटने पलटने को पोला करने से पोसक पदात ऊपर आ जाते हैं और बहुत ही इन पोसक पदातों का फिर कल सकते हैं अता हमिट्टी को उलटना पलटना एवं पोला करना फसल उगाने के लिए अधिन्त मत्रों हैं मिट्टि को उलतने इबँ को ओला करने कि फिक्रिया को při क्या कहते है जुताई इसे हल चलाकर कर सकते हैं हल मिट्ट लखडी असवा लोगें के बने होतों कि यर्दी मिट्टी है तो जुताई से पहले इसे पानी देने की आवस्थता भी पड़ सकती है जोते हुए खेत में मिट्टी के बड़े-बड़े डेले भी हो सकते हैं एन्हें एक पाटल की साहता से तोड़ना आवस्चे बुआई और चेचाई के लिए खेत को समतल करना आवस्चे यह कार पाटल द्वारा किया जाता है कभी-कभी जुताई से पहले खाद दी जाती हैं इससे जुताई के समय खाद मिट्टी में भली बाती मिल जाती है बुआई से पहले खेत में पानी दिया जाता है अगर आप लोग गिरामीर चेत से हैं आपका परिवेश पालन पूर्शन ऐसी जगह हुए है जहां घीती किर्स्तानी अच्छे से की जाती है तो वैसे आप लोग इन सभी चेप्टरों को बहुत अच्छे से समझ रहे हों इस चेप्टर को आप बहुत अच्छे से समझ अच्छी उपद के लिए बुवाई से पहले मिट्टी को भुरुबुरा करना आवस सके यह कार अणिक वजारों से किया जाता है हल खुदाली एवं कल्टी विटर विटर इस कार में उप्यव के लिए प्रमुक वजारों देखिए यह है आपका वैसे तो आप बंद हो गया अगर अबी वी उप्यों गोते हैं तो बताएं आपका च्छित कौन सा है मैं भी तो जानू जोत यह आपका हल हाल हो गया हल सेट हल प्राचीन काल से हलका उप्यों जुताई खाद और वरक मिलाने खरदवर्द बार निकालने एवं मिट्टी खुरचने के लिए किया जाता रहा है यह ओजा लकडी का बना होता है जिसे बैलों की जोड़ी हत्वा अन पसुआं जिसे गोड़े ओंट की साहता से खीचा जा इसमें लोहे की मजबूत तिकोनी बत्ती होती है जिसे फाल कहते हैं हल का मुख भाक लंबी लकडी का बना होता है जिसे हल सेट कहते हैं इसके एक सिरे पर हेंडल होता है दूसरे सिरा जोद के डंडे से जुड़ा होता है जिसे बैलों की गरदन के उपर रखा जाता है एक लोडी वैल एवं एक आदमी इसे सलता से चला सकता है। आजकल लोहे के हल तेजी से तेजी लकडी के हलकी जगहें ले रहे हैं। कुदाली यही एक सरल लोग जा रहे हैं जिसका उपयोग खर पदबाय निकालने एवं मिट्टी को पोला करने के लिए किया जाता है। इसमें लकडी अत्वा लोहे की छड होती है। जिसके एक सरे पर लोहे की चौडी वुडी बिलेड लगी होती है। जो बिलेड की तरह काल करती है। इसका दूसरा सरा पसूओं के द्वारा खींचा जाता है। पुदाली यह है आपकी। देख लेड़े। पर आपका कल्टिवेटर। आजकर जुताई ट्रेक्टर द्वारा संचाले कल्टिवेटर से की जाती है। कल्टिवेटर के उप्योग से सरम एवं समय दोनों की बचत होती है। आपके छित में इसे क्या बोते हैं। मेरे चित में कंटी मीटर बोते हैं। क्या बोते हैं कंटी मीटर। आपने चित कभी बताईए। बुवाई। बुवाई फसल उत्पादन का सबसे मत्कूं चरन है। बोने से पहले अच्छी गुडवत्ता बाले साफ एवं सवस्त बीजों का चैन किया जाता है। किसान अधिक उपत देने वाले बीजों को पिराक्त मिक्ता देता है। बात करते हैं बीजों का चैन के बाले। एक दिन मैंने अपनी मा को देखा कि मा चैने की बीज एक बरतन में रखकर उसमें कुछ पानी डाल रही है। कुछ मनिट पश्चा कुछ बीज पानी के ऊपर तेने लगे। मुझे आश्च्या हुआ कि कुछ बीज पानी के उपर क्यूं तहने लगे एक बीकर लेकर इसे पानी से यादा बरी है इसमें एक मुट्टी गयम के दाने डालकर बली माती हिलाई है को समय पितिक चलिए क्या कुछ बीज जल के उपर तहने लगते हैं जो बीज पानी में गर में आती है तो जिसमें वो घुन लग जाता है कीडे खा लेते हैं उसे अंदर से तो पानी के उपर आ जाता है तो घर में जो भी इसे दोते हैं मतलब तो उसे उपर वाले हिस्ते को फेक देते हैं और अगर आप लोग उसकी गुवाई भी करें तो कोई उससे बीज उत्पंज नहीं होगा पौदा होगेगा नहीं क्योंकि वो खराव हो चुकर जो नीचे बैठ जाता है वही अस्वर आपका बीज होता है अच्छे और सुस्त बीजों को छती गरस्त बीजों से अलग करने की यह एक अच्छी भी दिए बुआई से पहले बीज बोने के ओजारों के पारी में जानना हावस सकते परमपरागत ओजार परमपरागत रूप से बीजों की बुआई में इस्तिमाल किया जाने वाला और कीप के आकार का होता है बीजों के कीप के अंदर डालने पर यह दो या तीन नुकी ले सरे वाले पाइकों से गुजरते हैं यह सरे मिटी को भीद कर पीच को इस्था पर साल देते हैं बुआई होती है पहले होती थी मेरे तरफ लेकिन आप ज्यादा मैंने ने देखी तो आप बताईए दूसरी आपकी सीट डेल क्या है सीट डेल सीट डेल आज कल बुआई के लिए टेक्टर द्वारा संचाले सीट डेल का उपयो होता है इसके द्वारा बीजों में समान द्वारा धग जाए इससे बीजों की कुपक्चियों द्वारा खाये जाने से रोका जा सकता है सीट डेल द्वारा गवाई करने करने से समय एवं स्रम दोनों की बचत होती है दान जैसे कुछ पौदों की बीजों को पहले पौद साला में उगा जाते है। होता है अधिक गनेपन को रोखने के लिए कुछ पौदों को निकाल कर हटा दिया जाता है बात करते हैं फिर है आपका अंगला चल्ण खाद देवं और वरक मिलाना बेपदाट जिनने मिट्टी में पोसक इस तर बनाय रखने के लिए मिलाया जाता है उन्हें खाद एवं और वरक कहते हैं मिट्टी फसल को खनेज पदात पिदान करते हैं या पोसक पौदों की बिद्धी के लिए आवस सकें कुछ छित्रों में किसान खेतों में एक के बाद दूसरी फसल उगाता रहता है खेत कभी भी खाली नहीं चोड़े जाते हैं कर उतना कीजिए कि पोसकों का क्या होता है फसलों के लगाताल लगाने से मिट्टी में कुछ पोसकों की कमी हो जाती है इस च्छती को बूरा करने ही तो किसान खेतों में खाद देते हैं या पिक्रम खाद देना कहलाता है आपरयाप्त खाद देने से पौधिक कमजोर हो जाते हैं खाद एक कार्वनिक जयविट पदार है जो कि पौधों या जन्तु अपसिश्टों से प्राप्त होते हैं किसान पादप एक जन्तु अपसिश्ट को एक गट्डे में डालते हैं तथा इसका अफगटन होने के लिए खुले में छोड़ देते हैं अफगटन कुछ सूख्ट जीगों द्वारां होता है अफगटित पदार खाद की रूम में उप्रयों किया जाता है आपकछा चटवी में बर्मी कंपोश्टिंग अथवा क्याच्वए द्वारां खाद तेजार करने की पेसा में और लेडी पढ़ चुके हैं किरिया कलाप एक याद रखिए किरिया कलापों को आपको पढ़कर निकल जाना है समझकर ठीक है करके करने इन्हें कहीं पैक्टिकल करके मत बैट जाना मालू चलागी दोख से चार साल इसी में बीद गए आपके पूंग अधवा चने की बीद लेकर उन्हें अंकुरित कीजिए इन में से एक एक ही आकार वाले तीन नवोद विद चांट लिए अब तीन गिलास अधवा ऐसे ही पात लिए इन पर A, B, C निसान लगाई गिलास A में थोड़ी सी मिट्टी लेकर इसमें थोड़ी सी गोबल डाल कर सुरक्षित स्थान पर रखीजिए पिदी दिन पांगनी देते रहेए सास से दस दिनों बाद उनकी विद्धी को नोट कीजिए देखे क्या तीनों गिलासों के पौधों में बिद्धी की गती एक समान है किस गिलास में पौधे की बिद्धी पेतर है किस गिलास के पौधों में बिद्धी सबसे अधिक है और वरक रसाइन रसाइन एक पदाते है जो विशेश पोस्टरकों से सम्वरद्ध होते है बेखाज से कैसे बेनने और वरक का उत्वादन फैक्टरियों में किया जाता है और वरक के कुछ हुदारन यूरिया, अमोनिया, सल्पेट, सुपरसल, फासफेट, पोटास, एनपीके यानि की नाइट्रोजन, फासपूरत, पोटेसियम है इनके उपयोग से क्रिसानों को गयों, धान, मक्का, जैसी फसलों को अच्छी उपच प्राप्त करने में साहयता मित्ती है, परन्तु और वरकों को कि अत्यदिक उपयोग से मिट्टी की उरवरता में कमी आई या जल पिदू सड़ का भी रोत बन गए, अत्या मिट्टी की उरवरता बनाय रखने के लिए में, और वरकों के इस्थान पर जैविक खात का उपयोग करना चाहिए अत्वाद दो फसलों के बीच में खेत कूकुश समय के लिए बिना कुछ होगाए छोड़ देना चाहिए थाप के उपयोग से मिट्टी के गठन एवं जल और सोरसन चमता में भी बिद्धी होती है इससे मिट्टी में सभी पोस्कों की पिती पूर्टी हो जाती है मिट्टी में पोस्कों की पिती पूर्टी का अन्य तरीका फसल चक्रा है यह एक फसल के बाद खेत में दूसरे किस्म की फसल एकांतर क्रम में हुगा सकता है पहले उत्तर भारत में किसान फलीदार चारा एक रितू में उगाते थे गया हूँ दूसरी रितू में इसके मिट्टी में नाइट्रोजन का फुरन फूरता रहता था किसानों को इस पद्दिती को अपनाने के लिए पुरोसायत किया गया पिछली कप्छाओं में आप राईयों के बेक्टिरिया के फिसाय में पढ़ चुके हैं यह फली दाल लेगी मीनस पुदी की जड़ों की गलती काओं में पाई जाते हैं और वाई मन्डी लिए नाइट्रोजन का इस थरी तरन करते हैं और चलते हैं हम लोग आंगे पढ़ते हैं औरवन एवन खाद में अन्तर क्या है जो ज़य गोबर वैं पॉद्ध हों के आउसे इसके बटार्ण से प्राथ होता है औरवरक का उत्पादन फेक्टरियों में होता है खाद केतों में मनाई जा सकती है औरवरक से मिट्टी को हिमस प्राप नहीं होती है खाद से मिट्टी को हिमस पिच्चोर मात्रा में प्राथ होती है औरवरक में पादक पोसक जैसे कि नाइट्रियन फासपोरस पोटेसियम पुचुरता में होती है, खाद में पादक पोसक तुलाजमक रूप से कम होती है, खाद के लाप देखते हैं, जैविक खाद और वरग की अपिक्छा अधिक अच्छी मानी जाती है, इसके प्रमों मुक कारण इसमें मिट्टी की जल्दारण चमता में बिद्धी ह होती है, इससे मिट्टी भर बुर्गरी एवं सरंद हो जाती है, जिसके कारण गयस बिद्वे सर्दा से होता है, इससे मिट्ध जीवाणों की संक्या बिद्धी हो जाती है, इस जैविक खाद से मिट्टी का गटन सुधर जाता है, जल्में क्या हो जाता है सुधेर जाता है अब बात करते हैं सचाही जीवित रहने के लिए प्पिते को जल की आवस्यता होती है gemacht पौदे की विद्धी यहें परिवार्धन के लिए जल का विसे इसमथ द्यश्थ है कि पौदे की से जड़ों 3 दौर जल्का अवस्यता कुदे है कि जिसके साथ खनीजों और उर्वरकों का भी आवसुषन होता है पौदों में लगवग 90 पिती सा जल होता है जल आवस सके क्योंकि बीजों का अंकरण सुस्क पिष्टिती में नहीं हो सकता है जल में घुले हुए पोसक का इस्थान अंतन पौदी के पितिक भाग में होता है या फसल की पाले एवं गरम हवा से रख्चा करता है स्वस्त फसल ही बिद्धी के लिए मिट्टी की नमी को बनाए रखने के खेद में नेमित रूप से जल देना आवस सके निश्चित अंतराल पर खेद में जल देना सिचाई कहलाता है सिचाई का समय एवं बारंबारता फसलों मिट्टी एवं रितू में मिन होता है गरमी में पानी देने की बारंबारता अपेक चक्रित अधित होती है ऐसा क्यों क्या यह मिट्टी एवं पत्तियों से जल्वास्त्वन की दरह देख होने से होता है जिए हाँ सचाई के स्रोथ कुए जल्कूप तालाब जी नदियां बांग नहर इत्यादी जल्के स्रोफ अलग खित में अलग अलग पिकाल से होती हैं जो सुग्दा आपके अप इस उपलब्दे उसी से आप करोगे न ए आपका मौट इस चैन पंप होगया एड़ा खेली ए मैने देखा है पता है ए मैने देखा है अगर आप नदेखा है तो ऐसी लीखे और नहीं देखा है तो नो लिखे ठेक अगर सिचाई के पारंपरिक तरीके कुवाँ जीलों एवं नहिरों में उपलब्द जल को निकाल कर खेतों तक पहुंचाने के तरीके विविन चेत्रों में भेनविन है मवेसी अत्वा मजदूर इन विदियों से इस्तेमाल किये जाते अता यह सस्ते पनतु कम यह कम दक्षें विविन पारंपरिक तरीके मौट जिसे घिरनी चैन पंप धकीली रहट उत्तोलक तंथ जल को उपर खींचने के लिए सामानता पंप का उप्यों किया जाता पंप चलाने के लिए डीजल, बायोगैस, बिद्धूत और सौर उज्या का उप्यों किया जाता है यह आपका छेड़का उतंत सेचाई की आधोनिक विदियों की बात करें में लोग सेचाई की आधोनिक विदियों द्वारा हम जल का उप्योग मित बेता से कर सकते हैं मुख विदिया है निम्द, छेड़का उतंत इस विदि का उप्योग आसमतल भूमी के लिए किया जाता है जहाँ पर जल कमात्रा में उपलगद है उड़द पाइपों नलों के उपरी सिरों पर गूमने वाले नौजल लगे होते हैं यह पाइप निश्चित दूरी पर मुख पाइप से जुड़े होते हैं जब पंकी साहता से जल मुख पाइपों में भेजा जाता है तो अब भूमते हुए नोजल से बाहर निकलता है इसका छिड़काव पौदों परविश्च पिकार होता है जैसे बर्सा हो रही है छिड़काव लॉन कौपी की खेती इवं कई अनफसलों के लिए अतिन उप्य हुए होता है ड्रेप से चाहिए इस बिदी में जल बून-बून करके सीधे पौदी की जड़ों में गिरता है अता इसे ड्रेप तंत कहते हैं फल्दार पौदों बगीचों बैक्चों को पानी देने की यह सर्वुत्तम तरीका है इससे पौदे को बून-बून करके जल पराप्त होता है इस बिदी से में जल बिलकूल बैरत नहीं होता है यह जल की कमी बाले चेत्रों के लिए बरदान है देखिए ड्रेप से चाहिए ठीक है आँगे चलते हैं खरपदवार से सुरक्चा बूजो और पहली निगट के गया हूँ के खेत में गए और उन्हों देखा कि खेत में फसल के साथ कुछ अन्न पौदे भी उग रहे हैं खेत में कई अन्न वा आवांचित पौदे वराक्ति रूप से फसल के साथ उग जाती है इन आवांचित पौदों को खर्पदवार कहते हैं आपने देखा होगा कि कोई आप फ़सल होगा रहे हैं उसमें कोई ऐसा खर्पदवार यानि कि यह सी कोई पौधा हो गयाता है जिसकी हमें दिरूरत नहीं होती है तो हम उसे उखाड़ कर फिक दोती हैं वहीं आपका खर्पदवार है खर्पदवार हटाने को निराई कहते हैं निराई आवस्तक है क्योंकि खर्पदवार जल पोसक जगए प्विकास की इस परदा कर फ़सल की विद्धी पर प्रभाव डालते हैं कुछ खर्पदवार कटाई में भी बादा राते हैं, तथ हमनों से पसुवां के लिए बिसेले हो सकते हैं खर्पदवार को खटाने एबं उनकी बिड़ी को नेतीत करने के लिए किसान बेविन तरीके अपनाता हैं फसल उगाने से पहले खेद ब्यूतने से खरबदबार उखाडने और हटाने की में सहायता मिलती है। इससे खरबदबार पौदे सूप कर मर जाते हैं वो मिट्टी में मिल जाते हैं। खर्पद्वार हटाने करने सरवुत्तम समय उनमें पोस्पंड एवन भीज बनने से पहले ही काह हुता है खर्पद्वार पौद्री को हाथ से जड़ से उखाड़कर अत्वा भूमी की निकट से काटकर समय समय पर हटा दिया जाता है या काल खुर्पी या हैरू की साहता से किया जाता है रसानों के उपयोग से भी खर्पद्वार नियंतन किया जाता है इन्हें खर्पद्वार नासी कहते हैं जैसे टू, होड़ी, खेतों में इनका छेड़काओ किया जाता है, जिससे खरबदवार पौद ही मर जाते हैं, परन्तु फसल को कोई आनी नहीं होते हैं, खरबदवार वासी को जल में आवस्तक्तामसार मिला कर इस पेल, यानि कि फौहारा की साहता से खेत में छेड़काओ करते हैं, इस तरह से आपने देखा हूँ, मैं बता रहा हूँ का अगर आप लोग किरामीट छेत से हैं, या फिर आप लोग ऐसी जगह रहते हैं, जहां खेत जैसा पहले बताएगै हैं, खरबद बार की बित्ती पे समय अतवा पुस्पंग एवं बीज बनने के पहले ही खरबद वार नासी का छिड़काओ करते हैं, खरबद वार नासी के छिड़काओ से किसान की स्वास्त पर भी प्रिभाव पढ़ सकता हैं, अता हुने इन रसाय कप्रियों सावधानी पूर्वत करना चाहिए छिड़काओ करते समय उन्हें अपना मुहें एवं नाग कपड़ी से धक लेने चलिए अब पहुशते हम लोग कटाई पर फसल की कटाई एक मत्पून कारें फसल पक जाने की बाद उसे कारणा कटाई कहलाते हैं कटाई के दौर पकां या तो पथों की को खीच कर उखार लेती है हथपा उसे ध्रायत तल के पास से काट लेए एक अनाज फसल को पकने में लगवक तीन से चार माईने का समय लगता है हमारे देश में दराती की सायता से हाथ द्वारा कटाई की जाती है यह आपका दराती यह ऐसे हसीया भी बोलते है अत्वा एक मसीन का उपयों किया जाते है जिसे हम लोग हार्वेश्टर भी कहते हैं काटी की फसल से बीजों दानो को बुट सीशिय अलग करना होता है इसे थ्रेशिंग कहते हैं या कार कॉंबाइं मसीन दौारा किया जाता है जो बास्ताव में हर्वेस्टर और थेशर का सेवर प्रूब है छोटे-छोटे-छोटे खेद वाली किसान अनाज के द्रानों को भटक कर बिनोई अलग करते हैं किसान जला दिते हैं पहली इन टुकड़ों के खेतों में जलाने की कारण चिंते था वह जानना चाहती है किस से भी दूसर होता है इससे खेत में पड़ी भसल में आग लेने का भी खतरा होता है या आपका बिनोईंग या खटकने वाली मसीन है या आपका हाथ कॉंबाइन हो कटाई परव तीन-चार महिने के कटोर परिस्यम के बाद कटाई का समय आता है स्वयनिम्दानों से बरी भल खड़ी भसल किसानों के हिराय में उल्लास एवं अच्छे समय का भाव संचारेत करती है यह समय थोड़ा आराम करने एवं खुसी बनाने का क्यूंकि पिछली दू के पेरतन का पल मिलता है इसलिए भारत के सभी भावों में कटाई का समय हरो सल्लास एवं खुसी का होते हैं प्रोस एवं महिलाएं सभी मिलकर इस परव को मनाते हैं कटाई रितू के साथ कुछ विसेश परव जैसे पॉंगल बैसाकी ओली दिवाली नवान्या एवं बियू जोड़े हुए हैं पराता है आपका बंदारन उत्पादन का बंदारन एक मत्भू कारें जो उत्पाद होता है उसका बंदारन करना एक मत्भू कारें यदि फसल के दानों को अधिक समय तक रखना हो तो उने नमी, केट, चुओं एवं सूख छिंजियों से सुरक्चित गया हो तो उनके खराब होने है अत्वा जीवों द्वारा आकमर से बेंकुरन के लिए अनुप्रयोगी हो जाते हैं अता बंदारन से पहले जानों बीजों को दूब में सुखाना आवाज सके हैं जिससे उनकी नमी में कमी आए इनसे इनकी कीट पीड़कों जीवानों एव बड़े परमानी पर बंदारन साइलो और बंदार गिरों में किया जाता है जिससे इनकी पीड़कों जैसे चूहों और कीटों से सुरक्षित किया जा सकता है किया जा सकता है तो यह वंक्रीटों से सवरक्षे किया जा सकता है कि आंगे चलते हैं लोग कहां चलते हैं आंगे देखते हैं देखा हुगा परेशसी बंदा रख रहें अनाज बंडारण ये तूसाइलो नेम कि सुख़ी पत्तियां गरफ मैं अनाज की बंडारण में उपेयोग की आते ही बंडे बड़े बंडारण गरफ मैं अनाज को पीड़ को एवन सुक शिमजीवों से सुरक्ष करने के लिए रसायिन वुभी किया जाते ही अब बात करते हैं जन्तुओं से बोजन दूद गाय बेंस बखरी हो उठनी इस साड़ी की पूर्ती करने के वश्चात आपने देखा हुआ कि पौधों की तरह है कि जन्तुओं भी हमें विविन पिकार की खात पदार्थ जैसे मास हो गया और ओन हो गई टिप उन सरी उन छोड़िये क्योंकि उन तो पहनने के लिए खाने के लिए थोड़ी है मास हो गया दूद समुद्र के तटिय छित्रों में रहने वाली लोग मचली का मुख हार की रूम में उपयूख करते हैं पिछली कर्चाओं में पौधी से प्राप्त होने वाले खाद पदार्थों के विशे में आप पढ़ चुके हमने अभी सीखा है कि फसल उत्पादन के विविन चरन इसे ही आप लोग पसुपालन कहते हैं मल्चली जो होती है यह आपकी स्वास्त के लिए अच्छा है हमें मचली से खोड लीवर तेल मिलता है जिसमें विटामिन डी अधिक मातरा में होता है विटामिन डी आपका सूर्य में भी होता है तो इसमें आप लोगों क्या-क्या देखा है अब जिसे हम पूरा अध्याय पढ़ चुके हैं अब हमें अपनी छंता जानने के लिए कि हम अच्छे से पढ़ा है या नहीं तो इन सब्दों की परिवासा जान लिया करिए देख लिया करिए इन सब्दों को अगर आपने अधार, हल, रभी, बेज, साहिलो, बॉआई, बंडार, ठ्रेसिंग, खर्पद्वार, खर्पद्वार, नासी, फटकन, ये सभी आप लोग जानते हैं तो आपने क्या सीखा है इस अध्याय में अपनी बढ़ती हुई जिनसंक्या को भोजन प्यदान करने के लिए हमें और खरीब, जो दाई करके मिट्टी तेयार करना, उसे संतल करना आवस्क है, इस कार के लिए हल अध्वापाटल का उपियों करते हैं, बीजों को उचित गहराई पर बोना और उनके बीच उचित दूरी रखना अच्छी उबज के लिए आवस्क है, बीजों की अच्छी कि अध्वा उर्वरक के उपियोक्सी किया जाता है, फसलों की नई किसमों के आने से रहसाइनेक उर्वरकों के उपियोगों में बहुत गिज्दी हुए, उचित समय एवं अंतरालिक पनु, फसलों को जल देना सिचाई कहलाता है, निराई में आवांचित एवं बिना करते हैं, कटाई का आदत होता है, पकी हुई पसलों को हातों या मसीनों से हटाना, कातना, दानों को घुसे से अलगन करना, थ्रेसिंग कहलाता है, पीजों को पीड़कों एवं सूक चिंजीवों से संरक्चित करने के लिए उचित भंडारन आवस्यों, पसुओं को बाल कर अब भी खाद पदात हों, खाद पदात प्राप्त किए जा सकते हैं, इसे पसुबालन कहते हैं आपको, चलिए तो यह सब्द्याय से समंदित आपके कुश्चन से देख लेना, और याद रखना आपकी PDF, टेलिग्राम चैनल पर डाल दी जाएगे, वहां से डाउलोड कर ल अगर आपको इसे बड़े धहर के साथ पढ़ते हैं, तो आपको सब कुछ समय में आ जाएगे, टेला, तो यह था आपका पहला चैप्टर, क्या था हसल उत्पादन इवं पिरवन्द्र? दूसरे चैप्टर में हम लोग बात करेंगे, सोक्षम जीव, मिट देवं सब्त्रू के बारे में, टीक है? नवस्कार तो चलिए हम लोग बात कर रहे थे, NCEIT कच्छा आठवी की बिज्ञान के बारे में, तो इसमें हम लोग एक चैप्टर आपका देख चुके हैं, यह आपका दूतरा चैप्टर. याद रखिए, आपकी NCEIT जितने भी कबर होती जा रहे हैं, वो सभी NCEIT, पूर कबरेज के नाम से जो आपकी प्लेलिश्ट सुझी है, उसी में मिल जाएंगी, चैप्टर वाई चैप्टर. आपकी 6 से लेकर पूरी 12 तकी उसी में मिलेगी, ठीक है? दूसरा चैप्टर है आपका सुख्चु जीव, मित एवं सत्तु. तो इस चैप्टर को बड़े ध्यान से पढ़िए और लाश्ट में इसका निसकरस बता दिया जाता है. जो लाश्ट में निसकरस होता है इसका इस अध्याय का पूरा निचोड के आए, उसके बारे में या यंत की साहता से केबल आखों से नहीं देख सकते हैं, इन्हें क्या कहते हैं सुख्चु जीव, उधारं के लिए आपने देखा होगा कि बरसा रितू में नमगरेड या रोटी सड़ने लगती है, तथा इसकी सतय सफेट काले दब्बों से धख जाती है, इन धब्बों क आवरदक लेंस की साहता से देखिए, आपको काले रंग की गोल्ड सुख्च सरचनाएं दिखाई देए, क्या आप जानते हैं यह सरचनाएं क्या हैं या कहां से आई हैं, तो सुख्च चिंदिए, किरिया कलाब 2.1, याद रखिए हमेशा कि जो भी किरिया कलाब हुआ करें कि अच्छे से पढ़के निकल जाना है, अब ऐसा नहीं कि आप प्रियोग साला में किरिया कलाब करते बैठ जाने, मालू चला 2-4 साल इसी में बुझा जाना है, ठीक पढ़ना है और निकल जाना है, बगीचे एदवा मैदान में एक बीकर में थोड़ी सी गिली मिट्टी ल आप क्या देखते हैं, एक तलाब फोकर से जलका कुछ भून लिए, कांच की स्लाइड पर फ्हला कर सूप्छन दर्सी की सायता से इनका पेक्चर कीए, क्या आपको सूप्छन जीव करती करती हुए दिखाई दे रहे हैं, इन दोनों किरिया कलाब हों, इन पेक्चरों से प दिखने छोटे होते हैं, कि उन्हें बिना यंद की सायता से नहीं देखा जा सकता है, इन में से कुछ जैसे ब्रेड पर उने वाले कवक को आवर्तर लेंज की सायता से देखा जा सकता है, जबकि अन बिना सूप्छन दर्सी की सायता से दिखाई नहीं देते हैं, यही कारण जीवारू सेवाल पोट जवाल एवं कबक की कुछ सामान सूप चुझी चित 2.1 और से 2.4 में दर साए गये यह देख ली इस्पाइरल जीवारू इस छड़नोमा जीवारू यह आपका किले माइडो बाइड किले माइडो माइडो मो नास है इस्पाइरो गाईगा अमीवा पै इरामीसियम या कराई जो पस ब्रेड मोल्ड मोल्ड पैनिसीलियम एस पर जीवारू देख लिए ठीक है वीसाड़ू वायरस वीसाड़ू भी एक सूप्च्म होते हैं परन्तु वे अन्न सूप्च्म जीवां से बिढ़न होते हैं बेकिवल पर पोसी में ही गुड़न करते ह हैं अर्थाथ जीवानू पोथा मत्मा जनतु कोशिकाओं में गुड़न करते हैं आपके वायरस वीसाड़ू चित टूपइंट फार में उतर साय गया तूपऊंट फार में आपका वीसाड़ू उतर साय गया देख ली शाड़ू ठीक है आगी चलते हम लोग कुछ सामान रोग जैसे जुखाम हो गया, इन फ्लियों या फिलू हो गया अधिकतर खासी बीसाडू द्वारा ही होते हैं कि कुछ बिसेस रोग जैसे पॉली हो गया, यह मंखसरा भी, बीसाडू या वाइरस द्वारा होते हैं अतिस्तार एवं मलेरिया पोटो जुवा द्वारां होता है टाइपफाइड एवं छह रोग टीवी जीवाडों द्वारां होने वाले रोग इन में से कुछ सोग चुम जीवों के विशाय में आप कक्षा छटवी साथवी में पढ़ चुके है इन्हें याद रखा के लिए कि द्वारा होता है काई सा पोटो जुवाद वारे कुंकि ये वन डेक्षाम में और पिल्लेंस हां आपका क्या है कि क्रम से लगाने के लिए अभवेवस्ते दे देते हैं ठीक तुने याद कर लिए आपको आगे चलते हैं मंदोग सोक्षुण जीव रहते कहां आखे हैं सोक्षुण जीव एक कोसिक हो सकते हैं जैसे कि जीवाडु कुछ सैवाल एवं पोटर जुआ अत्वा बहु कोसिक जैसे कि कई सैवाल एवं कवक यह बरफिली सीट से उष्ण यानि गरम सिरोतन तक हल्पकारिक परिस्तिती में जीव रहे रहे यह मरूस्ताल एवं दल्दल में भी पाये जाते हैं यह मनों से सभी जन्तूं के शरीर के अंदर भी पाये जाते हैं कुछ सुख्षम जीव दूसरे सजीवों पर आश्रत होते हैं जबकि कुछ चन्न सुतंद्रोप से पाये जाते हैं अमीबा जैसा सुख्षम जीव अकेले रह सकता है जबकि कबक एवं जीवानों समूव में रहते हैं अब बात करते हैं सूक्षम जीवों की हमारे जीवन में मतूं क्या है इन में से कुछ हमारे लिए लाबदायक है तथा कुछ अन्हानी कारत तथा जीवों में रोख के कारत है आईए हम विस्ताल से इनका अध्यन करें मित्वत सूक्षम जीवों सूक्षम जीवी बिविन ने कारयों में उपयों किया जाता है इनका उपयों दही ब्रेड क्रेक बनाने केक बनाने में किया जाता है प्राचीन काल से सूक्षम जीवों का उपयों एल्गोहल बनाने में किया जाता है परयावान को स्वक्ष रखने क किया जाता है उधारन के लिए कार्वनिक अपसिष्ठ सब्जीयों के चिलके जन्तु आउसेस बिष्ठा इत्यादी का आपकटन जीवांड़ों द्वारा ही किया जाता है तथा हानी रहत पदार्थ बंद्दि इसमेड कीजे जीवांड़ों का उपयोग आउसदी उत्पादन इवं किर्सी में मिर्दा की और वक्ता में बिद्धी करने के महम किया जाता है जैसे नाइट्रोजन इस तरी करन जैसे क्या होता है नाइट्रोजन इस तरी करन आगे चलते हैं लोग दही इवं ब्रेड का बनाना आप कक्षाच साध्वी में पढ़ चुके हैं कि जैवाणू दूद को दही में परिवर्दित करते हैं कि दही में अलेक सूप्छम पाए जाने वाले सूप्छम जी पाए जाते हैं जिनमें लेक्टो बैसीलस लेक्टो बैसीलस नामाग जीवाणू प्रोक है जो दूद को दही में परिवर्दित कर देता है वह दूद में जनन कर उसे दही में परिवर्दित कर देता है जीवाडू, पनीर, ची, अचार, अनेक खात्पतातों के उत्पादम में सहायक है, रवा, सूजी, इडली, इबन भटूरे का एकमात्पूर, संगटक, संगटक क्या है दई, क्या आप अनुमाल लगा सकते हैं कि ऐसा क्यों है, जीवाडू इबन इस्ट, चावल के आटे के कि इवाड में सहायक होते हैं, जैसे इडली इवन डोसा बनता है, बात करते हैं क्रिया क्लाब 2.3 के बाद, एक बर्तम में एक बर्ते 2 किलोग्राम आटा, अथवा मेंदा लेकर उतमें थोड़ी सी चीनी डाल कर गर्म जल्ब से मिलाएक हो, इसमें थोड़ी मात्रा एक चुट हुआ हुआ यानि की फुला हुआ पाय, इस्ट पाउडर या आपका खमीर द्वारा उठीवी मेला, इस्ट तीपता से जनन करके सुसन के द्वारा कारवन डाई ऑक्साइड उत्पादित करते हैं, गैस के बुलबुले खमीर वाले मैदे कायकन बढ़ा देते हैं, ये वेकि बड़े इस्तर पर एलकोहल, सराव, एसिटिक एसिड की उत्पादन में सूप नजीओं का ओप्योग किया जाता हैं, जो गैवुचावल एवं फलों के रस में उपस थे, प्राक्तिक सरक्रा में इश्ट द्वारा एलकोहल एवं सराव का उत्पादन किया जाता हैं, क्रिया जिसमें दो, इसमें दो से तीन चम्मच चीनी को लिए, इसमें एक वट्टे दो चम्मच इस्ट पाउडर लाग डालीए, इसे चार से पांच गंदों के लिए उस्ट नेताज पर डग कर रख दिए, बिलेयन को सुम कर देखिए, यह गंद एलकोहल की है, जो चीनी के एलको मैं परिवर्तन की यह पिक्रिया क्या कहलाती है, किडवन, हर्मेट, टेशन, कहलाती है, लुई पास्चर ने किडवन की कोज 1857 में की थी, देख दीजेन, लुई पास्चर, आगे बाद कलते हैं, सूप चुजीवों की औस दी ओप्यों, जब कभी आप बीमार पढ़ते हैं तो डॉक्टर आपको पहने से लिए इन का इंजेक्शन दे देते हैं, अत्वा कोई अन पिद्धिजेविक की गोली, अत्वा कैप्सूल देते हैं, इन ओस्दियों का सरोत सूप च्म जीव हैं, ये बीमारत बीमारी पैदा करने वाले सूप च्म जीवों को नश्ट कर देत हैं, अत्वा उनकी बिद्धि को रोग देखें, इस पेकार की ओस्दि को पिद्धिजेविक यानि की एंटिवायोटिक कहते हैं, आजकल भी जीवानों और कवक्ष से अनेक पिद्धिजेविक कोस्तियों का उत्पादन हो रहा है, इस्टेप्टोमाइसिन, टेट्रासाइक साइकलिंग रेथ्वमाइसिन सावान रूप से उप्योग की जाने वाली इत्वी जैविक हैं, जन्हें कवक एबं जीवाणों से उत्पादित किया जाता है, किसी पेकार के सुक्षमईव का स्तमभरधन करके पिद्धिजेविक का उत्पादन किया जाता है, जन्हें अनेक प्रोहों चिकेस्ता में उप्योग में हम लोग लाते हैं, सन 1929 में अलेकजेंडर फ्लेविंग जीवाणों से बचावईतों एक संबल्धन का पर प्रियोग कर रहे थे, अचानक उन्होंने संबल्धन तस्तरी पर हरे रंग के फपून के छोटे जीवाणों देखे, उन्हो कि बहुत सारे जीवाणों फपून द्वारा मारे गए, इस पिकार फपून से आपकी पैनिसलीन बनाई गई, सबसे पहले एंटिवाइटिक कौन सी है पैनिसलीन, 1929 में ठीक अलेकजेंडर फ्लेविंग में बनाई थी, पसु अहार एवं कुपकुट, अहार में भी पिति जैविक का उप्यों कुछ पौधों के रोख नियंतन के लिए भी किया जाता है, द्यान रखना चाहिए कि डॉक्टर की सलाय पर पिति जैविक की दवाएं लेनी चाहिए, तथा उस दवा का गोश भी पूरा करना चाहिए, यदि आप पिति जैविक उस समयल लेंगे जब उसकी आवसकता नहीं है, तो अंगली बार जब आप बीमार होंगे और आपको पिति जैविक की आवसकता होगी, तो आए उतनी प्रभावी नहीं होगी, इसके अतरेक्त अनावस्तर क्रूप से लीगें पिति जैविक सरीर में पोस्तित उप्योगी, जीवाडूगी, नश्ट कर देती है, सरी जुकाम, फिलू में, इती जैविक प्रभावसानी नहीं है, क्योंकि यह रोग बीतनाडू द्वारा होते हैं, बात करते हैं, बैक्सीन या टीका, जब रोग कारक्ष सुख चिंजीव, हमारे सरीर में प्रविश करते हैं, तो उन से लड़ने के लि तो उससे किस पेकार लड़ा जाएं, अता यदि मिर्तत अत्वा, निस्त्रीय सुख चिंजीवों को सौथ बैक्ति के सरीर में प्रविश्ट कराया जाएं, तो शरीर के लिए उसका हैं, उसी केम सा लड़ने के पिती रक्षी उप्पन करके रोग बाहक को रोग कारक को नश आपने बच्पन में पोलियो की दभापी होगी, तो इसका मतलब भी रहता है, पता है, उस समय आपने पोलियो की दभापी ले, कि अब कभी भी आपको जिन्दगी में अपने जीवन काल में पोलियो होता है, तो वो लड़ने के लिए, किस तरह आप लोग याद रख सकते हैं कि जैसे आप अपने बॉर्डर को लेगे पाकिस्तान भारत या हम लोग पहले से ही हमें मालू है कि पाकिस्तानी किस तरह से हमला करेंगे तो हम इस तरह क्या करें या आपका पाकिस्तान इंडिया तो हम अपने बॉर्डर को अपने भार निपट सके जैसे ही पाकिस्तान से आध्मकवादी जो भी उसे लिए मारी सेना बैठी होगी तुरंत वो सक्रिय हो जाई और निपट लेगी इसी तरह आपका जो टिंका रहता है पोलियों का इसी लिए जिया जाता है कि जीवन काल में आपके कभी भी अगर आपका पोलियों वायरस आप पर हावी होता है तो वो उसे दवा दिए एडवर्ड जैनल में चेचक के लिए 779 में चेचक के टीकों की टीके की कोछ किस ने की ती एडवर्ड जैनल में 779 में आपने बच्पन में आपको भी अनेक रोगों से रक्षा करने के यह तीनके वैक्सी दिये लिए होंगे क्या आप इन रूस रोगों की सूची तेयार कर सकते हैं इसके लिए आप अपने माताफ़ता भी मदद ले सकते हैं सबी बच्चों को इन रोगों की सिस्रक्षा की आवस्कता होती है आवस्क तीके निकट के अस्पताल में उपलब दोती है बच्चों को फोलियों से बचाने के लिए आपने टेलीवीजन एबन समाचार पत्रों में पोलियों के ठीका करण के बिड़ गयापन पल्स पोलियों देखेंगे। पोलियों डॉरॉप को बच्चों को दिया जाने बाला बास्तों में एक ठीका याने की बैक सीन है। चेचक के बिरुद बिस्वयाथी अवयान चलाए गया जिसके परड़ाम सुरूप बिस्ट के अधिकांस भागों में चेचक का अनुमूलन हो गया। आजकल सुख्च जीवों से टेके का उत्वादन बड़े श्तरपट किया जाता है। जिसे मनों से एबं अनेक जन्तुओं को अनेक रोगों से बचाया जाता है। मिटी की औरवलता में बिद्धी है। कुछ जीवार्वु एबं नीली हरेसेवाल बायूमंडलिये नाइट्रोजन का इस्तरीकरन कर सकते हैं। इस पेकार मिलता में नाइट्रोजन का संबर्दन होता है। और उनकी औरवलता में बिद्धी होती है। इन्हें सामान तक जैविक नाइट्रोजन इस्तरीकरन गहते हैं। नाइट्रोजन इस्तरीकरन साइनो बेक्टरिया एक नीली हरेसेवाल देख लिए। बात करते हैं पर्यावान का सुद्धी द्रण अपने विद्ध्याली की माली को दे ने की बश्चात पहेली बूजो दूसरे विद्ध्यातियों गहरों बापकरीच्चों से पत्तियां एवं सब्जीयों का कचराय करतित करके उसके निप्तान के लिए बनाएगे कड्डे में को समय बाद इसका विक्टन होने से यह खाद में परिवर्थित हो गया पहेली और बूजो जानना चाहते थी किया किस पेगाल हो सका किरिया किला 2.5, 2.5 दो गमले लेकर पिते को विट्टी से आदा बढ़ दीजें एन्हें ए और बी में चिन्नित किए ए गमले में पौदे का कचरा बढ़ दीजें तथा दूसरे गमले बी में पॉलीधिन की थैली कांच की खाली बोत लें इवं पिलास्टिक की टूटे खि क्यारी भल दीए उन्हें एक और रख दीजें तीम से चार सब्तार बार उनका प्रिक्चन की लिए क्या आपको दोनों गमलों की वर्स्तुम में कोई परिवर्तन यानि के अंतर देखाई देता है यदि हाल तो क्या अंतर पलिलक्षित होता है आप देखें यह गमला एक पादप आउस्ष्ट का अवगठन हो गया है यह कैसे हुए है सूख्छं जीवों द्वारा पादप आउस्ष्ट का अवगठन कर उसे खाद में बदल दिया गया है इस पिक्रिया में बने पोस्त पो खिलोने की तूटे हुए टुकडों में इस पेकार को परिवर्तन नहीं हुए सूख्छं जीव उन पर क्रिया करके खाद में परिवर्ते नहीं कर सकते हैं आप अक्सर बड़ी मात्रा में मिर्ट जीवों को सड़ते प्रिफादा पेवं कभी-कभी सड़ते हुए जंतों के रूम में देखते हैं आप देखते हैं कि कुछ समय बाद वह बिलुप्त हो जाता है इसका मुख प्यारण है कि सूख्छं जीव मिर्ट जैवी और अवसिष्ट का अगमेगन करके उन्हें सरल पदार्थों में परिवर्ति कर देते हैं यह पदार्थ अन्पौद में जंतों पुणहां उपयों कर लिए जाते हैं इस पेकार आनिकारे के उन दुर घंद एक पदार्थों का निम्लिक एण करने के लिए हम सूख्छं जीवों का उपयों करके पर्यावान का सुध्धी करां कर सकते हैं सूख्चंजीब अनेक प्रकार से हानिकार के कुछ शूखचंजीब मनोज जन्तों यह यह पोधाँ में रोग उत्पन करते हैं तो रोग उत्पन करने वाले ऐसे सूखचंजीब को रोगाड़ कि और रोग जन करते हैं कुछ सूख चुंजी भोजन कपड़े एवं चड़े चमड़े की वस्तुमों कुर संदूज सित कर देते हैं आए उनकी हानिकरिक दतिविदियों के विशाय में और अधित जान करिए राब करें करें ने दोर्व जींटू करने वाले स्वास द्वारा पेजल एवं भोजन द्वारा हमारे शरीर में प्रवेश करते हैं संक्यमित ब्यक्ति अत्वार जन्तु के सीधे संपर्ठ में आने पर भी रोग का संचन हो सकता है सूख्षे जीवों द्वारा होने वाले ऐसे रोग जो एक संख्यमित ब्यक्ति से स्वस्त व्यक्ति में बायू जल बोजन अत्वा कायक संपयक द्वारा प्हलते संचर्णी प्रोग कहलाते इस पेकार के रोग में कुछ उधारने जैसे है जरा हो गया सामान सर्दी जुखाम चिकन पॉक्स छे रोग आदि जब जुखाम से पीड़े कोई व्यक्ति चीनता है तो सुख्स मिपूनों के साथ हजारों रोग कारग वायरस यानि की भीचदाड़ों वायू में आ जाते हैं या वायरस स्वास के साथ ले जाने वाली वायू के साथ सरीन में प्रवेश कर जाते हैं मुझे इसलिए आपने देखा होगा कि चेंकते वक्त हम अपने या तो रोमाल लगा लेती हैं या अगर कोई चेंक राया तो उससे दूर हट जाया गई कि बात करते हैं कुछ कीट एवं जन्तु ऐसे भी जो रोग कारक्त सुख नजीगों को रोग बाहक का कारक्त करते हैं घरयलू मख्य कोड़े एवं जन्तु अफस्ष्ट पर बैठती है रोगानु उसके शरीर में सिच्च बग जाते हैं जब मख्य बिना धके भोजन पर बैठती है तो रोगानु का इस्थान अंत्रव संभव जो भी बैठती ऐसा संदूसित भोजन करेगा उसके बीमार पढ़ने की सं अता यह सलाय दी जाते हैं कि भोजन को सदा ही रख कर रखा जाए बिना रखे भोजन को खाने से बचना चाहिए मदा एनॉपलीज मच्चर इसका अनुदार नहीं मच्चर पिलेजमोड डियम मलेरिया परजीवी का बहात है मदा एडिज मच्चर डेंगु के वायरस का बहा हम मलेरिया अद्वार डेंगु करने इंतर इस विकार कल सकते हैं कि देखिए यह आपका मच्चर सभी मच्चर जल में उत्वन होते हैं हमें पानी को कहीं भी रोका नहीं रहने देना चाहिए कूलर टायरों फूल लानों इत्यादे में कहीं भी जल्के को एकत्तित ना हो प्रविदा होने से रोक सकते हैं ऐसे उपायों की सूची बनाएं बनाने का प्रयास कीजिए जिसे अपना कर मलेरिया को पहलने से रोका जा सकता है मनस्तों में सूच जीवां द्वारा होने वाले रोक इन्हें याद रख लीजी क्योंकि इस तरह के कुश्चन्स आपके बार बार पूंचे जाते हैं यह मानव रोग हो गया रोग कारक्त सूचन्जी हो गया संचन्ड का तरीका बचाओ के सामान वह पाय हो गया भांटा है छैसरा विरस होता है यह उड् charts है कि इसका संचन क्या से बाई खस्रा है वायरण से उता है यह सुछ दआ है chicken box वायरोर भाई या सीधे संपड़ मतलब पिद्धा है Polio वायरण से याँ जल इसका संचण का तरीक है, इसे वपाई की बात करें तो रोगी बैक्तिकों पूरी तरह से अन बैक्तियों से अलगर रखना चाहिए, रोगी की बैक्तिकर बस्तुकों को अलगर रखना उचित समये पर तुमिक अकन करने, है यह आपका जीवांडू से होता है इसका संचर्ण यानि की फैलने का तरीका है जल भोजन टाइप हाइड जीवांडू से फैलता है यह जल से फैलने जल के दवारा दूसरे की बास पहुंचता है ब्यक्तिका स्वच्छता एबं अच्छी आतों कोहना नहीं भली बाती पक्य भ चाहिए इसका संचेर्ण का जरिया है जल इसका उपाया है उबले हुए पेजल का उप्यो टी का करांसों मलेरिया है पॉटोजवां से फैलता है मच्छर से मतलब इससे रोकने का क्या है समाहदान मुच्छा दानियों का प्रीयोग मुच्छर वगाने वाले रशाइनों का प्रीयोग की प्यान ना सक कछ्छड you know को मच्चर प्रजिनन रोकने की जलकों की सतान पर सकति ना रहने मनीस समें ओने वाल कुछ सामान रो उनके फ्रविब रोकने की drinking पाई तालिखा दर्शाइय तेकर देख होंगे जन्तूं में रोग कारक जी बाडू के अनेक सूर्ठ मुझीद केवल मनुसेवं होदों में रोग के कारक नहीं है, बरन में दूसरे जन्तूं में भी रोग उत्पन करते हैं, वदारण के लिए एंतिक्स मनुसेवं अभेसिवं में होने वाला बयानक रोग है जो जीवाड़ू होता है गाय मक्खोर एक मुहे का रोग वायरस द्वारा ही होता है कि यह देखी लिए रोबर्ट कोच ने अठारे से चेत्र में बैसीलस एंथेसिस नामक जीवाड़ू की कोच्ची थे जो एंथेक्स एंथेंस रोग का कारक है बात करते हैं पौदों में रोग उत्पन करने वाले शूक्च मुई अनिए शूक्च गी गयमू चावल अलू गन्ना संत्रा सेव इत्यारी पौदों में रोग के कारक है रोग के कारन फसल की उपड़ में कमी आ जाती है तारीका 2.2 में कुछ बाधा प्रोग दर्साय गए हैं, कुछ रसायनों का प्रियूब करके इन सूख्षमी जीवों पर नेतन पाया जा सकता है। सूख्षमी जीवों द्वारा पौधों में होने वाले कुछ सामान आपकी रोगें। यह आपकी बाधा प्रोग होगें, सूख्षमी जीव हो गया, या संचर्ण का या फ्यलने का तरीका हो गया है। नीवू कैंकर जीवारा पौधों द्वारा प्पलता है बायू से। ग्यमू की रष्ट कबक बायू हों बीज, बिंडी की वायरस कीत, क्या है। वायरस से खेलता है, कीट द्वारा एक जगे से दुख से जवगे। बात करते हैं खाद विसाकतन। बूजो के एक मित्त ने उसे एक पाटी में अमन्तित किया। वहां उसने अनिक पिकार के बिंजन खाए। घर में आने पर उसे वामन यानि की उल्टी होने लगी। सुख्न जीवुद्वारां, संदूसित भोजन करने से खाद, विसाकतन हो सकता है। हमारे भोजन में उपण होने बाले सुख्न, कभी-कभी बिसहलिपदा उपण करते हैं या भोजन को विसाकत बना देते हैं। जिसके सेवन से व्यक्ति बहेंकर रूप से रोगी हो जा सकता है अध्वा कभी-कभी उसकी मित्ती भी हो सकती है अता है या आवसक है कि कभी वोजन को संदूर सित होने से बचाते हैं खात परी रक्षन अध्या एक में हमने क्या देखा था खात वीजों की परी रक्षन एवन भर्णारन के उपायों उपर किबिसे में पढ़ाता है हम पकेवुए वोजन का घर पर परी रक्षन किस कर सकते हैं आप जानते हैं कि खुले वा नम इस्थानों पर रखी ब्रेड़ पर कभग आख कर देते हैं सोख्ण जीव हमारे भोजन को संदूसित कर देते हैं संदूसित भोजन से दुर्गन आने लगती है और इसका स्वाद भी खराब हो जाता है तथा रंग रोग में भी परिवर्थन आज सकता है क्या भोजन का संदूस न एक रसाइने अभी किरिया है पहरी ने कुछ आम खरी दे परंदू कई दिनों तक वह उन्हें नहीं खास पाई बाद में उसने देखा कि भी सड़ कई परंदू है जानती है कि उसकी दादी द्वारा बनाया गया आम काचा है काफी समय तक संदूस नहीं होता है यानि कि नहीं सरता है वह ध्यमित है आहिए हम खाद परिक्षन के कुछ सामन तरीकों का अध्यन करें जिनका उप्यों हम अपने घड़ों में करते हैं हम इने सूप्च जीवों से बच्छाओ के उपाय करना चाहिए सूप्च जीवों की बिद्धी नहीं होती है सोडियम अंजयोैट तक सोडियम ह। आइट सामान परीरक्षण जैम इवं सुख्वे बनाने में रसाइनों का उप्योग इन्हें संदूसित होने से बचाता है नमक द्वारा परीरक्षण सामान नमक का उप्योग मास एवं मचली के परीरक्षण के लिए कापी लंबे अर्शे दे किया जा रहा है जीवाणों को विद्वी रोपने के लिए मात एवं मचली को सूखे नमक से डग देते हैं नमक काउप्योग आम आउला हिमली के परीरक्षण में भी किया जाता है अच्यार में आपने देखा हुआ चीनी द्वारा परीरक्षण जैम जैली एवं स्कोर्स का परीरक्षण चीनी द्वारा किया जाता है चीनी के पेवक से खादबदालतों की नमी में कमी आती है जो संदूसान करने वाले जीवाणों की विद्धी को डेंतिक करता है तेल एवं सिर्के द्वारा परी रख्चन तेल एवं सिर्के काउपयों अचार को संदूसन से बचाने में किया जाता है क्योंकि इसमें जीवारों जीवित नहीं रह सकते हैं सब्सक्राइब प्रवल मचली अत्वा मास्क परी रख्षन इस विधी द्वारा करते हुए गरम एवं ठंडा करना आपने अपनी मार को दूद उबाल कर रखते हुए देखा हुए उबालने से अनेक सूप चिंजिए नष्ट हो जाते हुए और इस पेकार में अपना भूजन रेफिजरेटर में रखते हुए क्योंकि हम ताप सूप निजिगों की बिड़्दी को रोपता है और चरीक दूद को बिना हो वाले इस्तिमाल किया जा सकता है क्योंकि यह सूप निजिगों से मूखत होता है इसलिए दूद को सटर्ष डिग्री से पर 15 से 30 सेकंड के लिए गरम करते हैं फिर एकाएक ठंडा कर उसका बंदारन कर लेती है ऐसा करना से सूप निजिगों की बिद्धी रोप जाती है इस पर क्रिया की कोज लूई पॉस्चर नामवविग्यानिक ने की थी इसे निजिए से पॉस्चरी करन कहते है बंदारन एवं पैकिंग आजकल देवे ततना सब्गियां भी बाई रोधी सील कर किये गए पैक्टों में बेंचे जाते हैं जैसे सूप निजिवियों से सुरक्षा होते हैं अब बात करते हैं नाइट्रोजन इस्थरी करन आपने कफचा चटवी और साथवी में राईयो बीयम जीवारू के बारे में पड़ा है जो लेगियों पॉते दलहन में नाइट्रोजन इस्थरी करन में साहिए होते हैं इसमाइट कीजिए याद कीजिए कि राई जो बीयम लेंगियों पॉदे की गरंतिकाओं में रहते हैं जैसे सैम और मटर जो एक सही जीटता हैं कभी-कभी तड़ित विद्धुत द्वारां भी नाइट्रोजन का इस्थरी करन होता है पद्दु आप जानते हैं कि नाइट्रोजन की मात्रा बायू मंडल में इस्थर रहती है आपको आश्चर होगा कि यह कैसे संब्भव आईए इसके बिशाय में अंगले भाग में समझते हैं कि नाइट्रोजन चक कि देखिया लेंग्यू पदे की जड़गर्णत ही आए हमारी वायू मंडल में अठत्तर पिती सत्थ नाइट्रोजन गयसे सबसे जानगल नाइट्रोजन सभी सजीवों का आवासक संगटक है जो प्रोटीन पर हंदित किलोरोपिल नियूकलेट असे और बिटामिन में उपस्तित होता है पौधों यवां जन्तु भायू मंडली नाइट्रोजन का उप्यों सीधे नहीं कर सकते हैं मिट्टी में उपस्तित जीवाडू मन नीर नीले हरे सेवाल भायू मंडली नाइट्रोजन कर्षतरी करके नाइट्रोजन एवुकों में परि दिवर्तित हो जाता है तो पौदी इसका उप्यों मिट्टी में से जड़ द्वार जड़तंत द्वार करते हैं कि इसके पश्चाद आउसोसित नाइट्रोजन का उप्यों प्रोटीन एवं अन एयोगों के संसेलेशन में करते हैं पौदों पर निर्वार करने वाले जन्तून के प्रोटीन एवं अन नाइट्रोजनी योगे प्राप्त करते हैं पौधों एवं जन्तियों की मित्तियों के बाद मिट्टी में ओपस्तित जीवाड़ों एवं कवक्त नाइट्रोजन अपसिष्ट को नाइट्रोजनी एवकों में परिवर्द करते थे जो पौधों द्वारा पुना होपियों किया होता है कुछ भिसिश्ष जीवान्य नाइट्रोजणी ंवकों को नाइट्रोजन गेस में परिवर्थ faculty दें जो भाइउव मन्डल में चलीा है को ऒंडाम सवरूब भाईउमनंळ में नाइट्रोजन की मत्रा लगभग इसतर है पर दो हिंगुह प्रदेगति है को नाइट्रोजन ही यह हो में परिवर्तित मिट्टी में वबस्तित नाइट्रोजन के यह होगे जीबाडू द्वारा नाइट्रोजन यह होगे का गैसी यह नाइट्रोजन में परिवर्तित द्वारा नाइट्रोजन इस्तरिकन छिव परे मिट्टी में वबस्तित नाइट्र इस तरह से आपका चक चलता रहते हैं तो इस अध्याय में हमने क्या क्या जान लिया है अगर इन सब्दों की आपको परिवासा या इस अध्य होती क्या है समझ में आ गया तो आपने अध्याय बहुत अच्छे से पढ़ा हुए तो इसमें आपने सहवाल के बारे में जाना है इति जयविक के बारे में जाना है, इति रक्षी, जीवाडू, वाहक, संकरमा क्रो, किडवन, कवाक, लेक्टुबैसिलर, सूप्चमजीब, नाइट्रोजन चक, नाइट्रोजन इस्थरीकर्ण, पस्थरीकर्ण, रोग जनक, परीरक्षण, पोटोजवा, राईयोग, डियम, टीका, बीचाडू, इस्थ, या खमी, इन सभी के बारे में जाना, अगर आपने अच्छे से द्यान से सुणा हुआ लेक्टूर, तो इन सब के बारे में समझ में आया हुआ, आपने क्या सीखाया है, सूप्षन जीव अतेंत छोटे होते हैं, तथा बिनेयनत की सायता से, अ सूप्षन जीव बायू, जल मिट्टी, बौधों एवं जन्तू के सरी में पाए जाते हैं, एकोसिक एवं बहु कोसिक होते हैं, जीवाडू कभग फोटो जुआ, एवं कुछ सेवाद, सूप्षन जीवों के अंतरगत आते हैं, बीचाडू इन में से अलग हैं, लेकिन फि कुछ सूप्षन जीव, जैविक कच्री, जैसे कि मेरत पौधे एवं जन्तू अक्षिष्ट को अभगटित कर सर्व पदार्तों में परिवर्टित कर देते हैं, तथा बातावड को सक्च बनाते हैं, पोटो जुआ अतिशाद के तथा मलेगिया जैसे रोवधपन करते हैं, कुछ सूप्षन जीव, हमारे भोजन को बिलसाथ कर देते हैं, कुछ सूप्षन जीव लेगियों पौधेत जड़ों एवं तथा गरंती काओं में पाये जाते हैं, बायू मंडलिये नाइट्रूजन को मिट्टी में इस्तरी कर देते हैं, जैसे मिट्टी की रुबरता में बिद्धी होती है, मिट्टी में उपस्ते जीवाणू और नीले हरे सैवाल, बायू मंडलिये नाइट्रोजन को इस्तरी कर देते हैं, बिसे जीवाणू मिट्टी में उपस्ते नाइट्रोजनी योगों को नाइट्रोजन गैस में परिवर्टित कर देते हैं, जिनका, जिस सबी इसलिए पढ़ने के लिए कि आजाता है कि आपका वेस मजबूत है अब जैसे आप आंगे जाएंगे जो बेहतर किताब हैं जैसे आपका एंद लच्मिकांत हो गया या फिर आपकी हिष्ट्रीगी हो गई इस्पेक्ट्रम हो गई कि अगर आप पढ़ते हैं आगी तो आपको सब्द समझ में तो आना चाहिए कभी आपसे पिती जैविट सेवाग पिती रक्षी जीवाड़ु वाहाग संक्रमक्रो केडवन ये सब्द आ जाते हैं तो इनके बारे आपको पता तो होना चाहिए वहां क्या समझोग या तो इसल समंदित आपके कुछ अभ्यास के लिए कुर्श्यंस दिये गया हैं देख लेना हैं और पीडिय अब आपकी टेलिग्राम पर उपलग करा दी गया है वहां से डाउनलोड कल लेगा है कि अच्छे से पढ़िए इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है बड़ा अच्छा कहानी का रोप दे दिया गया है वह कुछ सब को समझ में आ जाए बस आपको देहर के साथ पढ़ना है कि आप जानते हैं जीवाणों के दिभी पर मनुस्त के बहुत पहले से रहे रहे थे हैं यह बहुत सक्त जीव है इसलिए बेकतिन परिस्तिति में भी रह सकते हैं बे मिट्टी के वरतन में उबलते तथा ठंडे बरकेले पानी में जीवित पाए जाते हैं बेकाश्टिक प्रेविक एसेड के पोकरे में पाए गया है वे अनेक किलोमीटर की गहराई में जीवत रह सकते हैं वे संभावता अंत्रेक्ष में भी रह सकते हैं इस पेकार का जीव जीवानु कैमरे पर देखा रहे हैं जो चंदमाफा दो वर्सनों से था संभावता कोई पर्यावाण ऐस पर देखा नहीं है जिसमें जीवान जीमित ना रह सकें तो चली यह था आपका दूसरा दिया है सुब्ची जीव में तेवं सत्व तीसरे चेप्टर में हम लोग बात करेंगे संसले से फिरेट से और पिलास्टिक के बारे में हेलो दोस्तों तो चली हम लोग बात कर रहे थ करेंगे संसले से और प्लास्टिक के बारे में एक बात हमें से याद रखिए कि इन सभी अध्याय को अच्छे से पड़ी लाश्ट में आपका जोगी निसकस होता है यानि कि इस चैप्टर का जोगी निचोर होता है उसे बता दिया जाते है ठीक है तो धहर के साथ आपको पोसाग जिने हम पहिंते हैं कपड़े से निर्मित होते हैं कपड़े प्राक्तिक या फिर किंतिम सुरोतों से प्राप्त रेसों से बनाये जाते हैं क्या आप कुछ प्राक्तिक रेसों के नाम बता सकते हैं रेसों का उपयोग विवित पिकार के अनेक घरे लोग बस्तुओं के निर्मार है तुभी किया जाते हैं रेसों से निर्मित कुछ सामान निम बस्तूओं की सूची बनाईए उन्हें प्राक्तिक और किंतिम रेसों से निर्मित बस्तूओं में विभाजित करने का प्रयास कीजिए आपने कुछ बस्तूओं की किंतिम चिन्ने को किंतिम चिन्ने किया हो अपने पिछली कफ्चाओं में पढ़ा है कि प्राफ्टिक रेसे जैसे कपास हो गया उन्ध हो गया रेसम आधी पोदों अत्वा जन्दू से प्राफ्ट होते हैं दूसरी ओर संसलेसित रेसे मनुस्त सुंद्वारां बनाए जाते हैं इसलिए संसलेसित अथवा मानव निर्वित रेसे भी कहलाते हैं संसलेसित रेसे क्या है धागे से जोड़े मनकों के हाद में पाई जाने वाली एक रूप बनावट को इसमाइड करने का प्रयास कीजिए इस तरह से कुछ कावित किल्पों को जोड़कर एक लंबी सिंखला बनाने का प्रयास कीजिए तो अदोन में कोई समनता है एक संसलेस ते रेसा भी छोटी इकाईओं को जोड़कर बनाई गई एक सिंखला है पितेक छोटी इकाई बास्तों में एक रसानिक पतार थे इस प्रएकार की अने चोटी इकाईयां मिलकर एक बड़ी एकल इकाईयों इकाई बनाते हैं जो बहुलाक अंग्रेजी में से क्या कहते हैं पॉलीमर कहलाथ पॉलीमर जो आपका सब्दी घ्रेक भासा की दो सब्दों पॉली ŁUK और मर दोन Evans से बंगता है। बहुलक प्रक्ति में भी पाये जाते हैं उधारन के लिए का पास एक बहुलक है जो सेलूलोज कहलाता है। सेलूलोज बड़ी संख्या में गिलूल कोच विकाईयों द्वारा निर्मित होता है। संसलेसित रेसों के विकार रेयोन। आपने कक्षा साथमी में पढ़ा है कि रेसम कीट से ब्राप्त किया जाते हैं। इसकी खोच चीन में हुई थी। और इसे लंबे समय तक कड़ी सुरक्षा में गोपनी हैं रखा गया है। रेसम रेसों से ब्राप्त कपड़ा बहुत महेंगा होता है। परन्तु इनकी सुन्दर बनावट निप्पिदेख ब्यक्ती को मुह लिया। रेसम को किंतिम रूप से बनाने के प्रयास किये गए। उन्नीसबिस दापदी केंतिम चोड़ पर बिग्यान को कूप। रेसम समान गुड़ों बाले रेसे प्राप्त करने के सफलता प्राप्त किया। इस पकार का रेसा काश्ट लुगदी के रसायनिक उप्चाल से प्राप्त किया जाता है। यह रेसा रियोन अत्वा किंतिम रेसम कहला है आपकर। यह पी रियोन प्राक्तिक रेसे प्राक्तों से स्रोध काश्ट लोगदी से प्राक्त किया जाता है यह एक मानवनेमित रेसा है यह रेसम से सस्ता होता है परन्तों इसे रेसम रेसों के समान बुना जा सकता है इसे रंगों की किसमों से रंगा भी जा सकता है रियोन को कपास के चाद्र ने बनाते हैं अधवा उन के साथ मिलाकर कालीन या पिराफ गलीचा बनाते है। रह निर्मित बस्तु३ों का चित देख लिएए, नाइलोन से निर्मे विभिन बरस्तों नाइलोन एक अन्य मानों निर्मे रेशा है इसे 1931 में बिना किसी प्राग्तिक कच्चे माल पौधिय या जन्तु से प्राग काउपियों किये बिना किये बनाये बराग क्या है नाइलोन एक अन्य मानों निर्मे रेशा है इसे आपका 1931 में बिना किसी प्राग्तिक कच्चे माल कउपियों किये बिना बनाये था इसका निर्माण कोईले जल और बाइब से किया या पिथम पूर्ण रूप से संसलितिद रेशा है नाइलोन रेशा प्रवल पित्यास्त और हलका या चमकीला और दुलने में सोगम था अता या कपड़ों के निर्माण हितु बहूल बहुत पिछलित होती हुआ क्या नाइलोन रेशा बास्तों में तना प्रवाल है कि हम इससे नाइलोन पहरा सूथ और चक्टानों पर चणने हितु रस्ते बना सकते हैं हम लाइनों नाइलोन से निर्माण कई बस्तों को उपयोग में लाते हैं जैसे जुराबय हो गए रस्ते तंबू नाथ साफकरने का बोर्ट ब्रोस कारों की सीट के बट्टे स्लीपिंग बैट सेंध्यला परदि आधी नाइलोन का उपयोग परासूट नाइलोन का उपयोग परासूट वर चट्टानों पर चणने हितु रस्तों के निर्माण में भी किया जाते हैं एक लान नाइलोन का ताल इस पात के ताल से अधिक पिरवल होता है देखिए इस तरह से किरिया क्लाप 3.1 एक क्लैम युक्त लोही का स्टेंड लिजे लगवक 60-60 cm लंबा एक सूथी धागा लिए इसे क्लैम से बांद दीजिए जिससी है सुतंत रूप से लटक जाए चित तीन दसम्लों पात में पितर से ते मुक्त सिरे पर मुक्त सिरे पर एक बहु एक होख लगा पलड़ा बांद दीजिए जिसमें बांट रख रखे जा सकें पलड़े में एक एक करके बांट तब तक रखते चले चले जाए जब तक की धागा टूटना जाए धागे को तोड़ने ही तो आवस्य कुल भाल को लिख लीजिए यह भा आपड़ों को साइड़नी 3.2 की माती साइड़ीवत करें दागों को उनकी पढ़ते समर्थ के किरम में बिवस्तित करें आप रेशों या दागों को लटकाने ही तू दीवार फल भी एक हो अत्वा कील कवपयोब भी कर सकतें दूसरे सिरे पॉलितन की थैली बांट सकतें ब पड़के निकल जाना है इस पर जादा दिमाग मत लगाईगी पॉलिष्टर और एक्रेलिक पॉलिष्टर एक अन्न संसलेटिस रेसा है आपका इस रेसे से बने कबड़े में आसानी से सिल्वटें नहीं पड़ते हैं यह सब आठ रहता है और सद्दाबूबक धुल जाते ह आपने लोगों को संदर पॉलिष्टर कमी है और अन्न परीधान पहने अवस्त दिखा होने टेरीलीन एक लोग प्रिये पॉलिष्टर है इससे बहुत महीन रिसों में खींचा जा सकता है जैने फिर किसी भी अन्न तंतुस समान बुना जा सकते हैं पेट पॉलिष्टिन एथिलीन तर्थिलेट एक बहुत सुपरचित प्रिकार का पॉलिष्टर है इसका उप्यों के लिए बरतन फिल्म तार और अन्न बहुत सी उप्योगी उत्पादों की निर्माड़ीतू किया जाता है पेट चारों और दिश्ट की गुमाईए उपॉल पॉलिष्टर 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 पॉल पॉल यह पॉली एश्टर और ओन का मिसरण है हम सर्गीयों में स्वेटर पाइंते हैं तथा साल अध्वा कंबलों का उपयूग करते हैं इन में से बहुत से बास्तों में प्राक्तिक उन से निर्मित नहीं होते हैं यह प्राक्तिक उन के साधिर्स दिखाई देते हैं यह अन्य प्रिकार के संसलेटिस रेसे से तियार किये जाते हैं जो एक्क्रेलिक कहलाते हैं प्राक्तिक शरोतों से प्राप्त थ Running काफी महहंगी होती है ज manifold के सस्थ होती है ए बिवित रंगों में उपलपत होती है संसलेट प्रे से अधिक ठिकाव और पहुंच के वीतर होते है जिससे ये प्राक्तिक रेसों के अधिक शलोक परिये हैं आप पूर में प्राक्टिक रेसों को जलाने का क्रिया क्लाब कर चुके हैं क्रिया क्लाब 3.6 कफचा अपने साध्वी में देखा थे यदि आप संसलेटिर रेसों को जलाने को प्रियास करें तो आप पाएंगे कि इनका विभार प्राक्टिक रेसों से बने आप यह भी पाए बस्तों में आग लग जाती हैं तो यह बहुत अपजान आपदा जनक हो सकते हैं कपड़ा पिगल जाता है वो पहने वाले व्यक्ति के सरी से चिपू जाता है अता हमें प्रयोग साला अत्वा रसोईगर में कार करते समय संसलेशित बस्त नहीं बहनने चाहिए सभी संसलेशित रेसे पेट्रोलियम मूल के कच्चि माल जो पेट्रोल रसायन कहला थे से विवित पिक्रों द्वारा तेयार किये जाते हैं हैं बात करते हैं हम लोग संशलेसित रेसों की गूर दरमों कल्पना करी कि आज बर्सा का देन हैं आप किस पिकार का चलता पिरेयों में लाएंगे और क्यों संसलेसित रेसे आधुदिया गूर्दरमों बाले होते हैं जोने परीधान समगरी है तू लोग परिये बनाते हैं इसी सूपते हैं और अधिक चलाओ कम आएंगे आसानी सोपलग और रख रखाओ में सूपधा जानक हैं निम्लिकित क्रिया क्लाप संपाधित कीजियो और स्वन सीखे क्रिया क्लाप 3.2 एक आकार के दो कपड़े के टुकड़े लीजिए पिते एक लगवाग अधा बीटर वर्ग का हो इन में से एक प्राफ्ति रेसे सिने में होना चाहिए दूसरा आपका संसलेतित रेसों से बना हो सकता है इन टुकड़ों के चैन ही तू अपने माता-पिता की मदद ले सकते हैं आप लोग त टुकड़ों को पितक बीकरों या मगों में बिहोई है जिनमें बराबर मात्रा में जल भराओ पांच मिनिट बात कपड़े के टुकड़ों को पत्रों से निकाल लिए उन्हें कुछ मिनिट दूम में खेलाई है कि एक पात में सेस रहे जल के आयतन की वर्स पर तुलना कीज क्या संसलेसित रेसे प्राक्तिक रेसों की अपिक्चा कम जल सोखते हैं क्या विसूपने में कम समय लेते हैं या किरी अकलाब आपको संसलेसित कपड़ों की गुड़ धर्मों के बारे में क्या बतलाते हैं अपने माता पिता से इन कपड़ों की प्राक्तिक रेसों की तुल सब्सक्राइब कोई परचित होगी इस परकार की वस्तु आँ उनके उपयागी सूची बना सकते हैं संस्थ लेते फ्रेसी कि तरह ही आपका पिलास्टिक भी एक बहुलग है सभी पिलास्टिक को में एकाईयों की बश्ता एक ही परकार की नहीं होती है कुछ में यह रेखिये ह यानि कि क्रोस बद्ध होती है रेखिये यह आपका रेखिये होगा यह आपका क्रोस बद्ध द्वस्त आएंगे पिलाश्टी के वस्तों है सभी संभव आकारों और साहियों में उपलब जैसा कि आप चित देख रहेंगे देखिए क्या आपको अर्षय नहीं होता है कि या कैसे संभव आसे सांचे में ढाला जा सकता है अर्था से कोई भी आकार दिया जासकता है पिलाश्टी का पुना जक्रन हो सकता है इसे पुना प्रियोग किया इसे रंगा और पिगलाया जा सकता है इसे बेल कर चत्रों में बरला जा सकता है अतवा इसकी तारें बनाई जा सकती है और इसलिए इनके इतने बिवन पिकार के उपयू होते हैं आपके बालती देखो कुर्थी गिलास पॉली थिन पॉली प्लस एथिन प्लस्टिक का ये आपका उधाराने जो सामान उप्लस्टिक में आने वाली पॉली थेलियां बनाने के काम आधा है अब आप स्वेम पिलास्टिक के टिकुड़ों को मोड़ी, चार सभी पिलास्टिक बस्तु में सलता पुरवक मोड़ी जा सकती है, आपने देखा है कि कुछ पिलास्टिक की बस्तु में सलता पुरवक मोड़ी जा सकती है, जब कि कुछ मोड़ने यह तो बल लगाने पर थर्मो पिलास्टिक पॉलीथन और पीवीसी थर्मो पिलास्टिक के कुछ खुदार ने इनका उपे खिलोने कंगिया और बेवेन पेकार की पात्रों के बड़े फिर्मानेपन निर्माण हेतु किया जाता है कि दूसरी और देखें हम लोग तो कुछ पिलास्टिक ऐसे हैं दो धारान इसके बेकिलाइट और मेला माइन बेकिलाइट उसमा और विद्धुत का कुछा लग है यह बिजली के स्विच विवेन परतनों के हत्ते आधी बनाने में काम आता है मेला माइन एक बहु उपेव भी पता थे यह आख का पिती रोद अखे तो था अन प्लास्टिक किये पिक्चा उसमा को सहिन कर किया देख चमता है इसमें यह भर्स की टाइलों प्रसोई के वरतनों और कपड़े बनाने के ओवेट में लिया रहते है जो आख का पिती रोद क पित्र सब्सक्राइब करते हैं चित्र 3.8 में थर्मोप्लास्टिक पूर्प्लास्टिक और थर्मो सप्लास्टिक के लिश्यो को डल्स आए गया है गया कि अधी या की थर्मो फ्लाष्टिक से नहीं में बस द धुत ब$ आज हमसर यास यैरी हमकोई खाद सामक्ती वे यल दोद्ध रचाद सुखे में वे हाधीश चान करने की सोचए तो पिलाश्टिक पात सबसे सुविधा जनक लगते हैं इसका कारण उनका हलका भार कम कीमत अच्छा समड और उपयों में आसानी है दातुँए उपिक्च्छा हलके होने के कारण पिलाश्टिक का उपयों बाईवानों और अंत्रिक चानों में भी होता है उपयों की यह सूची आसे में यदि हम चब्पल पर नीचल और सजावट की वस्तुओं आदी से गिरना प्यारम करें करें कर सकते हैं आप पिलास्टिक के अविलाग्ष नि गुड़ों की विचना करने पिलास्टिक अनभी किरियासील है आप जानते हैं कि लोहे जैसे धातों को जब नमी और बा तो उनमें जंग लग जाती है, परन्तु फिलास्टिक जल और बाईव से अभी किरिया नहीं करती है, उनका संचारन आसानी से नहीं होता है, इसलिए इनका उपयोग बहुत से रसायनों सहथ विभिन पिकार की पदार्तों के संचेन ही तो किया जाता है, फिलास्टिक हलका प् उपयोग में ले रहे हैं, पिलास्टिक पात्रों को उपयोग में लाने के क्या लाव हैं है, क्योंकि पिलास्टिक बहुत हलका, प्रवल, चिरिश्थाई और बिवेन आकारों और सायों में डाला जा सकता है, अता यह बिवेन उध्यस होई तो उपयोग में लाया जाता है, प्लास्टिक सामानने तरा धातों की अपयक्षा सबस्ते होती हैं, ये ओद्धुवों गहरेलुपारियों में ब्यापत रोप से उपयोग में लिए जाते हैं बिवेन पेकार के पिलाश्टिक पात्रों की सूची बना सकते हैं जो देने कुप्यों में जीवन में कुप्यों करते हैं पिलाश्टिक कुचालक है आपने उपर सीखा है कि पिलाश्टिक उस्मा और विद्धुत के कुचालक है इसलिए बिजली के तार पिलास्टिक से धकी रहते हैं और खाना मनाने वाले पास्ट्रों के हत्ते इसके बने होते हैं क्या आप जानते हैं पिलास्टिक का स्वास्त देखवाल उद्ध्यों में ब्यापा कुपयों होता है इनके उप्यों के कुछ अंत कुछ उधारन है जैसे दवा की गोलियों टिकियों को बैक करने हैं तुब गाओं को सीने ये तुब धागे सीरिंग चिकस्तों के दस्ताने बिवित पिकार की चिकस्ती है ये microwave oven में भोजन पकाने हैं तुब बिशिष्ट पिलास्टिक पात उप्यों में लिए जाते हैं microwave oven में ओसमा खात प्रदारतों को पका देती परन्तु पिलास्टिक पात को प्रभाव है नहीं बड़ते ओक प्रगत गई यह भोजन पकाने के लिए पात्रों पर नाच चिपकने वाली परत लगाने की काम आता है अगनी सह प्लास्टिक यगपी संसले से तुरे से आसनी से आग पकड़ लिती है परन्तु यह जानना रोचक होगा कि आग बोजाने वाले करमचारियों के परीधानों पर मेलमाइन प् जब हम बाजार जाते हैं तो हमें पिलास्टिक अत्वा पॉलितन जैसे हैं थेली से में लपेटी बस्तु में मिलते हैं यह एक कारण है कि हमारे गरहों में पिलास्टिक का कच्रा इखटा होता है प्रेया पिलास्टिक कूड़ेदार में चला जाते हैं पिलास्टिक का प्राक्तिक रियाओं द्वारा सर्लता से वेक्टिन दियुते हैं आपकी जयव आ निमनी करन्ट करनी हैं कर लाते हैं यह आपके अप्सुष्ट की प्राइब रासित होने में लगने वाला समय देख प्रक्कीति हैं सब्जी और फलों की चलिपे बचा हुआ भुजन आदी आपकी प्रफिक्ति कागल है दस से 30 देन जयव निमनी करन्ट हैं सुथी कपड़ा दो से आपस अज़ निमनी करन्ट लक्री 10 से 15 बर्स जयव निमनी करन्ट ओनी वस्ट लगभग एक बर्स जयव निमनी करन्ट टिन एलुमिनियम और अन्न धातों के डिपे एक सौसे आसो पर जैव आनिमनिकरन करने हैं प्लास्टिक थैरिया कई वर्स जैव आनिमनिकरन करने हैं इसलिए आपके यह समस्या बनी हुए अगे बात करते हैं क्योंकि प्लास्टिक अगटित होने में कई वर्स लेता है यह पर्यावण हितेस ही नहीं है यह पर्यावण करन बनेता है इसके अतरिक जब इस संसले सिप्दाद को जलाया जाता है फूरता जलने में लंबा समय लेता है इस पिक्रम में या भारी मात्रा में बिसेली दूम और सर्जित करपदार पर्यावन के दूसरी इस समस्या के समाधान कैसे किया जा सकता है यह था संभाव पिलार्टिक क्यों प्योग से बचिए कपास या जूट के बने थेलों का प्रयोग किए जैब निम इसनी करनी है अब अपसिष्टों को अलग एकटा करिए और इनका अलग इश्दार्ण करिए आपने देखा होगा अभी हाली में सरकार ने भी बेन की थी को इसने पिलास्टिक को इस तरह अपने घरों घरों में बिवार में लाइए कोछ और तरीके भी सुझाए लिए जनक अपस्ट सर्मोफ्लाक्रटिक पुना हा चकरेत की जाते हैं। जिन बस्तुआं का पुनाहा चक्रन की आ जा सकता है, उनकी सूची बना सकते हैं। पुनाहा चकरन के लिए समय टॉक्ष कुछ रग पिदान करने वाले अभी कर्मक मिला दिया जाते हैं। इस से पुनाहा चक доп सामग्री का उपयोग विसेस रूप से खादबदातों के संचेन ये तो सीमित हो रहा है एक उत्तादाई नांगरिक की रूम में फायबार सिद्धान्थ को याद रखिए कि वह उपयोग करिए रीडि पुनह prova करिए दियूज पुनहाचकेद करिए रेसाइकल फुनए पराप और प्रात करिएzig रेकवर और फुांपयोगना करना रेफिश इस प्रकार की आत्रेछन करिए जो प्रयावन हित्यची वह क्या आपने कोई ऐसा कच्री का देज दिखा है जहां पसु विसे इस रूप से गायन कच्रा खा रही है खाद अपसिष्ट खाने की पिक्तरम में पसु पॉलिथिंग की धैलियों और खाद पदातों की रहपर भी निकल देते हैं क्या आप इसके परिढामों की कलपना कर सकते हैं पिलास्टिक पदात इंपसुगों के स्वसंतंत में कंठ रोध उत्फन करते हैं अत्वा आमसे में एक अस्तर बनाते हैं और अंधता उनकी मित्युखा कारण बन सकते हैं लापरवाही से इधर उधर फेकी कई पॉलिक्तिन की थेलियान नालियों को रुख देते हैं कभी कभी हम बहुत अधिक लापरवाही देखते हैं चिप्स से विस्कुट और अनखाद पदातों के प्रेफ और शड़क पर उध्यान अत्वा पिकनिक के स्थान पर इस्थानो नहीं चाहिए एक उत्तरदाई नागरिक के रूम में आप क्या उपाय सुझाती है बता सकते हैं मैंने हमेसे आप लोगों को उसे बताया है कि अगर इंसान दो कामों में दो काम सीजिया है तो आदा देश हमारा सुधर जाएगा वो देश बहुत आनिवर जाएगा पहला थो क्या होता है कि अधीकतर लोगों के अधिकार तो अपने पता होता है लेकिन वह अपने मूर करतब वुल जाते हैं अ है रिचा विबिकछ पिलास्टिक की थैलियाँ जलाय से मेंय अध्रवास सडक पर नहीं पहाए कि खरीचिदारी क्लिए जाते समय रहा ले सभी कतार जंदार पतार पतारags को करें कियंकर क नाईलोन प्लास्टिक पॉलिस्टर transformer पॉलिथिन, रेयों, संसलेसित रेसे, टेरीलिन, थर्मो पिलास्टिक, थर्मो सेंटिंग पिलास्टिक और इनी सब्दों के बारे में जालना था, ठीक हो, अगर आपने अच्छे से अध्याय सुना होगा तो इन सब्दों की परिवासा देने में सच्छा मुझा अब इसका निसकस बता दिया जबता है, आपने क्या सीखा है सद्धयाइञी संसलेसित रेसे, और पिलास्टिक प्राक्तिक रेसों की बाती, बहुत बड़ी से निमित होते है, जो बहुलक कहलाते हैं, बहुलक अनेग छोटी एकाईएwał से निमित होते है जबकि प्राक्तिक रेस से पौधों और पसुओं से प्राप्त होते हैं संसलेटित रेस से पेट्रो रसायन के रसायनिक पिक्तरन से प्राप्त होते हैं प्राक्तिक रेसों की बाती इन रेसों को भी कंपणों के रोम में बुना जा सकता है संसलेत्वित रेसों का उप्य भरहलू बस्त हुए जैसे रस्ते वाल्टियां परनीचर पात आधी से लेकर वायूयान जलयानों अंत्रक्षानों स्वास्थ सेवा आधी उच्छ विचिश्टा वाली उपयोगों में किया जा सकता है संसलेत रेशों के बेहत निर्माड़ी तू उपयों में लिये गए प्रसायनों के प्रकार के आधार पर उन्हें है रियोन, नायलोन, पॉलिस्टर और एक के लिए नाम थिये गए विवेन प्रकार के रेशे अपनी प्रवलता, जल और चूसन, चमता, दहन पिर कृटी, मोल, चिर इस्थायत आधी गुणों में परस पर भिंदन, ता रखते हैं आज पिलास्टिक के विवेन जीवन की कलपना नहीं की जाते हैं, चाहे गहरों या प्रवार, पिलास्टिक सभी ओड़ने, पिलास्टिक द्वारां उत्पन अफसर्ट, पर्यावर्ण हित्ते सी नहीं है, जलाने पर ये विसेली गेस उत्पन करते हैं, भूमी पर डाल देन से, इन्हें अब ब्रेष्ट होने में कई वरस लग सकते हैं, ऐसा इनकी जैव, आनिमनी करण, करनी परिकिती के खारण फोटो, हमें आवस्ता है कि संसले से रेसों उपलाक्टिक खाप्यों इस पेकार करें, कि हम उनकी अच्छे गुड़ों का आनन्द ले सकें, और साथी स अजीब समधायों कि परयावन संकट को नियून तम कल सकें, यह आपके इसी अध्या से समधित कुश्चन से यह देख लेना, ठीक है, पीडियाप आपकी टेलिग्राम चैनल पर दली हुई है, वहां से डाउंलोड करकर रख लें, क्या कर लाएं, डाउंलोड करकर रख लें अच्छे से पढ़िए और निकल जाएजिए, क्योंकि जाना टाइम भी इसमें आपको नहीं कपाना है, क्या आप जानते हैं, नाइलोन रेसम जैसा दिखता है, यह फिरवल और लचीला होता है, जब 1949 में लाइनोन नाइलोन सामने आया, तो उसके मुहाद गोड़ों ने ज महलाओं के मोजों कोई भारी मांगती, परमन तु दुर्भाग से दुतिय विसे होता है, यानि कि 1949 से 45 के चलते हैं, नाइलोन उतपादन का दिकांस बाद पहरा सूट बनायें तो, काम में लिया जाने लाँ, यह उतके बाद जब मोजों का उतपादन पुनहा प्यारम नाइलोन उपदरब्धी हो जाते थे, तो यह था आपका तीसरा चक्तर, 14 चप्तर में हम लोग बात करेंगे, पधार्थ, धातु और अधातु के बारे में जाने ही, नमस्का दोस्तों, तो चलिए हम लोग बात कर रहे थे, NCEIT कक्छाटवी की विग्यारी के बारे में, तो इसमें अभी तक हम लोग तीन चेप्टर आपके खतम कर चुके हैं, यह आपका 14 चेप्टर है, इसमें बात करेंगे हम लोग पधार्थ के बारे में, दातु और अधातु दोनों के बारे में जानेंगे, तो याद रखिए हमें सब, कि इसे जो भी आपकी NCEIT books हैं, इन्हें आपके बड़े लगन के साथ पढ़िए, द्हार रखकर, जो भी इनका Niscus होता है, यानि कि जो भी चेप्टर का पूरा निचोड होता है, वो लास्ट में बता दिया जाते हैं, तो बड़े द्हार के साथ आपको सुनना हैं वस, ठीक हैं, आप लोहा, अलूमिनियम, ताबा आदी जैसे कुछ पदारतों से परचित हैं, कुछ पदात आपके साथ चार में दिये गया है, आएरन हो गया, कोईला, सलफर, अलूमिनियम, कॉपर, ठीक, क्या आप उन पदारतों के नाम बता सकते हैं, जो धातू हैं, साथनी 4.1 में सेथ पदात अधातू, धातूं का अंतर उनके बहुत दिक और रसाइनी कुड़ों के आधार पर किया जा सकता है, इसमाड करिए कि चमक और कठोड़ता बहुत दिक कुड़ है, ठीक है, तो इसमें हम लोग इन सभी के बारे में जानेंगे, ठीक है, दातू और दातू कबरगी करंट के सपकार होता हैं, जैसे दातू आपकी आएरन ही, या लोगा, कोईलाव का दातू हुगया, एलूमेनियम, कौपर, दातू ही है, दातू और अधातू के बहुत ही गुड़ों के बारे में बात करते हैं, क्या आपने लोहार को लोहे के टुकड़े, अथवा लोहे से नेरमेद बस्तू जैसे फावड हुआ, बैलज़य, कुलहारी, आदी को पीठते हुए देखा है क्या इन बस्तूँ को पीठने पर आप इनके आफार में कोई परिवत्न पाते है, क्या कोएले के टुकड़े को पीठने पर भी बैसे परिवत्न के अफिक्चा करते हैं? आईए जानते हैं इनकी बारद, किरि अकला भूती इनने पढ़कर आपको निकल जाना है ठीक है करते नहीं बैठ जाना है कहीं पता चला कि दो से आप स्वयम को चोट ना पहुंचाने जो से पीटने का प्रयाद करें अलूमिनियम के तार पर भी जो से चोट करिए इसलिए पिकार का पिक्रम कोईले के टुपड़े और पैंसल लेड के साथ भी करिए अपने पिक्चरों में रेकॉर्ड कर सकते हैं आपने देखा कि लोहे की कील और एलूमिनियम के तार को पीटने पर उनका आकार परिवर्टन हो गया है यदि उन्हें अधिक सकती चे पीटा जाए तो उन्हें सीट में परिवर्टे किया जा सकता है आप संभावत मिठाईयों कुछ सजाने के लिए उपियोग में लाए जाने वाले चान्दी के वर्व से भी परचित होंगे आप एलूमिनियम पनी परड़ी का द्वारा खाद समगरी को लबटने के उपियोग से भी अवस परचित होंगे धाथूं को गुड जिसके कारां उनेपीकर सीट में परिवर्टित किया जा सकता है क्या है धातूं का वह गुड जिसके कारण उन्हें पीट कर सीट में परिवर्थित किया जा सकता है अगाद वर्धिनियता कहलाता है क्या एं धातुओं का वहा है गोड जिसके कारों में पीट कर सीट में परीवर्द किया जा सकता है उन्हें क्या कहते हैं अगार वरदी नहीं एता यह धातुओं का अभी लाग चड़ी गोड है जैसा आपने देखा होगा कोईले और पैंसल लेड जैसे पदार्द कब यह गोड पिदरसित नहीं करते हैं क्या हम इन्हें धातु कह सकते हैं बिल्कुल नहीं क्या बिना पिलास्टिक या लकड़ी के हते बाले गरम धातु के पात को स्वयम को बिना आगात पहुंचाए पकड़ सकते हैं सायद नहीं क्यों कुछ अन अनुभाओं की सूची बनाने का प्रयास करिए जिसमें एक उसमा के चालन के विशे में चा कह सकते हैं आप एक बिद्धुत कर्मी को पैचकर से काम करते हैं देखा होगा उसका हद तक किस पिकार का होता है क्यों आईए जानते हैं इसके बाले में याद करिए किसी बस्तू में बिद्धुत का प्रवा होता है किसी बस्तू में बिद् किया हुगा या दोगा। कच्छा चटवी में विभेन वस्लवभा की साथ एक किरिया में किया हुगे। किया हुगा अब इस ही किरिया में क्या हैं कि यह िविन देपदार्थों के साथ दोराई पेखचन लीजिए और उन पदारिथों को सूचालक ओं कुछालकों में बरगिर किति कर सकते हैं, जैसे लोही की छड़ सूचालक है, गंदा वापका कुचालक हो गया, तामी कीतार आपकी क्या होगे, यह आपकी सूचालक हो गई, कोईला आपका कुचालक है, आपने पाये कि लोही की छड़ कील और तांबी का तार सुचालक है जबकि गंधक और कुईला कोचालक है आपने अनुवाव स्मेट करने और फिर इसे क्रिया कलाब करत यह दिखाना था कि धातु उस्मा और वित्धुर की सुचालक होते हैं यह हमने कच्छा छटवी में सीखा भी था आप अलूमिनियम और तांबी की तारों का प्योग कहां देखते हैं क्या आपने कोईली की तारें देखी हैं निश्य दूप से नहीं धातू का वह गुड जिससे उन्हें कीज़ कर तारों में परिबर्ति किया जा सकता है उसे तन्यटा कहलाता है उसे क्या कहते हैं इन्हीं पॉइंट्टों को आपको पकड़ना है पता है पूरी कहानी आपकी इन्हीं पॉइंट को समझाने के लिए की गई है या गड़ी गई है तो आपको इनी पॉइंटों को जैसे दादूओं का वैगर जिससे उन्हें कीच कर तारों में परिवर्दिक किया जा सकता है तर्नता कहलाता है ऐसे ही पॉइंट पकड़ी हो पढ़कर निकल जागी क्या आपने कभी लोय की सीट, प्लेट, दातू का सिक्का और एक कोईले का टुकड़ा खर्ष पर गिरा कर उन्हें से उत्पन धोनी के अंतरपर ध्यान दिया है यदि नहीं तो आप प्याद प्रयास कर सकते हैं क्या आपने उत्पन धोनियों में पोई अंतर पाते हैं क्या आपने मंदिरों में लगड़ी की घंतियां देखी हैं क्या आपने इसका कारण पता सकते हैं दातुओं से बनी वस्तूओं को जब कठोर सत्य से टकराया जाता है तो एक नी नाद धोनी रिंगिंग साउंड उत्फन होती है माना आपके पास दो समान दिखने वाले डिपे एक लकडी से निमित और दूसरा धातू से क्या आप दोनों डिपों पर चोट करके बता सकते हैं कि कौन सा डिपा धातू का बना हुआ है क्योंकि धातू गायन धोनिया उत्फन करते हैं धातूं की गुड़े भी है क्योंकि धातूं गायन धोनिया उत्फन करते हैं यानि कि वे ध्वानिक कहलाते हैं दातुओं के अलावा अन्पदाद धोवानिक नहीं होते हैं, अगर कभी दातुओं का गोड़ लिखने के आ जाए, ते लिख सकते हैं पॉइंट को ठीक, उक्त के रियाकलाब करने के बश्चात हम कह सकते हैं, कि कुछ पदाद का ठोड़ चंकीले, अगात वड़, तन्न, धो होनिक, उसमा तथा बित्वत के सचालक होते हैं, पदाद जिन में सामानता ये गोड़ होते हैं, धातु कहलाते हैं, धातुओं के ये सभी गोड़ हैं, तिक, धातुओं के उधारन है आपके आयरन, कॉपर, ऐलूमिनियम, कैल्सियम, मैगनेसियम, इक्तिया दिए, इसके व हो जाते हैं, ध्वानिक नहीं और उसमा तथा बित्वत के उचालक हैं, ये पदाद आपके अधातु कहलाते हैं, अधातुओं के उधारन हैं, सलफर, कारवन, ऑक्सिजन, हॉस्पोरस, इत्यादी, सोडियम और पोटीसियम धातु नरम होते हैं, और नय चापन से भी काटा जा सकते हैं, मरकरी, पारा के वल ऐसा धातुएं, यो कमरी के तामान पर द्रव अवस्था में पाये जाते हैं, ये आपका वाल हैं, अब बात करते हैं, धातुओं और अधातुओं के रसानिक गुड़ों के बादे, ऑक्सिजन से अभिकिरिया, आप आयरन में जंगल लगन करिया, कर्षमर करिये, आपने कक्चा साथवी में, मैगनेसियन रीबन के बायूं में दहन के रिया कलाब किया था, आपने सीखा था कि दोनों पे क्रों हुए, ऑक्साइड बनते हैं, आयरन और मेक्स, मैगनेसियम की ऑक्सिजन के साथ निमलिकित अभिकिरिया, कुतूरा कर आएरेन एक तरी ऑक्सिजन और टू जल एस्टू ओ मैगनेसियम प्लस ऑक्सिजन किरिया कलब 4.3 आएरेन ऑक्सिजन और जल की अभी किरिया के पैड़ाम सरूर बने जंग की प्रकिति की जात करें लगभग एक चंबत जंग को एक खटा करिए उससे बहुत थोड़े जल में गोलिए आप आएंगी कि वह जल में निलम्मन की रूम में रहता है लटकन को अच् परिक्षन के इंसाल लाल नीले लेटमस पत्रों से करिए आप क्या देते हैं बिलेन अम लिये या चारिये जंग की प्रक्तिति का परिक्षन या की जंग होगे लाल लेटमस पत्र जंग का निलम्मन क्या कॉपर में भी जंग लगता है मैंने कॉपर के बरत्मों की सतर पर हरा पतार जमा हुआ देखा है जब कॉपर के बरत्मों को लंबे समय तक नम बायू में खुला रखा जाता है तो उस पर एक हलकी हरी परत जम जाती है या हरा पतार कॉपर हाइडरोकसाइड और कॉपर पर कार्वोनेट का मिसरन होता है अब किया निम्ले के थे इस पकाल अब मेगनेसियन रेवन के कृा कलाप नहले करें इस देशन कर से अब डीया खाने करने पर पराब तराक को जल्में गोल कर उसकी आमलिये या फिर चाळीये प्रक्किती जानने ही तूं बिलेन का प्रिक्षन करते हैं बिलेन अमलिय और चारी है आप इसको किस पेकाल सुनेश्चे करेंगे आपने प्रिक्षन किया होगा कि लाल लिकमस नीला हो जाता है इसलिए मैगनेशनियम के औक्साइड की प्रक्किती चारी होती है सामानत दात्विक ऑक्साइड छारिये प्रक्रक्रिति के होते हैं क्रेय अकलाब 4.4 चोडित सल्फर की कुछ मात्रा एक उद्धान चम्मच में लीजिए और इसे गरब करें यदि उद्धान चम्मच उपलब्द ना हो तो आप किसी भी बोतल का धात्व के ढखकन ले सकते ही इसके चारों और एक धात्व कताल लफिट लीजिए जैसा की चित 4.4 एमें दिखाएगा जैसे ही इस तरह से जैसे ही जलना प्यारम हो तो चम्मच को एक गैस जार या काच के गिलास में ले जाईए गिलास को एक ढखकन से ढख दीजिए जिससे बनने वाली येस बाहर न जासके कोश समय पश्चा चम्मच को हटा दीजिए गिलास में थोड़ा जल लाली और तुरंत ढखकन से बापस ढख दीजिए अब गिलास को भली भाती हिलाईए बिलेयन का परिक्षण के रफना लाल नीले लेटमस पत्तों से करिये लेटमस पत्तों द्वारा बिलेयन का परिक्षण केलिएम हैड़ ओकस्एड केलिसियम सल्फफर और ऑक्षिजन की अभी क्रियास में बनने वाले उत्पात का नाम सल्फफर डाई-ाकस्एड गैस है जब सल्फर डाई-ओकस्एड को जल में बिले करते हैं तो Ranch-Sulfuric, Site-Sulfurus Amla प्राफ्त होता है, अभी केरिया नेमनेट कार्ड दी जा सकती है, शलफधाई Oxide plus Gel यह अभी केरिया करके सल्फिवरस Amla मनाते हैं, H2, CO3, सल्फिवरस Amla नेले लेटमस पथ को लाल कर देते हैं, हैं सтесь ल कुल और जान डार समस्दift आपके नैले लेटमास को पथ नाल कर देते हैं सामानता अधातिओं के उक्साइड कैसे होते हैं कर surah और अधातिओं के अम-दा प्रेयोपसाला में काम आने वाली कुछ अमलों और च्छारों की नाम याद करिए जो आपने कप्छा साध्रियों पड़े थी अब बात करते हैं जल के साथ अविकिरिया आएए देखें धातु और अधातु किस पकार जल से अविकिरिया करते हैं सोडियम दातु बहुत अभी किरिया सील होती है यह ऑक्सीजन और जल के साथ अथेन तीब अभी किया करता है अभी किरिया में बहुत अधे उसमा उत्पन होती है इसलिए यह मिट्टी के तेल में संचित रखा जाता है किरिया कलाव 4.5 एक 250 ml का बीकर या काच का गिलात लिए इसे यादा जल से भरिए अब सावधानी पूरवग एक छोटा सो सोडियम का टुकड़ा काटिए फिल्टर पत का उपयोग कर इसे सुखा लिए फिर रूई के छोटे टुकड़े में लपिड लिए रूई में लिपते सोडियम के है तो बीकर कुछ हुई है आप क्या अनुबाव करते हैं कि आप बीकर गरम हो गया बिलेयन का लाल और नीले लेटमस पत्तों से परिक्षन कर गयो बिलेयन अम लिए है या चारी में आपने देखा है कि सोडियम जल के साथ तीब अविक्रिया करता है कुछ अन दातु यसा नहीं करते हैं उधारन के लिए आयरन जल से देमी अविक्रिया करता है सामानता अधातु जल से अविक्रिया नहीं करते हैं सामानता अधातु जल से अविक्रिया नहीं करते हैं एक बहुत सक्रिये अधात हुए बाईयों में खुला रहने पर रखने पर यह आग पकड़ लीता है हॉस्पोरस से बाईयों डालिये ऑप्सीजन का पर ना हो सकी इस लिए उसे जल में रखा जाते हैं अब बात करते हैं हमलों से अभी करिया आईये धातू और अधातू अमलो और सावदानी परक्नली के मुए को अपने चेहरे से दू रखी परक्नली पकड़ने के लिए परक्नली होल्डर का प्रियोप करिये साइनिक फॉर पॉइंट्स फाय में सूची बत दातू और अधातू कि नमूने पिथक परक्नली में लीजे उन्हें A, B, C, D, E, F से चिन्न परक्नली में एक एकर के 5 एमिल तनू हाइड्रोक्लोरिक हमले डालीए अविकिरिया का सावदान पूर्वक पेच्छंड करिये यदि ठंडे पिलेयन में कोई अविकिरिया नहीं होती है तो परक्नली को हलका गरम करिये पितेक परक्नली के मुए के पास एक जलती भी माचिस की तीली लाईए यही करिया कला तनू हाइड्रोक्लोरे कम के स्थान पर तनू पिरिक हमले लेकर दोराईए क्या धातू और अधातू अमलों से भिन नपिगार से अभिकरिया करते हैं परक्नलियों के मुह के पास जल्दी हुई माचिस की तीली लाने पर कुछ में पॉप दोनी क्यों उत्पन्न होई थी आपने पाया हुआ भी अधातु सामाजता अमलों से अभिक्रिया नहीं करते हैं परन्तु धातु अमलों से अभिक्रिया करते हैं हाइड्रोजन गेस उत्पन करते हैं जो पॉप दोनी के साथ जलती है आपने देखा है कि copper तनु भाइड्रोक्लोरी कंब से गरम करने पर भी अभिक्रिया नहीं करता है परन्तु ये sulfuricंब से अभिक्रिया कर लेता है बात करते हैं छारों से अभिक्रिया एक परक्नली में sodium hydroxide का ताजा बिलियन उनकी उसकी 3-4 टिकिया 5 ml जल में गोल कर बनाई है इसमें एक aluminium की पन्नी कर टुकडाल डालिए एक जलती भी माचिस की तीली परक्नली की मुई की निकट लाई है ध्यान से पिक्षंट लीजिए पॉप दोनी क्या दरसाती है पहले की तरह पॉप दोनी hydrogen gas की ओपस तीती दरसाती है धातु sodium hydroxide से अभी किरिया पर कर hydrogen gas उत्वन करती है अधातुओं की चारों से अभी किरियाएं जटल है प्रयापका विश्थापन अभी किरिया कॉपर सलफेट और आयरन के मत अभी किरिया वाले किरिया क्लाप को याद करिए जो आपने कक्षा साथ भी में किया था आईए इस पिकार की कुछ और अभी किरियाएं देखते हैं किरिया क्लाप 4.8 दस मिली के पांच भीकर लीजिए उन्हें ए बी सीडी इचिन्नेत कर दीजिए पितेक भीकर में लगवा 500 ml जल दीए पितेक भीकर में चित 4.6 ते में 10 आई पदारतों में से पितेक का एक चमबच गोभल दीजिए इस सिक्स पॉइंट यह हो गया सिक्स पॉइंट बी बीकर ए कॉपर सल्पेट प्लस जिंक का टुगड़ा बीकर भी कॉपर सल्पेट फिलर्स लोहे की की बीकर सी जिंक सल्पेट तामे का चीलन बीकर डी आयरन सल्पेट तामे की चीलन बीकर ए जिंक सल्पेट लोहे की कील ठीक है आपने विवर्ण बीकरों में क्या परीवर्तन देखेते हैं आपने पढ़ा है कि एक दातु दूसरे दातु को उसके योगे की जली विलेन से विस्थापित करता है बीकर ए में जिंक कॉपर सल्पेट फिलेन से कॉपर को विस्थापित करता है और इसलिए कॉपर सल्पेट अन्डीला रंग आदिस हो जाता है और बीकर के पैंदे इपर कॉपर का लाजचून जमा हो जाता है अभी किरिया को निमनेपकार से पिदर से किया जाता है कॉपल सल्पीट फिलस जिंक, जिंक सल्पीट फिलस कॉपल बीकर C में जिंक का कॉपल द्वारा और बीकर E में आयरन द्वारा विस्थापित हो सकता है इसी पिकार बीकर D में आयरन का विस्थापन कॉपल द्वारा हो सकता है क्योंकि हम बीकर C में कोई परिवर्तन नहीं देखते हैं हम इस निसकर पर पहुंच सकते हैं कि कॉपर जिंक सल्पिट से जिंक को पिती स्थाफित करने में सक्षम नहीं है परन्तु क्यों जब बीकर A में जिंक कॉपर को पिती स्थाफित कर सकता है तो बीकर सी में कौपर जिंक को पिती स्थापित क्यों नहीं कर सकता है याद रखिए बिज्ञान मनमाना नहीं होता है यह तत्थों पर आधारे निश्चित नीमों का पालन करता है पर यह नियम एह है कि जिंक, कौपर और आहरन से अधिक अभी क्रिया सील है अब देखिए इस लाइन को बताने के लिए कितनी कहानी बताईए याद रखिए जिंक और कौपर जिंक, कौपर और आहरन से अधिक क्रिया सील होता है एक अधिक अभी क्रिया सील धातु कम अभी क्रिया सील धातु को बिस्थापित कर सकता है परन्तु कम अभिक्रिया सील दातु अधिक अभिक्रिया सील दातु को इतीज थापित नहीं कर सकता अब आप समझ सकते हैं कि B का D में B का D और E में बेश्थापन अभिक्रिया क्यों संपन नहीं हुई कि आप जिंग आयरन और कोपड की मंत अधिक अभी किरिये शील सी त्सक्म अभी किरिये से धातू की क्रेग क्रम का अनुवाल लगा सकते हैं ऐ liberty बात करते हैं धातू और अधातू की उपएँ आपको अनुवाल लगाने में सब्चमब होना चाहिए कि क्यों दातुओं का उपयोग मसीने मोर्टर गाड़ियां वाईवयां रेल गाड़ियों उपगरों उद्दोगिक साज साजो सामान खाना मराने कि पात जल वयलर आदी के निर्मान में किया जाते हैं आप कुछ अधातुओं के उपयोग से भी परचित होंगे या कुछ अपके रोचक उपयोग दिये जा रहे हैं हमें विश्वा से या आप उन्हें सही अन्मान पाएंगे अधातुओं जो हमारे जीवन के लिए आवस्ट हैं और जिसे सजीव सोसन के समय अंदल देते हैं अधातुओं जिनका उपयोग और वर्कों में पौदों की बिद्धी हितू किया जाते हैं अधातु जिनका उपयों जल सुद्धी गंपिकरम में भी किया जाते हैं। अधातु जिनका बैगनी रंग का विलें एंटिबायोटिक की रूम में भी घहाओं पर लगाया जाते हैं। पठा मुक्कों में प्रिक्त होने वाला अधातु। आप अपने अनुवा से दातु और अधातु उठे कुछ और उपयों जोड सकते हैं। आपने कक्चा सादवी में सीखा है। क्या सीखा है। रसाने कभ किरिया से नई पदात बनते हैं। यह पदात उन पदातों से भिन होते हैं। जिन से जिन में अभी किरिया होती है अभियादी कोई पदार्थ रसाने कभी किरिया हों द्वारा ठंडा करके गरम करके अत्वा बिद्धुत अभगटन द्वारा और अधिक बेग्टित नहीं किया जा सकता है तो वह तत्त कहलाता है सलफर एक आपका तत्त हैं इसी पिकार आयरन और कार्वन भी एक तत्त हैं तत्त के एक नमूने में एक ही पिकार के परमाडू होती है परमाडू तत्त की सबसे छोटी ही काई होती है तत्त के बहुते परिवर्तनों में तत्त के परमाडू आपरभावित रहते हैं उधारन लि कि निए द्रव सलफ़ का परमाणू जो भूं उनों से ठोस अत्वा वास सफंधर की परतों के समाने थे यह की ब्रह्मट मैं पराठ्व कि यह संख किसमें और इन्हें बनाने बाले ततों की संख्या सीअ में थ intest report on Ivan 94 से अधिकन लदात्व तत्तों का एक मत्मों बरगी करने हैं अधिकास तत्त धातु हैं सेज तत्त या तो अधातु हैं या फिर उपधातु हैं उपधातु धातु और अधातु दोनों के गोड़ रखते हैं उपधातु में आपके धातु और अधातु दोनों के गोड़ रहते हैं तो इसमें आपने क्या क्या सीखा है परमाडू के बारे में जाना है चालक विस्थापन अभिक्रिया तन्यता तत कठोरता अगादवर्ण नहींता दातू उपदातू अधातू द्वाने बस इनी को समझने के लिए इनी सब्दों की परिवासा जानने के लिए पूरा चप्ट होते हैं सामानता धातू अगादवर्ण निय और तन्य होते हैं अधातू नहीं होते हैं सामानता धातू उस्मा और विद्धुत के सुचालक होते हैं परन्तू अधातू नहीं होते हैं दहन करने पर धातू ऑक्सीजन से अविक्रिया कर धातू ऑक्साइड बनाते हैं जो छ कुछ दातु जल से अविक्रिया कर दातु हाइड्रोकसाइड और हाइड्रोजन गैस उत्पन करते हैं, अधातु जल से अविक्रिया नहीं करते हैं, धातु अमलों से अविक्रिया करते हैं, धातु लवड तथा हाइड्रोजन गैस बनाते हैं, सामानता अधातु अमलों से अ अभिक्रिया नहीं करते हैं कुछ धातु तारों से अभिक्रिया कर हाइड्रोजन गयस देते हैं अधिक अभिक्रिया सिल धातूं को उनके धातू यह उक्कों के जलिये विलेन में विश्थापित कर देते हैं धातूं और अधातूं के कद्धैनिक जीवन में बयापक उप्यो होता है यह आपका इस अध्यायगा पूरा नेसकर्स इसी चेप्टर से समद्धित आपके questions दिए गए हैं तो इन्हें देख लिए न और आपकी जो PDF थी वो पर डाल देगे हैं उससे डाउनलोड करके रख लें पर एक बार अच्छे से पढ़ लीजिए और निकल जाईए क्योंकि इसमें ऐसा कोई भी सब्द नहीं मिलेगा जो आपको समझ में आ सकें क्योंकि बहुत ही साधान सब्दों में एक कहानी का रूप देखकर लिखिया वे हैं तो यह था आपका चौत्रा चेप्टर दात्व और अधात्व पांचवे चेप्टर में हम लोग बात करेंगे कोईला और पैटॉलियम के बारे में हेलो दोस्तों तो चलिए हम लोग बात कर रहे थे NCEIT करच्छा आठवी की बिज्ञान के बारे में इसमें अभी यहारे में चार चेप्टर barking रखता है यह आपका फांचवे चेप्टर को देखते हैं चलिए हम लोग पांचवे चेंटर को आंप फांचवे प्यारतों को उपयोव में लाते हैं। इन में से कुछ प्रक्तिती में पाय जाते हैं। कुछ का निर्मान, मानविये प्रयासर उसे किया गया है। क्रिया कलाप 5.1 आपने देनिक जीवन में उपयोग में लाई जाने वाले पदार्थों की एक सूची बना सकते हैं। क्या इस सूची में बायू जल मिलता और खने संबले थें। क्योंकि ये सभी प्रक्ति द्वार उपलोद कराये जाते हैं। ये आपके प्राक्तिक संसाधन कहलाती हैं। क्या बायू जल और मिलता, मानव एक कुरीय कलाकों दोरां समाब्ध हो सकती हैं। जब जल के बारे में आपक्चा सादमी में बढ़ चुके हैं, क्या जल एक आसेमित संसाधन है। प्रक्ती में विवेण संसाधनों की उपलत दिदिष्टी से प्रक्तिक संसाधनों को ब्याप्विक उपस्तित होते हैं और मानभी ये क्रीया कलापों से समाप्त होने नहीं होते हैं जैसे आपको सूर हो गया सूर से चुल कैंड़ां और वाले प्राक्तिक संतादूनों की बात करें तो प्रक्ति में अनकी वाद्त की मात्रव सीवित थे इमान में यह किरिया कलापों द्वारां समाप्त हो सकते हैं इन संसाधनों के उदारने आपकी बन हो गया है बनेजीव, खानेज, कोईला, पैटॉलियम, प्राक्तिक गयाज अब सूर के पिकास का आप लोग कितना भी फिरेव करिये, बायू का कितना भी फिरेव करिये, खतम थोड़ी होगी बायू, इसलिए देखा आपने 2014 से, जबसे आपकी NDA सरकार आई है, तो यह आपकी इस तरह की उल्जापन, जैसे बायू से उल्जापन, सूर से, जल से, इस संसाधनों की समाप्थ होने वाले संसाधनों की बात करे दो बन कार्ट की खतम किये जा रहे हूं, बन GP इसतरहu खनेज गविला पेटॉलियों तो यह आपकी समाप्थ होने वाले, पराक्ति संसाधन किरिया कलब 5.2 कुछ पात लीजिए उन्हें पॉपकॉर्ण मोंखली बोने हुए चने टौपीयों से भरिए विध्यातियों को साथ के समहूं में बाढ़ दिजिए अब इन समहूं को एक दो और चार विध्यातियों वाले उप समहूं में बाढ़ दिजिए उन्हें किम ज़िए आप उपक्समोग उब्भोकताओं, को निरूपित करते हैं, जन संख्या मैं बिध्धि के साथ दूसरी और तीसरी पिडी मैं ओब्भोकता की संख्या अधेते, पितेक समो के लिए मेज परे पूरा भरा पात रखते कि पितेक समोग की पहली पीडी के उपभोगताओं से कहिए कि वे अपने समोग के पात से वस्तुओं का उपभोग करें अब पितेक समोग की दूसरी पीडी को भी बैसा है करने के को करिए बिंद्यातियों से कहिए कि पितेक पात में विबस्तुओं की उपलब्दता को ध्या तो पितिक संबू की तीसरी पीडी वो इसका उप्योग करने केए और अन्तिम रोग से देखिए कि तीसरी पीडी के सभी उपोगता हो खाने ही तू कुछ मिला है या नहीं ये भी देखिए कि क्या पात्रों में अभी कुछ सेस बखिया है माल लीजिए कि पात्रों के खादपदार्थ कोईले पैट्रोलियन या प्राक्तिक गेस्ट जैसे समाप्त होने बाले प्राक्तिक संसादनों को पिदर्सित करते हैं पितेक समूव का उठोब पिती रोब भिन हो सकता है क्या किसी समूव की पहली पीडी बहुत अथि लाजजी है हो सकता है कुछ समूव में पहली पीडी आने वाले पीडी के लिए प्राक्तिक संसादनों की उपलत्वता के विशह में चिन्ते थो इस अध्या में हम कोईले पैटॉलियम और प्राक्तिक गेस्ट जैसे कुछ समात्थ होने वाले प्राक्तिक संसाधनों के विशय में अध्यान करेंगे। इनका निर्माद सजीव प्राणियों के मिर्द आउपसेसों जीवास्मों से उतने। अता है इने जीवासमी इनन कहते हैं। यहां आप लोगों के महत्मा गांधी ने वक्तब बोला था एक कथन कहा था आपको सायद यादो कई बार हम लोग भी इसकी चर्चा कर चुके हैं। महत्मा गांधी ने कहा था कि प्राक्तिर संसालन धर्ती हमारी आवसक्ताओं को पूर्टी की आवसक्ताओं को पूरा कर सकती है। लेकिन किसी एक लाल्ची बैठती के आवसक्ता को इत्वी पूरा नहीं कर सकती है। तो यहां समझाने का यही मतलब है कि अगर हमारी एक पीड़ी है चली हमारे जो पूरवश्थ थे वो अच्छे से सीमित तरह की से यहां हम लोगों के बारे में सूच कर वो उपयोग करते रहे तभी आज हमारी लिए जल उपलब्द है तेल उपलब्द है अब आज हम लोग क् में आकर पूरा तेल, कोईला, प्राक्टिक गेस अभी उपयोग करने है और अपनी आने वाली पीड़ी के लिए ना रहने में क्योंकि आपको पता है कि कोईला हो पिर जाए आपका कोई प्राक्टिक गेस हो पैटल हो यह एक-दो साल में बनने वाला तो है नहीं हजारों सा के बाद बनता है ठीक है बात करते हैं कोईला कोईला आपने कोईला देखा होगा या इसके बारे में सुना होगा यह पत्थर जैसे कटोर काले रंग का होता है इस तरह से खाना पकाने ही तो उपयोग में आने वाली इंदनों में कोईला आई है पहले इसका उपयोग रेल एंजिनों को चलाने के लिए भाब बनाने में होता था इसका उपयोग तापिये सकती सैंतों में विधूत पन करने हितू भी किया जाता है कोईले का उपयोग विभिन उद बाड जैसे प्राक्तिक प्रक्रमों के कारण एबन मिर्दा के नीचे दब गए उनके उपर अधिक मिर्दा जम जाने के कारण भी संपीडित हो गए जैसे जैसे बैग गहरे होते गए उनका अताप भी बढ़ता गया उच्छ दाव और उच्छ ताप पित्वी के वीतर मेट प करम द्वारा कोईले में परिवर्तन को कारवनी करन कहते हैं क्योंकि यह वनसपति की आउसेसों से बना अताहे कोईले को जीवास में इनन भी कहते हैं, चित्व 5.2 में एक कोईले की खान को दिखाये गया है, एहाँ की कोईले की खान वायू में गरम करने पर कोईला जलता है मुखरोब से कर्मटाइट गैस उत्पन करता है उत्दोम में कोईले के पेक्रमड द्वारा कुछ उप्पयोगी वह पात प्राप्त किया जाते हैं जैसे कोप, कोलतार, कोईला गैस यह उसी तरह से हो सकता है आप लोगोंने नहीं देखा होगा तो ठीक चमगादड देखी चमगादड का तेल निकलता है क्या करता है चमगादड से तेल निकलता है कई लोग जो इस तरह की काम करते हैं वो तेल निकलते हैं बहुत उपयोगी होता है तेल उसका चोट दर्व महरत के लिए तो उसका क्या है कि अब यही वह किसी में तो बगलेगा नहीं बगलेगा तो यही वह आपका जो भी पेट्रोल डीजल होता है इसी तरह से आता है कोग यही कठोर सरंद और काला पदाते यह कारवन का लगवक सुद्धरूप कोग का उप्यूप इस पात की उद्धो के निर्वान बहुत से धातों के निस्क्रशन में किया जाता है कोलतार यह एक आपरिये गंद वाला काला गाड़ा दिरभ होता है यह लगवक 200 पदातों का मिस् दारतों के उद्धोगी निर्मार में तथा उद्धोगों की जैसे संसलेतिज रंग औस दी बिस्वोटक सुगंत पिलास्टिक प्रेंट फोटोग्राफिक सामगरी चत निर्मार सामगरी आधी में होता है रोचक्तत मौत और अन्यकीटों को भगाने ही तो प्रयोग में ला द्वाण में कोलतार किस्थान पर यक प्रेटोलियम को पाज भीटों में कप्रिगों किया जाता है कोईला गैस कोईले की प्रक्रमड द्वारा कोल को बनाती समय कोईला गेस प्राफ्त होती है या कुविला प्रक्रमण सेंद्कों की निगत इस्ताफित बहुत से उद्धूहों में इंधन की रूम में उपयोग की जाती है। लंदन में 1810 में, निवार्क में 1820 के लिए आसपास कुविला अगेस का उपयोग पिथम बाद सड़कों पर रोसनी के लिए किया गयाता। पैटटॉल कभी हलके 140 वा आओं जैसे आपका मोटर साइकलों में में बारी मोटर वायनों जैसे इसक तरोकों टैंक्रों को चलाने के लिए डिजल काम आता है। क्यूंकि एक जमीन के नीचे के चतbau्चे की मत्रहा से निकाला जाती है। क्या आप जानते हैं कि पैटॉलियम कैसे बनते हैं पैटॉलियम के निर्माण समुद्ध में रहने वाले जीवों से हुआ है जब ये जीव मिल्द हुए इनके सरीर और समुद्ध के पेंदे में जाकर जम गए फिर रेग अतबा मिट्टी कीता हूं द्वारां ठक गए लाखो तेनों वरस्णों में बायू की अनुवस्ती ऊच्चिताप और ऊच्चिताप से ने मिल्द इवों को पैटॉलियम प्राक्तिक गैस परिवर्ति कर दिया चित 5.4 में देखे जो पैटॉलियम और प्राक्टिक गयस के भंधारों को दर्साता है अब देख सकते हैं कि पैटॉलियम तेल और गयस की परते हैं जल की परत के उपर हैं ऐसा किया है याद करिए कि तेल और गयस चल से हलके होते हैं इनमें मिस्विट नहीं होती है तेल और से चेताने जल हो गया तेल ग्यास है अब प्रवेश चेताने लिट श टैर्म हुए क्या यह्ख तेल के कुवर हो गया ? तेल के कि पाहले तेल कनुव फैन सिलीवी बिनिया अमेरिका में 1869 में परवेधित डिल किया गया था आठ वर्सवाद 1867 में असम के माकूं नामकिस्थान पर तेल का पता चला बारत में तेल असम गुजरात बंबेहाई और गोदावरी तत्हा किष्णा नदियों के बेशन में पाया जाता है प्रेश करन इसकी घंध आतुरीय होती है यह वेवन clean संगत्सके को असने हैं कि फेराफिन ओंौ को फिस्करन कहला है यार कार प्रैटॉलियूम प्रस्करणी में सम्पारिफ किया जाते हैं प्रैटॉलियूम के लिए तरहुन संगट पंझधत ओनके ? Assigny . देये देए लए कि एपम कि पेटलियुम प्रेस करेएं देए है पेटलियुमार के बीवन संगटहों संगट्त्रगी ऊपएोः पेट यह चाह świe पेटलियुम संगट्रग ऊपएव देवेद्पेट Story प्रेटियम गैस एल्पीजी घरों और दोगों में इनन के रूप में पैटॉल मॉटर नीदन सुच के धुलाई के लिए बिलाए मिट्टी कतिर इस्टोप लेंप जैट बाई वैन के लिए इनन डीजल भारी मॉटर वानों विद्धित जन्नेतों के लिए इनन इसने यक्तिय इसने हैं पैरापीन मॉन मरहम मॉंबत्ती बैसलीन आदी बिटुमें प्रेंट एवं सड़्प निर्माड़न थी आंगे बात करते हैं पैटॉलियम और प्राक्तिक गयस से अनेग उपयोगी पदार्थ प्राप किये जाते हैं इन्हें पैट्रो रसाइन कहते हैं इनका उप प्राक्तिक गयस से प्राक्त हैट्रोजन गयस का उपयोग और वरकों इवरिया के उत्पादन ही तुप किया जाता है अपने बहुत अधिक बेवसायक मात के कारण पैटॉलियम को काला सोना भी कहते हैं प्राक्तिक गयस प्राक्तिक गयस एक मात्पूर जीवास इनन है क्योंकि इसका परिवहन पाईपन वारा सल्था पूर्वव हो सकते जाता है प्राक्तिक गयस को कुछचदा पर संपीधित प्राक्तिक गयस के रूम में बंडारे किया जाता है सी एंजी का उपयोग उज्जा उत्पादन हेतु किया जाता है अब इसका उपयोग परिवहन बाहनों में इनन के रूम में किया जाता रहा है क्योंकि यह कंपिदूसन कारी है यह एक स्वप्च इनन है सी एंजी का अधिक लाव यह है किसे घरों और कारकानों में सीधा जलाया जा सकता है जहां इसकी आपूर्थी पाइपों के माध्यम से की जा सकती है पाइप लाइनों का ऐसा जल बढ़ोद्रा गुजरात दिल्ली के कुछ भागों रन इस्थानों पर उपलब ते हैं प्राक्तिक गेस का उपयोग प्यारम भी परदार्थों के रूम में बहुत से रसायनों और उपरवर्खों के ओद्धो भीक निर्माड में किया जाते हैं बारत में प्राक्तिक गेस के विशाल भंडारन हमारे दिसमें प्राक्तिक गेस्तिक पुरा राजिस्तान महाराष्ट किष्णा गोदावरी डिल्टा में पाई जाते हैं कुछ प्राक्तिक संसाधन निर्मित हैं सीमेत हैं आपने सद्ध्या के प्यारा में पढ़ा है कि कुछ प्राक्तिस अंसारन जैसे जीवास मीनन, बंखनिज, आधी समप्त होने वाले हैं आप जानते हैं कुवेला और पेटोलियम जीवास मीनन, मिर्ट जीवों के इनन में परिवर्दन के लिए लाखों वर्ष का समय लग जाता है, दूसरी वर इनकी ग्यात बंदार कुस्तो वर्ष और चलने वाले हैं, इसके अतरिक्त इन इंद्रों का जलना वाई के दूशन का इनका समद्ध विस ऊशनन से जीए, अतहाय यावास के कि हम इन इंद्रों का व्यों तभी करें जब नितान आवस्थक हो, इसके पड़ाम स्वरूप परियाबन बेहतर बनेगा, विस ऊशनन का खत्रा कम रहेगा, इंद्रों की उफलगता लंबी समय तर होई, बायरत में प पेट्रोल डीजल बचाएं, उनके गुरित हैं, जहां तक संभाव हो गाड़ी समाल और मध्यम गती से चलाएं, यातायात लाइटों पर, अधवा जहां आपको पितिक्षा करनी हो, गाड़ी का जन बंद कर दीजिए, टायरों का दाप सही रखिए, गाड़ी को नियमित र रखाओ, सुनिश्ची कीजिए, तो इसमें हम लोगोंने क्या देखा है, कोईला के बारे में देखा है, कोईला, गैस, कोलता, को, जिवासिमिनन, प्राक्तिक गैस, पेट्रोलियम, पेट्रो, पेट्रोलियम परिस्करनी, इनी के बारे में मैं जानना है, जिससे आगे अगे तो इनके बारे में हमें पता तो होना चाहिए इसलिए कहीं कोईला लेखा मिल गया हमें पता ही नहीं है कोईला क्या होता है तिसी लिए आपको सलाय दी जाती हैं सीयाइटी पड़ने की कि सेभी सर्विस के लिए राम इण हैं आपने क्या सिख अ Q educational और प्राक्तिक गेस्स जीवाक्स मिनme जीवासमी इंदन का निर्माट से जीवों के मिलता उसेसों से लाहों वर्स पूरू हुआ था जीवासमी इंदन समाप्त होने वाले संसाद में कोग, कोलतार और कोईला गैस कोईले से प्राप्त उत्वाद हैं पैटॉलियम के परिसकर्णट से पैटॉलियम गैस, पैटॉल, डीजल, मिट्री, कतेल, पैराफीन मौव, इसने यक्तिव, आधी प्राप्त है, कोईले और पैटॉलियम के संसादन सीमत हैं, हमें इनका नय उचित उप्यों करना चाहिए यह आपके अभ्यास के लिए क्विश्चेंस दिए गया हैं, मैंने देखने हैं, पीडियाप डाउनलूड करके रख लेना, टेलिग्राम पर डाल दी थी, ठीए, तो यह थापका, पांच बाच चप्ट, चटवे चप्टर में बाहत करेंगे अब्लोग, देहन और जुआला के बारे में, नमस्का दोस्तों, तो चलिए हम लोग बात फेर रहे हैं जी, N-C-E-R-T, कच्छा आठवी की विज्ञान के बारे में, तो इसमें अभी तक आपके पांच चप्टर हम लोग कतम कर चुपेंगे, यह आपका छटवा चप्टर है, इसमें ब बता दिया जाता है, जो आपका मेन उद्देश होता है इस चप्टर को पढ़ने का, उसे समझा दिया जाता है, ठीक है? हम घर पर उद्दोगों में और बाहनओक को चलाने के लिए बेबहन पिगार की हिंदनों का उपयोग, बेबहन प्रियोजनों के लिए करते हैं क्या आप अपने घरों में प्रयोक्त होने वाले कुछ इंदनों के नाम बता सकते हैं व्यापार और उद्धोगों में उपयोग होने वाले कुछ इंदनों के नाम बताई मोटर गाड़ियां चलाने में कौन से इंदन काम में आते हैं आपकी सूची में समले इंदन होंगे गो Caste Kooya, Petalter, Diesel Somepidic Practicess यानि कि CNE आप मौमबत्ती के जलनें से परचते हैं मौमबत्ती के जलनें और Kooya जैसे इनधन के जलनें में क्यान तरह साइद आपका नुवान सही था मौमबत्ती ज्वाला के साथ जलती हैं जबकि Koila नहीं इसी पिकार आप अनेक कैसे पदार्थ पाएंगी जो बिना ज्वाला के जलते हैं आईए जलने के रसायनी पिक्रम और इस पिक्रम में उपन ज्वाला के पैरूपों को काद्यन करेंगो दहन क्या है? कच्चा साथ भी में मैगनेसियम दहन के क्रियाकलाब का इस्मयड यानिक याद के लिए हमने देखा था कि मैगनेसियम चल कर मैगनेसियम ऑक्साइड बनाता है और उसमा तथ हम प्रकास उत्पन करता है कि इसी पिकार का क्रिया किलाव हम एक कास्ट कोईले का टुकड़ा लेकर कर सकते हैं कास्ट कोईले की टुकड़ों को संडासी से पकड़िए और एक मौंबत्ती अत्वा बुन सैन बर्नर की जुआला की निकट लाईए आप क्या देखते हैं हम बाते हैं कि कास्ट कोईला बाय छाइन में जलका कारवन डाई ओकसाइट ऊसमा और पिकास देता है कि इस तरह से मैंगनेशियम का दहन हुए है कि जलना तो रसायन इक प्क्रम में पिक्रम जिसमें पदार्थ औक चीजन से अभिकिरिया कर ऊसमा देता है दहन कहलाता है रसायनिक पिक्रम जिसमें पदार्थ और सीजन से अभिकिरिया कर उस्मा देता है दहन कहलाता है जिस पदार्थ का दहन होता है वह है दाहा कहलाता है इसे इनन भी कहते हैं इनन ठोस द्रव या फिर गैस हो सकता है कभी-कभी दहन के समझ जवाला की रूम में अत्वा एक लौपी रूम में प्रिकास्वी उत्पन होता है उपर दी गई अविक्रिया में मैगनेसियम और काफ्ट कोला दहन पदालती ठेक ही तो है हमारे सरीर में भोजन ऑक्सीजन से अविक्रिया कर अगटित होता है और ओस्मा उत्पन होती है यह हमने कख्छा सात्वी में सीखा भी था किरिया कलाव 6.1 6.1 इस्टरा मार्चिस की तिलिया मिट्टी का तेल कावज लोहे कीखिने पत्थर के टुकड़े सीचा आदी कुछ पदार्थ एकटिक करिए अपने सिक्चक की मदद से देखरेक में इन पदार्थों को एक एक करके जलाईए यदि पदार्थ जलता है तो इसे दाहर दिखाईए अन्नधा उसे आदा है लकड़ी जलता है कावज पदार्थ जो जलते हैं और आदा है पदार्थ जो नहीं जलते हैं क्या आप कुछ और पदार्थों के नाम बता सकते हैं क्रिया क्लाब 6.2 को देखते हैं याद रखेए जो भी क्रिया क्लाब होते हैं इन्हें अच्छे से पढ़के आपको निकल लाएं इसमें जाना दिमाग मत लगाईए कहीं आप बैठे रहे हैं याई करते वगे करना नहीं है बस आपको निकल जाना एक जलती मौमबत्ती को मत लिजान होता है प्रेव activation होता रहे हैं देखीए जौला को क्या होता है अब लगड़ी की गुट के हटा कर चिंदी को मेच पर टिका दिए मुझी पुना हा जुए अंध में काज की प्लेट चिंदी चिंदी की उपर रख दी गई जौला कउ पुनाह देखिए 3 इस्तिति में वायू की भूमिक्या के बारे में निज्कार निकाल सकती है देखे बुझ गई ना तो जलने के लिए वायू बहुती आवसक होती है यानि कि ऑक्सेजन की बहुत जरूरत होती है इस पूरे किरिया कलाब में हम पाते हैं कि दहन के लिए वायू आवसक है अवस्ता ये में म अवस्तासी में ज्याला बुझ जाती है कियोंकि उसे बायू उपलद नहीं हो पाती है कि सूर में उसमा और विकास नाब किये अभिक्रियाओं द्वारा उथपन होते हैं आप इस पिक्रम के बारे में आंगी चलकर पढ़ेंगे किरिया किलाप 6.3 एक लकड़ी या लकड़ी के कोईले का जलता हुआ टुकड़ा लोही की प्लेट या तभी पर रखी इसे एक काज के जार अध्वा पारदर्सक फिलास्टिक जार से धख दीजिए देखिए क्या होता है कि आप कुछ समय बाद लकड़ी का कोईला जल्लाबंद हो जाता है क्या आप सोच सकते हैं कि यह जल्लाबंद क्यों हो जाता है आपने सुना होगा कि जब किसी बैक्ति के बस्त आप पकड़ लीते हैं तो आप बुजाने के लिए बैक्ति को कंबल से क्या एक माचिस की तीली अपने आग जल उठती है या किस पेकाद जलाई जाती है एक बात हमेशा यावर किये जब आप लोग गैस में अग लगती है सिलेंडर में तो आप पानी डालेंगे तो और वो फैलेगी आग तो इसके लिए बहतर रहता है कि इस तरह के कंबल या बोरे प्टे या आपकी जो रजाई होती है उससे दवाएं से तो बहतर आग बच जाएगी क्योंकि पानी से क्या रहता है कि ऑक्सीजन उसे मिलती रहती ह आपको कागज के टुक्रों को जलाने का अनुभा और सोगा जब जलती भी माचिस की तीलें इसके पास लाते हैं तो यह जल उपता है क्या आप लगडी के टुक्रे को जलती माचिस की तीली उसके पास लाकर जला सकते हैं लगडी या कोईले को जलाने के लिए आपको जंगल में लगने वाली आग के वारे में सुना है, गर्मियों के मौसम में बहुत अधिक गर्मी पढ़ने पर कुछ स्थानों पर सूती घास आग पकड़ लेती है, घास से आग पेड़ों में फैलती है और जल्दी पूरा जंगल आग की चपिट में आज जाता है, इस पेकार बिविन ताप पर आग पगड़ती है, वह निवनतम ताप जिस पर कोई पदार जलने लगता है, उसका जलन ताप कहलाता है, वह निवनतम ताप जिस पर कोई पदार जलने लगता है, वह उसका जोलन ताप कहलाता है, क्या आप आप बता सकते हैं कि कमरे के ताप पर मार्च मांचिस की तीली अपने आप क्यों नहीं पकड लेती हैं मांचिस की तीली मांचिस की डिवियाद के बगल में रगणने पद क्यों जल जाती हैं माचिस का इतियास बहुत पुड़ाना है, 5000 से अधिक वर्सपूर पिराचीन मिस में, गंधक में डोगोए गई चेड की एक लगडी के छोटे टुपडे माचिस की तरह उपयोग किया जाते थे, आधवनिक निरापत माचिस का विकास लगवग 200 वर्सपूर हुआ, एंटिवनी, ट्राइव सलफाइड, पोटेसियम किलोरेट और स्वेद फॉस्पूरस का मिसरन कुछ गौन्द और इस्टार्ज की साथ मिलाकर उचित लकडी से बना माचिस की तीली के सिरेपल लगाया जाता है, जब इसे किसी खुरदरी सतय से रगड़ा जाता है, तो घहसन क की उस्मा के कारण स्वेद फास्पूरस पिल्चोलित और उठता है, इससे माचिस की तीली का दहन पहरम पुझाता है, परन्तु स्वेद फास्पूरस माचिस उद्ध्यों में काम करने बालों और माचिस का उपयोग करने बालों दोनों के लिए खतरनाक सिद्धुआ, आज काउच और थोड़ा सा लाल फास्पूरस लगाते हैं, जो कम खतरनाक होता है, जब माचिस की तीली को खुड़दरी सत्य पर रगड़ा जाता हैं, तो कुछ लाल फॉष्पूरस स्वेद फास्पूरस में परिवर्तित हो जाते हैं यह तुरंत माचिस की तीली के सिरे पर लगी पोर्टीसियम किलोरेट से अपकिरिया कर परियाप तूसमा उत्पन कर देता है जिससे एंटीवनी ट्रायचलफाइड कर दहन प्यारम हो जाते हैं हमने पाये कि बाह पदार तब तक आग नहीं पकड़ सकता यह जल नहीं सकता जब तक उसका ताप उसके जोलंताप से कम रहता है क्या आपने कभी भोजन पकाने वाले तेल को आप पकड़ती देखा है जब तलने वाला वलतन लंगे समय तक जलती हुए श्टोप परखार रहता है कमरें के ताप पर मिट्टी का तेल लकडी अपने आप आग निन पकड़ती परणतु यदि मिट्टी के तेल को थोड़ा गरम कर दें तो यह आप पकड़ लीता है क्या इसका जुलन ताप लकडी के जुलन ताप से कम है क्या इसका रहत है कि मिट्टी के तेल के रखने में हमें विसे सावधानी वरतनी होगी निम्लिकेट किरिया कलाब के दर्सीत करता है कि किसी पदाब के जहन के लिए उसका ताब उसके जुलन ताब तक पहुचना हावस सके क्या है किसी पदाब के जलने के लिए उसका ताब उसके जुलन ताब तक पहुचना हावस सके तभी वर्पदार जलेगा क्रिया कलाव 6.4 कागज के दूख कपल तयार करिए इनमें से एक कप में 500 ml जल डालिए दोनों कपों को अलग अलग मुंबत्ती द्वारा गर्म करिए आख क्या देखते हैं कागज के खाली कप का क्या होता है जल युक्त कागज के कप को क्या होता है क्या इस कप का जल गरम हो जाता है यदि हम कप को गरम करना चाहरी रखें तो हम कागज के कप में भी जल को उबार सकते हैं क्या आप इस परियाटना का कोई इस्तपश्टी करन सोच सकते हैं कागज के कब को दी जाने वाली उसमा चालन द्वारन जल्व में चली जाती है। अताहजल की उपस्किती में ताफ कागज की जुलंताफ तक नहीं पहुंच पाता है। इसलिए जलता नहीं है। जिस पदार्तों का जुलंताफ बहुत कम होता है। वो जो जुआला के साथ सब क्या आप कुछ और जोलंसील पदार्थों की सूची बना सकते हैं हम आग पर नियंतन कैसी बात है आपने घरों दुखानों और कारखानों में आग लगते देखा या सुना हुगा यादी आपने इस प्रिकार की कोई दुर्गत ना देखी है तो उसका संच्छेप्ट विर्व अगयों के साथ जल्गिप्टिक कर आप यह वो जाता है कि क्या आपके सहर या नगर में फाइर्विगेट इस्टिसं है जब फाहर इंशन आती-क्ति-वोह आप्पर जल डालती हों जुल्ग जोलंसील पदार्थों को थंडा करता है जिसे उसका ताप उसके जुलंताप से क और आग बुज़ जाती है आपने पड़ा है कि आगोधपन करने के लिए तीन आवस्कताइं होती है क्या आप इन आवस्कताओं की सुची बना सकते हैं यह आवस्कता है इंधन, बायू, ऑक्सिजन की आपूर्थी तीसरा है ओसमा इंधन का ताप उसकी जलनताप से अधिक कर करना या दोनों होती हैं ध्यान दीजिए कि अधिकां सित्यों में इनन को हटाया नहीं जा सकता है उधारण के लिए यदि किसी भवन में आग लगती है तो संपूर्ण भवन ही इनन होता है कि जब सबसे अधिक है पिजलित अगनी समख है परन्तु जल अभी तभी कार कर सकता है जब लकड़ी और कावर्ज यसी बस्तुओं में आग लगी होती है यह जिए विद्धूत उपकरणों में आग लगी है तो तो जल विद्धूत का चालन कर सकता है याद रखिए अगर व हो इभी वी उपयो ना कऱे क्योंकि जल आपका विद्थुथ का चाल में होता है और आख वंद्थुथ पहज जाएगlovी ठीक और आग वो भ्लत बालों को हानी सकती आग व जल का वापयो अछित नहीं होता क्या आपको याद है कि जल तेल से भारी होता है अताहा यह तेल के नीच्चे चला जाता है तेल उपर जलता रहता है बिद्धूत उक्करण और पैंटॉल जैसे जोलंसी पदार्थों में लगी आख के लिए कारवंडाय ओक्साइड यानि कि सीओ टू सबसे अच्छा अगनी स सामत है ऑक्सीजन से भारी होने के कारण सीयोटू आख को एक कंबल की तरह लपिट लेती है इससे इनन और ऑक्सीजन की भी संपर तूट जाता है अताहां की आख पर नेंतर हो जाता है सीयोटू का अत्रिक्त लाव यह है कि सामान तरह बिद्धुत करणों को कोई हानी भी नहीं पहुंचाती है हमें कारवंडाय ओक्साइड की आपूरती कहां से मिलती है उच्छ दाप पर यह द्रब की रूम में सेलेंड्रों में भरी जा सकती है सेलेंड्र से छोड़ने चोड़े जाने वक पर सीयोटू बहुत पहलती है और ठंड़ी हो जाती है अता है यह ना केवल आपको चानों से घेल लेती है बलकि इनन के तापको यह नीचे ले जाती है इसलिए अति उत्तम अगनी समक है CO2 प्राप्त करने का एक दूसरा तरीका sodium bicarbonate यह potassium bicarbonate जैसे प्रसाइनों के पाउडर का भारी मात्रा में चिड़काव है आपके निकट इस्पदार से बहुत सी carbon dioxide gas निकलती है यह आपकी हाथ बजा देती है अब चलते हैं हम लोग देहन के पिकार देखते हैं एक जलती हुई माचिस के तीली अतवा gas lighter कुरसोई में gas stock की निकट लाईए सावधानी सिंग गैविश्टोग की गुंडी नौप घुमा कर gas चालू कर दीज़ें आप क्या देखते हैं हम बाते हिंगे येस तेजी से जलने लगते हैं तथा उसमा और पिकार सुत्पन करती इस पिकार का देहन तीब देहन कहलाती है ओस्पूरास जैसे कुछ पदार्ट जो कमरे के ताथ पर बाइब में जलुपते हैं इस पिकाल का दहन जिसमें पदाथ बिना किसी पित्यक्ठ कारण के अच्छानक लख्णों के कारण जलुपता है उसे क्या गयते हैं सुता दहन कोली की खानों में कोली की धूल के सुता दहन से कई वार खतरनाक अगनीकांड हो सकते हैं जंगल के सुता अगनीकांड कभी अधिक गर्मी के कारण होते हैं कभी आकास में विदली गिनने से होते हैं परन्तु जंगल में आग अधिकतर मनुस की लावारवाई से लगती है जंगल में दी आप पिकनिक अधवा सिवर में जाते हैं और केंप फायर का आई दिन करते हैं तो इस्थान छोड़ने से को आपको पूर्टा फूजाना आवसक अवस्यादर की है हम प्यार तक ही बताईए एंसे इव्याटी में कितने अच्छी बात हैं लिकीन कहां हम लोग मानते हैं हैं पड़ा सब कुछ लेते हैं लेकिन मानते कुछ नहीं है आगे देखते हैं हम तेवारों पर अक्सर आतिसवारी करते हैं जब पठाके को जलाते हैं तो एक आकस में अभिकरिया होने लग से उस्मा पिकास और धोनी पैदा होती है अभी किरिया में बनी गैस बड़ी मात्रा में निकलती है, इस पिकार की अभी किरिया बिस्पूर्ट कहलाती है, पठाके पर दाफ डालने पर भी बिस्पूर्ट हो सकता है, बात करते हैं ज्वाला, LPG ज्वाला का पिक्षन करिए, क्या आप ज्वाला का रंग बता सकते हैं, तेशी बस्तूओं को जलाने का नुवाब नहीं है तो आप उन्हें आप कर सकते हैं अपने पेप्चन में लेख सकते हैं देखिए यह आपका मुंबत्ती वरस्वईगर की इस्टॉप की ज्वालाओं का रंग है यह आपका मुंबत्ती एक इस्टॉप मिट्टी के तेल के लेंप मुंबत्ती बुनसैन बर्नर की ज्वालाओं है यह आपकी ठीक बात करते हैं ज्वाला की सरचना एक मुंबत्तर जलाई है एक काज की 4-5 सेंटीमेटर पतली नली को संदासी द्वारा पकड़ी है और उसका एक सिरा मुंबत्ती की आकमबित ज्वाल में प्रवेश कर दिए पात की नली की दूसरे सिरे के निपट एक जल्दू हिमाचस की दीली लाई क्या होँ को समय पश्चा ज्वाला उत्वन होती है यदि ऐसा है तो यह क्या है जो ज्वाला उत्वन करता है ध्यान दीजिए कि गरम बत्ती के पाप कम मौम चल्दें पे जाता है देखिए इस तरह है दहन की समय जो पदार्थ वास्पित होता है पिज्वाला का निर्मार करते हैं उधारन के लिए मिट्टी का ते और पिगली वी मौंबती के साथ उपर उठते हैं वो दहन की समय वास्पित होकर ज्वाला का निर्मार करते हैं इसके विपरीथ आफ 6.5 में क्या काच की नली से बाहर निकलने बाला मॉम का बास क्या ज्वाला पुटपन होने का पारण हो सकता है जब मॉमथ्थी की ज्वाला इस्तिर हो तो ज्वाला की तीव छेत में एक सप्ष काच की पिलेट या सलाइट प्रवेश्ट करिये उसे संदासी से लगवग 10 में सेकेंड तक पकड़ कर रखिए फिर उसे हटा लिए तो आप क्या देखते हैं इस तरह देखी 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 काज की पिलेट या सलाइड एक गोल काला बलै बन गया यह ज्वाला के दीप चित में उपस्तित बिना जलेकारवन कड़ों के जमाओं को दल्साता है एक पतले लंबित तामे के तार खुझ लगवग तीस सेकेंड तक ज्वाला के अधित चित में पकड़कर रखिए इस तरह द्यान दीजिय के तार का भाग जो ज्वाला के कुछ ही बाहर है रख्त तप्त हो जाता है क्या यह दल्साता है कि ज्वाला क कि अधित चित्का ता बहुत अधिक है बास्ता में ज्वाला करें भाग सबसे अधिक गरम होता है कि सौने व चांदी को प्रिलाने के लिए सोनार धातू की पुपनी से ज्वाला की सबसे बाहरी वाग को उस पर सब्ढू करते हैं अलिए कि बिज्वाला की सबसे वाधिवाब कभ्यों करते हैं देखिए सबसे गरम भाग होद दहनका वाहच से लिए कम गहन, कम गरब सबसे कम गरब यह आपको, यहां सबसे बिना जली मौबथी का सबसे आंत्रिक यह आपका दिख रहा है और यह आपका आंसिक दहनवाला मदवां, पीला, ठीक दातों की पुखनी से पूंखता हुआ सुना इस तरह से तो पूंखते हैं इनन क्या है अब बात करते हैं इनन क्या है याद करिए कि घरेलू और उत्तोदिक उपियोगों से समधित उस्मा उज्या की प्रमुप्स रोद लपड़ी काश्टोला पैटॉल मिट्टी का तेर आदी यह पदात इनन कहलाते हैं अच्छा इनन होय है जो सहज उपलब्द हो जाता है यह सरस्ता होता वो बाईव में सामानदर से सुगंता पुरवक जलता है यह अधिक मात्रा में उस्मा उत्वन करता है यह जलने के उपरांत कोई आवांचनी पदात नहीं छोता है संभावता यह सा कोई भी इनन नहीं है जिसे एक आदर्फ इनन माना जाते हैं हमें ऐसा इनन ढूनना चाहिए जो किसी विशिष्ट उपयों की आधिकांस आवस्ताइं पूरी करता हो इनन के मूलनों में बिन्न चंता होती कुछ इनन अनने इननों की अप्यक्षा सस्ते होते हैं जिन इननों से आप परिच्चत हैं उनकी सूची बनाएं सायनी 6.3 की बाती इने ठोस द्रव और गैसी इननों में बर्यक्रिक करिये इनन चंता यदि आपसे कहा जाए कि गोवर की उपले, कोईला और एलपीजी की को ज़़ा कर पानी की एक निश्चे मातरा को वा लें तो आप कौन से इनन को चुनेगे इसका कारण बताएगे आप अपने मातरा पता की मदल दे सकते हैं इसके जिए क्या ये इनन बराबर मातरा में उस उसमा उत्पन करते हैं किसी इनन के एक किलो ग्राम के पूर दहन से प्राप्त उसमा उलजा की मातरा इसका उसमीय मान कहलाती है किसी इनन के एक किलो ग्राम के पूर दहन से प्राप्त उसमा उलजा की मातरा उसका क्या कहलाता है उसमीय मान इसी तरह कि आपको पॉइंट या कि मानग द्वारा मात्रक द्वारा कि दसे किए Megala कि कुछ दिनों के महिद tama आपके सैभ्यालini 6,4 में देखते लो be girag a Len médico के विभे में फिनों के कुषनی डीजल 45, मेथन 50, CNG 50, LPG 50, जैवित गेस 35 से 40 वा हैड्रोजन एक लाख पच्छास अजा, देड़लाग, बात करते हैं इनन के दहन से हानिकारक उत्पात पराफ्त हुए, इनन को बढ़ता हुआ पर्यावन पर हानिकारक प्रभाव डालता है, लकडी को यह वह पैटोल जैसे क कारवन इदन, बिना जले कारवन कड़ छोड़ते हैं, इस सूप में कड़ खतरनाग इदूसर कुते हैं, जो दमा जैसे स्वांसरों पन करते हैं, सदियों से लकडी का उपयोग घरेल्व अत्वा तथा उद्दोगी की इनन के रूम में हो रहा था, परन्तु अब इसका इस उपलग और सस्ती हैं, परन्तु लकडी को जलाने से बहुत मात्रा में धुआत्वन होता है, जो मन उसके लिए आनिकारत हैं, और सुसनकष्ट उत्वन करता हैं, साथी व्यक्षम हमें बहुत सी उपयोगी बस्तु में उपलग कराते हैं, जो इनना के रोग में लकडी का उ जैसा कि आपने कक्चा साथी में बढ़ाता है, आप अपने चेत के बारे में बताईए, कि आपके यहां अभी भी लकडी हो पर रोटी बनती हैं, इस तरह की इनन से, लकडी हो गया, गोवर के वो ओबले हो गया, उस तरह से, कमेंटर बोक्स में अपना चेत बताईए, अग कार्वन मोनोकसाइड गयस दिता है, या थेनत बिसली गयस है, बंद कमरे में कोईला जलाना खतरनाख होता है, और कभी-कभी मित्ती भी हो जाती है, मौद भी हो जाती है, उत्पन्न कार्वन मोनोकसाइड गयस से कमरे में सो रहे बैक्तियों की मित्ती भी हो सकती है, आधिक पितिवी के बातवरण के तामान में बिदी विस उठनन कहलाती है अनवातों के साथ साथ इसमें हिमनत प्रिकलने लगते हैं जिसमें समुद्ध में जल इस्तर बढ़ जाती है तटी अचेत बाढ़ गरस्त हो जाती है ऐसा भी संभाव है कि निचले इस्तर बाले तटी अचेत इस्थाई रोग से जलमगन हो जाती है कोईला और डीजल के दहन से सल्फर डायोकसाइड गरस नकलती है यह अत्यम्त धम गुंटू दम गुंटू और संचारन गरस है इसके अत्रिक पैट्रोली इंजिन नाइट्रोजन के गेसी यह उकसाइड छुड़ते हैं सल्फर और नाइट्रोजन के उकसाइड बरसा जल में गुल जाते हैं तथा आमल बनाते हैं ऐसी वर्सा अमेरिये बरसा कहलाती है जो भावनों फसलों और मिदा के लिए बहुत हानिकारक होती है इसके विशाए मैं आपकच्छा साध्वी में पढ़ चुकी हैं पहले मोटर वाहनों में हीधन की रूम में डीजल और पैटोल का इस्थान अब सी एंजी संपीडित प्राक्तिक ब्यासने ले लिया क्योंकि से एंजी सल्फर और नाइट्रोजन की ऑकसाइड का उत्पानन अल्प मात्रा में करती हैं सी एंजी एक अधिक स्वप्चीनन है आपका तो इस सद्ध्या में आपने प्रमुक सब्दे देखी हमलों वर्षा के बारे में जाना है उस्मिये मान देका है दहम देका है बिसपोटक बनमुलन ज्वाला अग्मी समक इनन इनन दक्षता बिस्तूशन आदर्स इनन जोलता जोलन सील पदार्थ आपने क्या सीखा है यह आपका निस्कर करें सकती है जो पदार्थ बायू में जलती है दाहे पदार्थ कहलाते हैं दहन के लिए ऑक्सीजन बायू में बायू आवसक है दहन के पिक्रम में उस्मा और पिकास उत्पन होते हैं जोलन ताप वह निमनतबत जिस पर दाहे पदार्त आपको अकड़ लीगते हैं। जलनसील पदार्तों का जलन ताप बहुत खम होता है। आप उपन करने ही तू आवसकताओं में से एक यार आधिक को हटा कर आप पर नियंतर पाया जा सकता है। आप पर नियंतर पाने ही तू सामानता है। जलका प्रयूप किया जाता है। बिथूत उपकरणों और तेलों में लगी आपको नियंतर करने के लिए जलका उप्यूप नहीं करते हैं। वहाँ आपको लों CO2 यानि की कारवनडाई उपकाइड का उप्यूप करते हैं। देहन बिबिन पकार्णों होते हैं। तीव देहन, सुता देहन, बिसकोटच। जुआलग के तीन बिन चेते हैं। अदीब्द, देप्द और ज्योती इन चेत। आदर सीनन सस्ता आसानी से उपलग, आसानी से जलने वाला और आसानी से बहन्यों होता है। इसका उसमी एमान उच्छ होता है या हैसी गयस या आउसेस नहीं छोड़ता है जो पर्यावाण को पिदूर से कलगते हैं। इंदनों की दक्षता और मूल परसपर भिन हो सकते हैं। इंदन दक्षता को उसमी इमान द्वारा पिलदरसित किया जाते हैं। जिसका मत्रक किलो जूल पिती किलोगराम होता है। वायू में बिना जले कारवन कड़ खतरनाग की दूसर होते हैं। सुसंक कश्णों को उत्वन करते हैं। इनन के अपूर दहन में सेली कारवन मोनोकसाइड ग्रेस बनती हैं। वायू में कारवन डाई मोकस ऑकसाइड की बड़ी विल मात्रा कुबिस उस्नन का कारण बताया जाता है। कोईलेट डिजल और पैट्रोल के दहन से उत्वन सुफर और नाइट्रोजन के उपसाइड अमलबर सा उत्वन करते हैं। जो फसलों और भावनों प्रमेदा के लिए हामिकारण होती है। कि आपके इसी अध्यासी संब्धित कुश्चन से इन देख लेना। ठीक है। जो आपकी पीडिएप है वह टेलीगराम पर उपलब दें। ठीक हुआ से डाउलूड कर लेना। अपने पास रख लेना। सभी आपकी जो भी बुक्स कतम होती जा रहे ही कप्छा चटवी से लेकर। उन सभी की पीडिएप आपकी प्रेलीगराम पर उपलब दें। उन्हें अपनी पास अच्छे से रख ले। तो यह आपका चटवा चप्टर था। दहन और ज्वाला। हेलो दोस्तों तो चलिए हम लोग बात कर रहे थे NCRT कच्छा आटवी की विज्ञान के बारे में साइंस के बारे में तो इसमें अभी तक हम लोग साथ छे चेप्टर आपके देख चुके हैं साथ वामने चेप्टर देखना है। तो इसे बड़े दहर के साथ सुनिये या पर पढ़िए और लाश्ट में जो भी इसका निसकस होता है वो बता दी जा जाता है और आपका जो भी मैनुद्दे से पढ़ने का वो समझा दिया जाता है तो द्यान से आपको सुनना है उप्टर पौधे एवं जन्तुओं का संर वन भरमड किया था वो अपने सह पार्टियों के साथ अपने अनुभाव बाटने के लिए बहुत उत्सुख थे कर्चा के दूसरे सह पार्टी भी अपने अपने अनुभाव बाटने के लिए अत्यन्त उत्सुख थे क्योंकि उनमें से कुछ भारतपूर अभ्यारन बह्मन करने गए थे कुछ ने काजी रंगय राख्टी हुद्यान लोग चाओ वन्ने जन्तु अभ्यारन तथा ग्रेट निकुवार वायोस पेर ट्रेजर वियन निकुवार जे मंडल सरक्चेचित बाब सरक्चेचित इत्यादी की विवारी में सुना था बात करते हैं बनुमूलन एवं इसके कार्ण क्या है हमारे पितवी पर नाना पिकार के पौदे एवं जन्तु पाये जाते हैं यानि कि वेवेन पिकार के पौदे एवं जन्तु पाये जाते हैं इमानोल जाती के अस्तित में एवं भली पिकार से रहने के लिए आवतसर होती है आज इन जीवों के अपस्तित के लिए बनमूलवन एक बहुत बड़ा ख़तरा बन गया है हम जानते हैं कि बनमूलवन कारत होता है बनों को समाप्त करने पर प्राप्त भूमी का अनिकारियों में उप्योग करना बनमें बैक्षों की कटाई निम्न उद्देशों से की जाती हैं किर्सी के लिए भूमी प्राप्त करना घरों एवं कार खाना का खानों का निर्माण फरनीचर बनाना बनाने तथा लगड़ी का इननके रूम में उप्योग दवाहल एवं भीचन सूखा भी वनमूलन के कुछ प्राक्तिक कारण हो सकते हैं क्रिय अकलाप 7.1 अपनी सूची में वनमूलन के अनिकार्डों को लिखें और एवं मालाव निर्में बनमूलन भी कर सकते हैं बात करते हैं बनमूलन के पईडाम जो बन सफाया हो रहा है इनके आखित पईडाम क्या है पहली एवं भूजो ने बनमूलन के पईडाम याद करने का प्रियास किया उन्हें इस मायड़ा की बनमूलन से पिद्वी परताब एवं पिदूसन के इस्तर में बिद्धी होती है इसे भाई मंदल में कारवन डाई औक्साइट का इस्तर बढ़ता है, बौम जल का इस्तर भी निमनी करन हो जाता है उन्हें पताए कि बन उनभूलन से प्राक्तिक संतुलन भी प्रभावित होता है प्रोफेस हैं अहमत ने उन्हें बताया था कि यदी पित भी कि इसी पिकार अनुवरत कठाई चलती रही बेक्चू की तो वर्सा एवं भूमी की उर्वरता में कमी आ जाएगी इसके अतरिक्त बाढ तथा सूके जैसी प्राक्तिक आपदाओं की संभावना बढ़ जाती है याद कीजिए कि पिकास नंसलेशन की क्रिया में पौदों को होजर बनाने के लिए कारवन डाई उक्साइड की आवसकता होती है कम बैक्षों कारवन डाई उक्साइड की उपयूग में कमी आना जिससे वाई वंदल में इसकी मातरा बढ़ जाती है क्योंकि कारवन डाई उक्साइड पित्वी के द्वारा उक्साइड पूस्मिये विक्रेणों का प्रगरहन कर लेती है अताहा इसकी मात्रा में विद्धी के पैडाम सरूप विस्थ उठनन होता है इत्वी किताब में विद्धी के जलजक्त का संतुलन बिगड़ता है वो बरसादर में कमी आती है जिसके कारण आपका सूखा पड़ता है मेर्दा के गुड़ों में परिवर्तन आने का मुखकारण बनो नूमूलन है किसी चित की मेर्दा के बहुते गुड़ों पर वैक्षा रोपन और वनस्पती का प्रवाव पड़ता है कच्छा साथ भी मैं आपने देखा था याद कि लिए कि बैक्ष किस पेकार मिर्दा परदन को प्रोपते हैं भूमी पर वैक्षों की कमी होने से मिर्दा परदन अधिक होती है मिर्दा की उपरी परत हटाने से नीचे की कठोल चट्टाने दिखाई देने लगती है इससे मिर्दा में ह्यूमस की कमी होती है तथा इसकी औरवरता भी अपेच्छा के कम होती है धीरे धीरे औरवरक भूमी मरोस्थल में परिवर्तित हो जाती है इसे मरोस्थली करन कहते हैं इसे क्या कहते हैं मरोस्थली करन वनुमूलन से मिर्दा के जल्व धारण चमता तथा भूमी की उपरी सतर से जल्व के नीचे की और अंता सरवाण पर ती विपरीद प्रभावड़ता है जिसके पैड़ाम सुरूप बाढ आती है मिर्दा के अनगोर जैसे पोसकत गठन इत्यादीवी वनुमूलन के कारण प्रभावित होते हैं हमने कक्चक साथ भी में पढ़ा था कि बनों से हमें अनेक उत्वाद प्राफ्त होते हैं इन उत्वादों की सुची बना सकते हैं बात करते हैं बन एवं बन पराणियों का सलक्षन बनों नमूलन के ब्रभाव जानने के परश्चात पहेली और बूजो चिंतित थे जिए प्रोफेसर अहमद के पास के उन्होंने पूचा कि बन एवं वन पराणियों कुप किस पेकार बचाया जा सकता है प्रोफेसर अहमद ने पहेली बूजो एवं उनके सहपाटियों के लिए चेब मंडल सरक्षित चित के प्रमण का आयजिन किया इसके लिए उन्होंने पच्मडी जै मंडली है सरक्षित नामचित चुना बेजानते हैं किस चेट के पौधे एवं जन्तु उपरी हिमाले की सिंकलाओं एवं निचले पश्चमी घाट के समान हैं प्रोफेसर आहमद का विश्वास है कि चेट की जै वेविता अनूटी है उन्होंने बंग करमचारी श्री माधर जी से चैट मंडली है सरक्षित चेट में बच्चों का मारे निर्देशन करने का अनुरोज किया उन्होंने पताये कि जैविक मात्य के छित्रों का संरक्षन हमारी राष्टिय परंपरा का एक भागे जै मंडल पितवी का वह भागे जिसमें सजी पाए जाते हैं अथवा जो जीवने आपन की योग होते हैं जै बिवित्ता करत होता है पित्वी पर पाये जाने बाले विवने जीजों जीवों की प्रिजातियां उनके पारस पर एक संबन एवं पर्यावाण से उनका संबन आपका जै बिवित्ता मादाउची ने बच्चों को समझाया कि हमारे व्यक्तित प्रयासों एवं समाज के प्रयासों के तरिक सरकारी एजन्सियां भी बनों एवं जन्तुओं की सुरक्षा इतु कार रहते हैं सरकार उनकी सुरक्षा और सुरक्षा इतु नियम, विधियान, नीतियान बनाती हैं वनस्पत्ति जात प्राणी जात और उनकी आवासों के सरक्षन हीतू सरक्ष चित चिन्नित किये जिन्हें बन्नजीब अप्यार है राश्टी उध्यान और जेव मंटल आरक्ष्य चित कहते हैं ब्यक्षारोपन किरसी चारागाय ब्यक्षों की कटाई सिकार खाल प्राप्त करने लिदू सिकार यानि कि पॉंचिंग इन छित्रों में निश्यत है यानि कि बंग है वन्यजीव अभ्यारण वच्षित जहां जन्तु एवं उनके आवास किसी भी प्रकार के बिच्छोप से सुरक्षित रहते हैं या आपके वन्यजीव अभ्यारण होते हैं राष्टी उद्ध्यान वन जन्तुओं के लिए आरक्षित चेत जहां वर्सुतंद निर्वाद रोप से आवास एबं प्राक्तिक संसाधनों कवपयों कल सकते हैं जैमंडल अरक्षित चेत वन जीवन पौदों और जन्तुओं संसाधनों और उन चेत के आदिवासियों के पारंपरी धंग से जीवन याद पन येतु विसाल संरक्षित चेत आपका जैमंडल अरक्षित चेत होता है अब बात करते हैं जैमंडल अरक्षित चेत में प्रिवेच किया मादव जी ने समझाया कि जै बिवित्ता के संरक्षण के उद्देश से जै मंडल आहरक्षित छेत बनाए जाते हैं जै बिवित्ता के संरक्षण के उद्देश से ठीक है जैसा कि आप जानती हैं कि जैब विवित्ता करत किसी छेट विशेस में पाए जाने वाले सभी पौदों, जन्दूं और सुख जीवों की विविन पर जाती हैं किसी छेत का जैब मंडल आरक्षे छेत विवित्ता एवं संस्किती को बनाय रखने में सायट होता है किसी जैब मंडल आरक्षे छेत के अंतरगत अनुनस आरक्षे छेत भी हो सकते हैं पच्मडी जे मंडल आरक्षे चिदम शच्पड़ा नमक एक राश्टी उद् episode त संब बोरी इवं पच्मडी नमक तू वध्यान्त अब्यारण आते है但 यह आपका पच्मडी जे मंडल आरक्षिच हे खेंद् बोरी अब्यारणं चूनां, जैन, बोरी पच्मडी पनारवानी गेट पिपरी आप को पच्मडी अब्यारा है यह आपका सक पुड़ा राश्टी यह उद्ध्यान है सरक्षप्षेत बात करते हैं पेड़ पौधे एवं जन्तु बच्चों ने बेरमाट करते समय जैमंडल आरक्षे चेत्रों की हर्याली संपदार की पिसंसा की बेल लंबे-लंबे सावन टीक के बैच्चों एवं बनपराणियों को देखकर पिसंन थे पहली ने अचानक एक थरगोस देखा उसे पकड़ने का प्रियास किया वह उसके पीछे दोड़ने लई प्रोफिसर अहमद ने उसे रोके उन्होंने समझाया कि जन्तु अपने आवास में पिसंन रहती है हमें उनको परेशान नहीं करना चाहिए मादव जी ने समझाया कि कुछ जन्तु एवं पौधे एक चेत बिसेश में पाए जाते हैं किसी बिसेश चेत में पाए जाने वाले पेड़ पौधे उस चेत के बनस्पति जाते हैं एवं जीब जन्तु प्राड़िकार कहलाते हैं साल सागोन आम जामन सिल्वर फान अर्जुन इत्यादी बनस्पति जाते हैं चिंकारा नीलगाय वार्किंग हिरन चीतल तिंदुगात जंगली कुथा बेड़िया इत्यादी पच्मडी जैंबंडल आरक चिछित के प्राड़िया पता है आप लोगोंने कई बार सुना होग यह बेड़िया यह आकट दिदुगा फार्ण जामन सुनाओगा कि वह कई रोड पर सेर भूंते मिले तो पता है जब हम उनके छेती नष्ट करते जाएंगे तो वह कहां जाएंगे रोड पर तो आएंगे तो वह हमारी छेत में नहीं आ रहे हैं बल्कि हम उनके छेत में कुछ निर पहले दिल्ली मैं सुनाता है चली आंगे देखते हैं विसेश चित्री प्रजाती बच्चे सी की सांती पूर्वा गहरेवन में प्रविष्ट हो गये बच्चे एक विसाल का गलहरी को देखकर अचंबित रहे इस गलहरी की एक लंबी भरदार पूच बेश के वि कि यहां की विसेश चित्री स्पीसीज है पौदेवन जन्तुओं की वह स्पीसीज जो किसी विसेश चित्री किई जो सब्सक्राइबORO ये किसी अन्चेतमें प्राख्तिक रूप से नहीं पायू जाती है किसी बिशेज पपेकार का पाधा या जनतू किसी बिशेज छेत राज अत्वाच छेत की बिशेज छेतरी हो सकते है मादावजी ने पच्पणी जब मंदल आरक्षी चित में इस्तित साल और जंगलियां के पेड को देख दिखा कर विसेश चितरी वनस्पती का जगत का उधारन दिया विसन भारतिय विसाल गिलहरी तथा उड़ने वाली गिलहरी इस चित के विसेश चितरी प्राणी हुँ प्रविश से विसेश चितरी प्राक्तिक आवाज पर प्रभाव पढ़ सकते हैं इसके अस्तित को भी खत्रा हो सकते हैं यह आपका जंगलियां हो गया है यह आपका विसाल गिलहरी देख कि इस प्रिशीज सजीवों की समिष्टी का वह समूब है जो एक दूसरे से अंतर ज जन करने में सक्चम होते हैं इसका रख है कि एक जाती के सदस्केवल अपनी जाती के सदस्वों के साथ अन जातीयों के सदस्वों को छोड़का जनन जम संतानुत्पन करते हैं एक जाती के सदस्वों में सामानलग्चन पाय जाते हैं अब बात करते हैं बन पराड़ी अब् प्रवावफेसर अहमद ने बताया कि आरक्षत बनों की तरह यी कुछ ऐसे चेते हैं जहां नौन पराणों जयंतु रक्षत और सरक्षत रहती है इन्हें बन पराणी अभ्यारन केहते हैं मादव जी पुनाहा बताते हैं, कि अब्यारन वह इस्थान हैं जहां पराणियों ततना जन्तु को मारना, यह सिकार करना अथब पकड़ना पूर्ण का लिशिष, एवं धंड ने अपरादे हैं, यानि कि यहां नहीं पकड़ सकते हैं, ना इनका सिकार कर सकते हैं, वोह इन्ह नहीं मार सकते हैं कुछ मत्पून संकट पन बन जन्तु जैसे काले हेरन स्वेत आख वाले हेरन हांती सुनाई रीविली गुलावी सिरवाली प्रधक घड़याल कच्छ मगरमच अजिगर गेरणाल इत्यादी हमारे बन प्राणी अभ्याणों में सुरक्षे तैवं सरक्षन है भारती अभ्यारों में अनूठे दर्स भूमी बड़े समतल बन पहाडी बन तथा बड़ी नदियां के डेल्टा की जाड़ी भूमी अत्वा बुसलेंड है यह अपसोस की बात है कि सरक्षत बन की जीवों के लिए सुरक्षत नहीं रहे क्योंकि इसके आसपास की छेत्रों म कहा जाता है उन्हें इसमाड है कि प्राणी उद्ध्यान भी वच्षत थे हैं जहां प्राणियों जन्तुओं का सरक्षन करते हैं कि आंगे चलते हैं राष्टी उद्ध्यान सडख के किनारे एक और गोड लगा था जिस पर लिखा था कि सत्पोड़ा राष्टी उद्ध्यान बच्चे वो वहां जाने के लिए उत्सुप थे हैं मादाव जी ने उन्हें बताया कि ये विसाल आरक्षित के थे हैं तथा पर्याबन के संपूर्ण संगट्खों का संरक्षन करने में पर्याबते हैं इन्हें राष्टी उद्ध्यान कहते हैं ये बनस्पति जाद प्राडी जाद द्रस्बों में तता इतियासिक पस्तुओं का संरक्षन करते हैं सत्पोडा राष्टी उद्यान भारत का प्रितम आरक्षित बन सर्वोत्तम किस्न की टीके सावोन इस बन में मिलती हैं सत्पोडा राष्टी उद्यान की चट्टानों में आवास भी इस्ति थे ये इन बनों में मनुस्की गतिविदियों की प्रग्रितिहासिक प्रमार्ण जिसमें हमें आधी मानों की जीवन या पन के बारे में पता चलता है चट्टानों के इन मानव आवासों में कुछ पैंटिंग, कलाक्तियान भी मिलती हैं पच्मडी जेमंडल सरक्ष छित में पच्पन चट्टान आवास की पहचान की जा चुकी है जन्तु एवं मनुस को इन कलाक्तियों में लड़ते हुए सिकार, नित, बाद्यन्तों को बजाते हुए इतर साय गए आज भी एक अधिवासी जंगल में रहते हैं जैसे बच्ची आंगे बड़े उन्हें एक बोर्ड दिखाई दिया जिस पर लिखा था कि सत्पोड़ा बाग आरक्ष छेत मादों जी बताते हैं कि हमारे सरकार ने बागों को सरक्ष नहीं तो फिरोजेक्ट टाइगर अथा बाग परियुजना लागों की इस परियुजना का उद्देश अपने देश में बागों की उत्तर जीपता एवं सबर्दन करना या नहीं ने बच्चाना है यह आपका बाग हो गया जंगली वैसा बारे सिंगा लेख लिए बाग उस इसपीजी इसपी सीज में से एक है जो धीजी रितिरे पनों से बिलु ऑठ उधारणा किसी समझ सेर हाती जंगले वह से आत्वबारे जिंगा अपर्जण पर राश्टी वद्दियार में पाए जाते गहां बेजंतु जिनकी संक्या एक निर्दरी इस üzsp Stud कम होती जारीए बिलुप्त हो सकते संकटपन जन्तु कहलाते हैं। याद रखना, बेजन्तु जिनकी संक्या एक नेधारिश इस्तर से कम होती जा रहे हैं, बेविलुप्त हो सकते हैं। संकटपन जन्तु उते हैं बूजों को डाइनासौर के विषय में याद दिलाए गया जो लाखों बर्स पूर बिलुप्त हो चुके हैं कुछ जीवों के प्राक्टिक आवास में बेउधान होने से उनके अस्तित को खतरा पैदा हो गया है प्रोफेसर एहमद ने बताया कि पौध्यों और जन्तुओं के संरक्षन के उते से सभी राट्टि उत्ध्यानों में कड़े नियम लागू किया जाते हैं मानवी के गत्ती विदियां जैसे चराना, अबेज सिकार, जानवरों को पकड़ना या फिर मारना, जलावन पौधे की लग्टी और और उस्धिय पौधों एकद्धित करना सुईकार नहीं है मादाव जी पहली को बताते हैं कि बड़े जन्तों की अफेक्चा छोटे प्राणियों के बिलुप्त होने की संभावना कहीं अधिक है अपसर हम साप मैड़क चिपकली, चमगालन, उनलू इत्यादी को निर्द, दर्यता से माल डालते हैं वह पारितंत में उनके मद्ध के विसे में सोचते ही भी नहीं है, उनको मारकां स्वैम कोहानी पहुचात रही हैं, यक भी बे आकार में छोटे हैं, परन्तु पारितंत में उनके उदान को अंदेखा नहीं किया जा सकता बे आहार याल, आहार सिंखला की भागें, जिसके बारे में आप कप्चा साद्वी में पड़ चोगें, किसी चेत्र के सभी पौधे, पराड़ी, एवं सूख छंजीब, अजैब गटक, कौन जैसे जलवाई, बूमी, नदी, डेल्टा, इत्यादी से पुरूप से किसी पार रेड़ डांता बुक में लिष्टिट याल गये है, प्रोफेशर आहमत् को बच्चों को रेड़ डांता बोग के विशे में समुझाती है, वह उनको बताते हैं कि रेड़ डांता बूग, राटब उस्तक है, जिसमें सभी संकट्ञण सब्सकद्र, इसपी सीज का रेकौड रखा जाते हैं पौदे जन्तुओं और अन्य इस्पिसिज के लिए अलग लग रेड डाटर बुक उस्तर है प्रवास मादवजी के निर्देश्टन में ब्रहमण पार्टी गहरे बन में पिर्वेश करती है वो अद्दावास नरप्चत चेत में कुछ समय आराम करती है पहेलीने नदी के समीब कुछ पक्षी देखे मादवजी बताते हैं कि ये प्रवासी पक्षी है ये पक्षी संसार के अन्य बावं से उड़कर यहां आये हैं जलबाई में परिवर्तन के कारण प्रवासी पक्षी पितेग बर्स सुदूर चेतरों से एक निश्चित समय पर उड़कर आते हैं वह वह अंडे देने के लिए आते हैं क्योंकि उनके मूल आवास में बहुत अदेख सीथ के कारण वह जीवन यापन एतु अनकूर नहीं होता हैं ऐसे पक्षी जो गोड़कर सुरूर छेतरों तक लंबी यात्रा करते हैं प्रवासी पक्षी कहलाते हैं जैसा कि पहिरीने कप्षा साद्वी में पढ़ाता हैं उसी तरह कह लिए जैसे हम लोग गाउं से सैनों की तरफ चले जात हैं जैसे गाउं में सुख्दा नहीं है आपके पाद सिप्षा स्वास्ति और रोजगार कीं सुख्दा नहीं है तो आप लोग क्या करते हैं गाउं छोड़क कर किसी ऐसी सेरह में जाते हैं ऐसी जगह जाते हैं जहां को लेये सभी सभी उबलब्स दूसरी दरए बक छीव ह यही करते हैं जहनके जीवण यापन के लिए अनकूल परिस्थिती नहीं वो इसथान नहीं हुगा तो वो दूसरे चित्वरों में चिले ज़ये जहाए जानके जीवण यापन के लिए अनकूल छेफ करते हैं कागज का पुनर चक्रन परोफेसर एहमad बच्चों श्ब्रम का दयान बनुन मुलान के एक और कारण के ओर आखरशिद करते हैं। वोय उन्हें बताते हैं कि एक तन कागज प्राप्त करने के लिए उमूर रोपेन बिख से सत्तरय वेक्षओं को काटा जाता है। यानि कि एक टंड कागज प्राफ करने के लिए हमें 77 वेक्षों का खात्मा किया जाता है यानि कि काट दिया आता हमें कागज की बचत करने चाहिए प्रोफेसर अहम나ड यह भी बताते हैं कि अपयों कि लिए कागज का माट से 6 बार तक पुनाहा चक्रण किया ज़सकता है। यदि कोई 6 दिन में माट दी कागज की बचच करता है, तो हम एक बर्स में अनेग ब्च बचच सकते हैं। हमें कागज की बचच करनी चाहिए। इसका पुना उपयोग एवम उनाः चक्रन करना चाहिए इसके दौरा हमना केबल बैक्चू को बचाहेंगे वर कागज उत्ति पादन के याने वाफ चल एवम वुज़ा की वुआ जाति ही कर सकते हैं इसी के साथ अजम्स का अक्षा कागज उत्पाधन की उपयोग में आने वाले रांव का रिकत但是 कमी कि अक्षर आप लोगों ने देखा हो कि गाउ में क्या हinos है जिव Border Department कि था उड़ी हो जादे हैं तो अज networks करण दरते हैं को differenti कि कहते हैं कि जैसे हमारे यह एक कच्छा चटवी जैसे हम कच्छा साथवी कीपता पढ़ रहे हैं तो इस बुक को मुझे लगता है कि कही जगह 70-80% एक बार में ही इसे नश्ट कर देते हैं काट पीट के गोला पोला लगा के और अन्य देसों बेखसित देसों की बात करूं तो मैं पढ पच्छा साथ भी में होगे वह आपकी बुक से बढ़ेंगे फिर उनकी से नीचे जो होंगे वह बढ़ेंगे इस तरह से कई बार बुक आपकी चल्दी रहे हैं लेकिन अधिक तरह हमारे इंडिया में जा होता है कि एक बुक आपने लिए तो उसे आपकी खतमा उसका खातम करने की इस तरह से उसे उपयों में करेंगे दूसरे की पढ़न लायक छोड़ेंगे ही नहीं उसे तो बचाईए वुक्स को और अगर आप उसकी कच्छा से या आपकी उपयों को से वह बच जाती है तो दूसरे को देदीजिए अब बात करते हैं पंणरंवण प्रोफेशर एकमध का सुझा भाए कि बनन मूलन का उत्तर पंणर वन रोपन में काटे गए दक्यों की कमीप पूरे करने के उत्तिय से नएए दक्यों का रौहर करना है प्रोपनवादियि वयक्षी समान था उसी स्पीशी के होते जो उस बन में पाए जाते हैं हमें कम से कम उपने ब्यक्षितू लगाने चाहिए जितने हम कासते हैं प्राक्तिक रूप से भी बन का पुनारवरण हो सकता है यदि बन मूलित छेत्रों को आवदी छोड़ दिया जाता है तो यह सुता ही पुनार इस्थाफित हो जाते हैं प् संगली पीडी के लिए हरी संपदा बनाए रखनी है तो अधिक ब्यक्षा रूपन की एकमात बिकल्प है प्रोफेसर अहमद ने उने बताया कि भारत ववन सनक्षण अधिनियम है इस अधिनियम काउद्देश प्राक्तिक बनों कर सनक्षण परीवक्षण परीरक्षण और सनक्षण करना है साथ ही साथ ऐसे उपाय भी करना है जिसमें बन में और उसके समीब रहने वाले लोगों की आधारूर्थ आवस्वक्ताओं की पूर्टी हो सके कुछ समय बिस्तराम करने के बश्चात मादव जी ने बच्चों को बापस चलने क्यों कहा क्योंकि सूर्यास क कि बश्चात बल में रुख वन में रुखना ठीक नहीं बापस आने के बाद प्रोफेसर अहमद इवन बच्चों ने इस उल्लास्पूर्ण अनुवव के लिए मादव जी का आवार व्यप्त किया पता है हसी तो तब आती है जब कहते हैं बेटी बचाओ बन बचाओ जिन्हें हम जो हमें ही सब कुछ देते हैं अब जैसे बन बन हमारे उपर निर्वन नहीं है हम बनों के उपर निर्वन बस अगर बन अपने आप में छती जो रुपती है प्राक्तिक संसादनों में वो भरन पोशन कर लेते हैं तब तक कोई लाजची व्यक्ति उसमें छड़चाड़ ना करें ठीक इसी तरह कहते हैं बेटी बचाओ अरे भाई जो बेटियां जो मा घमें भी तो किसी माने जनम दिया हुगा उसी को बचाने की बात कर रहे हैं जिससे हमारी उत्वत्ति भी है उसी को बचाने की बचाने की ओर में लगी हुए चलिए जो भी यह ठीव है तो इसमें क्या सीखा है सद्धिया में जय वेवित्ता के बारे में जाना जय मंदल आरक्षन सरक्षन आरक्षन ये उन सरक्षन के बनुमूलन मरुस्थलीकरन पारितन संकटपनत स्पीची विशेश्चित त्रीश्पीच सी बिलोग प्राणिजाद बनस्पतिजाद प्रवासी पक्षिव राष्टी उद्यान रेट डाटा पुस्थग पुनर बन रोपन अप्यारन तो इनी के वारे में हमें जानना है आपने क्या सीखा है वन पराणी अप्यारन राष्टी उद्यान एबं जय मंदल आरक्षचित ऐसे नाम है जो बन एबं बन पराणियों का संरक्षण एबं परीरक्षण ये तू बने हैं जय विवित्ता गया थे कि किसी विश्ट छेत में पाए जाने वाली सरीवों की विविन किसमें किसी चेत के सभी पौदे जन्तु उन उस छेत के बनस्पतिजाद प्राणिजाद से जाने जाते हैं रेट डाटब उस्तक में संकटपन में स्पीसी का रेकॉर्ड रहता है प्रवास होए घटना है जिसमें किसी स्पीसी का अपने आवास के लिए किसी अन आवास में हर बर्स बिसेश आओदी में बिसेश का पिजनन इतु चलन होता है हमें बैक्च पोड़ जान और पानी की बचच करने के लिए काघज की बचच उनका पुणार उपयो और पुना चक्रण करना चाहिए दोस्त्वन रोपन निश्ट किये बनो पुनार स्थापीत करने के लिए रोपड करना है यह आपके अप्यास के लिए कुस्अ कुश्चन के साथ निकल जाई है क्योंकि इसमें ऐसा कोई भी सब्द नहीं है जो आपको समझ में ना आ सके वस द्यान से पड़ना है कि यहां देख लिए क्या आप जानते हैं विस्में जंगली वागों की आधिस याधिकाव संख्या भारत में पाई जाती है इसी पेकाराब का 65-35 एक सीन वाले गहंडे 100-35 एसीन से भारत में पाई जाती हैं विस्ट के बाते बढ़े जयबवित्ता वाली देशों में भारत का चटास था हैं विस्ट के 34 जयबवित्ता तब insightful में से तो भारत में इसंति थे यह पूर्वी हमाला आ प्ष़िमी घाठ यह अच्छे जयबश्वित्त देस बहुत धनी हैं आज पराड़ी बंद पराड़ जो विस्क के संकटपन स्पीसीज का 2.9 पूरवी हमाले के तब तरिश्थल में पसू और पौधों की स्पीसीज को सामिल करते हुए लगवग 163 बैस्विक संकटपन स्पीसीज है बारत में एसिया की कुछ दोल्ला प्रजातियां जैसे बंगाल लॉंबली संग मरमरी बिल्ली एसियाटिक से भारती हाती एसियान जनली एकादा भारती केड़ा गौर जनली एसियाटिक जल बहेंसा त्यादी यह आपकी कुछ साइटें दी गई है देखते हैं तो यह था आपका साथवा चप्टर आठवी चप्टर में हम लोग बात करेंगे कोशी का सरजना इवं पिकार के बारे में कोशी के बारे में जानेगे कि हेलो ुश can the profitable चलिए हम लोग बात कर रहे थे ऐंसी य Border कि विग्ज्ञां के बारे में सेंस के बारे तो इसमें अभी तेकम लोग साथ चेप्टर आपके कितम कर चुकी है यह आखा आठवा चेप्टर है इसमें बात करेंगी कोर्षी क्या कि बारे में इसकी सरचना देखेंगे इसके प्रड़कार देखेंगे तो चलिए बड़े धायर के साथ सुनिए लाश्टर जो भी इसका निश्करस होता है पूरे चेक्टर का निचूर कह लिए वह आपको बता दिया जाता है इसलिए हड़ बढ़ाने की यह रूरत बिल्कुल भी नहीं है बहुत अच्छा चेक्टर रहते हैं जो भी आपकी एंसी इन अभी तक की बहुत कहानी का णोट देखर बहूत अच्छा रहता हैं वह सब्लेशस जो भी चीज़ ल自 होती है जो भी शल चेक्टर वह पढ़ने से ऊपते हैं तो इसलिए धैर के साथ मन को अच्छे से पढ़ना है ठीक ऐसे आप पहले ही पढ़ चुगे हैं कि हमारे आसपास की वस्तु हैं या तुझी सजीव हैं या फिर निजीव हैं साथ ही आपको यह भी याद होगा कि सभी सजीव कुछ मुलबूत कार संपादित करते हैं कि आप इन कारेओं की सुची बता सकते हैं बिभेन अंगों के समुव बिभेन कारें करते हैं जो आपके द्वारा सूची बद किये लिए इस सद्याय में आप अंगों की सर रख सर नाचनात्मक बोलबूत एकाईयों के विसर में पढ़ेंगे जिसे आप क्या कहते हैं कोशिका की तुल्ला हम इंटों से कर शकते हैं जिस पकार बिभेन इंटों को जोड़कर भवन का निर्माट किया जाते हैं उसी पकार बिभेन कोशिकाओं कोशिकाएं एक दूसरे चुट जोड़कर पितेक सजीब के सरीर का निर्माट करते हैं अब बात करते हैं कोशिका की खोच गारावर्ट हुग ने रावर्ट हुग ने शोलेज सोपैसट में कोर्ण के सिलाइस का सामान आवर्द के यंद की साहता से अधेन किया कौर्क पेड़ की चाल का एक भावे उन्होंने कौर्क की पतली सिलाइज ली और उसका सूक जुन दर्थी की तार सहायता से अध्यान किया उन्होंने कौर्क की सिलाइज मेनेख कोष्टिप अध्वा बीवाजित बक्सी देखे ये वक्त से मदुमक की चत्ते की समान दिखाए दिये इस तरह से रोवाट होग द्वारां देखी गई कौर्क की कोष्टिप अध्या है बास्तों में मित कोषिकाहинаं थी हर सजीवों की जीवित कोषिकाहों को संबडित स्व चुम दलसी की खोण के बाद ही तेखाजा सकता है प northeast ऐसके में कोष्ट के खोजवी उसके बाद ही देखाजाजा है रोबर्ट होग के पेक्षड के लगबग 150 बलसं तक बाद तक भी कोशिका के बिसे में बहुत कम जानकारी थी आज हमें कोशिका की सरचना एबं कारेओं के बिसे में बहुत अदिक जानकारी है या देख आवर्धन, चम्ताबाले, संबर्दी सूप चुंदर्सी एवं अन्य तक नेक द्वारा की संबव हो सका कोशिका बागा भवन के लिए एट एवं सजीवों में कोशिका तोरों भी मूलबूत सरचना एक आई है मतलब समझ रहे भवन के लिए जितने एट की आवा सकता है उतली सजीवों में कोशिका तोरों ये एक भी भवन निर्माण में एक समान एटों का प्रेव होता है पजनतों उनकी आत्कृति डिजाइन या पर साई अलगलग होते है इसी बकार सजीव जगत के जीव एक दूसरे से मिन होते हुए भी कोशकाओं के बने होते है निजीव एट के पेक्छा सजीवों की कोशक मुर्गी का अंडा एक एकलव कोशी का है तथा आकार में बड़े होने के कारण इससे नगन आपकाव से भी देखा जा सकता है आंगे बात करते हैं सजीवों में कोशी का किसंख्या आकृति एवं साईजी में बिन्नता होती है बिग्यानिक किस पेकार सजीव कोशिकाओं का पेक्छंद एवं अध्यान करते हैं व्यास स homosexual करते हैं जिसके साहoulder से भस्तू के आवर्दिक पित्य अच्वितर कत्याल का विस्तित अध्यान करने के लिए अवी रंजक का उभ्यों Knight पित्वी पर लाक में जीव हैं वय अक्रिती एवं साइज में बिन्ने उनके अंगों की अक्रिती साइज एवं कोश्काओं की संख्या में भी बिन्नता होती है कोश्काओं की संख्या क्या आप किसी लंबी ब्यक्ष अद्वार हांती जैसे विसाल जन्तु के सरीर में पाई जाने वाली कोश्काओं की संख्या का अनुमान लगा सकते हैं जैसे क्या आगों करों में हो सकती है मनमस्त के शरीर में कई खरब कोसिकाएं पाई जाते हैं एके कोशिकाओं के विबिन ने समुद में अनेक पिकार के कारिक करते हैं एक अरब में सौ करोड जो होते हैं और एक करोड में सौ लाक जीए वह जीब जिनका शरीद एक सेदी कोशिकाओं का बना होता है उसे क्या कहते हैं बहु कोशिक मल्टी, सेलूलर, मल्टी मतलब ले और सेलूलर मतलब कोशिका छोटे जीब़ों में कोशिकाओं की कम संख्या उनके कुरिया कलाबों को किस पिकार प्रभाविथ नहीं करती हैं आपको जानकर आश्या होगा कि अरों कोशिकाओं बाले जीवन का प्यारम एक कोशिका से ही होता है, जो निसेचित अंडा है, निसेचित अंडा गोडन करता है, ततना विर्दी इवन परिवर्धन के साथ कोशिकाओं भी संख्या बढ़ती जाती है, तो याद रखना, क्या है जो भी जीव होते हैं अपने पितिक जीव का प्यारम एक कोशिका के सही होता है उसके बाद वो बढ़ती जाती है एक कोशिका से बने गुए एक कोशिका बाले जीवों को एक कोशिक अमीवा प्रामेशियं एक कोशिका बाले जीव को एक कोशिक जीव कहते हैं एक कोशिक जीव की वही सब आवसक करियाय करता है जो बहु कोशिक जीवों द्वारा की जाती है एक कोशिक जीव जिसे जैसे की अमीवा बोजन का अंतरंगयन करता तो था पचाता है और सुसन और सर्जन बिद्धी इवं पिजनन भी करता है बहु कोशिक जीवों में यह सभीकार विस्ष्ट कोशकाओं की समूद्वारा संपादि किये जाते हैं कोशिका का यह समूद उतक का निर्माट करते हैं तथा विभेन उतक अंगों का निर्माट करते हैं कि एट क्रिया क्लाब 8.1 अध्यापक अमीवाग एवं पैरा मेजियम की स्थाई स्लाइड सूफ में दाज़ती यह दिखा सकते हैं इसके अध्यापक तालाब से जले करते करके स्लाइड बनाकर उस जल में उपस्ते जीवों को भी दिखा सकते हैं बात करते हैं कोशीका की आख्रती के बारे में चित्ट 8.3a को देखिए इसे जित्त में दसाएके अमीवाकी आख्रती को आप किस पेकार परिवास्यट करेंगे आप करसे दते हैं कि कि आख्रती आहनीमे थे बास्तों में अमीवा कि में कोई सुनिश्चित आक्ति नहीं होती है। यह अपनी आक्ति बादल बदलता रहता है। इसके मुख सरीर से बाहर की ओर परीवर्थी लंबाई के फिवर्थ हो बढ़ते हुए दिखाए दिते हैं। इन्हें पदाब कहते हैं। जैसा कि आपक्षा साथभी में पढ़ चुके ह यह अपिवर्थ हमीवा की गति के समय अत्वा भोजन का अधिक गरहन करते समय बनते एवं बिगड़ते रहते हैं। यानि की WVC भी एक कुष्की है सरजना का एक उधारन है जो अपनी अख्रती बदल सकती है। WVC एक कुष्का है जबकि अमीवा एक उण विक्सित जीव है जिसका सुदंद अस्तित है। आपकी विचार में उन जीवों में कुष्काओं की अख्रती कैसी होई जिन में लाकों कुष्काओं होती है। चित 8.4 ABC में मानों के विवेन पेकार की कुष्काओं जैसे रक्त पेशी एवं तंतिका कुष्का दिखाए गई है। यह विवेन आगती उनके जिस्ष्ट कारेयों से सम्मदित है। देख लिए यह आपकी गोला का रक्त को सिखाए है। यह आपकी तरकू रूपी पेशी कोष्काएं सी में आपकी लंबी साकानवीत तंतिका कोष्काएं। कोष्काएं सामान में गोली है चप्ती गोल अतवा लंबी होती है। कुछ कोष्काएं लंबी होती हैं जिनके दोनों सरे नुक्किले होती है। हिनका आकल तरक को रूख होता है कभी कभी कोश्काइं बहुत लंबी होते हैं कुछ execution साखानवित होती है यसे तंथिका कुष्चा का संदेज प्राप्ते और कर उनका स्थानाएं तर करती है कि इसके द्वारा रेज शरीर में नियंत्रण उस्सामनवय का कारिव करते हैं क्या आप अनुमान लगा सकते हैं कि कोशिका का कौन सभाग इसे आक्रती बिदान करता है कोशिका के विवन संगटक एक जिल्ली द्वारां परीवत होते हैं या जिल्ली पौदों एवं जन्तुओं की कोशिका को आक्रती जीवार कोशिका में एक अत्रिक्त आवरन होता है जिसे해도 कोशिका को अकार्य वंद्रता जीवान roaring साइब जीवान कोशिका में भी कोशिका बेंथी पांद drauf, बात करते हैं cooling कोशिका का साहीच सजीवों में कोश्का कर साइज एक मीटर का दस लाकवे भाग यानि कि माइक्रो मीटर या थवा माइक्रो मीटर की बरावर चोटा सा हो सकता है अत्वा कुछ सेंटीमीटर लंबा भी फ़रंतु अधिकतर कोश्का है अतिस सुक्ष दर्सी अगोती है एवं नग्र आपों से दिखाई नहीं देती है उन्हें सुक्ष दर्सी द्वारा बड़ा अत्वा आवर्तित करना आवर सके सबसे चोटी कोश्का का साइज जीरो माइक्रो मीटर है जो की जीवाण कोश्का है सबसे बड़ी कोश्का आपकी सुत्वर्मोग का अंडा है जिसका साही 170 mm से इन्टू 130 mm होता है क्रिया कला 8.2 मुर्गी का एक अंडा हवाली है उसका चलका अलग करिए आप क्या देखते हैं एक सफेद बदार केंद के पीले भ सुपेद बार एल ब्यूमिंड है जो अउबालने पडिघ। में परिवर्त इत फो गया है पीला वाक योग है यह एक एकल्म कोश्का का भाग है आप इसे आवहर्थ कोंड के बिना भी देख सकते हैं किसी कोशिका के साइज का संबन किसी पोधे अत्वा जन्तु के साइज से नहीं होता है। ऐसा विल्कुल भी आवस्तक नहीं है कि हाती की कोशिका चूहे की कोशिका से बहुत बड़ी अधिक बड़ी हो। कोशिका के साइज का संबन उसके विकार यानि किकार से है। वो धारण के लिए तंतिका कोशिका हाती एवं चुगे दोनों में ही लंबी एवं साखान भी तोती वह संदेश के इस्थानांतरन का कार करती है प्रबाद करती हैं कोशिका सरजना एवं पिकार आप पढ़ चुके हैं कि पितेग जीप के अनेक अंग हैं आपकचर साफी में पाचन अंगों के विस्यामें पर चुगे हैं जो समलेत रूप से पाचनतर बनाते हैं किसी तंत में प्यतेय कंच अलग-वलंग पिकार करता है यैसे पाचन सवांगी करन तथा आउसुसन इसे कर विविन पादक अंग विभीशिष्श याविसिष करते हैं उधारन के जड जल खनेजों के उसुसंग में साहयता करती है, आपने कप्चा साध्वी में बढ़ा कि पत्ती हैं बोगजन की संसलेशन का कारिण करती है पिते एक अंग में पुनहा छोटे भावों से बना होता है, जिसे फूतक कहते हैं उतक एक समान कोशकाओं का वह समुवे जो इस बिसेश्ट प्रिकार करता है पहली को समझ में आ गया कि अंग उतक के बने होते हैं, वो उतक कोशकाओं से बने होते हैं सजीव की सरजना, सरजनातमा के कल कोशिका है कोशिका के भाग, कोशिका जिल्ली, कोशिका के मूल घटक, कोशिका जिल्ली, कोशिका दिरव और केंदक है, कोशिका दिरव एवं केंदरक कोशिका जिल्ली केंदर परीवत होते हैं, कोशिका जिल्ली एक कोशिका को दूसरी कोशिका एवं घरे हुए माध्यम से अलग करते है कोशिका जिल्ली जिसे पिलाजमा जिल्ली भी कहते हैं सरंद होती है तथा बेवेन पतार्तों कि कोशिका मैं आवागमन करनीमन करते हैं किरिया कलाफ 8.3 किसी कोशिका के मोल संगटों का पेक्छड करने के लिए एक प्याज लीजिए उपकी सोखी गुलाबी पर आवरण को प्याज की सफेद मौसल परश्य से चिम्टी की साहता से अथवा अपने हाथ द्वारां भी अलग कर सकते हैं आछ प्याज को तोड़ कर भी इसकी पतली जिल्ली को अलग कर सकते हैं प्याज की जिल्दी का एक छोटा टुकड़ा कांच की सिलाइट पर जल की पूर में रखिए। पतली जिल्दी को ब्लेड या चिम्टी की सायता से छोटे टुकड़ों में काटा जा सकते हैं। इस पर मैथाइलिन बिलू की एक बून डालकर कवर्ण सिलिप रखिए। कवर सलेट रखते समय इस बात का ध्यान रखिए कि कवर सलेट के अंदर वायू के बुल्बले नाम सूक दर्शी की नीचे सिलाइड का पेक्ट्यम किजिए इसका आरेट बनाकर नामांकित कि लिए आप इसकी तुलनावाद चित्त 8.5 से कर सकते हैं कर आद रखिए जो भी आपके एक करिया कलाव होते हैं इन्हें पढ़के दिलदी से निकल जाना है इसमें जाना दिमाख मत लगाए ठीक है प्याज की कोशिका की सीमा कोशिका जिल्ली द्वारा परिवर्थ होती है जो एक और द्रड आवद्ध होती है जिसे कोशिका बेत्री कहते है कोशिका के केंद में घनी एवं गोला का सरचना होती है जिसे केंदर कहते है केंदर के एवं कोशिका जिल्ली के मत एक जली के समान प हम पहले ही पढ़ चुके हैं कि कोशिका जिल्डी कोशिका को आकार पदान करती है। पौधों में कोशिका जिल्डी के अतरिक तेक बाहरी मोटी परत होती है। जैसे कोशिका भिद्रीख करती है। कोश्का जिल्डी को आवद्ध करने वाली या अत्रिक्त सरजना पौधों की कोश्का की सुरक्षा की आवस्थ पादक कोशिकाओं को ताप में परिवर्टन तीव गति से चलने वाली वायो बाई मंडली नमी इत्यादी विभन परिवर्थनों से सुरप्चा की आवसकता होती है वह एन परिवर्थनों से विरभावित है क्योंकि बेचल नहीं सकते कोशिकाओं का पेक्षण ट्रडश किसिया इलोडिया अत्पार रोईयों की पत्ती की जिल्ली में किया जा सकता है आपके आप इनकी सलाइड भी उसी पेकार बना सकते हैं इस पेकार प्याज की जिल्ली की सलाइड बनाई थी पहली ने बूजों से पूचा क्या वह जंदू को सिखाऊंगा भी तेक्छन कर सकता है क्रियक लाफ 8.4 एक सौच्छनार खोदनी तूद पिक अत्वा माचिस की तीली जिसका मसाले वाला सिरां मोड कर हां अटा दिया गया हो लेजिए इनकी सायता से गाल की आंत्रिक पर्ग को भीरे से खुर्चिय इसे काथ की साइट पर रखे पानी में रखिए इससे आयोडेन विलेयन की एक आयोडेन विलेयन की स्थान पर आप मैंत आई लेंज बीलो की एक दू वोन डाल सकते हैं सोख्चिन तरसी के नीचे इसका पेक्षण कीजिए आपको खुर्ची हुई परतमयाने कोश्काय दिखाए जैने आपको उसका वीत्ती कोश्का द्रब केंद्रक को भी पहसान सकते ह जनतु कोश्कायं में आपकी कोश्का वीत्तरी अनुपस्तिद होती है जत ही मनोसकी गाल याँ केंद्रक जिल्ली ओगया है कोश्का द्रब हो गया है यह आपको केंद्रक होगा है कोशि का दिर्व यह एक जली जिसा पदार्ट है जो कोश का जिल्दी एबं केंद्रव के बीच पाये जाते हैं कोशिका के अन्ना संगट अत्वाग कोश का अंघ कोश का दिर्व में पाये जाते हैं यह हैं म्यट्रिकांडिया गालगी काय राइबोसॉम हिट्ट्यावी आप यह बात करते हैं केंद्र, सजीब कोश का कहिया है की मद्धभाग में इस्तित होता है इससे दें सल्था पूर्वक अभीरंदित करके सूपन-धर्थी की नीचे आसानी से देखा रहता है केंद्रक को उसके द्रफ से ही एक जिल्दी द्वारां अलग रहता है जिसे केंद्रक जिल्दी अत्वा केंद कावरण करते हैं यह जिल्दी भी सरंद होती है अत्वा कोशी का द्रफ एवा केंद्रक की भी पदार्टों की आभा अगमन को नेंदिर रहती है वो चावर्धन चम्ता वाले सोप चम्ता सी द्वारां देखने पर हमें केंदरक में एक छोटी सगन सरज्णा लिखाई देती हैं इसे कैंदी का अत्वा नुपिलियोस कहते हैं इसके दरिक कैंद में धागे के समान दरजना भी होती है जो क्रोमोसूम अत्वा गुड़सूत कहलाते हैं या जीन के धारक है तथा अनुवांसे गुड़ों अत्वा लक्षणों को जनक से अंगली पीली में स्थान नांतित करत हैं गुड़सूत कोश्का विभाजन के समयदी देखाई देते हैं जीन जीन सजी में अनुवांसिक की एकाये या जनक से संत्तिकों अनुवांसिक लक्षण के इस्थानांतन का नेंतन करते हैं इस करते हैं कि आपके माता पिता कि कुछ लक्षण उनसे आपको प्राप्त यदि आपके पिता जी की आँखे बोरी हैं तो संभाव है कि आपकी आँख बोरी हो सकते हैं यदि आपके माता जी के गुंवराले बाल हैं तो हो सकता है कि आपके बाल भी गुंवराले पुस परंतु जनक प्राप्तिविविन जीन के सेवत होने के बैडाम सरूप को सकती तो वानसानुगत अथमागा है कंधरघ खोषका की क्रियकलाप़ों कभी नयतर्म करता है सैजीब खोषका की समग संगत को जीब दिरव प्रोटोटो पलाज्मा की नाप से जाना जाता है कि इसमें कोषट का दिरब और मेरे द्रभ दोनों समले कोते हैं। जिव्द्रभ खोशका का जीविस पतारग कहलाता है। जीवाड़ो कोशका का कैंदरग बहु कोशिक जीवों केकेंदरग के समान सुख संगाटिग नहीं होता ईसमें कैंदरग जिली अनफ़स्तित होता जा के तरहेता है। एसी कोषकह जिनमें म gauge अधारत हैं, के के ओधारेंगरक जिलिक के बिना होता है। प्रोक्रागों कुछिका के क कहा लाता है।ака के खश्दकशा दॉसलिकैंट जाते ह। जीवाडों ओ नेली हरे सेवाल इसके उदार में प्याज की जिल्ली एवन गाली की कुलस्का जैसी कुलस्काओं celebrating । प्यास को शिकाए प्याज की जिल्डी स्तों का प्रिक्ञ्ट कट्री समय क्या आपने को स्या धरक्त के बिद्धा के खाली यक दिखने वाली रिजन में प्रजिदयाया दिया हिने रिक्टिता तिका कहते हैं यह मत याणे एवन एवन बढ़ी तकी जैसे कि प्याच की जिनली कीकोश्का में दिखाई देती है ज़ंतुों मैं रप्रोस्का में बहुत चोटी होती है प्राडेस केंग्स या पत्ती की कुश्टाओं में आपने अनेक छोटी दकी सर्चना देखिएूं, बिपत्ती की खुष्टाओं की कुश्ट काद्रमें चितरी रेती हैं इने भेलेस्टड करते हैं यी अबिवनियर रंगों के उत्री हैं। उन मैंसे कुछ मेहरा रंजक उपस्थित उताइ। जोसे केलो रूलोपिल कहते हैं। किलोरोफिल हरे रंग के प्लेश्टर को किलोरोफिल किलोरोफिल के लिए आवस्ट पादप एबं जन्तु कुछकां की तुल्ड यदी आप इछले प्रियाकलाब 8.3-8.4 को याद करें तो उसके आधार पर आप पादप कुछकां एबं जन्तु कुछकां की सरचना की तुल्ना कल सकते 8.7-8.7-a-b कल्द्यान पूर्वक चित को देखिए यह आपका आलक कुछका यह आपका जन्तु कुछका कोश का बीती कोश का जिल्ली हरितलवा कोश का जिल्ली यह आपका कोश का जिल्ली रिक्ठ का यह रिक्ठ का कैंद रख इसमें भी कैंद रख कोश का जिरब आईए पादब एवं जन्तु कोश्काओं की समानताओं और अंतर को सुचिवेद करें सायने 8.1 में किवल कोछी लक्षों का उले किया गया है कोश्का जिल्ली पादब कोश्का में उपस्तित रहती है जन्तु कोश्का में भी उपस्तित रहती है कोश्का भीती उपस्तित रहती है जन्तु कोश्का में अनपस्तित रहती है केंद्रक आपकी दोनों में उपस्तित रहता है केंद्रक जिल्ली भी आपकी दोनों में उपस्तित है कोश्का दिरप भी आपका दोनों में उपस्तित है तो इसमें क्या देखाएं लोगों में कोशिका के बारे में जाना है कोशिका जिल्ली के बारे में कोशिका भीत्ती के बारे में अरितलवक के बारे में किलोरपलास्ट गुरसूत कोशिका दिरब यूकरियोट के बारे में जाना है जीन, बहुकोसिक, केंद्रक जिल्ली, केंदिका, केंद्रक, अंग, कोचकांग, पिलाजमा, प्लेश्टेड, प्रोक्रियोट, पदाब, उतक, एकोचिक, रिक्तिका, और स्वेत, रख्ट कोचका हैं, डबलू बीसी, इन सभी को इस अध्याय में आपने पढ़ा हैं, यह आप का निस्करस के लिए, पूरा, यह आपने जो, जिस अध्याय को, जिस उद्देश से पढ़ा है, इन सब्दों की परिवासा जानने के लिए पढ़ा है, इस पूरे अध्याय का निस्करस है, अधिकतर जीवों में छोटी सरचाय दिखाए देती, चिनें अंग कहते हैं, सभी कोषकाओं की रौवर्ट रौक ने 1655 में कोषकाओं की विविन आप्तियां, इसाई परिलक्चित होते हैं, विविन जीवों में कोषकाओं की संख्या विवे थे, कुछ कोषकाओं बहुत बड़ी हैं, जिनें नगन आखों से देखा जाबता हैं, धारन के लिए मूरगी का कुछ जीव मात एक कुछका के एवं अन्य जीव अनिक कुछकाओं से बने होते हैं एक कुछिक जीवों में एकल कुछिका की बेस अभी मुलूद पेकार करती हैं जो बहु कुछिक जीवों में विशिट कुछकाओं के समभूर द्वारा संपादी होता है कोशिका के तीन मोख्य भाग है कोशिका जिल्दी कोशिका द्रब जिसमें चोटी-चोटी सरचनाय पाईजाद तीसरा है अपका केंद्रब केंद्रब और कोशिका द्रब को केंद्रब जिल्दी अलग करती है कोशिका जिसमें सोसंगटस केंद्रक नहीं होता है अतराद कनले जिल्ली अनपस्तित होती है यह प्रोक कार्योटिक कोशिका कहलाती है पादब कोश्का जन्तु कोश्का से बेनने क्योगी इसमें कोश्का जिल्ली के बहार कोश्uard sólo होती है रंगी जिसमें एक किला र्ष्टिट में कहती है kijवारे वि permettajadim ट्रॉषकामें अंब तो विर्यक्तिका होती जपकि जन्तु और छोटी-चोटी है कि इसी अध्यास के शEMAishment के आपको अभ्यास के लिए questions देए देख सकते हैं पीडियाप आपकी टेगली रापर अपलब देए वहांसे डाउनलोड करगे रटीज़ अच्छे से पढ़िए और निकल जाएए इसमें जादा दिवार लगाना ही नहीं क्या आप जानते हैं कि हमारी तुछा के बाहिस तर में पाई सामान वायस में लगबग 2kg मिर्ट तुछा होती है इत्ती दिन तुछा की लाप मिर्ट को इसकाओं का छेट होता है रहता है हर बाद जब अपनी अंगली से बेच की दूल को साब करते हैं तो पुरानी तुछा कब बहुत बाद छेट हो जाता है तो यह आपका आठवा चेप्टर था नौवे चेप्टर में हम लोग बात करेंगे जन्तुमों में जनन देखेंगे ठीक है नमस्कार दोस्तों तो हम लोग बात कर रहे थे जी याटी कच्छा आठवी की विज्ञान के वाहे में यानि की साइंस तो इसमें अभी तक हम लोग आठ चेप्टर आपकी खितम कर चुके हैं यह आपका नौवा चेप्टर आथ देखेंगे जन्तुमों में जनन देखेंग नहीं मिलेगा जिस जो आपको समझ में ना आसे और आपको करना क्या है आपको अपना जो भी कामगों से निकालो निकल जाओ मतलब अपना अद्देख निकालो और निकल जाओ इसे पढ़कर लाश्ट में में पता चली जाता है कि आखिर इस अध्याय को पढ़ने का हमारा इसलिए हमें ज़रूरी कहा जाता है कि NCEIT पढ़ना ज़रूरी है हमारे तो आराम से रहें बस पढ़िए निकल जाहिए कि आपने पाचंत परीसंचन य इवाँ सौसं पेक्रम की बारे में पिछली गत्षाओं में पढ़ा ता है क्या आपको इनके बारे में विशह में यादै Edu एपक्रम पितेक जीव की उत्तरजीविता के लिए आवस्स दखें, आप पूदों में जनन के विशाय में गेविए और चुपिए, जननन्स जाती, इस पिसीज की निरंतता बनाने के लिए आवस्स के, कलपना कीज़े कि यदि जीव पितेजनन नहीं करते हैं, तो क्या हमते ह को मानेंगे कि जीवों में जनन का विसे स्माथ है क्योंकि यह एक जैसी कि जैसे जीवों में पीडी तर पीडी नेंता बनाए रखना सुनेश्चे कर दाई आप पिछली कक्षाओं में पौधों में जनन की विषय में पढ़ चुके हैं इस सद्धिया में हम जानेगी कि जनतु किस पेकार जनन करते हैं जनन की विदिया क्या आपने विवेन ने जनतु के वच्चों के वच्चों को देखा है कि चूजे और इल्ली, केटरपिलर, किस पेकार जनम लेते हैं? बिलोटे और जनम किस पेकार होता है? क्या आप सोचते हैं कि जनम से पुर यह जीब? वैसे ही दिखाई देती हैं, जैसा कि अफ दिखाई देती हैं? आईए पता लगाते हैं. पौदों की तरह जन्तुओं में भी जनन की दो भीतिया हैं एक आप कर लेंगे जनन दूसरा आ लेंगे जनन देखिए मनुस्व में जैसे सिस्सू, बिल्डी, मियाउं, कुत्ता में, फिल्ला, गाय में बच्छडा, मुर्गी में चूजा इस तरह से बात करते हैं हम लेंगे जनन, कक्च्छा साथ मी में आपने पौदों में जनन के विशय में पढ़ा था, इसे इसमर्ड करने का याद करने का प्रियास की है, आपको याद होगा कि लेंगे जनन करने बाले पौदों में नर और मदा जननां बहाग होती थे, क्या आप इने बहा की तरह चन्तुवी नर इवर मदा युगमक का बनाते हैं, जो सल्लेत होकर युगमनज बनाते हैं, या युगमनज बिक्सित होकर एक नया जीब बनाता है, इस पेकार जनन का, जिसमें नर इवर मदा युगमक का सल्लेन होता है, लेंगे जनन का कहलाता है, या नर तथा मद युगमक का सलेन यानि की दोनों का जरूरी होना है उसी लेंगे जनन आईए मनुस में जनन भागों का पता लगाएं तथा जन्पिक्रम का अध्यन करें नर जनन अंगों में एक जूड़ा विर्षण दो सुक्राणू नलिकाएं और एक सिसन लिंग होते हैं विर्षण नर युगमक उत्वन करते हैं जिन्यमलों सुक्राणू कहते हैं विर्षण लाखों सुक्राणू उत्वन करते हैं चित्त 9.2 में आप देख सकते हैं मद, पूंच, रें जित्में सुक्राड़ू का चित दिखाएगा सुक्राड़ू एक पी बहुत सूठ होती है पर पितेक में एक सिर, एक मद अबागड और एक पूंच होती है क्या सुक्राड़ू एकल गोष्काज जैसे पितीध होते हैं बास्तों में हस कुराणू में कुष्किया की समान संगटक्ट पाई जाए मानव नर जनांग याका मानव सुक्राण। माला जनन अंग जनन नांगों में एक जोड़ी अंड़ा से अंडवाईनी टिमिट बाईनी तथा गरवा से होता है जनन अंड़ा से मानव मद्यान जननना में यह आपका अंड़ा से हूगती जिनें अंड़ाडू यारी की निमि e मान explXT फो से एक जिएंड़ा से एक भंदा से में से एक विक्षत अंड़ाडू यह घ्मिका निर्म्चन अंभाईनी में होता है गर्वासे का वय भाल जहां सिसू का विकास होते हैं सुक्राणू की तरह अंडाणू भी एकल होते हैं मानव अंडाणू बात करते हैं निसेचन जनन पिक्रम का पहला चनन आपका सुक्राणू और अंडाणू का सल्ण है यानि की मिल्ला जब सुक्राणूं अंडाणूं के संपर्ख में आते हैं तो इन में से एक सुक्राणूं अंडाणूं के साथ संलित हो जाते हैं सुक्राणूं और अंडाणूं का क्या सले हैं निसेचन कहलाते हैं निसेचन के समय सुक्राणूं और अन्डाणूं सनलित हो गर एक हो जाते हैं, निसेचन के पैड़ाम सुरूप योगुमनाज का निल्माण होता है आपका, यह आपका निसेचन पिक्री है, इस सुक्राणूं यह आपके अन्डाणूं, इस तरह से सनलित खेंद योगुमनाज क्या आपको जानकारी थी कि एक योग नज नई विष्टी का प्यारम करता है। निसेचन के पिक्रम इस्त्री मा, क्याननु और नर्द पिता की सुकरानु का सही वजन होता है। अतहा नई संत्त्ती में कुछ लक्षण अपनी माता से, कुछ लक्षण अपने पिता से बंसानुगत होते हैं। अपने भाई अत्वा बहन को देखिए। यह पाच्यानक बिर्यास कीजिए। उनमें कौन से लक्षण माता से और कौन से लक्षण पिताई से परातो है। क्या आपने परक नली सिसू के विशय में सुनाये बूजो और पहली के अध्यापक ने एक बार कक्छा में पताया था कि कुछ इस्त्रियों के अंडवायनी अवरोध होती हैं ऐसी इस्त्रियों सिसूत बंद करने में आसमर्थ होती हैं क्योंकि निसेचन के लिए सुक्राणू, मार्ग, अवरोध होने के कारण अंड़ाणू तक नहीं पहुंच वाते हैं ऐसे इस्तिति में डॉक्टर, चिकेसर, ताजा अंड़ाणू का एवन सुक्राणू इकत्तित करके उचित माध्याम से कुछ घंटों के लिए एक साथ रखतें जिससे आई भी है अधवा इनवेट्रो निसेचन सरी से बाहर किंतिम निसेचन हो सकें अगर निसेचन हो जाता है तो एवन नज कुलगवक एक सब्ताय तक बिक्सित किया जाता है जिसके पश्चात उसे माता की गर्वासय में स्थाफित किया जाता है माता की गर्वासय में और विकास होता है तो तना सिसू का जनम सामान सिसू की तरह ही होता है इस तकनीकी द्वारा जण्मी सिसू को परक्नली सिसू कहते हैं या एक मिथ्था है नाम है क्योंकि सिसू का विकास परक्नली में नहीं होता है बस निसेचन उठाई बाहर आपको यह यह जानके रच्च्छ हुगा कि अनेक जन्तूओं में निसेचन की क्रिया मादा जन्तू की सरीर के बाहर होती है इन जन्तू में निसेचन जल में होता है आईए पता लगाएं कि 21 पेकात संबन होता है क्रिया कलाप 9.1 वसंत अथवा बर्शा रितू की समय किसी तालाब अत्वा मंदगती से बहते जन्ने का बर्मड कीजिए जल पर तैदते वे मैड़क के अंडों को दूड़ी अंडों के रण तत्था साइच को नोट रसे वसंत अथवा बर्शा रितू में मैड़क तथा तोड़ पोखर तालाब और मंदगती से बहते जन्ने कीजिए जाते जब नर तथा मदा एक साथ पानी में आते तो मदा सेक्णों अंडे देती है मुर्गी के अंडी की तरह मेड़क अंडे कबस्ते रखे नहीं होते हैं अता है आपे चक्र बहुत कोमल होते हैं क्या होते हैं बहुत कोमल होते हैं जली की एक परत अंडों को एक साथ रखती है सता इसकी सुरक्षा भी करते हैं मेड़क के अंडे मादा जैसे ही अंडे देती है नर्ड उस पर सुक्राणू छोड़ देता है पित्तेक सुक्राणू अपनी लंबी फूचकी साहता से जल में इदार हो था तैलने लगते है सुक्राणू अंड कुछका के संपर्क में आते हैं जिससे फ़लसौरो आपका निसेचन होता है इस पेकार का निसेचन जिसमें नर एवादाईवो का सलगन मानों की सरीर के बाहर होता है बाहनेशेचन कहला या मचली इस्टार पिस जैसे जली एपिरानियों में होता है या में कि तीम यकपी या जनतू सेटड़ों अंडे देते हैं तथां लाकों सुकरानों निर्मोचित क होता है और उहां नए जीव नहीं मन पाते हैं इसका कारण है कि अंडे एवं सुक्राण जल्की गती वायू बलसा से प्रभावित होते रहते हैं तालाव में दूसरे ऐसे जनतु भी होते हैं जो इन्डों का बोजन कलते हैं अताहा अंडे पुश्काओं एवं सुक्राणूं क तब बड़ी संख्या में खुत्वन होना आवस्क है ताकि उनमें से कुछ में निर्शेचन सुक्राण सुनिश्चित किया जे सके चित्तिे एक में युगमनच कवणना युगमनच से भूड का भिकास चित्तवी में कुछनाओं का पैड़ का गरवासे में रोपाड से गरवासे रोपी दूड एक आपका अंड़त् सरन यह आपका अंड गर्वा से बीच्टी बिक्सित होता है लोग के फ़लक्त भूता है ऑन्के चलते हूं लुफ, भूळ का परिवतन निस्येंचन के पारड़ाम सुरूँ यहोंनज बनता है, जो बिक्सित होगा, भूह में परिवत्त होता है योगमनच लगातार विभाजित होकर कोशिकाओं की गोले में बदल जाता है तत पश्यात कोशिकाओं कोशिकाओं सामुई कित होने लगती है तथा विवन उतकों और अंगों में परिवर्दित हो जाती है इस विक्सित होती ही वे सरचना को भूर कहती है पूर्ड गरवासे की दिवार में रोपे थोकर विक्सित होता रहता है गरवासे में भूर करने रंतर विकास होता है देता है धीरे धीरे विविन सारे रिकंग जैसे की हाथ, पैर, सिर, आठ, कान इत्यादी विक्सित हो जाते है बूर की वायवर्था जिसमें सभी सारे भावों पी पैचान हो सके उसे गरव कहलाता है जब गरव का विकास पूरा हो जाता है तो मा नवजा सिसु को जनम देती है यह आपका गरवास है गरवास है में यह आपका भूर है मुर्गी में भी आंत्रिक निशेचन होता है परंदु क्या मनोस और गाय की तरह मुर्गी भी बच्चों को जनम देती है विल्कुल नहीं आप जानते ही हैं कि मुर्गी बच्चों को जनम नहीं देती है तब चूजे कैसी जनम लेती है आईए पता लगाए निशेचन के फौरंग बाद ही इर्मुहज लगातर विवाजित होता रहता है और अंडवायनी के नीची को बढ़ता रहता है इसके नीची बढ़ने के साथ साथ इस पर सुरक्चित परत चड़ती जाती है मुर्गी के अंड़े पर दिखाई देने वाली कठोर कबच भी इसी का ऐसी सुरक्चित परत कठोर कबच के पूर्ण रूप से बन जाने के बाद मुर्गी अंड़े का निर्मोचन करती है मुर्गी के अंड़े को चूज़ा बनने में लगवक तीन सब्तार का समय लगता है आपने मुर्गी के उस मायन के लिए अंड़ों पर बैठे देखा हो क्या आप जानते हैं कि अंड़े के अंड़े के अंडर चूज़े का भी खास इस सौधी में ही होता है चूज़े के पूण रूप से विक्सित होने के बाद कबश के प्रस्पूटन के बाद चूज़ा आपका बाहर आ जाता है बाहर निसेचन बाले जन्दू के भूण का भीकास माला की सरी के बाहर ही होता है भूण अंड़ावरन के अंदर विक्सित होता रहता है वूर्ण का विकास पूर्ण होने पर अंडो जुद्पती होती है आपने तालाव जन्ने में मेड़क की अनेक टेड़ पोज तरती हुए लेखेंगे जरायुज एवं अंड प्रजग जन्तु हमने चाना है कि कुछ जन्तु विकषिद सिसु को जन्तु कहलाते हैं बे जन्तु जो अंडे देते हैं अंडप्रजग जन्तु कहलाते हैं निमने क्रियागलाब की साहता से आप इस बार्खो और अच्छी तरह से समझ सकेंगे। जरायूज इवं अंडप्रिजक में भीवित भी कर सकेंगे। क्रियागलाब 9.2 क्या आप इन सभी प्राणियों के अंड़े का अंड़े देती है। पलंतु आप गाय, कुत्ता, बिल्ली के अंड़े एकत्तित नहीं कर सकते हैं। या इसलिए क्योंकि या अंड़े नहीं देती हैं। इनमें माप पूर्ण भीक से सिसु को ही जनम देती है। या जरायूज जन्तूं के उधारन। क्या आप जरायूज एवं अंडप्रिजक जन्तूं के कुछ अन उधारन दे सकते हैं। सिसु से वैस्क बात करते हैं सिसु से वैस्क हूँ। नवजाद जन्तू नवजाद जन्मे पराणी अथवा अंड़े के पिस्पूर्टन से निकले पराणी तब तक बित्ती करते रहते हैं। जब तक कि वैस्क नहीं हो जाते हैं। कुछ जन्तूं में नवजाद जन्तू वैस्क से बिलकुल अलग दिखाई पर सकते हैं। रेसम के कीट के जीवन चक्त का स्मर्ट कीजें। अंड़, लार्व, अधवजन, इल्डी, प्यूका, वैस्क जिसके विशा में आप कच्छा साथवी में पढ़ चुके हैं। मैड़क, मैड़क इस्पिकार की जन्तूं का अन्नोधार हैं। मैड़क में अंड़े से पहारम करके वैस्क बनने की बिम्हिन अवस्थाओं चर्णों का बिल्चन कीजें। हम तीन इस पर्ष्ट अवस्थाओं अत्वा चर्णों को देख सकते हैं। अंड़, टेड़पूल, लार्व, और फिर वैस्क। क्या टेड़पूल वैस्क मेड़क से भिन दिखाई नहीं देती हैं। क्या आप सुच सकते हैं कि किसी दिन यह टेड़पूल वैस्क मेड़क बन जाएंगे। उसी पेकार रेसम कीट की इल्ली या प्यूपा वैस्क के रेसम कीट से बहुत अलाग दिखाई करता है। देकिन मेड़क का जीवन चक। अंडे आरंबी टेड़पूल बात का टेड़पूल यह आपका फून वैस्क मेड़क। आपने एक सुन्दर सलब कोकून से बाहर निकलते देखा हूँ तेड़पूल रूपांते थोकर वैस्क में बदल जाता है। जो चलांग लगा सकता है। और तेर भी सकता है। कुछ विसेश परीवर्तनों के साथ टेड़पूल का वैस्क में रूपांतरन, कायांतरन पहलाता है। जैसे जैसे हम बड़े होते हैं, हमें सरीर में किस पेकार की परीवर्तन दिखते हैं। क्या आप सोचते हैं कि हमारा भी कायांतरन होता है। मन उसमें जनम के समय से ही नवजासी सुख में वयस्क समान सारी रिखंग मौजूद होते हैं। तो यह आपका लेंगिक जनम था। अब बात करते हैं आ लेंगिक जनम। जब हमने जनन पेक्तरम करते हैं उन जन्तुओं में पड़ा जिसन से हम परचित हैं परंतु अत्यंत छोटी जन्तु जैसे कि हाइड्रा एवं सूख्चम दर्सी हैं जन्तु जैसे कि अमवीवा में जनन किस पेकार होता है। क्या आप उनके पजिनन करने कि धंग के पिसे में जानते हैं आजिए इसका भी पता लगाते हैं। क्रियकला 9.3 हाइड्रा की स्थाई स्लाइड लीजिए आवरत्क स्लेंज अत्वा सूख्चम दर्सी की सायता से इस स्लाइड का अद्धिन कि जनक के सरी से क्या कुछ औरती सरचनाय दिखाई देती हैं। इनों गुरी हुई सरचनायों के संक्या ग्याद कीजिए। इनका साइज भी ग्याद कीजिए। हाइड्रा का चित बैसे ही बनाए जैसा कि आप कुछ दिखाई देता है। इसके तुल्लान चित 9.11 यानि कि 9.11 कीजिए। इस तरह ऐसे। देखिए। यह आपका नया हाइड्रा विक्सित होगे। पितेख हाइड्रा में एक यादिक उभार दिखाई दे सकते हैं। या उभार विक्सित होगे नए जीव हैं जिने मुकुल कहते हैं। इसमायड कीजिए कि इष्ट में भी मुकुल दिखाई दोते हैं हाइडरा में भी एकल जनन से निकलने वाले उर्दल से नए जीव का विकास होते हैं इस पिकार की जनन को जिसमें केवल एक ही जनन नए जीवों को जनन देता है आलेंगिक जनन कहते हैं यानिकि एक ही जीप की वह मिख्या होती है जिसे जनम देने में वह आपका लेंगिक जनन होता है हाईडरा में मुकट से नया जीव बिकसित होता है इसलिए इसपपेकार की जनन को मुकलन पहते हैं आलेंगे जनन की एकन्य विदी अमीवा में देखाई देथी, आईए देखते हैं, यह है आपका अमीवा, संतक्ति इस तरह से, विवाजित केंद्रग इस तरह से, दो हो जाते लार्ट कर, आप अमीवा के शरच्चां के विश्य में पढ़ चुगे, आपको इसमेर होगा कि अ आमीवा एक कोशी खुटर, इसमें केंद्रक के दो भागों में विवाजित से, जनन पिक्कीडिया क्रिया पारम होती है, इसके बाद कोशकर भी दो भागों में बढ़ जाती है, जिसके पिदेख भाग में केंद्रग होता है, पईडाम सुरूप एक जननक से, दो आमीवा जिनके द्वारा एक जीव संत्रती जीवूँ, इसके कहानी पढ़ते हूं, ठीक, आपका एक अमीवा का था, डॉली की कहानी किलोन, किसी समरूप खोज क्या, या किसी अन्य जीवित भाग, अत्वा संपूर जीम को किन्तम रूप से उत्पन करने की पिक्रिया किलोनिंग कहलाती है, यानि कि आप लोग बकरी की ले सकते हैं, या बेड़ी की ले सकते हैं, पिलकुल पिती रूप, किलो समरूप का यही मतलब होता है कि उसके समाद किसी जंतु के सभलता पूर्वक किलोनिंग सरपिथम यान विलमट और उनके सहब योगियों ने एडिनवर्ग स्कॉट्लेंड कि रॉजलेन इंस्टिटूट में की थी उन्होंने एक बेड को किलोन किया जिनका नाम जिसका नाम क् के जनम पाथ जुलाई उननीस और च्यानवेक हुआ यह किलोन किया जाने वाला पहला इस्तंदारी थापका फिन डॉर्षेट भीड स्कॉट्टिक्स ब्लेक पेस्ट भीड यह आपकी डॉली है देखिए डॉली की कलोन करते समख्ड फिन डॉर्षेट नामक माना भीड की इस्तन गिरंतियों से एक कोईचका इक त्तित की गई उसी समख्ण स्कॉट्टिस ब्लेक पेस्ट इप से एक अंदडक कोईचका भी इक त्तित की गई अंडी कोश्का से केंद्रक को हटा दिया गें तत्पश्चात फिंड और सेट भीड की इस्तंग्रंतियों से ले लिए कोश्का के केंद्रक को स्कॉर्टिस ब्लेक फेस इप की केंद्रक बेन अंड़ कोश्का में इस्थाफित किया इस पिगार उत्पन अंड कोशिका को स्कॉटिस ब्लेक फेशीव मेरोपित किया गया अंड कोशिका का विकास एवन परिवर्धन समारूप से हुआ तथा अंधिता डॉली का जनम यह पी स्कॉटिस ब्लेक फेश एवन डॉली को जनम लिया परंतु डॉली फिन डॉर्सेट बेट की समरूप थी जिससे केंद्रक लिया गया था क्योंकि इसकॉटिस ब्लेक फेश एवन के केंद्रक को अंड कोशिका से हटा दिया गया था अता डॉली में इसकॉटिस ब्लेक फेश एवन का कोशिका भी लक्षन परी लक्षित नहीं हु दुरुभाग से फैंपरों के रोक के कारण 14 फरवरी 2003 को दौली की मित्य हो गई दौली के बाद इस्तंधारियों के किलोन बनाने के निक प्रयास किये परन्तु बहुत तो जन्म से पहले ही मर गए कि इसकी जन्म के बाद मित्यु घुगाई के लोन बाले जन्तु में एकसर जन्म के समय अनेक बित्तियां को जिसे आप एक्स ले लिए यह ए बाई आब क्या कि रहेगा कि बाई का जो अन्डारूं है इसके एक जगे एक्स है जो इसके अंडाणू को इसमें plantation यानि कि इस अपर करा दीती है और पूरी पिक्रिया सामान जो आपकी Fy है इसी में होगी गटित हुई लेकिन जो जनम लेगा तो वो X की समान दिखाई देगा इसका मतलब यहीं हुए देखिए फिन डौर सेट भेट इसका अंडाण लक्षन इसके समान है तो इसमें आप लोग ने क्या देखा है आलेंगिक जनन दूइखंडन मुखलन अंडे भूर बाह निसेचन निसेचन गरव हांतलेक निसेचन कायांतरन अंप्रजक्ट जनतू लेंगिक जनन सोक्राणू जरावियूज जनतू और यहुम नज और इनी सब्सक्राणूं को मैं जनना है तीम्हоп आपने क्या सीखाए इसमें जनतू दो विदियों द्वारा पिनilageर करते हैं मनारकिक जनन जर लहेंक जनन नर के जनननंग में आपका वेशन सुख्राणू निली सिसन है अन्डा से मदा युगुमक उत्पन करते हैं जिसे अन्डाणू अत्वा अंड कोशिका कहते हैं वेशन नर युगुमक उत्पन करते हैं जिसे सुख्राणू कहते हैं अन्डाणू यवां सुख्राणू का सलेन निसेचन कहलाते हैं, निसेचित अंदा योगुनज कहलाते हैं, माला की सरीर के अंदर होने वाले निसेचन को आंतरिक निसेचन कहते हैं, या मनोसेवं अन्य जन्तू, जैसे कि मुर्गी, गाय, इवं कुट्ते इत्यादी में होते हैं, वा निसेचन जो माला की सरीर के बाहर ह जैसे मेड़क में मचली इस्टार्पिस इत्यादी में योगमनज में अनेक विभाजन होते हैं तता भूर बनता है भूर गर्वासे की दीवार में इस्थाफित होता है उसकी विद्धी इवं परिभलति होता है जहां भूर की वह अवस्था जिसमें उसके सभी सारे रंग बिक्सित होका पहचान यूख हो जाते हैं उसे गर्व कहते हैं मनस गाय कुत्ते जैसे जन्तु जो सिसू के जनम को जनम देते हैं उन्हें जरा यूज जन्तु कहलाते हैं मुर्गी मैडक छिपकली तितली जैसे जन्तु जो अंडे देते हैं अंड़ प्रजक जन्तु कहलाते हैं लारवा का कुछ उग परिवर्तनों द्वारा वएस के जन्तु में बदलने की पिक्रिया कायांतरन कहलाते हैं जनन का वाय प्रिकार जिसमें केवल एक जीव भाग लेता है आलेंगिक जनन कर लाता है हाईडरा में मुखुल द्वारा नए जीव कविकास होता है इस पर अध्यास के आलेंगिक जनन को मुखुलन कहते है अमीवा स्वयम दो भागों में विवाजित होकर संतिती उत्पन करत इस पेकार के आलेंगी पेजिन आपको दुई खेंदन कहते हैं इसी अध्यास से सम्भन देते आपके questions हैं देख सकते हैं आपने पीडियाप आपकी टेलिग्राम पर डली विए ठीए वहां से डाउंलोड करके रख लीजिए कभी टाइम मिलता है तुसे आप पड़ सकते हैं कि आप जानते हैं मधु मक्कियों के चत्ते में रोची का संगठन देखा गया है जो कईवी हजार मक्चिकाओं की कालोनी है केवल एक ही मधु मक्ची अंडे देती हैं यह मक्चिका यह रानी मक्चिका कहलाती है अंड सभी मादा मक्चिका कर्मी मक्चिका होती है उनका मुखकार चत्ता बनाने नन्नों की देखभाल करना तता रानी मक्चिका को पर्याप्त होचा देकर स्वस्त रखना है जिससे हुआ अंडी तेशर एक रानी मक्चिका हजारों अंडे देती है निसेचे तंडे में से इन कर्मी मक्चिकाओं का काम होता है कि वयाणनों कि उस्यान हितु चत्यक अताब मान 35 डिग्री सेल्सियद बना रहे हैं कितनी अच्छी जानकारी दी गए हैं आप देख रहे हों कि एक बच्चे का दिमाग किस तरह से समझधार हो किस तरह से आदमी विक्सित हो लेकिन कहां हम अपने उपर फॉलो करते हैं सबको हम तो बस पढ़के निकल जाते हैं कि अभी अधिकतर लोग एंच्छा निकाल दे हैं तो यह था आपका नौवा चप्टर दसवे चप्टर में हम लोग बात करेंगे किस हुरा अवस्था की वर क्या है आपकी एड़ेंट किस हुरा अवस्था की वर हेलो दोस्तों तुम लोग NCEIT पढ़ रहे हैं तो इसमें हम लोग अभी तक आपके नौव चप्टर खतम कर चुके हैं कख्छा आठवी की विग्ज्ञान के ठीप NCEIT कख्छा आठवी की साइंस के अभी तक कितने नौव आज की इस क्लास में हम लोग बात करेंगे दसवे चप्टर की बारे में किस हो रहा आवस्था की हो तो चलिए से हम लोग देखते हैं पिछली एंतल में आपने पड़ा है कि जंतु किस पिकार जनन करते हैं जनतु एक निश्चित current तक बड़ पहुचने के बाद ही जनन कर सकते हैं मानओ किसी निश्चित आयू के बाद ही क्यों जनन कर सकते हैं इस अध्याय में आप मानों की सरीर में होने वाले उन परिवर्थनों की विशय में पढ़ेंगे जिनके उपरांत हुए जननीतु सक्षम हो पाता है। अध्याय नौ में आप मानों जननागों की विशय में पढ़ चुके हैं। इस अध्या में हम उन हार्मोनों की विशय में चर्चा करेंगे जो सिसु यानि की बच्चे में होने वाले उन परिवर्तनों में मत्फून मुहमिख्या निवाते हैं जिनके कारण बच्चा बड़ा होका वैस्थ होता है तो किसुर आवस्था से किसुर आवस्था एवं यो नारम बूजो अपना बारेवा दिन मना रहाता है मित्रों के चले जाने की परच्चा बूजो और पहली अपने माता-पिता के साथ बात करने लगी पहली करने विद्धियाल में पढ़ती है वह हैसने लगी उसने कि बूजो कि कई मित्र जिनसे हुआ एक बर्स बात मिली थी कि लंबाई एक आएक कितनी बढ़ती है उनमें से कुछ तो मूच कुछ की तो मूचें आने से जोकर याने की कार्टून नजर आ रहा है है उसकी माने समझाया कि लड़के बड़े हो गये विद्धी चनम के समय से कि होने लगती है पदंथो दस या ग्यारे वर्स की आयूँ के बाद बिद्धी में एक आएक तील प्रता आती है और बिद्धी साफ दिखाई देने लगती है शरीर में होने वाली परिवत्न बिद्धी पिद्क्रिया का एक भावे यह इस बात पसंगिए थे कि अब आप ब ना तो बच्चे रहते हैं, ना ही बड़े, मैं जिग्या से हूँ, क्या बालकाल, एबं एवावस्था में, कि मत इस अवधी का कोई विशिस नाम है, बिद्धी एक प्राक्तिक पित्क्रम है, जीवन काल ही ही हुए अवधी, जब सरीण में ऐसे परिवतन होते हैं। जिसके पैडाम सुरुप जनन परिव अक्वता आती है कि सोर अवस्था कहलाती है। जिसोर अवस्था आपकी लगवग 11 बर्स की आयूँ से प्यारम होकर 18 से 19 बर्स की आयूँ तक प्रहती है। यह अवदी क्योंकि अंग्रेजी के टीन्स 13 से 18 या 19 बर्स की आईव तक किसवरों को टीनेजर्स भी कहा जाते हैं लड़कियों में अवस्था लड़कों की अपिप्चा एक दो बर्स पोर्ड पैरम हो जाती है किसवरावस्था की अवदी बेक्तियों में बेनमिन होती है किसवरावस्था की दोरन मन उसके सरी में अनेक परिवर्तन आते हैं इन में से सबसे मत्वून परिवर्तन लड़की तुम लड़कियों के जनन चमता का विद्गास किस ओर की जनन परिभकता के साथा योनारम समाफ़ को जाता योनारम में होने बाले परिवर्तन लंबाई में बिल्ती लंबाई में एक बिद्धी योनारम के द्वारान होने वाले सबसे अधिक दृष्टी यूचल परिगत्र है इस समय में शरीर की सबसे लंबी अवस्तियों की अर्था थाथ एवं पैरों की अस्तियां हट्णियों की लंबाई में बिद्धी होती है और बैक्ती लंबा फूर करिया क्लाब 10.1 निमνεद चार्ट में लड़की या लड़की योंगी ऊई की शात लंबाई में विद्धी की और सत धर्श को दर्षाए गया कोलब्धी की बियद्धी की लंबाई कीऑ लड़की लड़की पितिसत में दर्साय गया है किसी आयू पर पहुंचने पत्ति आयू को कॉलम एक में दर्साय गया है उधारन 11 बर्ष की आयू तक एक लड़का पूर लंबाई का एक्टीवन यानिक 81 पितिसत लक्ष प्राप करता है जबकि एक लड़की अपनी पूर्ण लंबाई की 88 पितिसत तक पहुंच जाती है यह आकड़े पितिने दुद्ध मात थे हैं जो ब्यक्तियों में बेन वो सकते हैं अपने मित्रों के लिए सायनी का प्रियोब करके उनकी अ मित्तु हों लंबाई तानवा लगा लेक्षा ज़्की आया यूद् लड़कि ऊटी रस में यह बतर परचेंट और लड़कियां 77 परसेंट इसी तरह नो बरस में 75 परसेंट लड़की और लड़कियां 81 परसेंट लंबाई प्राथ कर लेती है इसी तरह से आपका 16 की बात करें तो 98 लड़कों में 99.5 लड़कियों में अठारे में 100 कि तीशल और 100 कि लड़कियों में तो 77 की तरह में आपका थारे यारी 100 कि तीशल पूर्ल लंबाई के लिए गड़ना सीहें में सेंटीमीटर में बरत्मान लंबाई बरत्मान आउयू में पूर्लंबाई का भाग किती सथे इंटू 100 उधारन के लिए आप इस तरह लेख सकते हैं एक लड़का जिसकी आयू 9 वर्स है तथा लंबाई 120 सेंटीमीटर बिद्धीकाल की समात्ती पर उसकी अनुमादिक लंबाई इस तरह से निकाल सकते हैं 160 सेंटीमीटर क्रिया क्लाव 10.2 क्रिया क्लाव 10.1 यानि कि 10.1 में दिये आपकों का उप्यों करके एक ग्राप बनागी आयू को एक सब्च पर पता लंबाई में बिद्धी का पितिसद बाई एक पर लिजे अपने आयू को ग्राप पर विश्रत रूप से चिन्नित कीजिए आप लंबाई के जिस पितिसद को प्राप्त कर चुके हैं उसका पता लगाईए आप अंतता जिस लंबाई को प्राप्त कर सकेंगे उसका प्रीकलन कीजिए आप अपने ग्राप की तुल्ला में निमने ग्राप से कर सकते हैं यह आपकी आयू बरसों में होगे है यह आपकी लड़के ये लड़कियां लड़के इस तरह आँगे चलते हैं प्यारम में लड़कियां लड़कों की अभेक्षा अधिक तीवगता से बढ़ती हैं परन्तु लगभग 18 वर्ष की आयों तक दोनों अपनी अधिक्तम लंबाई पराप कर लेती हैं अलगलक प्यक्तिओं की लंबाई में बिम्धी किदर बी बिन बिन होती हैं कुछ ओना अरम्में तीव गती तत्हां बाद में यह गती धीमी हो जाते हैं जब कि कुछ दीरे दीरे बिर्दी करते हैं पहले कुछ चिंतित होने की आवस्क्ता नहीं है सरीर के सभी अंग समानदा से बिद्धी नहीं करते हैं कभी-कभी किसोर के अथवा पैद सरीर के अंगों की अपिछबड़े दिखाई देती हैं पलंतु सीगी दूसरे वागवी बिद्धी कर सारेरी कनपार को संतुलिक कर देती हैं फलता सरीर से खोड़ सुडूल हो जाता है अपने द्यान दिया होगा कि किसी व्यक्ति की लंबाई उसके परिवार के किसी ना किसी सदस के लगवर समान होती है इसका कारण है कि लंबाई माता-पिता सित्राथ जीन पर निर्वा करती हैं परंतु बिल्थी के इन बरसों में उचट पिकार का संतुलिक आहार्त आवास करते हैं या अस्तियां पेशियों इवन शरीर के अन्न भावों को सही नहींसे बिल्थी करने हैं तो पर्याप पोषण करने में सहायता करता हैं आपके सोवर की पोसक आवस्तक्ताओं की विषय में सद्ध्या में पढ़ेंगे। चलते हैं आगे हम लोग सारी डिक आप कृत्ती में परिवती। क्या आपने द्यान दिया है कि आपकी कक्चा के चात्रों के कंदेब एवन सीना निचली कक्चा के चात्रों के अपिक्चा अधिक चोड़े होते हैं इसका कारण है कि योना आरंग में पिरवेश कर चुकी है जब बिट्थी के कारण कंदेप फैल कर चोड़े हो जाते हैं, लड़कियों में कमर का निचला बाद चोड़ा हो जाता है। बिट्थी के कारण लड़कों के सारे रिख पेसियों, लड़कियों के पिच्चा सुवसपस्ट एवन गट्टी दिखाई देती हैं। अताहक कि सुवरा अवस्था में कि दौरान लड़कों एवन लड़कियों में होने वाले परिवर्थम होते हैं। बात करते हैं स्वर में परिवर्तन, क्या आपने ध्यान दिया है कि कभी-कभी आपकी पच्छा में कुछ लड़कों की आवाज भठने लगती है, योनारम में स्वर यंत अध्वार लेरिणीयों में बिड्दी का प्यारम होता है, लड़कों का स्वर यंत भिख्सित होकर अफ में दिखाई देता है जिसे एडम्स एपल कंटमड़ी कहते हैं ए लड़कियों में स्वर यंद्ध अपेट चाहिए चोटा होता है अता बाहर से सामानता दिखाई नहीं देता है सामानता लड़कियों का स्वय उच्छो तारत बाला होता है जगी लड़कों का स्वय गहरा उत दिखाई चछोव लड़कों में कभी कभी स्वर यंद्ध की पेसियों में अनिश्ट अवाज भड़ने यह भरा ने लगते है यह इक्तिती कोछ जिनों अद्बहकुछ सब्था तक बनी रह सकती है जिसके बाद स्वेद सामन हो जाता है कि बात करते हैं स्वेद एवं तेल गरंथियों की क्रिया सेल में बिढ़ती है कि सोरा वस्था में स्वेद एवं तेल गरंथियों का स्राव बढ़ जाता है इन गरंथियों की अधिक क्रिया सेल के कारण कुछ ब्यक्तियों के चेहरे पर हुंसियां और मुहा से आधी होने लगते हैं, स्वेद गरंती, तेल गरंती तह लार गरंती जैसे कुछ गरंतियां अपने स्राव वाहियों द्वारां सरावित करते हैं, अन्ता स्रावी गरंतियां हार्मोन को सीधे रोधे प्रभाव में निर्मोच करते हैं इसलिए नरीका भीहिन गरंतियां भी कहते हैं जो आपके चेहरे पर थोड़े पुंसी होने लगते हैं वो एक उम्मे के बाद कुरते हैं आपने बच्पन में नहीं देखा हुआ कि किसी को मुहासी हो गए या पुंसीया हो गए नहीं न और ये उमर के ड़लने के साथ अपने आप ठीक हो जाते हैं लेकिन क्या कहते हैं कुछ लोग टेंस्वन में आकर इलाज-फलाज करवाने लगते हैं उसी तरह है कि किसी के बाल सफिर हो जाते हैं तो वो अपना कलल से बुड़ा पर ढख लीता है लेकिन भाई ये तो प्राक्तिक नहीं प्रक्तिक है प्रक आनो जन नांगों का पुनार लोकन कीजिए यो नारंब में नर जननंग जैसिक ब्यसंड शिसन पूर्णता विक्सित हो जाते हैं ब्यसंड से सुक्राड़ूं का अक्पादम भी प्यारं हो जाता हैं लड़कियों में अंडा से साही में बिद्धी हो जाती हैं तथा अंड परिवक्त होने लोकियों अंडा से से अंडाड़ंगों का निर्वोचन भी पहरां हो जाता हैं मांसिक बॉत दिख और संबेदनात्मत परिवक्ता प्राथुन किसोर आवस्ता ब्यक्ति के सोचने के जन्ग में परिवट्वन क्योदी भी है पहली ही अपेक्छा किसोर अधि सुतन इभाद्य पिती अधिक सचेत होता है उनमें बहुत दुरेख विकास भी होता है तथा बेसोचने विचारने में काती समय लेती है बास्तों में किसी व्यक्ति के जीवन में है वह समय है जब उसकी मस्तिस्थ की सीखने की चमता सरवादी कोती है कभी कभी यगती किसोर सारीड़े एवं मालसिक परिवतनों के इति अपने आपको ढालने इतु प्रयास करता हुआ तो स्वयंको आसुरक्षित महसूस करता है परंद किसोर होने के नाते आपको समझना चाहिए कि आसुरक्षित महसूस करने का होई कारण है यह परीवतन प्राक्तिक हैं जो सारे की बिद्धी के कारण पुद्फन हो रहे हैं पर आपका गौण्ड लेंगे लक्षन आप अध्याय नो में पढ़ चुके हैं कि बेशन एवं अंडा से जनत होते हैं बे योमक अर्था सुक्राणूं एवं अंडाडूं कुद्पन करते हैं युवावस्था में लड़कियों में इस्तनों का विकास होने लगता हैं तथा ल श Mixed Language लक्षण करते हैं लड़कों की सीने पर भी बाल आजाते हैं लड़कों लड़कियों दोनों में ही भगल एवं जांक क्यूपन भाग-अधभाभ प्यूविक चित भी बाल आन गज़ते हैं ूर स्पहली दोनों ही जानना चाहते हैं युवारन्म में उन्यु casos कॉर ET किसburg आवस्ता में होने वाली परीवर्टन यह लड़कों में परीवर्टनों का कारण करें जिसके बारे में आपने अभी पढ़ा है उधारन के लिए चेहरे पर बालों खाना लड़कियों में यह नारम की साथ यह अंडा से इस्तरी हार्मोन यानि कि इस्ट्रोजन उत्पादित करना प्यारम कर देता है जिससे इस्तन विक्सित हो जाती है दुख दिस्तरावी गरंतिया अत्वा दुख दिक गरंतिया इस्तन के अंदर विक्सित होती है इन हार्मोनों के उत्वादन का नियंतन एक अन्न हार्मोन द्वारा किया जाता है जो प्यूस गरंथी अत्वा पिट्ट्यूट्री गरंथी द्वारा सेरावित किया जाता है आँ प्रवर्वत करते हमें जनन पृकार पहरम करने में हार्मोन की भूमियां अंतासरवी गनतिया हार्मोन पुलूर्धिर प्राण 다음에 सिरावित करती है जिससे वह सरीर के वेवन भाव अध्वा लक्ष इस्थल ततर्पहुश सके हैं लक्ष इस्थल हार्मोन के इती अनुकिलिया करता है हमारी शरी में अनेक अंतासरावी गर्णति है ब्रेशनाड एवं अंडास है लेंगिक हार्मोन सिरावित करती है आपने अभी अभी पढ़ा है कि हार्मोन गौंड लेंग लेंगिक लक्षनों के लिए उर्तदा है लेंगि वैसे एक हार्मोन अंडाचे में अंडाणू इवं बेशन में सुक्राणू की परिपक होने को नियंदित करते हैं। पिऊज किरंथी से स्रावित हार्मोन, जन्र आंगो को स्रावित करते हैं। तथा सरी के बेवन भावों लर्च स्तल तक पहुटता है। यो नारम के समय सरीर में परिवर्त्नों को दीट करते हैं। पहली और भूजो अब समझे गए कि उना आरंव बैक्ति में जनन अवदी का प्यारा में है जब बैक्ति जनन का जनन की छमता प्याराब करता है परंतु वे जानना चाहते हैं कि आज जनन काल एक बाल प्याराम होने के बार जीवन परहंत तद चलता रहता है या कभी समात्त ह होता है कि बात करते हैं मनों जननमे काल की अवदी कि कि जब किसवरों के वेष्टन अतवां अन्डा से हैं येुमत उत्फिध करने लगते हैं तब जनन की ओ हो झाल्ष येुमत की परिपकत्ता एक को उत्फिधन की चंव्था अधित रहती हो है इस्तरियों में जन्ननाव यवस्ता का प्यारम युणना वस्ता यानि की 10 से 12 बर्ष की आयू से हो जाता है और यह सामनता 45 से 50 बर्ष की आयू तर सल्टा रहता है। योनारं पर अंडाडू परीबख होने लगते हैं अंडासेयों में एक अंडाडू परीबख होता है तथा लगवग 28-30 दिनों के अंतराल पर किसी एक अंडासे द्वारं निर्मोचित होता है ये साओधी में अगरवासे की दीवाद मोटी हो जाती है जिससे वह अंडाडू की निस्यचन की परशाद योगमनाज को गहन कल्पते जिसके पलस्वरूफ गरवाद धार्ण होता है यदि अंडाडू का निस्यचन नहीं हो पाता तव उस स्विस्थि में अंडाडू तथा गरवासे का मोटा स्थम उसकी रोधीर बाहिकाओं से निस्तारित हो जाता है इससे इस्तिरियों में रक्त स्राव होता है जिसे रितु स्राव अत्वार रजुधरम कहते है रितु स्राव लगवग अपका 23-30 दिन में एक बार होता है पहला रितु स्राव युनावर अरं में होता है जिसे रजू दर्सन कहते हैं लगवग 45-50 बर्ष की आयू में रितू स्राव होना रोग जाता है रितू स्राव के रोग जाने को जर्जू निविती कहते हैं प्यारम में रितू रिसाव चक्र आनी निमित हो सकता है उसके निमित होने में कुस्मय लग सकता है रितू सराव चक्ते का न Anime हार्मोन द्वारा हुथ है, इस चक्ते में अन्णानों का परिपक होने इसका निर्वोचन गर्वासे की डीवार का मोठा होने इवह वन निसेचन ना होने कि श्तिती में उसका टूटना साम्झ द्रिकवार अपड़े बात कते हैं संती का लिंग निदारन किस पेकार होता है लड़कात पर लड़की निशेचन अन्डाणू अत्वा एवुनाच में जनम लेने वाले सिसू के लिंग निदारन का संदेश होता है यह संदेश निशेच अन्डाणू में धागे सी सरचना अत्वा गुर्षूत्रों के अध्याय 8 का इसम्र्ण कि इन soul क点 हुछ फैन रिंडर्क में हुपस्ते हुदीा सभी मनोस्की कोषकाओं के इन रख में तैइष जोड़ी जोड़े गुड़्सूथा पाए इन में से दो बुड़ोर्फ जोड़ी दो भुड़॥ leaning इंग सुत थें, जिने xy कहते हैं, इस तरी में 2x σेक गड़ सुत होते हैं, जब कि पूरस में 1x प्रेक बाई गड़ सुत होता है, यह मक्ना अणानू तरथा सुक्रानू में गड़ सुत्रों का एक जुड़ा होता है, आ ने से चिदव अंड़ाउनू में सदाएक X गुर्सूत होता है. परन्तु सुक्राणू में दोर्ची रूपती है जिसमें एक पीकार में X गुर्सूत दूसरे में पेकार याद रखी अ Nut लड़की लड़का होगा फ्हीमेल या मेल यह आके परष Ughur निद्रभण करता है वजब एक्स गुरसूत बाला सुक्राणू अंडाणों को निश्चीच करता है तो इगुम्नाज मैं दो एक्स गुरसूत होगे तथा हुए मादा सिसु में बिख्सित होगा यानि कि लड़की का जनम होगा यदि अन्डाणूं को निश्चिश करने माले सुक्राणूं में बाई गुरसुत हैं तो एव नच नर सिसु में बिख्सित होगा यानि कि पुरुस होगा इस तरह से ये आपका पूरस ये आपका इस्तरी खब आप चान गए होंगे कि जर्म से पूर सितु के लिंग का निरधारन उसके पिता के लिंग गुरसुत्तों द्वारा किया जाते हैं यह द्वारना है कि बच्चे के लिंग के लिए उसकी मा उपतर नहीं यह पूर्टा गलत है यानि की निरधार है एवं अन्याय संकति है उसको याद रखिए पुत्त और पुत्री के जिम्मिदा उसका बाप होता है ना कि उसकी मा लेकिन हमारी संस्किति यह अलग है हमारा दे पति को दोस्त दे सकती है इसके लिए ठीक है आगे बात करते हैं लिंग हार्मोन के त्रेक्त अन्य हार्मोन और यह सही तो बोला है कि न्यूटन का कभी थेड़लों भी महलाओं पर भी लागव हो जाता है अगर मर्द भी पिति क्रिया दे रहे हैं तो तुम भी तो दो बद हार्मोन चित्त 10.3 का पुनार अवलोकन कीजिए प्यूस गरंथी द्वारा से रावित हार्मोन जनारागों को उनके हार्मोन उत्पन करने के लिए उत्दीत कलते हैं आप पढ़िए चुके हैं कि प्यूस गरंथी एक अंतासरावित गरंथी है जो मस्तस्क से जुड़ी है प्रवा प्यूस गरंथी बेशन एवां अड़नासर के सरिक हमारे शरी में थाइर्यओ अगलासर एवां यगयर्णल जैसी कुछ अन अनतासरावित गरंथी ह्यासari मवाझुद ही देखिये आपकी प्यूस गरंदी है यापकी थाइरॉइड गरंदी है यापकी एडिनल गरंदी है यापकी आगनासाय हो गया यह आपका ishtrima एंडासाय की स्थे थी और पुर्चों में ब्रेटान ठीकिए बूजो और पहली को याद है कि एक बार जब वो अपनी डॉक्टर बुगा के यहां गए थे तो उन्हों ने वहां काका नाम के एक लड़के को देखा था जिसका गलब बहुत फूला हुआ था एबं कोबरा हुआ उनके पूवण ने उन्हें बताए कि इसका ग्रॉटर नाम ब्राधी सिगर्थ है जो थायराइड गरंती का ब्रोग लें काका की थायराइड गरंती थायरोकसीन हार्मोन का उत्पादन नहीं कर रही थी उनकी बुगा ने यह भी बताया कि उनके फुपादी मदों में इसे पीड़े थे क्यों भी उनका अगना से इंसुलेन हार्मोन का उत्पादन प्रयाप्त मात्रा में नहीं कर सकत रहा है बूजोए एवं पहली ने उनके दबाखाने में तंगे चार्ट में दरसाई गई एडिनल किरंथी के विशह में पूंचा उनकी गुगाने उन्हें बताया कि एडिनल गरंथी ऐसे हार्मोन सरावित करती है जो रोधीर में नमक की मात्रा को संतुलिप करता है एडिनल एडिनेलिन नामक हार्मोन का सरावित में करती है एडिनेलिन क्रोध चिंता हिम पुप्तेजिना की अवस्था में तनाव की सर्यूजन का काल करती है थायरोइड एवं एड्रिनल गरंति प्यूस गरंति द्वारा स्रावित हार्मोन के मात्यम से प्राप्त आदिश के अमसार ये अपने हार्मोन स्रावित करती है तिरूस प्रियुक्स गैंती बिधी हार्मोन भी सवर्वित करती है जो व्यक्ति की शामान बुद्धी के लिए आवस्थे बात करते हैं की टेव मेड़क में जीवन चक फूर करने में हार्मोन का जीवन आप रेसम के कीट एव मेड़क की जीवन चक्के विशाय में तो पढ़ चुके हैं इल्ली के वो इल्ली को वैस्क सलब बनने पर तक अनेक चरणों से गुजर्णना परते हैं कच्छा साथवी में पढ़े रेसम के कीट के जीवन चक्का इस्मर्ट कीजिए इसी पेकार टेड़ पूल को भी वैस्क मेड़क में बनने के लिए अनेक चरणों से गुजर्णना परते हैं लारवा से वैस्क बनने के इस परिवर्दन को कायांतरन खेते हैं कीटों में कायांतरन करनी यंतर्ण कीट हार्मोन द्वारण होता है त्रिएक लप आईयोडीन की उपस्त्ति आवश में दो तुकित डूखनु दॉक्तर को टूरतितेत defense धूरती से हैं तो दीन इप्त नमक के उपफ़पर एक नोट तयार के लिए आप इसकी जानेकारी इंटरनेट पर भी देख सको हूँ बात करते हैं जन्नात्मत स्वास्त बैक्ति का कारेक एवा मानसिक बिसंगति इमोक्त होना उस बैक्ति का स्वास्त कहला दो किसी भी आयू हो कि बैक्ति के स्वास्त रखने के लिए उससे संतुलित आहर की आवस्त्ता होती है बैक्ति को बैक्तिय स्वास्त्यता एवं सपाई का नेवित रूप से पालन एवं पर dumbbell सारे व्यायन भी करना चाला एव किसोर आवस्था में जब सरीर विद्धी करता है तो उपर्योक्त बातें और भी अधिव आवस्था हो जाते हैं बात करते हैं किसोर की कोसर आवस्था में किसोर आवस्था तीद गती तीद बिड़्दे एवं विकास की अवस्था है अता किसी भी किसोर को आहार नियोजन अत्यन सावधानी पूर्वक करना चाहिए आप पढ़ी चुके हैं कि संतुलित आहार क्या है याद किए कि संतुलित आहार क्या थे कि भोजन में प्रोटीन, कार्वोहिटे, बसा, विटामिन, खनीज का पर्याप मात्रा में समावेश हो हमारे भारती भोजन जिसमें रोटी, चावल, दाल, एवन सब्गिया होती है एक संतुलित आहार है, दूद अपने आप में संतुलित भोजन है, फल भी हमें पोसंड देते हैं, सितुंगों को मास के दूद से संपूप पोसंड मिलता है, जिससे उनकी जरूरत है लोह आयरन, तथे रोधीर का निर्बार करता है, तथा लोह पिचुर खाब जैसे पत्तिदाय सब्जियां, गोड, मास, संद्रा, हावला, इत्यादी किसोर के लिए अच्छे खाब देते हैं अपने दोफ़र एवं रात्री के भोजन के खादपदार्थों की जाज पिए, क्या भोजन संतुलित एवं पोसक है, क्या इसमें ऐसे खाद्यान समलित हैं, जो हूजा पिदान करते हैं, तथा क्या इनमें दूद, मास, नत, एवं दाले भी सामिजान, जो बिर्दी ये जो उजा पिदान करते हैं, फल एवं सज्गियों का क्या इस्थान हैं, जो रक्षी भोजन हैं, चिप्स तथा पैक की हुए अत्वा डिब्बा बंद खाते हैं, यक भी स्वाधिश्ट होते हैं, परन्तु उन्हें नेवित रूप भोजन के इस्थान पर नहीं खाना चाहि अपने मित्रों के साथ एक सम्हू बनाएं, उन खात्यान, खात्पदार्तों के नाम लिखें, जो आपने पिछले दिन कल्यानी की नास्ते दुपर की भोजन, रात्य कालीन भोजन में खाई थे, उन खात्पदार्तों की बहच्चान की जो समुचित बिद्धी के लिए उत् क्योंकि आपको कुछ सब्दों की परिवासा जाननी है कुछ सब्दों की बारे में जानना है वो आपको पता चल जाता है किरिया कलाब 10.5 चित दस दसनमलोग 6 से पेना लेकर 4 दवा पोश्टर बढ़ाकर अपनी कक्छा में लगाई है जिसमें आपके सोर की इसके लिए आप अपनी रजनात्मक सक्ती का पिरियोग करें इसे बिग्याकन के रूम में भी पिदासित कल सकते हैं आप इसे बिसाइब पर पिदिये उद्दा का आईज्यमी कल सकते हैं यह मास हो गया सब्लिया होए यह आपके दूर और अंडे होए यह फल हो गया आपके य जान होए व्या बात करते हैं ब्यक्ती का स्वक्षेदर एक ब्यक्ती को दिन बीदन एक बार इसनान करने चाहिए यह किसोरों के लिए और भी आपज्ञत के क्योंकि स्वेद्गरंतियों की अधिक क्रिया सेंथा के कारम सरीर से गन्द आने लगती है शरी के सभी भावों को को इस्नान करने हैं ते समय भली पेकाद दो करद दो लेना चाहिए क्यादी सफाई नहीं रखी गई तो जीवानु संकमण होने का पत्रा रहता है लड़कियों को रित्वू स्राव की समय सफाई का विश्चिस द्यान लखना चाहिए उन्हें अपने रित्वू स्राव चक का द्यान रखती हुए रित्वू स्राव के लिए त्यार रहना चाहिए हमेशा साप सेनेटरी नैपकिन अध्मा घरों पर त्यार किये गए कपड़ों की पैड इत्यादी का प्योंक करें आवस्चता उन्हों सार्थ 4-5 गंटी में नैपकिन अध्मा घर पर त्यार किये गए सारेडिक ब्यायां से ताजी जवा से टहलना एवं खेलना सरीकों चोस्त एवं स्वश्त रखता है सभी युबा कि लड़के फिर लड़कियों को टहलना वियायां करना बाहर खेलना चाहिए ब्राम्तिया एवं असत्य अवधाय में करें और ना करें अध्याय नौहूं आपने मनुस्त के जनन संबंदी बिज्ञानिक तत्यें सिद्धांदों के बारे में पड़ा हुए ऐसी बहुती असत्य अउधार्नाएं पिछले थे जिने आपको जानकर किसोर होने के नाति छोड़ना चाहिए उधार्न के लिए किसोरों के सरीरिक परिवर्तन संबंदी अनवहों को लेकर अनेक ब्रांतियां इवन असत्य अधार्नाएं इन में से कुछ को नीचे दी गए जारे हैं अब आप इस संबंद में तर्क फिस्तु कर सकते हैं कि यह मित अधवा असत धार्नाएं जिनका कोई आधार नहीं है रितुस राओ के समय यदि कोई लड़की किसी लड़की को देखती है तो अगर अपुती हो जाती है यह आप बिलकुल गलत है संतान के लिंग के लिए उसकी मां उत्तरदाई होती है यह भी आपका गलत हुद है रितुस राओ की अवस्ता में लड़की का रसोई का काम करना निसे थे यह भी बिलकुल गलत है अभी केरल वाला मुद्धा उठा हुआ था आपने देखा हुआ अरे भाई जिसने मुझे जनम दिया उसी में फरक है बता नहीं है आपको ऐसे अनेक अन अनेक कथन या मित मिलेंगे जिनका कोई आदार नहींगा उनको खाड़ पेखिए और छोड़ दीगे आंगे निकलिए कहां भी देखिए क्रिया कलाब 10.6 अपनी कप्छा में उन से बाटियों के आंपरे एक कत करते हैं तथा उनके आप्रे भी इकतित कीए जो ब्यायाम नहीं करते हैं क्या आपको उनकी चुस्त्री एवं स्वास्त में कोई अंतर दिखाई देता है नैमित ब्यायाम के लाब पर एक रिपोर्ट त्यार किए नसीली दवाएं ड्रॉक्स की करने से द करें किसोरा वस्ता ब्यक्ति के सारे रिक एवं मांतिक रोप से अधिक सक्रीट जाता समय जो ग्रदिकाल का एक सामन भाग है अता ब्रमित अत्वा आज सुरक्षित ना महसूस करें यदि कोई व्यक्ति आपको यह पताता है कि किसी ड्रॉक्स या नसीली दवाते हैं सेवं से आप अच्छा अत्वा तनाव मुक्त महसूस करेंगे तो आपको इसके लिए ना ही कहना चाहिए जब तक कि दवा डॉक्टर द्वारा ना दी गए ड्रॉक्स नसीली पताते हैं ज परबाद कर देते हैं आपने एर्स के पिसे में तो अबस्ती सुना हुआ जो HIV नामक खतना वीसाड़ू यानि कि वाइरस द्वारा होता है यह वाइरस एक पेडित ब्यक्ति से स्वक्स ब्यक्ति में ड्रॉक्स के लिए इस्तिमाल की जाने वाली सेरेंज द्वाराई भी जा सकता है। वाइरस का संख्मन दूसरे माध्यमस्वें जैसे कि पेडित रोगी मान से दूद्वारां उसके सिसूम में हो सकता है। HIV बीप से पेडित ब्यक्ति के साब लेंगेक संपड स्थाफित करने द्वारा भी इस रोग का संख्मन हो सकता है था। बात करते हैं किसोर द्वार गर्वधार। आप संभावत जानते होंगे कि हमारे देश में विवार की विधी संगत कानुनी आयू लड़कियों के लिए 18 वर्ष लड़कों के लिए 21 वर्ष इसके कारण 10 आयू किसोर लड़कियां मा सारे रिख एवं मानरुप्स मांसरुप्स से मातुत के लिए त्यार नहीं होती बाल व्यवार कम मामें व्यवार तथा मात्त से मा एवं संतान दोनों में 6 संबंदि समस्यायं होत्वं हो सकते हैं इससे युअत्वा हुआ इस त्रीओं के लेवेवसह की आफसरों में भी कमी या दिनुन कि मात्त्मिiber एपलारिक उठा जमुक सब्द देखें एडम्स, एफल, किरोर, किसुरावस्ता, एडिन, एडिन, निलिन, संतुलिताहार, अंतास्त्रावी गरंतियां, एस्टोजन, हार्म, इंसुलिन, प्यूस गरंति के बारे में जाना है, योनारम, जननात्मक, स्वास्त, गौंडलेंगिक लक्षन, सब्दों की परिवासा आफ लोग समझ गए होगे, अगर कोई आप से पूछें, आफ लोग इनका जवाब देने के तयार होगे, आपने क्या सीखा, योनारम होने पर व्यक्ति जनन के सच्चम हो जाता है, गैर्ए बर्ष की आईट से उन्नीस बर्ष तकी आईटी के सुर आवस्ता कहलाती है, योनारम का प्यारम होने पर जनन अंगों में बिद्धी होती है, तसना सरीर के विवेन इस्तानों पर बाल आने लगते हैं, लड़कियों में इस्तन बिक्सित हो जाती हैं, तसना लड़ योना रम्म एवां जनन अंगों का प्रिपक्ख ओना, हार्मोन द्वारा नियंतित होता है। हार्मोन अंता सरावी गंथियों द्वारा सरावितival चो रोधिर में सीदे कहने। पीव्स गरंति हार्मोन सरावित करते हैं जैसे की बीड़ी हार्मोन अत्वा अन्य गरंतियों जैसे बेटरण, अन्डास है, थायराईड, एडिनेल को हार्मोन सरावित करने के लिए उद्धीप्त करते हैं अगना से इंसूलीन का थायरोग थायरोईड, थायरोकसिन का एडिनल, एडिन, नेलीन का हार्मोन का वतफादन करते हैं टेस्ट्रिस्टोन, नरहार्मोन हैं तथा इस्ट्रोजन मादा हार्मोन हैं गरवासे की दिवार निशेचन नाहोने की इस्तिधी में गरवासे की दिवार की अंत्रिक सत्य निश्तारित होकर शरीर से बाहर रख्त के साथ फिरवाहित हो जाती है इसे रित्रूस राव या रजो धरम कहते हैं आजर में शिशु का लेंग नेदारन इस बातवर नेबर करता है कि योग मनाज में एक्सेस गूर्शू या फिर कत्वा एक्स वाई गूर्शू है कि सवरावस्था में संतुलित आहार करना तो बेवबस्ति सवर्श्था का पालम करना ना थोने एक आपकी अब्व्यास के लिए क्वेश्चन्स दिए गए देख सकते हैं टिक पीडिये अब आपकी टेलीगराम चैनल पर उपलब दें वहां से डाउनलूड करकी रखे लिए जिससे आपको आगे कभी जरूरत पढ़ती है तो आप उसे पढ़ सकते हैं तो यह था आपका दसवा चैप्टर 11 चैप्टर में बात करेंगे हम लोग बल तथा दाप की बारे में देखेंगे नमस्कार दोस्तों तो चलिए हम लोग बात कर रहे थी आपके पढ़ने का जो भी उद्देश होता है वो बता दिया जाता है तो अच्छे से आपको पढ़ना है इसमें ऐसा कोई भी सब्द नहीं है जो आपको ना समझ गया यह बहुत थे साधरार्ज सब्द हमें ठेकी गए आपकी करच्छा 7 भी में आशीक चुक है कि बस्तु है गति कैसे करती है क्या आप बता सकते हैं कि हम यह कैसे थ피शित करते हैं, कि कोई वस्तू दूसरी वस्तू से अधिक तेज घृतिशी है, किसी वस्तू द्वारा एकांग समयदे हैं चली गई दूरी क्या सुचित करती है आप यह भी जानते हैं कि जमीन पर लोड़कती हुए गैन जैसी कोई गती सी लवस्तु धीमी हो जाती है। कभी-कभी यह अपनी गती का की दिशा भी बदल सकती है। यह भी संभवा की गैन धीमी हो जाए तथा अपनी दिशा भी बदलने। क्या आपने कभी सूचा है कि गती-सील बस्तो धीमी या देज कैसे हो जाती है अत्वाग अपनी गती की दिशा कैसे बदल लेती है आई अपने पितीदिन के कुछ अनभवों को याद करें किसी फुटवाल को गती-सील करने के लिए क्या करते हैं किसी गती शील गेंद को और अधिक तेजी से चलाने के लिए आप क्या करते हैं एक गोली गोल रख्चक गेंद को किस पेकार रोकता है होकी कक्खिलाडी होकी से प्रहार करके किसी गती सील गेंद को कि दिसा बनल देता है छेत्रक्षक बल्लेवाज द्वारा जिटकी गई गैन को कैसे रोखते हैं। इन सभी स्तितियों में गैन की गति को तेज या धीमा कर दिया जाते हैं। अत्वा इसकी गति की दिशा को बदल दिया जाते हैं। हम प्रया कहते हैं जब किसी गैन को धक्का देते हैं या फिकते हैं या ठोकर मालते हैं यह या फिरहार करते हैं तो उस पर बल लगाये जाता है बल क्या है जिन वस्तुमों पर लगाये जाता है बल उन पर क्या प्रिभाव डालता है इस अध्याय में हम ऐसी है आपके जो गोल को बचाते हुए आँ कि ग्यांड पर प्रहार करते हुए ए छेट रक्ष illness din को रोपते भुए बल कर्षण याभी कर्षण करें से ओठाना खेल खोलना बंद करना ठोकर मानना हिट करना पुरहार करना, धक्का देना, खींचना आदी ऐसी क्रिया हैं जो फुरहा कुछ कारेओं का बढ़न करने के लिए प्रयोग की जाती है इन में से पितेग कार फुरहावस्तू की गतिवें किस पिकार का परीवत्न लाने का प्रयास करता है क्या इन सब्दों की जगे एक प्रया आधिक अन्न सब्दों का प्रयोग कर सकते हैं आई ये ग्याद करते हैं क्रिया कलाब 11.1 साइनी 11.1 में बस्तूओं की गतिगी सू परचित इस्तियों के कुछ उधाण दिये आप इन में कुछ ऐसे ही और अधिक इस्तियां को जोड सकते हैं तथा इन उधाणों में से दक्का देना या खींचना के रूम में परचानी तथा साइडी में लिखी है आपकी साइटा के लिए एक उधारन दिया इस तरह के जो भी किरिया कलाब हुआ करेंगे उन्हें आपको बड़े अच्छे से पढ़के निकल जाना याना दिमार मत लगाईए ठीक है बेच पर बड़ें पर दिया है कि इनमे से पितेक कार को अभी करसन खींचना या पिर अपकरसन धक्का देना हथबाद दौनों के रूम में बैट किया जा सकता है क्या हमसी इनिसकर्च निकाल सकते हैं कि कि किसी बस्तू को गटी में लाने के लिए उसे धक्का देना आपकरसित करना या खींचना अभी कर्शित करना पड़ता है। विज्ञान में किसी बस्तु पर लगने वाले धक्के यानि की अभी कर्शन या फिर ख्यचाओ यानि की अपकर्शन को बल कहते हैं। अता हम कह सकते हैं कि बस्तु को दी गई करती बल लगने के कारण होती है। बस्तु पर बल कब लगता है आईए याद करते हैं बल अन्यों किरिया के कारण लगते हैं माली ये कोई आदमी इस्तिर कार के पीछे खड़ाएं क्या उसकी उपस्तिती के कारण कार गती में आएगी माली ये आदमी कार को धक्का लगाना पैरम करता है अर्था तुवार इस पर बल लगाता है कार लगाएगे बल की दिशामें गती करना पैरम कर सकती है द्यान दीजिए द्यान दिजिए कि कार्ग को गद्धी देने के लिए आदमी को से धक्का लगाना लगाती तरह नहीं होगा चित तेरे दसमलोग तेन तेन इस्तितियां दसाएंगे जिन में संभावता आप परचे थोंगे कि आप बता सकते हैं कि इन इस्तितियों में कौन कीच रहा है कौन धक्का दे रहा है चित त्ध ग्यारे दसमलोग 3 में दोनों लड़कियां एक दूसरे को धक्का देती हुए पिती थोरे देखिया चित 11.3 दिन बान में लड़कों कर योँ एक दूसरे को किचने काeking फरेयतन कर रहा है इस पकार चित 11.3 ым में गाय आदमी गाय तथां आदमी दौनों दूसरे को किचते दिना थे यहाँ पर दरशाई गई दौनों श्तितियों में लड़कियां एक दूसरे पर बल लगा रही है क्या यह बात आदमी तथा गाय पर भी लगू होती है इन उधार्णों से हम निस्कस निकाल सकते हैं कि बल लगने के लिए कम से गम दो बस्तों में अन्यून किरिया होनी आवस्त के इस पेकार दो बस्तों के बीच अन्यून किरिया के कारण उनके बीच बल लगता है बात करते हैं बलों की खोजवीन आईए बलों के बारे में कुछ अधिक सीखने का प्रयास करते हैं किरिया किलाब 11.2 11.2 कोई भारी बस्तों जैसे मेल या संदू लिए जिसे आप जोड से धकेलने पर ही गती में ला सकते हैं इसी अखेले धकेलने के प्रयक अलुकार्थ श्रयतन कीजिये क्या आप इसे खिसका सकते हैं अब अपने किसी मित्र से कहिए कि बखशे को उसी दूसा में धकेलने में आपकी िसाहता करें कि यारे दिसमलो इस तरह भी कि आप इसको खिसकाना आसान है कि आप बदा सकते हैं कि ऐसा क्यों अब उसी बस्तु को फ्रेसे दखे लिए लेकिन इस बार अपने मित्य से कहिए कि वह ऐसे बिप्री देशा में दखे लिए क्या बस्तु गती मान होती है यदि यह है गती में आती है तो इसकी गती की दिसा को नोट किए क्या आप अनुमान लगा सकते हैं कि आप मैंसे कौन दे बल लगा रहा हैं क्या आपने कभी रस्ता कसी का खेल देखा हैं इस खेल में दो तोलियां एक रस्ते को बिप्री दिसा मे खींचती हैं 11.5 चित की तरह इस तरह से दोनों टोलियों के सदस रस्ते को अपनी दिसा में खींचने का फ्रयातन करते हैं कभी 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 रस्ता विल्कुल नहीं के सकता क्या यह यह चित तेजरे दिसमलों 11.3 B में 10 आई गई इस्तिती की समान नहीं है जो टोली अधिक जोल से खींचती हैं अर्थत अधीग बल लगाती हैं अंत में वहीं खिल में बेज़ारी होती है ई हुधारम बल के बारे में क्या का सुझाती हैं किसी वस्तु पर एक ही दिसा में लगाये गए बल चोड जाती है जैसे किसी बस्तु पर एक ही देशा में बल लगाया जा रहे हैं वो जुड़ जाती है। अब इसमाइट कीजिए कि किरिया कलाब 11.2 में जब आप अपने मित्रों से भारी संदूख को एक ही देशा में धकेला था तो क्या हुआ था। यदि किसी बस्तु पर दो बल विप्रेज देशा में कारे करते हैं तो इस पर लगने बाला कुल बल दोनों बलों के अंतर के बराबर होता है। किरिया कलाब 11.2 में जब आप दोनों भारी संदूख को बित्री देशा में धकेल रहे हैं तो आपने क्या देखा। याद किजी कि रस्ता कसी के खिल में जब दोनों पोलियां रस्ते पर बराबर बल लगा कर खीचती हैं तो रस्ता किसी भी दिसा में नहीं जाते हैं। इस पेकार हमने सीखा है कि एक बल दूसरे बड़ा या छोटा या फिर बराबन हो सकता है। बल की प्रवलता प्रया इसी पहिडाब परिमाण से मापी जाती है। बल के बारे में बताते हैं समय हमें उस दिसा का उल्लेक करना भी आवसक है। जिसमें बल का कार्य करता है यह भी याद रखिए यदि लगाएगे बल की दिशा या पई माड में परिवर्तन हो जाए तो इसका प्रभाव भी बदल जाता है सामान रूप से किसी बस्तू पर एक सेदिक बल लगे हो सकते हैं तदा पी बस्तू पर इनका प्रभाव नेट बल की कारणी होता है बात करते हैं बल बस्तु की गत्ती अवस्था में परिवर्तन कर सकता है आईए अब ग्याद करें कि जब किसी बस्तु पर बल लगता है तो क्या होता है क्रेया के लाप 11.3 रवर की एक ग्याद लीजिए इसे किसी सम्तल सतय की जैसे मेज पर यहां के कंक्रीट के भस पर तरखिए अब ग्याद को धीरे से सम्तल सतय पर धख्का दीजिए 11.6 की तरख इस तरफ से क्या ग्याद गती में आ जाती है गती सील ग्याद को फिर से दख्का दीजिए क्या इसकी चाल में कुछ परीवर्तम होता है यह बढ़ती है यह फिर घरती है अब अपनी हदेलियों को गती सील ग्याद के सामने रखिए जैसे यह गती सील ग्याद इसे इस परस करेगी हदेल क्या आपको गतिली गैन्द पर कोई बल लगाती है गैन्द की चाल पर इसका क्या विर्भाव पढ़ता है क्या यह बढ़ती है या पर करणती है यदि आप गतिशील गैन्द को अपनी गतिली से रोक लें तो क्या हुआ आप इसी विकार की अनिस्तिदियों पर भी बिचार कर सकते हैं उधारन के लिए पैनल्टी किक लेते समय खिलाडी गैन्द पर बल लगाता है किक लगने से पहले गैन्द विर्भावस्ता में थी अता इसकी चाल सुनने थी लगाए गैन्द गैन्द को गोल की वो गति पिदा की मालीजी गोली गोल बचाने के लिए गैन्द पर जबढ़ता है या उचलता है इस करिया द्वारां गोली गतिसी गैन्द पर बल लगाने का प्रियतन करता है उसके द्वारां लगाया गैबल गैन्द को रोक सकता है या विच्छेपित कर सकता है और गोल होने से बचा सकत यदि गोली ब्यान को रोकने में सफल हो जाता है तो इसकी चाल सुन हो जाती है एक चंस हो जाती है किसी बस्तू पर लगाए गए बल द्वारा उसकी चाल बदली जा सकती है यदि लगाए गए बल गती की दिशा में है तो बस्तू की चाल बढ़ जाती है यदि बल बस्तू की गती की दिशा के विप्रीद दिशा में लगाया जाए तो बस्तू की चाल कम हो जाती है मैंने बच्चों को एक दूसरे से रबर के टायर या किसी घेरे को धकेल कर तेज चलाने की खोड लगाते हैं देखा है अब मैं समाई गया हूं कि धक्का देने पर टायर की चाल क्यों बढ़ जाती है देखिए इस तरह से बच्च्पन में चलाय होगा अब बच्च्पन आगे चलते हैं पहली या जानने के लिए उत्सक है कि क्या बल लगाने से केवल बस्तु की चाल की परिवर्तित होती है आई येसे भी ज्याद करते हैं क्रिया किलाव 11.4 एक गयान लिजे तथा इसे क्रिया किलाव 11.3 की बाती किसी सम्तर्ष सत्य कर रखिए गयान तुन को को धक्का देकर चलाइए इस तरह कि अब चित 11.08 में दर्साय अंशार उसके राष्टे में एक प्रमाना रखिए ऐसा करने से आप गती सील गेंद पर एक बल लगाएंगे क्या प्रमाने से टक्राने के परशाद गेंद उसी दिशा में गती करती रहती है इस के रियाकला को दोहराए तता पित एक बार प्रमाने को इस प्रकार रखिए कि एक गती सील गेंद की पत से पहले से भिन कोड बनाए पिते कृस्तिती में प्रवाने से टक्राने के पश्चार गैंद की गती की दिसा के बारे में अपने पेप्षणों को नोट कीजिए अब आप कुछ और उधारनों पर बिचार करते हैं बॉलीबॉल की खेल में खिलाड़ी प्रयाब बिजयी चाल बना लें के लिए गती सिल गैंद को धकेल कर अपनी टीम के साथियों के पास पहुंचा देते हैं कभी-कभी जोड से प्रहार करनके गैंद को मेंदान के दूसरी वर पहुंचा दिया जाता है केर्किट में बल्ले बात बली से गैंद पर बल लगाकर अपना सॉट खेलते हैं क्या इन इस्टितियों में गैंद की गती की दिशा में कोई परिवर्थन होता है इन सबी उधार्णों में बल लगने के कारण गत्वी जू गैंद की चाल तबने बदल जाती है क्या आप इस विकार के कुछ और का कर सकते किसी बस्तु की चाल अत्बा उसकी गती की दिशा अत्बा दोनों में होने वाले प्रिवर्थन को इसकी गती की अवस्था में प्रिवर्थन द्वाया ब्यक्त किया जाता है अतहा बलद्वारां किसी बस्तू की गती की अवस्था में परिवर्थन लाया जा सकता है देखिए पूरी कहानी इसलिए गड़ी गई एक लाइन के लिए बलद्वारां किसी बस्तू की गती की अवस्था में परिवर्थन लाया जा सकता है इससे समझान के लिए आपका पूरी कहानी गड़ी भी गत्ती की अवस्था किसी बस्तु की गत्ती की अवस्था का वर्डन उसकी चाल तथा गत्ती की दिशा से किया जाते हैं विराम अवस्था को सुन्य चालिती अवस्था माना जाते हैं कोई बस्तु विराम अवस्था में अथवा गत् की अवस्था हैं क्या इसका यह रत है कि बल लगने पर सदेव भी किसी बस्तु की गति की अवस्था में परिवर्तन होगा आईए पता करें यह हमारा सामान नन्वावर कि अनेक बार बल लगाने पर भी बस्तु की गत्ती ये वस्था में परिवर्तन नहीं होता है उधारन के लिए एक भारी संदूख आपके द्वारां अधिकतम बल लगाये जाने पर भी गत्ती ना करें इसी पेकार यदि आप किसी दीवार को दा केलने का प्रयास करें तो इस पर आपको बल का कोई डिखाई नहीं देगा बात करते हैं बल किसी बस्तु की आप करिवर्ति में परिवर्तन कर सकता है कि क्रिया कलाव 11.05 साहनिक 11.2 के इस्तम एक में कुछ आसी इस्तितीयां लिए जिरएं 不स्तु नहीं साहनि के इस्तम स्प्पो स्प्रिजों नहीं करते हैं जिसमें फितेग बस्तु बरबल लगा कि इसी पिकाल की कुछ निस्तितियों को भी यहां पर जोड़ सकते हैं इस्तिति का बर्डन बल कैसे लगा जाते हैं चित गद्धी की अवस्था में परीवत्म आक्रिती में परीवत्म एक प्लेट में गुता हुआ आटर हास से नीचे की और दबाने बाद साइगिल की गद्धी पर लगी कमानी गद्धी पर बैठकर इस तक एक खुक यह दीवार में लगी किल से लटका रवड का चला एक बाल लटका कर यह इसके सुतन स्रे को खींच कर परीवत्म अब आप अपनी हतेलियों के वीच एक फूली हुए गुबबारी को दबाते हैं तो क्या होता है जब गुथे हुए आटे की लोई को बेल कर चपाती बनाते हैं तो उसकी आक्रती पर प्रिवाव पढ़ता है जब आप मेज पर रखी किसी रवड की गेन को दबाते हैं तो क्या होता है इन सभी उधार्णों में आपने देखा है कि किसी वस्तु पर बल लगाने से उसकी आ अख्रती में परिवतन हो सकता है बस्तु में कर अब आप समझ गया होंगे कि बल किसी वस्तु को विराम कभस्ता से गती में ला सकता है गतिसील बस्तु की चाल में परीवतन कर सकता है। बस्तु की आक्षिति में परीवतन ला सकता है। इनमें से कुछ अथवाक्त सभी प्रभाउं को उत्वन कर सकता है। ये सभी आपकी बल्फी विसेच्ट हें किस नाय आक आवस्थक कि ये फीव बलं इनमें से एक यादिक प्रभाउं को उतपन कर सकता है तदा कि सकता हैう सब्सक्राइज बगर एक 57 पन नहीं हो सकता है अता है कोई बस्तु बिना बल लगाए अपने आप गती में नहीं आ सकती है अपने आप दिसा परिवर्तित नहीं कर सकती है अपने आप अक्रिती में परिवर्तन नहीं ला सकती है इतना मत है आपकी बल का अब बात करते हैं संपर्ग बल पेप्स यह में क्या मेच पर रही किसी बुस्ते को बगेर चुई धकेल या ऊठा धकेल या उठा सकते हैं क्या बगेर पकड़े पानी की किसी बाल्टी को उठा सकते हैं सामनता किसी बस्तु पर बल लगाने के लिए आपके शरीर का बस्तु के साथ संपर्ख होना जरूरी है संपर्ख किसी छड़ी या रसी की साहता से भी हो सकता है जब हम किसी बस्तू या जैसे अपने बित्याले के बस्ते को धकिलते हैं या पानी की वालिटी को उठाते हैं तो बल कहां से आता है यह बल हमारे सरी की मास्पेसियों बारा लगाए जाते हैं हमारी मास्पेसियों के क्रियात्मक्त लगने वाली बल को पेसिये बल कहते हैं तक मोड़ना भी संब लेते हैं कच्छा साथपी में आपने बढ़ा है कि पाचन पिक्रिया में भूजन आहार नाल में आंगे की और धकीला जाता है क्या इस पिक्रिया को पेशियवल करता है आप यह भी जानते हैं कि सुसन पिक्रिया में बाईव अंदर लेनत ना बाहर निकालोंती समय हैं पड़े हेल्थी और सिकूर्टिंग सुसन पिक्रिया को संभव बनाने के लिए पेशियवल कहां इस दित्थ है हुमारे सरीर में पेशियों द्वारां बल लगाने कि क्या कुछ और उधारं आप बता सकते हैं पसु भी अपने सारीरिक के लिए कलापों अतबा अनकारियों को करने के लिए पेशियवल का उपयोग करते हैं बैल भुड़ी गदे तथा उट जैसे पसु हमारे लिए विभिन्ने कारी करने के लिए उपयोग किया जाते हैं इन कार्यों को करने के लिए प्रेयोग करते हैं पस्वों का प्रेयोग करते हैं अनेक कटिन कार्यों को करने के लिए प्रेयोग किया जाते हैं यह है बैल गाड़ी कि अपको बताना है कमेंड वोक्स में क्या आपके अभी भी प्याले गाड़ी चलती है अभी भी इस तरह से दें देखते, बेल गाड़ी को चरीए बताइए, बेल तो देखते हूं, गाड़ी भी बताओ, आंगे चलते हैं क्योंकि पेसी ये बल तभी लगाया जा सकता है जब पेसिया किसी बस्तू के संपर्ग में हों, इसलिए से पिस संपर्ग बल भी कहते हैं, क्या अनुपेकार की संपर पल भी हैं आई ये बता करते हैं घर सना अपने कुछ अनवाओं को इसमाइड की लिए फरसपल रोड़ने बाली के अन धीरे धीरे धीमी हो जाती है और अंत में आप रुख जाती हैं साइगी चलाती समझ जब हम पैडल चलाना बंद कर देती हैं तो यह भी धीरे धीरे धीमी और अंत में रुख जाती हैं किसी कार या स्कूटर के एंजिन को बंद करने पर वह भी कुछ समय बाद रुख जाता है इसी पिकार नावभी खेना बंद कर देने पर कुछ दूर चलकर रुप जाती हैं क्या आप इस पिकार की कुछ अन्न अनवाओं को जोड़ सकते हैं इन सबी इस्तितियों में बस्तूमों पर कोई बल लगता पिती नहीं होता है पिर भी इनकी चाल देले देले कम होती जाती है और अन्त में इस बिरामवस्ता में आ जाती है इनकी गती की इवस्ता में परिवतन किस कारण होता है क्या इन पर कोई बल लग रहा होता है क्या आप अनुमान लगा सकते हैं कि पितेक देशा में बल की देशा में लग रहा होता है इन सभी उधायनों में बस्थूओं की गति की अवस्था में, परिवत्न का कारण आखप, घरशंड बलने। फरस्त तथा गेंदों की सतों के भी लगने वाला गरशंड बलन इन गति शील गेंद को ग्राम आवस्था में लाता है। इसी प्रिकार फानी, तथा नावटी सत्हों की भी घरसरयच यहांनिकी खेन बंद क्रने पर नावटो रूब देता है कि घरसर बल सभी गती सील बस्तुओं पर लगता है और इसकी दिशा सधय वगती की दिशा के विप्रीТ होती है क्योंकि गहर्षण बल्ग दो सत्मों के भी संपर्ग के काना उठवन होता है। इसलिए अभी संपर्ग बल्ग का एक ओधान नहीं। इस बल्ग के बारे में आप अधिक जानकारी अध्याय बारे में राफ्त करेंगे। आप यह जानने के लिए उस्तुख होंगे कि क्या यह आवस्तर के इसी बस्तु पर बल लगने वाला बल सतियो संपर्ग वली होगा आई इसका भी पता लगाते हैं आसम पर पर चुम्मी की यह बल किरिया कलाप्स 11.6 छड़ चुम्मकों का एक यह उम लीजिए 11.10 में इस तरक चित 11.10 में दर्साय अनुसार एक चुम्मक को तीन गोल पैंसिलों या लगड़ी के बेनों रोगल पर लखिए अब आप दूसरी चुम्मक की एक स्रेप को बेलनों पर रखे चुम्मक की स्रेप के समीप लाई भी धिया रखिए कि दौनों चुम्मक एक दूसरे को इस परस ना करें देखिए क्या होता है अब चुम्मक के दूसरे स्रेप को बेलनों पर रखे चुम्मक की उसी स्रेप के समीप लाई भी पिते गवार नोट किजिए कि क्या होता है। जब दूसरे चूंबक को बेलनों पर राखे। चुम्मक के समीब लाये लगता है। कि आया अब लाढ़ाला पर रखाई है कि दूसरे चुम्मक को समीव लाने के पर गती करने लगता है क्या है स्दर्रों समीव आने वाले चुम्मक की देशा में गती करता है या पेक्षन क्या शुजात है क्या इसका त्यार है कि चुम्मकों के बीच कोई बल अवस्ती कर रहा है कच्छा छटवी में आप सीख चुके हैं कि दो चुम्मकों के समानदरों एक दूसरे को पिती कर से करते हैं तथा आ समानदरों एक दूसरे को आखर से करते हैं दो वस्तूओं के बीच आकर्शन, अखवा फिटी कर्शन को भी खीचने या धक्का देने की रूम में देखा जा सकता है क्या चुमकों के बीच लगने वाले बल को देखने के लिए आपको इने संपर्क में लाना पड़ता है एक चुम्मक दूसरी चुम्मक पर बगयर संपर्ग में आएगी बल लगा सकते हैं चुम्मक द्वारां लगाया गया बल आसंपर्ग बल का अपका उधारनी इसी पिकार चुम्मक द्वारा कि किसी लोरे की टुक्रे फ़ लगाया गया बल भी आसंपर्ग बल का उधारा है बात करते हैं इस्थित बित्वत बल क्रिया क्लाब 11 दिसमो साथ एक पिलास्टिक का एक इस्ट्रा लिए इसको लगबग दो बरावर भावों में काट लिए धागी की सायता से एक टुक्रे को किसी मेच की किनारे से लटाईए चित्व 11 दिसमो ग्यारे की तरह अब इस्ट्रा के दूसरे टुक्रे को अपने हाथ में पगड़िये इसके सुतन सरे को कागच की एक सीट से रगड़िये इस्ट्रा के रगड़ते हुए सरे को लटकते हुए इस्ट्रा के समी लाईए सुनिश्चित कीजे कि दोनों टूकड़े एक दूसरे को इस पर ना करें आप क्या देखते हैं अब लटके हुए इश्टरा की सुतन्त सरय का कागज की सीट से रगड़ी फिरसे दूसरी इस्ट्रा गुरे को जिसे पहले ही कावयज की सीट से रगड़ा जा चुका है लटके हुए इस्ट्रा की सुथन्त सरह की समीब लाई एंद आप क्या देखते हैं कावस से रगड़ा हुआ इस्ट्रा दूसरे इट्रा गू कर तो आखर सिथ करता है कागज की सीट से रगण रगणा जाने पर इस्ट्रा बित्तु इस्थिर बित्तु आवेश उपाजित कर लेता है एसा इस्ट्रा आवेशित बस्तु का एक उधारन एक आवेशित बस्तु द्वारा किसी दूसरी आवेशित अत्वा अनावेशित बस्तु पर लगाये बल आप का स्तिर्वितुत्बंद कहलाती है कि बस्तुमों के सभना χोने पर का बखे करता है इसके लिए इस्तिर्वितुत्व पल आ संपक्वत का ये कदार्ण अन्य Hani आप अध्याय पंद्रह में विद्धु तापिसों के बारे में विर्षतार से अध्यान करेंगें तो बात करते हैं गुरुत्वाकर्शन बलु अब जानते हैं कि यदि कोई सिख्का या प्यान आपके हाँ से छूट जाए तो यह धर्टी की वो गिरता है पेड़ से अलग होने के बश्चात पत्तियां या फल भी धर्टी की और यह गिरते हैं क्या कभी आपने सोचा है कि ऐसा क्यों होता है जब सिख्का आपके हाथ में पकड़ा हुआ है तो यह विराम अवस्था में है जैसी इसको छोड़ा जाता है तो यह नीचे की और गिरना प्यारम हो जाता है इससे इसपश्ट है कि सिख्के की गती की आवस्था में परिवर्तन होता है क्या इस पर बिना बल लगे ऐसा हो सकता है या बल कौन सा है और खोली कि बस्तुएं पित्वी और इसलिए करती हैं की यह उन्हें अपनी और आकर्सत करती है इस बल्ल कौन तुनल या केवल गुरुत कहते हैं। या एक आकरस्थन बड़ है गुरुत बल पितिक बस्तुपर लगाया जाते गुरुत्व बल हम सभी पर हर समय बगेर हमारी जानकारी की लगता रहता है जैसे हम कोई नल खोलते हैं पानी दख्ती की वह बहने लगता है गुरुत्व बल के कारणी नदियों में पानी नीची की वह बहता है गुरुत्व केवल पिथी भी काही गोड़ा नहीं बास्तों मे मैं सभी बस्तुएं चाहे बें चोटी हूं या फिर बढ़ी हूं एक दूसरी के उपर बल लगाती हूं या गुर्त्वा कर्ष्ण बल कहलाता है आपको बात करते हैं दाब आपने कच्चा सावियें बढ़ा है कि दूभान या चक्वात कि समय प्रबल बल घर की चतों को भी उड़ा ले जाते हैं आपने यह भी सीखा है कि पवन ततना चक्वात बायू दाब के अंतर के कारण बनते हैं क्या दाब ततना बल में कोई संब्द्र आई है इसका भी हम लो बता लगाते हैं किसी लगड़ी के तकते में एक कील को इसके सीर्ट से ठोकने का प्रेरतन कीजिए क्या आप सफल हो पाते हैं अब कील को नुख के लिए इस तरह से ठोकने का प्रेरतन कीजिए क्या आप इस वाद इसे ठोक पाते हैं इस तरह से सब्जियों किसी कुंडे चागु या उसके बाद एक तीखे चागु से काटने का प्रयास के लिए किसमें आसानी है क्या आपको ऐसा लगता है कि जिच छेतफल पर बल लगाया जाता है लंकी के नुकील इसरें कांवत इन कार्यों को असानी बनाने में ब भूमिकाल किसी के पिती एक पल लगने वाला बल को दाब कहते हैं किसी प्रेश्ट के प्रेश्ट के पिती एकाल पर लगने अबला बल आपका दाब कहला देखिए इस इतनी सी बस लाइन के लिए आपकी पूरी उपर से नीचे तक कहानी देगे दाब बरावक बल अपून छित पल जिस पर यह लगता है कि यहाँ पर हम केबल पून बलों का विचार करते हैं जो स्पेश्ट की लंबबत हैं जिस पर दाब ग्याद करते हैं अब हम मेरी समझ में आया कि कुलियों को जब भारी बोज उठाना होता है तो वे अपने से पर एक कपड़े को गोल लपेट का क्यों रखते हैं इस पेकार वे अपने सरी से बोज की समपर छित पलको बढ़ा देते हैं अता हम उनके शरीर पर लगने वाला दाप कम हो जाते ह इस तरह से द्यान दिजी कि उपयुक्त बेंजग में चित पल हर में है क्या है हर में है इसलिए यदि बल बराबर हो तो पेश्ट का चित पल जितना कम होगा उस पर दाव उतना ही अधिक होगा कील के नुकिली सिर्वे पर छित पल इसके स्तीर की अब एक्चा बहुत कम है इसलिए वही बल कील के नुकिली सरे को लगडी के तक्ति में ठोकने के लिए परयाथदा उत्वन कर दीता है क्या अब आप बता सकते हैं कि कंदी पर लटकाने बाले थेलों में चोड़ी पट्टी क्यों लगाई जाती है इन थेलों में बारी की पट्टी क्यों नहीं लगाई जाती है और काटने तथा सुखाने सुराग करने वाले वजारों के किनारे सदेयों तीक्षनक क्यों होते ह क्या दिर्ववं या गैसों द्वारा भी दाब लगता है क्या ये भी उस्चेट पल निरवर करता है कि जिस पर बल कारे करता है कि चिख भी इसके बारे में बहुन जानते हैं कि दिर्व onions तथा गैसों द्वारा लगाएगे बल दाब क्रेया कलाब 11.8 पारदर्सी काच की एक नली अत्वा पिलास्टिक का पाइप लिजे पाइप नली की लंबाई लगब 25 सेंटीमीटर इसका ब्यास लगब 5 से 7.5 सेंटीमीटर होना चाहिए एक अच्छी पत्रील रवड की सीट भी लिजे आप गुबारें की रवड का क्रियोप कर सकते हैं पाइप के एक सरे पर रवड की सीट को तान कर बांदिए पाइप को उर्द्वा धर इस्तिधी में रखते हुए पीच में से पकड़ लिए अपने किसी मत्से पाइप में कुछ पानी उड़ेलने के लिए क्या रवड की सीट बाहर की और फोल जाते हैं हैं पाइब में पानिकि इस तरफ इस्थमकी उचाई भी नोट किजीत पाइब में कुछ पानिकि और बुड़े लिएं रवट शिक्ष उठिक के खुलाओ तथा पाइब में पाइब में पानिकि इस東西 के ऊचाई की कुछ संवन्द देख पाते ही देखिए इस तरह से किसी बरतन की तरी पर पानी द्वारा लगाए जाने वाला जा पानी के इस्तम की उंचाई पर नेजबर करता है अब बात करते हैं कि दिया के लाग 11.9 की बादे में पिलास्टिक की एक बोतल लीजिए आप आप पानी या मिद्दू पे सॉल्ड रेंग क्यों फिर की जा चुकी कोई बोतल ले सकते हैं चित 11.15 की चित 11.15 इस तरह से 11.15 में दसाए अनसार बोतल के पेंदे के पास कुछ सैंटीमीटर लंबी काच की एक बेलना का नली लगाए ऐसा करने के लिए काच की नली के एक सरेफू थोड़ा सा गरम कीजिए और फिर जल्दी से बोतल के पेंदे के समीब वो साधी में सुनिश्चित कीजिए के जोड़ के पास से पानी नास प्रेसे यदि पानी रिष्टा है तो इसको पेगले मौम से अच्छी पेकार बंद कीजिए काच की नली के मौक कुफ क्रियकला ग्यारे दसमब आठकेंशा एक पतली रवड की सीट से बंद कीजिए अब बोतल को पानी से यादा वरिये आप क्या देखते हैं इस बार काच की नली के उमोह पर लगाई रवड की सीट क्यों फूल जाती है बोतल में कुछ पानी और डा नहीं बलकि पार्श में लगाया गया है क्या इस इस्तिति में रवड सीट कपूलन यह दर्साता है कि पानी बर्तल की दीवारों पर निताब डालता है आई इसकी और अधिक चानवीर करें क्यरिया कलाब 11.10 पिलास्टी के खाली बोतल अतवा एक बेलना का बर्तम दीए आप खाली डिबबा या पिलास्टी की बोतल का उप्यों कर सकते हैं बोतल के पैंदे के पास चारों दिसाओं में चार सुराब की देहान दीजिए कि सुराब पैंदे से समान मुचाईपर हो चित्त ग्यार्नस पिस्टोग सोले की तरह इस तरह से द्रव वरतन की दीवारों पर द्रवापद डालते हैं Abramad gives stopping समानधाभ डलती हैं कि जिस रतन में रखी जाती हैं उनकी देवारों पर दालती है आईये ग्याद कर्ते हैं जब आप किसी गुबबारे को फुलाते हैं तो इसके मोह क्यों बंद करना परता है यदि किसी फुलाए है वे गुपारे के मुई को खोल दे तो क्या हुआ माल लीजिए कि आपके पास एक ऐसा गुपारा है जिसमें सुराख है क्या आप इसे फुला सकते हैं यदि नहीं तो क्या हम कह सकते हैं कि बायू पितेक दिसा में दाप लगाती है इसमार कीजिए यानि कि याद कीजिए यदि साइकल की ट्यू में पंचर हो तो इसके अंदर ही हवा का क्या होता है क्या एक पेक्षण दसाते हैं कि बायू किसी फुलाए गुए गुपारे या साइकल की ट्यू को अंदर की दिवारों पर दाप डालती है इस पेकार हम कह सकते हैं कि गैसें जिस बर्तम में रखी जाती है उनकी देवार पर दाब डालती है हम क्या कह सकते हैं गैस जिस बर्तम में रखी जाती है उसकी देवार पर दाब डालती है अब हम लोग बात करते हैं बायुमंड लिए दाब के बारे हैं हम जानते हैं कि हमारे चारों और बायू की सावरण को बायू मंडल कहते हैं बायू मंडल बायू इतवी की तलसी कही किलोमीटर ऊपर तक हैली वी है इस बायू द्वारा लगाय गए दाप को बायू मंडल ये दाप कहते हैं हम जाते हैं कि पिती एकाम छितपल पर लगने वाले बल को दाप करते हैं। यदि हम एक एकाई छितपल की कलपना करें तो इसके ऊपर बायु से बरा एक लंबा बेलन खड़ा हुआ मालें। अब इस बेलन में बायु पर लगने वाले गुरुत बल वाई बंडली दाप की बरावर होता है। लेकिन बायु बंडली ये दाप कितना है आईए इसके परिमार के बारे में बिचार करें। क्रिया किलाब 11.11 एक अच्छी रवड का चूसक लेजे। ये रवड के एक छोटे प्याली की बाती दिखाई देता है। इसको किसी समतल चिकने पेश्ट पर जोर से दबाईए। क्या ये पेश्ट की चिप से चिपक जाता है। इसको खीचने पर पेश्ट से उठाने का पेर्दन कीजिए। क्या आप सफल होपाते हैं। देखिए। एक पेश्ट पर दबाया हुआ रवड का चूसक। जब आप चूसक को दबाते हैं। तो कब अत्वा पेश्ट की भी की अधिकास बायू बाहर निकल जाती है। चूसक पर बायू मंडली दाप लगता है। इसलिए पेश्ट के साथ चिपक जाता है। चूसक को पेश्ट से खीच कर अलग करने के लिए लगाएगा। बल इतना अधिक होना चाहिए कि हुआ है। बायू मंडली दाप पर पाय पासके। इसकी क्रिया कलाप से स्तंभाव था। आपको बायू मंडली ये दाप के पर माड कानुमान लग गया हुए। बास्ता में दी चूसक तथा पेश्ट की भी मैसे ही समतल बायू समस्त बायू को निकाल दिया जाए। तो किसी भी मनुस के लिए चूसक पेट को खीच कर लगान संभाव नहीं होगा। क्या इस से आप अनुमान लगा सकते हैं कि बायू मंडली ये ताप कितना दी होता है। एक 15 सेंटीमीटर इंटू 15 सेंटीमीटर छेथ बल तथा बायू मंडल की पूंचाई के बराबर पूंचाई के इस्तामाने। बायू पे कारण लगने वाले लगबग बल लगबग 225 केजी द्रमान के किसी फिंड पर लगने वाले गुरुत बल के बराबर होता है। इस गुरुत बल के नीचे हम दब कर पिचक क्यों नहीं जाती है। इसका कारण है कि हमारी सरीर के अंदर का दाब भी बायू मंडली ये दाब के बराब आए। और यह बाहर के दाब को संतुलित कर देता है। क्या आप जानते हैं। सत्रहईवी सिताब्दी में जर्मनी के एक बिज्ञानिक और्फो वांड प्यरिक ने बरतनों से बायू बाहर निकालने की एक पंप का अविस्खार किया। इस पंप की सायता से उन्होंने नट किया। जंग से बाइदाब की बल का पिदर्शन किया। उन्हें दातू के दोफोकले अर्ध गोली लिए। जिनमें पितेग का वियास 59 सेंटीमेटर था। इन गोलों को एक सार जोड कर उनके बीच की बायू निकाल देख ले। तब पितेग अर्ध गोली पर आठ आठ गोली विक्रीज दिशा में खींचकर अलग करने के लिए। बायू दाप का बल इतना अधिक था कि इतने गोले भी अर्ध गोलों को अलग ना कर सके। देखिए। हर्ध गोलों को खींचते हुए गोलों की तस्वीर। तो इस अध्याय में आपने क्या जाना है। प्रमुक सब्द बायुमंडली ये दाप जाना है। संपर्ग बल के बारे में जाना है। इस तर विद्दू बल के बारे में जाना है। बल के बारे में जाना है याब रखिए अगर आप लोग अध्याय खतम हो जाता है और आप इन सभी सब्दों की परिवासा देने में सर्चम तो आपने अध्याय बेटर तरीके से पढ़ा है क्योंकि आप अगर अच्छे से पढ़ते हैं रखकर तो आप सभी ही इन सब्दों को समझ चुके होंगे आपने क्या सीथा है बल धक्का देना अपकरसित करना या खीचना अभी करसित करना हो सकता है बल दो बस्तों के बीच अन्यून के लिया के कारण लगता है बल का परिमाड तथा देशा दोनों होते हैं किसी बस्तु की चाल में परिवर्थन, अत्वा गती की देशा में परिवर्थन, अत्वा दोनों में होने वाली परिवर्थन का रते, किसी गती की अवस्था में परिवर्थन होना, किसी बस्तु पर लगने वाला बल उसकी गती की अवस्था में, अत्वा उसकी आपकिर्थी म परिवर्तन कब सकता है किसी पस्तु पर लगने वाला बल उसके साथ संपर्ख में आने पर या संपर्ख में आये बगेर लग सकता है इत्ती एकाम छित्पल और लगने वाले बल को दाप करेते हैं द्रग तथा गयसें परीवर्टंद द्रग तथा गयसें बरतनों की दिवार पर दाब लगाते हैं हमारी चारों और की भायू द्वारां लगाए गए दाब को भायू बंडलिया दाब करती हैं कि इसी अध्याय से संब्द कि आपके प्रिशन है अभ्यास के लिए और आपकी पीडियर जोती गोड़ टेलीग्राम पर अप्लब दें वहां से डाउनलोड करें रख लें अपने पास अगर कभी टाइम मिलें तो उसके एक आज बार पढ़ लें या फिर आप लोग एक खटा अभी भी पढ़ सकते हैं जैसे हम लोग 11 चेप्टर पर चल रहे हैं लेकिन आप चाहते हैं कि 12 चेप्टर लगाता पढ़ लें तो वहां से जाकर आप पढ़ सकते हैं इसे अच्छे से पढ़िए निकल भाईगे तो यह आपका 11 चेप्टर था अब 12 चेप्टर में हम लोग बात करेंगे घर्षन के वारे में किसे घर्षन के वारे में तो चलिए हम लोग बात कर रहे थे हैं कच्छा आटवी की विद्ध्यान के बारे में कच्छा आटवी की साइंस देख रहे हैं तो उसमें अभी तक हम लोग 11 चेप्टर आपके खत्म कर चुके हैं यह आपका 12 चेप्टर घर्षन तो इसे अच्छे से सुनिये लाश्ट में जो 20 का निस्कर्स होता है यानि कि सद्ध्याय का जो निचोड होता है वह बता दिया जाता है तो आराम से वने रहे हैं आपने ट्रेफिक सिंगनल पर कार अत्वा ट्रक चालक को अपने बाहन को मंद करते हुए देखा हुए जब भी आवसक होता है आप भी ब्रेक लगा कर अपने साइकल को मंद करते हैं क्या आपने कभी सोचा है कि ब्रेक लगाने पर वाहन मंद क्यों हो जाते हैं केवल बाहन ही नहीं, कोई भी वस्तू जो किसी अनवस्तू के पेश्ट पर गती कर रही होती है, उस इस्तिती में भी मंद हो जाती है जब उस पर कोई बाहरी वल न लगाया हो, अंतदावाय रुख जाती है क्या आपने फर्स पर लुड़कती, गैन को कुछ समय परशास रुखते देखा है केले के चलके पर कदम पड़ते ही, हम क्यों फिसल जाते है किसी चिकने अत्वार गेले फर्स पर चलना क्यों कटिन होता है इस अध्याय में आप इसी पिकार के फिसनों के उत्तर पाएंगे, ठीक गरसंड बल, क्रिया कलाब 12.1, याद रखिए इस तरह के जो भी क्रिया कलाब होती है आपको पढ़की बड़े ध्यान से पढ़की निकल जाना है इसमें जानव रुकिये मत जो भी चेप्टर है आपकी पढ़के निकल ला है दिमाग जानव मत लगाना है मेज पर रखी किसी पुस्तक, कुद्धीरे से इस तरह दके लिए, आप यह देखें कि कुछी दूरी चलकर यह रुख जाती है क्या इस बार भी पुस्तक रुख जाती है क्या आप इसका इसपरश्टी कर सोच सकते हैं क्या हम यह कह सकते हैं कि पुस्तक की गती का बिरोध करने के लिए उस पर कोई बल लगना हावस्त चाहिए इस बल को ही क्या कहते हैं गाल साड़ बल आपने देखा है कि यदि आप बाईं दिसा में बल लगाते हैं तो घर्षन दाईं दिसा में कारे करता है यदि आप दाईं दिसा में बल लगाते हैं तो घर्षन बाईं दिसा में कारे करता है दोनों श्तितिनियों में घर्षन पुस्तर की गत्ती का बिरोद करता है घर्षन बल सद्य भी लगाए गई बल का बिरोद करता है याद रखना घर्षन बल की ये बिसेश्ता है कि वह लगाए गई बल का बिरोद करता है हमें से कि क्रिया कलाम में घरś Vacán probabil तथा मेध की पेष्टों के विज़कार करता है क्या सबी पेष्टों पर समान घर्ष्ण बल लगता है क्या यह पेष्टों के चिकने पनिर्भर करता है आ यह इसका भी हम लोग मत्ह लगाते हैं घर्षण बल को प्रभावित करने वाले कारक देखते हैं क्रिया के लाप बाड़े दिसम्दों दो किसी इंट के चारों और एक डोरी बालिये इंट को कमानी दाल तुला द्वारा खीचे आपको कुछ बल लगाने लगाना पड़ता हैं जैसे इंट गती करना आरब करें कमानी आरब तुला का पार्ठ्यांत लिए जैसे आपको उस घर्षण वल की माप राप्त होगी जो इंट गता हैं फर्ष के बेश्टों की भी लगता है अब इंट पर पॉलीधन का टुकड़ा लपेटी है और किरिया कला आपको दोहराईए क्या आप उपयूगत दोनों श्तितियों में कमानी दाल तुला के पाठ्यांकों में कोई अंधर पाते हैं इस अंतर का क्या कारण हो सकता है इंट पर जूट का एक टुकड़ा लपेट का इसकी रिया कला कुदहराईए आपने क्या पाया कमानीदार तुला कमानीदार तुला वह ही उपती है जिसके द्वारां किसी बस्तु पर लगने वाले बल को आपा जाते हैं इसमें एक कुंडलित कमानी होती है, जिसमें बल लगाने पर पिरसार हो जाता है, कमानी के इस पिरसार की माप इसके अंग सांकित पिरमाने पर चलने वाले संकेतक द्वारां की जाती है, पिरमाने के पाठ्यांक द्वारां द्वारां बल का पैडाम पराप्त होता है चलते हैं आगे हम लोग क्रिया कला बारे देशन लोग तीन किसी चिकने फर्स अपका किसी मेच पर कोई आनत सम्तल बनाईए इसके लिए आप इंटों के सहारे रखा कोई लगडी कर तक था उपयोग कर चकते हैं आनत सम्तल की किसी बिंदू एपर पेन से कोई चिन अंकित कीजे अब कोई पैंसल सेल इस बिंदू से नीचे लोड़कने दीजे रोखने से पूर हुआ यह मेच पर कितनी दूरी तय करता है इस दूरी की नोट कीजे इस दूरी को नोट कीजे तब मेच पर कोई कपड़ा से दहराईए मेजपन रेत की पतली पर बिचा कर इस किरीयाकलाब को दोराईए समस्त किरीयाकलाब में आनत समतर्ण समान रखी किस इस्तिती में पैंसली द्ध speech की दूरी सबसे कम है सैल द्धवारा यह बाहर Health कि दूरन य Heroween विळविन क्यों होती हैं इसका कारण जाने के लिए प्रयास कीजिए अपने पईडाम पर चड़ चटबी क्या सेल दौरें चली गई दूरी जिस पेश्ट पर वच्चम चलता है उसकी प्रकिती पर निर्भर करती है क्या पेंसल सेल के पेश्ट का चिकना पर भी चली गई दूरी को प्रभाव लिखने लगते हैं उनमें भी बहुत सारी सूप्ष में अनिमित्ताएं होती हैं दो पेश्टों की अनिमित्ताओं एक दूसरे के भी तर धस जाती हैं जब हम एक पेश्ट पर दूसरे पेश्ट कुकती कराने का प्रयास करते हैं तो हम इस अन्त अन्त बंगन पर पार पाने के लिए बहुत कुछ बल लगाना पड़ता हैं खुर्दरी रुख्च पेश्टों पर एक अनिमित्ताएं अधिक संख्या में होती हैं अताहा यदि पेश्ट रुख्च होल तो घर्ष्णर बल अधिक होता है पोश्टक का पेश्ट मे पेश्टी है पेश्टी है अनिमित्ताएं हमने यह सीखा है कि दो पेश्ट के बीच अनिमित्ताओं की अंधावंदन की कारण घर्ष्ण होता है इस पेश्ट है कि यदि पेश्टों को बल पूर्वक दवाएं तो घर्ष्ण में मिध्धी हो जाती है इसका उन्वाह हो आप आप किसी चटाई को उस समय खींचकर कर सकते हैं जब उस पर कोई बैठती नहीं बैठा है तथा जब कोई बैठती उस पर बैठा हूँ अपने उस अनभव के याद कीजिए जब पिछली बार आपने किसी भारी बॉक्स को एक इस्थान से दूसरे इस्थान पर सरकाया था बिराम अवस्था में किसी बॉक्स को गती सील कराना अतवा किसी गती सील बॉक्स को उसी दिशा में सरकाना किसी रुकी हुई वस्थो को बिराम से गती प्यारम करने की स्थिति में घर्षन बल पर पार पाने के लिए वस्थू पर लगाया जाने बाल बल इस्थितिक जब बॉक्स सरकाना आरम कर दे लिए ईसलिए किसी बॉक्स में गटि आरम करने के पेक्चांट पहले सीजिए इमान बॉक्स की गति बनाए रखना सर्व होता है यहां आप एक साधारनसा नियम है कि कोई काम करते समय अगर कोई बिजनेस भी कर रहे हैं आप लोग तो जानदा टाइम लगेगा उस पर जानदा बर्ग करना पड़ेगा और जो आपका बिजनेस चल रहा हो उसे आंगे वणाने में या उसी को आंगे खीचने में कम समय और कम देमात लगाना पड़ेगा इसाधारनसा है घर संट हानेकारक पदंतु अनिबार अब अपने कुछ अनवहों को याद कीजिए किसी काच के गिलास अत्वा किसी खुलहड मैंसे किसी पकड़े किसे पकड़े रखना आसान है माल लिए किसी गिलास का बाहरी पिष्ट चिकना है अत्वा उस पर पकाने के तेल की पर चड़िए तो क्या उसे हाथ में पकड़ पाना आसान होगा अत्वा अतिक कठिन हो जाएगा जरा सोचिए यदि घर्षन ना हो तो क्या आपके लिए गिरास को पकड़े रखना संबह हो पाएगा या भी याद किजिए कि मार्बल के दिले हर सद्वा की चड़ बाली पगड़ली पर चलना कितना कठेन होता है क्या आप घर्षन ना होने की स्थिति में चलने की कल्पना कर सकते हैं यदि घर्षन ना हो तो आप पैन अत्वा पैंसिल से नहीं लिख सकते हैं जब आप सिक्षक चाक से स्यामपट पल लिखते है तो स्यामपट कर रुप्च पेश्ट रगड़ द्वारा चापके कुछ खड़ों को उतार देता है घरसन के कारान दीवार में कील गड़ जाते है स्यामपट से चपक जाते हैं और इस पिकार स्यामपट पट पर आपको लेखावट दिखाई देती है यदि सडक अतब बाहनों के टारों के भी घरसन ना हो तो उन बाहनों की ना तो गती आरम की की जा सकती थी ना ही उन्हें रोखा जा सकता था ना ही दिशा परीवर्ति की जा सकती थी यदि कोई वस्तु गती आरम कर दे तो वह कभी नहीं रोकेगी यदि वहाँ घर्षन ना हो आप दीवार में कील नहीं ठोप पाते धागे में गाट नहीं बान पाते घर्षन के बिना कोई वबन नहीं हो सकता था गहर्षण के बिना कोई वपन निर्माड नहीं हो सकता है इसके विपरीद गहर्षण हानिकारक भी है यह तो आपकी प्रोपिट थे यानि किलाव हानिकारक क्यों है गहर्षण गहर्षण की कारण बस्तू गिस जाती है जाहे ओर पैंच बॉल बैरिंग अत्वा जूतों की सौ कि आपने रेलवे स्टेशनों पर पैदल उपरी पुलों की घिसी पिटी सीनिया देखी हो है घरषण के उसमा भी उत्पंध हो सकती है कुछ मिनट तक अपनी हतेलियों को तेजी से एक दूसरे साथ रगड़िए आप क्या अनुबाव करते हैं जब आप मार्चिस की तीली क किसी रोक्ष पेश्ट से रगड़ते हैं तो आग पकड़ लेती हैं आपने यह देखा होगा कि विद्वत मिक्सर को कुछ मिनिट तक चलाने पर उसका जार गरम हो जाता है आप ऐसे बहुत से उधारन दे सकते हैं जिनमें घरषण द्वारों उसमा उत्पन होती हैं बास्त निम्लिकित अनुभाग में घरषण को कम करने के उपायों पर चर्चा करेंगे देखिए चित्रों घरषण के कारें माचिस की तीली को रगड़ने पर वह आत पकड़ लेती हैं अगर घरषण नहीं होता तो आप माचिस भी ना जला पाती तीली भी ना जला पाती समझ में अब बात करते हैं घरषण बढ़ाना या फिर घटाना पिछली अनुभाग में आपने देखा है कि कुछ परिस्तितियों में घरषण वांच नहीं होता है क्या आपने कभी यह सोचा है कि आपके जूतों की तली खाचेदार क्यों है खाचे जूतों की फर से पकड़ बनाते हैं जिसके कारण आप चलती समय सुरक्षित रहते हैं इसी प्रेकार कारों ट्रेकों बुल्ड वजरों के टायर भी खाचेदार होते हैं जिससे सडक से उनकी पकड़ अच्छी बनती है जूते टायरों की तलियों को खाचेदार बना कर घरषण डदे किया जाता है सौर्चालत बाहनों तथा साइकलों की ब्रेक्ट फिर्णालियों में ब्रेक्ट पैड़ों का उप्रियों करके हम जानबूज कर घरषण में बिद्धी करते हैं जब आप कोई साइक चलाते हैं तो उसके ब्रेक्ट पैड पहियों को इस परस नहीं करते हैं पलंतु जब कारण रिम की गती को रोग देते हैं और पहिया गती करना बंद कर देता है आपने यह देखा हुआ कि कबड़ी के खिलाडी अपने हातों पर मिट्टी रहरते हैं ताकि वे अपने पित्विद्वंदी को और अच्छी तरह पकड़ सकें ब्यायामी जिमनेश्ट अपने हातों पर कुई रुक्षपदात लगा लेते हैं ताकि घर्षण में विद्धी करके अच्छी पकड़ बना सकें यह भी कुछ अन्न इस्तितियों में घर्षण आवांचिनी होता है अता हम उसे कम करना चाहते हैं कैरम बोर्ड पर आप महीन पाउड़क्यों चड़कते हैं आपने साइकल तुथा मोर्टर के मिचैनिक मिस्तरी इन मसुरीनों की गत्ती सील भागों के भी गरीज लगाते हैं उप्युक्त सभी परिस्तियों में दक्षिता में विद्धी के लिए घर्षण को कम कलते हैं जब तेल गरीज अतवा ग्रेफाइड को किसी मसीन के गत्ती सील 다면 बागों के भी लगाते हैं तो आ अन इनकी एक पथरी परद्ध बन जाते हैं था गत्ती सेले पेष्ट शीदे हैं की एक दूसरे को रगण नहीं पाते हैं सभी इस परकार अनिमित्तां का अन्ता वहज़्न का अन्ता पासंट का पी सीमा तक दूर वह स borrow गती सहल बन जाती है, घर्षन कम करने वाले पतारतों को इसनेहक करते हैं कुछ मसीनों में इसनेहक की रूम में तेल काउपयों ना करने की सलाय दी जाती है वहाँ पर घर्षन कम करने के लिए गती सीव पुर्जों के वीच बायू की गती काउपयों किया जाता है सतय चिकनाई या पी सतय दूसरी इसने यह का प्रभावदी किता गर्षन कदापी पूर्था समप्त नहीं हो सकता है कोई पेश्ट पूर्था चिकना नहीं होता है उसमें कुछ अनेमित ताहें वस्त होती है पहिए गर्षन कम कर देते हैं आपने अटेचियों तथा अन्यभारी सामानों पर रोलर जड़े देखेंगें ऐसे सामानों को कोई छोटा बच्चा भी आसानी से कीच सकता है ऐसा क्यों आईए पता करते हैं देखिए क्रिया क्लाब 12.4 बेलाकार आप कृति की कुछ पैंसिल लीजे इन इमेज पर एक दूसरे के समान तर रखिए इनके उपर कोई मोटी ही पुस्तक रखिए आप अप पुस्तक को धकी लिए आप यह पाएंगी कि पुस्तक की गती सील होने पर पैंसिल लोड़ती है पैंसिल की इस पेकार की गती को लौटनिक गती करते हैं क्या आप यह नुवा परते हैं कि पुस्तक को सरकाने की तुल्ला में इस पेकार गती सील कराने से घर्शन कम हो प्यार है क्या आपने भारी मसीनों को उनके नीचे लट्टी के लट्टे रख कर एक स्थान से दूसरे स्थान तक ले जाते देखावा इस तरह से जब आप एक बस्तू किसी दूसरी बस्तू के पेश्ट पर लोड़कती है तो उसकी गती के पितिरोध को लोटने घर्शन करते हैं लोटन घर्शन कम कर देता है किसी बस्तू को दूसरी बस्तू पर सरकने की तुल्ला में लोटन करना सद्यों आसान देता है यही कारण है कि लोड़ो लग जड़ा सामान खीचना सुविधा जनक होता है क्या आप यह समझ सकते हैं कि पहिये के विश्कार को मानवजाती की महांतम खोजों में क्यों गे ना गया है क्योंकि लोटनिक गर्षण सरफी गर्षण से कम होता है इसलिए अधिकास मसीनों में घ धर सरफन को बाल वेरिंग के उपयों द्वारन लोटन में पिती स्थापित किया जाता है छत के पंखों और साइकलों में दोरी तथा नावी हब की भी बाल वेरिंग के उपयों इसके सामान वो धारन है आपको बाल वेरिंग घर्षण कम कर देती है अब बात करते हैं तलल घर्षण आप जानते हैं कि बायू अत्यांत हलकी तथा बेरल होती फिर भी इससे होकर गती करने वाली बस्तूओं पर भायू घर्षण बल लगाते हैं इसी पिकार जल अत्रुप युंब इन से वोकर गती करने बाली बस्तुओं पर घर्षनडवल लगाते हैं। बिग्यान में गैसाँ ततना ध्रवों को एक लावी नाम तर्ल दियागाई अतावा हम कह सकते हैं कि तरल इनसे होकर गती करने वाली बस्तुओं पर गर्षण बल लगाते हैं तरलों द्वारा लगाए गए गर्षण बल को कर्षण भी कहते हैं तरलों द्वारा लगाए गए गर्षण बल को क्या कहते हैं कर्षण किसी तरल पर लगने वाला घर्षन बल उसकी तरल के ताफिक गति पर निर्भर करता है। घर्षन बल बस्तू की आख रिती तथा तरल की प्रक्रिती पर भी निर्भर करता है। इस पर शट है कि जब वस्तूएं किसी तुरल में गति करती ही तो कुने उन पर लगए घरसन पलगपर पार पाना होता है इस विक्रिया में उनकी उल्जा का छह होता है अतहा घरसन को कम करने के लिए प्रयास किए जाते हैं अता वस्तूओं को विशिष्ट आक्रितियां दी जाती हैं। आपके विचार से विज्ञानकों को इन विशिष्ट आक्रितियों के बारे में कहां से संकेत प्राप्त होते हैं। बास्ताओं में उन्हें संकेत प्रक्रिती से मिलते हैं। पक्षी तथा मचलियां तरल में गत्ती करती हैं। उनके सरीर का विकास इस पेकार होगा कि तरल में गत्ती करते समय घसन पर पार पाने में उनकी उजाकर छह यथा संभाव कम हो। अपने इन आक्रतिएन के बारे में कच्छा चटवी में अध्यान किया। बाईवयान की आक्रति को सावधानी पूर्भत देखी। क्या आप इसकी आक्ति किसी बक्षी की आक्रिती में कोई समानता पाते हैं वास्तों में सभी बावनों की देजाएंज इस पेकार बनाई जाते हैं कि तरल गहर्षन कम हो जाए एक खवाईया और एक बक्षी की आक्ति में समानता इसमें आपने क्या क्या जाना है बाल बैरिंग करशन तरल गरशन अनतबंदन इसमे लॉटणी करशन सर्भी गरशन इस्तितिक गरशन इस बहत पर नीबार करता है गर्षण इस बात पर नेवा करता है कि दो पेश्ट एक दूसरे को कितने बलपुर्व दवाते हैं इस्तिति गर्षण तब कार करना आरम करता है जब हम किसी वस्तु को उसकी बिराम की इस्तिती में सिगती में लाने का प्रयाद करते हैं सर्वी घर्षन तब कायर करता है, करना प्यारम करता है, जब कोई वस्तू किसी अन्य वस्तू पर सर्वी गती करती है, सर्वी घर्षन इस्थितिक घर्षन से कम होता है, घर्षन हमारे बहुत से क्रिया कलापों के लिए मत्मून होता है, किसी पेश्ट को रुक्ष बना कर घर जा सकते हैं जूतों की तली बाहनों के टायर गर्षण बनाने के लिए खाँचिदार बनाए जानके कभी-कभी गर्षण आवांगे होता है इसनेहक लगा कर गर्षण को कम किया जा सकता है। जब कोई वस्तू किसी अन्वस्तू पल लोटन करती है, तो लोठनिक गर्षण कारे करना आरम करता है। लौटनिक गर्षण सरफी गर्षण की अप्यप्चा कम होता है। कई मसीनों में बाल वेरिंग का उप्यव करके गर्षण को कम किया जाता है। तरल में गती करने वाली वर्ष्पों को उच्छे ताक्रिती पिदान करके घर्षनपल को कम किया जा सकता है इसी अध्याय से समधी थे आपकी कुश्चन से इन्हें देख लेना तो आपकी जो पीडिया पर वो टेरीराल पर अपलब दें डाउलोड करके रख लिए कभी जरू तो यह था आपका बारेवाद चेप्टर तेरेवी चेप्टर में हम लोग बात करेंगी धौनी के बारे में नमस्कार दोस्तों तो चलिए हम लोग बात कर रहें थे एंसी या टी कच्छा आटवी की बिग्यान की तो इसमें अभी तर्म लोग 12 चेप्टर कितम कर चुके हैं यह आपका तेरेवा चेप्टर तो इसमें बात करेंगे हम दोनी चलिए इसे द्यान से सुनी, लाट में जोगी इसका निसकरस होता है उसे बता दिया जाता है यारिकी अध्याय का पूरा निचोड़ जो होता है उसे बता दिया जाता है अगर आप आराम से देहर के साथ सुनेंगे तो ऐसा कोई भी सब्दों नहीं में लेगा जो आपको समझ में ना है क्योंकि बहुत ही साधायंट सब्दों में लिखी गए है अपने विद्यालाय में आपको कैसे ग्याद होता है कि कालांस पिरियड समाप्त हो गया है यानि कि ए गंटा आपने बच्पन में सुना हो गया कि एक गंटे के बाद दूसरे टीचर आते थे 40 मेट का गंटा उता दवसाई उसके बाद तो किस तरह गंटी के द्वारा पता चलता था ना कि यह पिरियड यानि कि गंटा कतम हो गया दूसरे सर आएंगे आप दरवाजे की गंटी पर कोई आया है प्रया पदचाप सुनकर ही आप जान लेते हैं कि कोई आपकी और आ रहा है आपकी लुपा लुका चिपी करके खेला हुआ इस खेल में एक खिलाडी की आखों पर पट्टी बानती जाती है और उसे एन खिलाडीयों को पकड़ना होता है आखों पर पट्ट को के ईसथान हैं एक दूसरे से संपग करने में यह हमारी सहायता करती अपने चारों और हमें बेवल्यं पिकार की दौनिया सुनाई पढ़ती है अपने आसपास सुनाई देने वाली धोनियों की एक सूची बना सकती हुआ है अपने वित्ध्यालके forensic में आप बासु कुछ दोनी को कैसे सुन पाते हैं कुछ दोनियां दूसरे दूसरों की अपेच्छा प्रवल क्यों होती है इस सद्ध्याय में हम ऐसे ही कुछ फिसनों पर विचार बिमर्ज करें यह आपका दबला हो गया यह आपका सितार हो गया यह बासुरी एक हार्मोनियों देखा होगा ना इन्हें तो आपने इदनार अत्मोनी हो गया समझ में है बात करते हैं द्होनी कंपित बस्तूओं द्वारां उत्पन कुती है बिद्ध्याली की गंटी जब बज ना रही हो चूकर देखिए आप कैसा अनुभाव करते हैं जब वह द्वानी उत्पन कर रही हो तो इसे पुना चूकर देखिए क्या आप इसे कंपित होता हुआ अनुभाव कर सकते हैं क्रिया के लाव तेरे देल समलाव एक दातूर की एक पिलेट लिए इसे किसी सुविधा जनक इस्तान पर इस पेकाल लटका जाइए यह किसी दीवार को न चूदी अब इस पर किसी चड़ी से चोट मारिये क्या आपको कोई दोनी सुनाई बढ़ती है पिलेट अत्वा कहट कड़ाई को धीमे से अपनी अंगुली से चूकर लेखिए क्या आप कंपन्नों कहड़वाव करते हैं पिलेट पर फिर से चड़ी से चोट मारिये तथा चोट मारिये के तुरंदवाद इसे अपने हाथों से कसकर पकड़ लीए क्या आप अप भी दोनी सुन पाते हैं गर पिलेट दोनी पंद करना बंद कर दे तब इसे फिर से चूकर देखिए क्या आप आप कंपन्नों का अन तेन में दिखाए अमस्वार एक पैंसिल बॉक्स पर चड़ाईए बॉक्स तथा तानित रवड के बीच दो पैंसिल लगाईए अब रवड के चल्ले को लगवग बीच में से खींच कर छोड़ दीजिए क्या आपको कोई दहुनियों सुनाई देती है क्या रवड का चल्ला क कंपन करता है जी कंप्चा साथ मैं आप अध्यन कर चुके हैं किसी वुस्तु की अपनी माद दिस्तिती के इधर औधर या आगे पीछे होने वाली गतीको कंपन करते आका चल्प तनीत एक रवट के छले को करसित करते हैं या बीच से खींच कर छोड़ते हैं तो यह कंपन करता है और धोनी उत्पन करता है जब यह कंपन करना बंद करतेता है तो धोनी बंद हो जाती है क्रिया कराब 33.3 दातू की एक थाली लेज़े इसमें कुछ जल लालिए एक चम्मत से इसके किनारी पर आगात कीज़े क्या आप धोनी सुन पाते हैं थाली पर पुनाहा आगात कीज़े और तब उसे चुकर देखिए क्या आप थाली का कंपित होता अनभा करते हैं थाली पर पुनाहा आगात कीज़े जल की सतय को देखिए क्या आप वहां पर कोई तरंगे देख पाते हैं आप थाली को पकड़िए आप जल की सतय पर क्या परीवतन देखते हैं क्या आप इस परीवतन की ब्याक्या कर सकते हैं क्या इसमें वस्तू के कंपन्नों को दौनी के साथ जो इस के लिए विदी को करते रहेंगे ठीक है लेकिन आप के लिए काम है यह में बढ़ना है निकल जाना है इस पेकार हमने देखा भी कम पायमान बस्तु दोनी उत्पंद करती है कुछ स्थितियों में कमपंद में आसानी सित दिखाई दे जाती है लेकिन अधिकास इस्तितियों में उनका आयाम इतना कम होता है कि हम उन्हें देख नहीं पाते हैं तदा भी हम एक पर्णों का नवाब कर सकते हैं किरिया कला 3.4 नारियल का एक खोकला खोल लेत जिए उसमें एक बाद्द्यांद एक ताहरा बनाए इससे आप किसी मिट्टी के बरतां से भी बना सकते हैं इस बाद्द्यांद को बजाए इससे कमपायमान भाग को पहचाने बाद्यांद उसके कमपायान भाग बेडा दोनी करने वाला मान भाग इसका तनित डोरी याता तबला तनित जिल्लिल संभावता अपने मंजीरा जहान गटम निवट मिट्टी के वरतन तथा करता देखे हूं एबाद यंत सामानता हमारे पेस्ट में अनेक भागों में बजाएटाते हैं इन वाद्यांतों कुकेवल पीता या आघात किया जाता हैं क्या आप इस परकार के कुछ अन्न वाद्यां पांच दादू के 6 से 8 कटोरी या गिलास दीजिए एन्हें एक तरे से दूसरे तरे तक क्रम सा जल के बढ़ते इस तर तक भरिये अब इस एक पैंसल दीजिए लेकर कटोरी पर धीमे से एक के वादेख प्राहगात कीजिए आप एक सुखत दोनी सुनेगे यह आपका जल त जब हम किसी ववाद्ययंद जैसे सितार के तार को करशित करते हैं तो हमें केवल तारी की दोहनी सुनाई नहीं देती हैं बास्तों में समपूर यंद कंपन करता है और इस पूरे यंद के कंपन से उत्पन दोहनी को हम सुनते हैं इसे ही पकार जब हम किसी मिर्दंगम की जि पिलिकी आवाजी नहीं सुनते हैं बलकि संपूर यंद्ध की आवाज सुनते हैं मनुस मानावाँ द्वाना उत्पन धौनी मनुस्व द्वाना उत्पन धौनी कोश समय तक जोड़ से बोलिए या पिर गाना गाई ए अत्वा भौरी की तरह कुण्यन की यह अपने हाथ को अपने कंट पर रखिए क्या आपको कुछ कंपन कानु होता है मानों में धौनी वाकियंत अत्वा कंट द्वारां उत्पन होती है अपनी अंगुलियों को कंट पर रखिए तथा एक कठोर ओहार को खोजिए जो निकलते समय चलता हुआ पितीद होता है शरीर का यह भाग बाकियंत वाकियंत कहलाता है यह स्वासलाली के उपर उपरी सिरेपक होता है वाकियंत यह काट के खंट के आश्प आरफा दो वाक्तनतु इस पेकालत तनित होते हैं कि उनके बीच में बायू के निकलने के लिए एक संकिन जिर्री वनी होती है मानों में बागेंग देख लिए जब खैपड़ी बायू को बलपूरवक जिरी से बाहर निकालते हैं तो बागतंतु कम्पित होता है जिससे दोनी उत्पन होती है बागतंतुओं से जुड़ी मास्पेसियां तंतुओं को तनाग हुआ या भी धेला कर सकती है कि गोड़ता उस बाग के दोनी से बिन होती है जब बागतंतुओं ढेले और मोटे होते हैं तो आईए देखते हैं कि बागतंतु किस पेकार कार करते हैं किरिया कलाब तेरे दिसमलों अच्छा है समाल साइच की रवड की दो पट्टियां लेए इन दोनों को एक दूसरे तो धोनी उत्पन होती है एक कागच के टुपड़े जिसमें एक पतली जिर्री बनी हो कि सायता से भी आप इसक्रिया कलाब को कर सकते हैं कागच को अपनी अंगलियां के बीच इस तरह से कि बाहती पकड़िए अब जिर्री के बीच से हावापों के और दौनी सुनिए अमारे बाग तंतू भी ठीक इसी पेकार दौनी उपन करते हैं पुरसों के वाग तंतूं की लंबाई लगवग 20 mm मैलाओं में इसकी लंबाई लगवग 13 mm होती है और बच्चों के बाग तंतू बहुत चोटे यही कारण है कि पुरोस और मैलाओं तथा बच्चों की वाग दौनियां बिन्न होती हैं धौनी संचन के लिए माद्ययम की आ खड़ी अपनी सहीली को बुकालती है तो आपकी सहीली आपकी आवाज को सुन पाती है उसके बाद तक आपकी दौनी कैसे पहुचती आखे दौनी एक जगए से दूसरी जगए किस तरह पहुचती है कि रियाकला आप तीरे दे समलो साथ दातु अधवा काच का एक गिलास कीजे सुनिश्चित कीजे किया सूखा हो इसमें एक सेलफॉन रखे याद रखे कि सेलफॉन पानी में ना रखा जाए अपने किसी बित्त से इस सेलफॉन पर किसी दूसरे से टेलीफॉन करने के लिए कहिए गंटी की रहनी ज्यानपूरक सुनिए अब गिलास के किनारों को अपने हाथ से सटा लेकर रहती है अब अपने मुह को हाथों की बीच की खाली जगहे पर सटा कर रखे कि अपने मित्त को फिर से तेलीफॉन करने के लिए संकेत दीजै घिलास में से बायू को बूहद वारं खीचते हुए घंटी की आवास को चुनिए क्यालस में से बायू भाहन खीचने पर घंटी की ब्वनई तहमी हो जाती है गिलास को अपने मुझ से हटाई है क्या धोनी तरसे प्रवल हो जाती है क्या आप सोच सकते हैं कि ऐसा क्यों होगा क्या है संभावे की गिलास में बायू की मात्रा कम होने और घंटी की प्रवलता कम होने में कोई सम्मंद्र है बास्तों में यदि आप गिलास में से सारी बायू बाहर खीप पाते हैं तो धोनी पूरी तरह सुनाई देना बंद हो जाती है इसका कारण है कि दोनी को संचर्ण यानि कि एक जगए से दूसरी जगए जाने के लिए कोई माद्यम चाहिए दोनी को एक जगए से दूसरी जगए जाने के लिए एक माद्यम की जरूरत होती है जब किसी बर्तन में से बायू प्यूरी तरह निकाल दी जाती है तो कहा जाता है कि बर्तन में निर्वात है धौनी निर्वात में संचरित नहीं हो सकती है धौनी की एक वेज़िश्टा क्या होगे निर्वात में संचरित नहीं हो सकती है क्या धौनी दिरहों में संचरित होती आईए इसे भी जनते हैं क्रिया कलाव 13.8 एक बाल्टी या तब की दीवारों को ना चुए अपने काल को कान को जल की सतय पर सतय पर रखें साधानी पूर रखें क्या आप गंटी की दोनी सुन पाते हैं क्या इसे पता चलता है कि दोनी का संचेंड द्रवों में हो सकता है आईए ग्याद करते हैं क्या दोनी ठोसों में भी गवन कर सकती है क्रिया कलाव 13.9 धातू का एक मीटर स्केल अधवा धातू की एक लंबी छड़ लिजे इसके एक सिरी को अपने कान से सटा कर रखें अपने मित्त से स्केल के दूसरी सिरी को धीरे से खरोज चने या खट ख आप कि क्या आप खरोजने की दोनी सुन सकते हैं अपने आज पास खड़ी हुए मित्रों से पूछे क्या वे इस दोनी को सुन पाए आप अपने कान कों लखड़ी या दातू के किसी लंबी मेज के एक सिरी पराकर अपने मित्त को दूसरे सिरे खुखरोचने के लिए कहकर भी ओप बिद्री क्क्रिया कल सकते हैं हमने देखा है कि दोनी लखड़ी या दातू में चल सकती है बास्तों में धोनी किसी भी ठोस में संचर्ण कर सकती है आप एक मनुरंजक क्रिया कलाब द्वारा यह दर्सा सकते हैं कि धोनी डोरियों में भी चल सकती है अपने बनाये हुए खिलोने टेलीपॉन को याद किजिए क्या आप कह सकते हैं कि द्वनि दोडियों में भी गमन कर सकती है अब अब तक हम ने सीखा है कि कमपायम यान बस्तू में द्वनियुत पन कर सकती है तथा यह किसी माध्यम से मैं सभी दिशाओं में संचित हो सकते हैं यह माद्यम गैस द्रब यह पर कोई ठोस भी हो सकता है इस धौनी को हम सुनते कैसे हैं आकर हम धौनी को अपने कानों द्वारां सुनते हैं कान के बाहरी वाग की अक्रिटी कीव अनल जासी होती है जब धौनी इसमें प्रवेश करती है तो यह एक नरिका से गुज़रती है जिसके सीरे पर एक पतली तली चली होती है इसे कर्ण पतल पताय कहते है यह एक मत्पून कार करता है यह जाने के लिए कि कर्ण पतल कत्या कारें आईए टिन के डिपे का एक कर्ण पतल बनाएं एक पिलास्टिक अबार टिन का डिपा लीजिए इसमें दोनों सरों सरे काटी डिपे के एक सरे पर एक रवड की गुबारी को तानिये और इसे एक रवड की चल्ले से कर दीजिए TANIT Rवड के उपर सूखी अन्याद घर्मोकोर की चार या पाज दाने उसे अउपने मित्रों से डिपों के भुले इस तिरों पर उलरे भुलाएफ में बोलने के लिए कहिए देखिए कि अन्न के दानों का क्या होता है अन्न के दाने उपर और नीची क्यों चलती है करन पटल एक तनित्रवड की सीट के समान होता है दोनी के कंपने करन पटल को कंपित करते हैं करन्द पटर कप पन्नों को आंतर करन्द तक बेद कितर वहां से चंगेतों को मस्तिष्क तक बेद दिया जाते हैं इस पकार हम दोनी को सुन पाते हैं यह आपका आंतर करन्द तक बाहे पटर कंपन का आयाम आवरतकार और आवर्ति हम जाते हैं कि किसी बस्तू का बार बार इधर उधर गट्य करना कंपन कहलाते हैं इस इस गत्ति को धुलण गत्ति भी कहते हैं। आप इचली कफ्षाव में दॉलण गत्ति इतके आवर्ध काल के बारे में कड़ के पिदी सेखर्ण होने की सैखर्ण के ढकप्र को हर्ड्छ में इसका covered हज़ है। एक एचजड आविट्थी एक दोलन पिती सेकंड के बरावर होती यदी कोई बस तू एक सेकंड रख एक सेकंड में बीस दोलन पूरे करती है तो इसकी आविट्ती क्या होगी दोनी उपन्ने करने वाले बस तू को देख के बगयाद भी आप अनेक सूपरचित दोनीयों की पैचान कर सकते हैं यह कैसे संभ़ हो पाता है इसके लिए यह आवज सकें कि यह दोनीयां भिन पिकार की को क्या आपने कभी सूचा है कि कौन से कारक इने भिन बनाते हैं आयाम तथा आवित्ती किसी दोनी के दो मात्कों गुड़ है क्या हम दोनीयों में आने उनके आयाम तथा आवित्तियों के आधारवांगत कर सकते हैं अब बात करते हैं प्रवज्दा तथा तारद क्रिया किलाब तेरे रसनलोग एक एक धातू का गिलास और एक चाय का चमच लीजिए चमच को धीले से गिलास के किनारों से टकराईए उत्पन भी धोनी को सुनिए अब गिलास पर चमच से जोर से आगाद कीजिए तथा फिर से उत्पन धोनी को सुनिए क्या गिलास पर जोर से आगाद करने पर धोनी अधिक प्रवल हो जाती है अब गिलास के किनारे को चूटते हुए थर्मोपोल की एक चोटी से गेंद लटाईए गिलास को कंपित कराईए देखिए कि गेंद कितनी दूर विस्तापित हो गेंद का विस्तापन गिलास के कंपन के आयाम की मात है दोनी की प्रवलता इसके आयाम पर निर्वरत करती है जब किसी कंपित वस्तु का आयाम अधिक होता है तो इसके द्वारा उत्पन दोनी प्रवल होती है जब आयाम कम होता है तो उत्पन दोनी बंद होती है अब गिल किस रिष्टिती में आयम अधिक है धोनी की प्रवलता धोनी धोनी उत्पन करने वाले कंपनों के आयमों के बर्ड के समानुपातिक होती है धोनी की अधिक प्रवलता धोनी उत्पन करने वाले कंपनों के आयम के बर्ड के समानुपातिक होती है उधाराई के यदि आयम दुगना हो जाए तो प्रवलता चार गुड़क में पढ़ जाती है प्रवलता को डैसीवल मातरक में प्यक्त करते हैं निम्न साड़ी बेमिन सरोतों से आ देसिमल मंद पुस्पुरा साहट तीश डीवी सामान बाच्चीत वारतालाव साट डीवी बैस्तम प्यातायक सब्तर डीवी औसत फैक्टरी से डीवी अस्ती डीवी से अधिक प्रवल सोर सरीर के लिए कर्टडार होता है दोनी के प्रवल इसके आयाम पर निर्वर करते है जब किसी कंपित बस्तू गयाम अधिक होता है तो इसके दुवारां उत्वन दौनी प्रवल होती है। जब आयाम छोटा होता है तो उत्वन दौनी मंद होती है। किसी बच्चे की दोनी की तुल्ण एक क्वायस्ट से कीजिए क्या उन्मे कुछ अंतर है चाहें दोनों दोनिया समारूप से प्रवालों फिर भी उनमें कुछ पहिनता है आईए देखते किस पेकाद आविर्ती दोनी की तीक्चनता या तारत को निदारित करती है यदी कमपनी की आविर्ती अधिक है तो हम कहते हैं कि दोनी तीक है यदी कमपनी की आविर्ती कम है तो हम कहते हैं कि दोनी का तारत कम है उधारन के लिए डोल मन्द आविर्ती से कमपित होता है इसके लिए कम तारत की दोनी उत्पन करता है दूसरी हो सेटी की आविर्ती अधिक होती है उसलिए अधिक तारत की दोनी उत्पन करती है पक्षी उच्चे तारत की दोनी उत्पन करता है जबकि सेर की दायड का तारत मन्द होता है तदा भी सेर की दायड तदेख पिरवाद है जबकि पक्षी की दोनी दूरबल होती है आपकी तीदिन बच्चों तथा वयस्क की आवाज सुनते हैं क्या आप उनकी आवाज में कोई अंतर पाते हैं क्या कह सकते हैं कि बच्चे की आवाज की आवित्ती वयस्की की आवित्ती से अंधिक है सामानता एक महला की आवाज किसी पुरुष की अपेश्चा अधिक और आवित्ती की तथा अधिक टीकी होती है बात करते हैं सरव एवं आसरव धोनिया हम जाते हैं कि धोनिय उत्पन्ने करने के लिए हमें एक कमपायमान बस्तू की आवशत्ता होती है क्या हम सभी कंपायमान बस्तूं की दोनिया सुन करते हैं तद तेया है कि लगबग 20 कंपन पिती से कन से कम आविट्थी की दोनिया मानवकांग सुन नहीं सकते हैं कि यह कर सकते हैं कि 20 हर्ट से कम आवित्ती की दोनिया मानो काम द्वारा संसूचित नहीं की जा सकते हैं ऐसी दोनियों को आशर्ब कहते हैं उधर लगबग आपकी 20,000 कम परना पिती से करने सी अधिक आवित्ती की दोनिया मानो काम द्वारा संसूचित नहीं होते हैं अतहा मानवकानों के लिए स्रव्यक्ति का पराथ स्लागबग 20,000 Hz से 20,000 Hz तक है इसका अर्थ है कि हम केबल 20 हर्टी से 20,000 हर्टी तक के बीच की जावित्ती बाली दोनिया ही सुन सकते हैं कुछ जन्तू 20,000 हर्ट से भी अधिक की जावित्ती की दोनिया को सुन सकते हैं कुत्तों में यह चमता होती है किर्मे कुत्तों में पूलिस कर्मी उच्च आवित्ती की दोनी उत्पन करने वाली स्टेटियों को प्योग करते हैं, जिसे कुद्ते सुन सकते हैं, लेकिन मानों नहीं सुन सकते हैं जाने माने परासर्व दोनी उपकर्ण जो चिकिस्ता के चित में अनेक समस्याओं के अनुसंदान एवं निदान के लिए प्रेव होते हैं, 20,000 हर्ट से अधिक की आवित्ती पर कारें करते हैं अब बात करते हैं, सोड तत्था संगित हम अखने चारों और बिवेंट पिकार की दोनियों सुनते हैं क्या धोनी सदेव सुखद होती हैं, क्या धोनी कभी कभी आपको कष्ट पहुचाटी हैं कुछ दोनिया आपको सुखद लगती हैं जब कि कुछ अच्छी नहीं लगती हैं मालनी जी कि आपके पड़ोस आहास पड़ोस में निर्माड कार चल दा है कि निर्माड इस तल से आने वाली दोनिया सुखद वितित होती हैं कि आपको बसों तथा ट्रफों के हौन की दोनिया अच्छी लगती हैं इस पिकार की आप व्यासे दोनी को दौनी को क्या कहते हैं क्या का टियूसरीं दौनी लेते हैं सोस्तोरह दोनी हुए है जो कानों को सोखत लगती है हार्मोनियम द्वारा उत्पन दोनी सोस्तोरह दोनी कहलाती है सितार के तार द्वारा उत्पन दोनी भी सोस्तोरह दोनी कहलाती है लेकिन यागी संगीत अत्यंत प्रवल हो जाए तब भी क्या ये संगीत रहेगा दोनी पिदूसन आप बायू पिदूसन के बाहि में पहले जी जानते ही बायू में आवांचिनी एकेसों तथा कड़ों की उपस्तिती बायू पिदूसन कहलाती ही इस परकार वातावर्ण में अत्य देख या आवांचित दोनियों को दोनी पिदूसन कहते ही क्या आप धौनी पिदूसन के कुछ सुरोतों की सूची बना सकते हैं धौनी पिदूसन के प्रमुप कारण बाहनों की धौनियां बिस्पोर्ट जिसमें पठाकों का फटना भी संब लेते हैं मसीन है लावड़िस्पीतर अधिक घर में कौन से सरोत धौनी पन कर सकते हैं उची आवाज में चलाये गए टलीवियां ट्रांजिस्टर रेडियो रसोई घर की कुछ उपकारण बातानू कूल सबी दोनी फिदोशन के लिए उटता गाली है दोनी पिदोशन की क्या हानिया है क्या आप जानते हैं कि परिवेश में एतिदेग सोर्ट की उबस्तति में अनेक स्वास्त समन्नी समस्याओं का कारण बंग सकते हैं आनिंद्रा अतितनाव चिंता दधा अन्न बहुत सी स्वास्त संबनी विकाद धौनी के दूसर से उत्पन हो सकते हैं लगातर प्रवल धौनी के दौनी के प्रभाव में रहने वाले बैत्ती को सुनने की चमता आइस्थाई ये प्रेस्थाई रोप से कम हो जाती है दौनी को नेतित करने के लिए हमें दौनी के शरूस बपर नेत्तर करना है चाहिए या कैसे की आ जा सकता है इसके लिए बाईव बियान्रों के इंजेनों यातायात्र की वानौझ औद्धुओ एक मैस्षीनों घर्यली उक्ocusedण में रव सामक यूपतियां, систernya character हैया और अवासिय चत्रहों में ध़ुणी पूर को केसे ने किया जा सकती है ध़ुनी उथपन्न करने वाले क्रिया कलाप्न को अवासिय चत्रहों से दूर संचालिद करना चाहिए दोनी उत्पन्ने करने वाले उद्दोगों को आवासिय चित्रों से दूर इस्थापित करना चाहिए 140 वाहनों के गोहन का उप्यों कम से कम करना चाहिए टेली विजन तता संगी निकायों की दोनी प्रवलता कम रखनी चाहिए दोनी पिदुशन से कहानिकारक प्रभावों को कम करने के लिए सड़कों तता भावनों के आसपास पेड़ लगाने चाहिए जिस्ते की दोनी आवासों तक ना बहुंच पाए स्तरवण सकती है उन्दता स्रवण छती है जो की बेले ही होती है प्रयार जनम से होती है आँसिक्त आसप्तता सामानुता किसी बीमारी चोट या उम्म के खारन होती है कट्टें सरवण सकती बाले बच्चों को जिसे देखबाली की आवस्कता होती है ऐसे बच्चे इंगेध भासा यानि की संकेध भासा को सीख प्रभाह उठाली छालीधं से संपग कर सकते हैं जबकी वाग सकती सरवण के बैड़ावत सरूब विक्सित होती है इसलिए सरवण आसकता से ग्रस्त बच्चे की बाग सकती भी दोस्मों हो जाकती है उद्धोगिक उद्धोग ये एकतियों ने सेवन्चती गरस्त बैठ्टियों के जीवन की गुड़त था मैं सुधार को संभव बना दिये सेवन्चती गरस्तों के रहने रहें सेयन के वातावर्ण में सुधार लाने के लिए समाज बहुत कुछ कर सकता है के वह पात्रम है सुधा यह मैं आपने क्या-क्या जाना है कि परिवासे आंजा नीगे कुल की सब्दों कि आइम करन पते हैं करन पते हाविट्टी फ़्यट्स्सि कंट प्रवल्दा सोर दोलन तारथ आवन्थकल कम्पन्र वाक्यंत स्वास्व युठीं निहीं भूरीनी सब् और लिए है दोनी कम पंपने कर्पिंद भी वधस्टू दवारां उत्पन पर्फ ओत्या है मानुबाग तन्तुओं की कमपन दवारा दोनी उत्पन करते हैं दोनी किसी मातहम यानि कि GAS दिरव या ठोस में संचारित होती है या निरवाद में संचरित करन पटें ने यह इन संक्एतों को अनुवाव करते हैं यह संक्यतों को मसेद भी देती हैं इस विक्किरिया को इस तरवन कहते हैं इत्ती सेकंड होने वाले दोलनों या कमपनों की संख्या दोलन की आविट्थी कहलाती है, आविट्थी को हट्च हेट्च जैड में व्यक्त करते हैं, कमपन का अयाम जितना अधिक होता है, धोनी उतनी ही प्रवल होती है, कमपनी की आविट्थी अधिक होने पर तारत अधिक होता है दोनी अधिक टीक्षण होती है आपकर ये धोनिया सोर कहलाती है अत्य धिक क्या आवांची धोनिया धोनी पिदूसन उत्वन करती है धोनी पिदूसन मानों के लिए स्वास्ते समस्यां उत्वन कर सकता है धोनी पिदूसन को नीमतम करने के प्रयास करने चाहिए सड़ के किनारे तथा अन रिस्थानों पर पेड़ लगाने से दोहनी की दूसन को कम किया जा सकता है कि इसी से समंदित से समंदित के कुश्चन से देख सकते हैं और जो आपकी पीडियेफ थी वह टेलिगराम पर डाल दी गई है वहां से डाउनलोड कर देना इतने सरल सब्दों में लिखी गई है पूरी कहानी का रोप देखिया गया तो आपको भी इसी तरह से पढ़ना है नि क्या आप जानते हैं भारत में एहदरावाद के निकट गोल कुंडर नामा के भव एकिला है यह बहुत से इंजिनेरियों इंजिनेरी अभियांत की तथा वास्तू आर्किटेक्चर अजूवों के लिए पिसे थी जल्द पिताय बेवस्ता उनमें से एक अजूबा है यहां का परंदु कदाचि सबसे अधिक आश्यर चकर आश्यर जनक अजूबा के लिए की निकास द्वार की पास इस्तित एक गुम्मत के नीचे एक निश्चित बिंदू पर हातों की तालियों से उत्फण धोनी अनूवर अनिच गूंस्ती है जिसे किले के बाहर कोई रहसमाय सल्चल देखता था तो गुम्मत के अंदर एक निश्चित बिंदू परताली बजाता था तथा तथा किले के भीतर की पहुच संभावीत कत्रे से सदर हो जाती थी कि देखा पहले की लोग भी कितने चतुर थे हैं तो ये तेरह बाद चप्टर था आपका दौनी 14 प्रूबर में हम बात करेंगे बिद्धुत धारा की दरसाइनिक प्रभाव बिद्धुत धारा की दरसाइनिक प्रभाव नमस्कार दुस्तों… तो चली कि हम लोग बात कर रहे थे से एन्सी इए लिटी कक्छा आठीस की विग्यार के वारेंगे बात कर रहे हैं, तो इसमें अभी तक हम लोग 13 चेप्टर कर चुक्क है कलिक है से भी इस इन बोकों को अच्छे से बढ़ते हैं तो सब कुछ समझ में आ जाएगा क्योंकि इसमें ऐसा कोई भी मुझे सब्ग नहीं मिला भी था कि जिसे समझाने की जरूरत पड़ी है अगर एक जिसे आप माल लीजे बल की परिवासा देने के लिए पूरी कहानी का रूप दिया गया है दौनी को समझाने के लिए फिर चाहिए आपका घरसन हो घरसन को समझाने के लिए पूरी कहानी दे गई है तो अगर पूरी कहानी पड़ोगे लाटक तक उसी परिवासा में बदल दे तो आपको बस देहर के साथ पढ़ना है और लाश्ट में जो भी निसकर को पता चल जाता है चली द शुरू करते हैं लोग आपके अभि बापको ने संभाव्ता आपको यह दिए होगी कि गीले हाथों से किसी भी बिध्णुत संदिगों को ना चुएं परंदु क्या आप जानते हैं कि गीले हाथों से किसी विद्धुत सद्धित को छूना क्यों कतना है हम पहले ही सीख चुके हैं कि जो पदार्थ अपने से होकर विद्धुत धारा को पिरवाहित होने देते हैं बेविद्धुत के सोचालक अच्छे चालक होते हैं इसके विप्रीत जो पदार्थ अपने से होकर विद्धुद्धारा को आसानी से प्रभावित नहीं होने देते हैं, विद्धुद्ध के हीन चालग होते हैं कच्छा चटवी में या जाज करने के लिए कि कौन कोई पदार्थ अपने से विद्धुत धर्रा को प्रभावित होने देता है या नहीं हमने एक संपरिचित टेस्टर बनाये था क्या आपको याद है कि इसे सुनश्चित करने में संपरिचित टेस्टर ने हमारी किस विकाल स ताइता थी है कि हमने देखा था कि धातु धातु जैसे तामा एलूमिनियम विद्धुत का चालन करते हैं जब कि कुछ पदार जैसे रवाड़ हो गया कि यह विद्धुत को अपने में से नहीं जाने जिते हैं देखिए टेस्टर वनाय था कि पिलाष्टिक लगड़ी विद्धुत का चालन नहीं करते हैं तदा भी अभी हम अभी तक हम ने अपने इस टेस्टर से केवल उन पदारतों की जान की थी जो ठोस पदारत में थे लेकिन द्रवों के पकरंड में क्या होता है क्या द्रव भी विद्धुत का चालन करते हैं आएए याद करते हूं क्या द्रव बिद्धु चालन करते हैं या जाच करने के लिए कि द्रव अपने से उपर बिद्धु धारा को बरवाब होने देते हैं या नहीं हम उसी संपरी चित का प्रयोग कर सकते हैं तथा भी हम सेल के स्थान पर पैटरी का प्रयोग करते हैं संपरीचित का उप्योग करने से पहले हम यह भी परिप्चन करेंगी क्युआ कार कर रहा है या नहीं करिया किरिया क्लाव चोदे देशनलोग यह जो भी किरिया क्लाव होंगे इन्हें आपको पढ़ना है उन निकल एक प्रयोग साला करते नहीं बैठ जाना है समझ मैं जिनके लिए बुक्स कच्चा अठवी की बैच्चों के बनाएं कि वो करेंगे तुम्हें केबल अच्छे से पढ़ना है उस समझ कर निकल जाना है संपरीचित के सिरों को छड़ भरे भर के लिए एक दूसरे से इस बास कर लिए ऐसा करते ही समझ परीचित का परीबत पूरा हो जाता है वो बलब आपका जलने लगता है तदा कि यदि बलब दीप्त नहीं होता यानि कि नहीं चलता है तो इसका आतर है कि समझ परीचित कार नहीं कर दा है क्या आप इसके संभावित कार नहीं पता सकते हैं क्या यह संभाव है कि तारों के सहयोजन सेथे हो या फिर बल्व फ्यूज हो गया अत्वा आपके सहल बेकार हो गया जाज कीजिए कि सभी सहयोजन कसे हुए या नहीं यदि सहयोजन पहले से ही कसे हुए तो बल्व को बदल देजिए अब फिर जाज कीजिए कि टेस्टर कार कर रह तो इसका उपयोग विविन दिर्वों के परिच्छन के लिए कल सकते हैं अपने संपरिच्छत यानि कि टेक्टर की जाज करते समय इसके तारों के सुतंत सिरों को किबल कुछ छड़ों से अधिक इसपास ना कराने अनता बैटरी के से अतनत सिरों से समाप्त हो जाते हैं आपने देखा होगा जब धन पिलस तरेट दोनों बैटरी के आप लोग तारों को एक साथ जोड़ते हैं तो बैटरी खराव हो जाती है बात करते हैं क्रिया के लाब 14.2 बेकार फेकी गई बहुत बोदलों के पिलाश्टित या रवड के कुछ धक्कन इकतित करके उन्हें साफ करिए एक धक्कन में चाय के चम्मच के बाराबर नीवू का रस्ट या सिर्ग अपने टेस्टर को इस धक्कन के समीप लाकर उसके सि इसी के साथ वे एक दूसरे को इस परस भी ना करें क्या टेस्टर का बलब दीप्त होता है क्या नीवू के रस या सिर्गे को आप सुचालक या हिंचालक में किस विकार किस बरग में रखेंगे जब सब टेस्टर के दोनों सेरों के भी का द्रभ अपने से विद्धु धारा को प्रवाहित होने देता है तो टेस्टर का परिफत पूरा हो जाता है परिफत में विद्धु धारा प्रवाहित होती है तथा बलब दीप्त हो जाता है यानि कि जल जाता है जब कोई द्रभ विद्धु धारात को अपने से प्रवाहित होने नहीं देता है, तो संपरिच्चित यानि की टेस्टर परीफद पूरा नहीं होता, तोसा बल दीप्त नहीं होता है। कुछ इस्तितियों में द्रव के चालक होने पर भी संभव हो सकता है कि बलब ना जले। ऐसा क्रिय अकलाव 14.02 में भी हो सकता है। इसका क्या कारण है। क्या आपको यादे कि बलब से विद्धु धारा प्रवाहित होने पर वह दीप्त यानि की जलने लगता है। क्यों जलता है। विद्धु धारा के उसमें प्रवाहित की कारण बलब का तंतु ओच शिताब। तर गरम होकर दीप त्यानि की जलने लगता ह। तदा पी यदि परिपत में बिद्धुधारा दुरबल है तो तंतु परयाप्त गरम ना होले पाने के कारण दीप्त नहीं होपत। अब आप यह जानना चाहिए कि किसी परिपत में बिद्धुधारा दुरबल कब होती है। में यदि 법 कोई परीपत कोई पदार बितुत का चालूं करता है कर सकता है तो परईु 10 Creek कि वश्दात्यृद्र आसानी से बितुत कुष्य ना पाज़ता जिसके कारण टेस्टर का परिपत तुपूरा पूरा हो जाता है लेकिन पर भी इसमें प्रवायत बितुत-धारा बल को दीप्ट करने के लिए दुरवल हो सकती है। कया हम कोई ऐसा अञंग संब परिक्षित बना सकते हैं जो दुरवल धारा को भी संसूचित कल सकती है। एक अण्टेस्टर प्रस्थे बनाने के लिए बिद्दुद धारा के बहुत दुर्बल होने पर भी चुमकिये स्वी में बिच्चेव देखा जा सकता है क्या हम बिद्दुद धारा के चुमकिये प्रिभाव का उप्यूग करके कोई टेस्टर बना सकते हैं आईए कि रिए अखला 14.3 द्वारा पता करते हैं इससे देख लेते हैं आप चित 14.2 के संपरिक्चित में यानि कि टेस्टर में बिद्दुद वलब के स्थान पर LED प्रिकास उक्साज़क डायोड का उप्यूग कर सकते हैं LED दुर्बल बिद्दुद धरा प्रवावे थोने पर भी दीप्त होती हैं LED के साथ दो तार जुड़े होते हैं इन तारों को लीट्स करते हैं क्या करते हैं लीट्स एक तार दूसरे कि यह विप्चा थोड़ा लंबा होता है याद रखिए LED को किसी परिपत में जोड़ते स साम है इसके लंबे तार को सदेव बैटरी के धन टर्मिनल से जोड़ा जगता है छोटे तार को बैटरी के लड़ टर्मिनल से जोड़ते हैं देखिए देहें आपकी LED अब बात करते हैं क्रिया कलाब 14.3 की बादेश की खाली डिविया से ट्रे निकाली है ट्रे पर चित में दसाय अनुसार एक विद्ध तार के कुछ थे लपेटी यह ट्रे के वीतर एक छोटी चंबकिया स्वही रखिए अपतार के स्थन सरे को बैटरी के एक टन्यमिनल से जोड़ए तार के दूसरे सरे को स्थन्थ छोड़ दीजें तार का इदूसरा टुकड़ा लेकर बैटरी क दूसरे टन्मीनल से जोईए दोनों तारों के सुतंत सरों को छड मात के लिए एक दूसरे से परस कराईए चुमकी ये सुई को तुरंत बिच्चेत दिखाना चाहिए आपका तार के दो सुतंत सरों बाला संपरीचित तेयारें अब इस सम्परीचित का उपयोग करके क्रिया कलाब 14.02 को दोराएं क्या टेस्टर की सुतंत सरों को नीवू के रस में दोबेती ही आपकी चुमकी ये सुई में बिच्चे दिखाई देता है टेस्टर के सिरों को नीवू के रस से बाहर निकाले उन्हें पानी में डोगोई और पहुँच कर सुखाई इस क्रिया कलाब को अन्नत दर्वों जैसे टॉंटी का पाने पनस्पती तेर दूद सहर आदी के साथ दोहरा सकते किते एक दिरव का परिच्चन करने के वर्षात सम परिच्चित के सिरों को जल में दोकर तथा पहुँचकर सुखाना अवस्यार रखिए पिते किस्तिती में देखिए जिछुमकी सुई बिच्चे दर्साती है अतवा नहीं अपने पेट्चरों को साइड़ी चौदर दसमलाव एक में अंकित कीजिए नेवकरस तुमकी सुई बिच्चे दर्साती है सुचलाखीन अच्छा चलाख याद रखिए आपसे जब विद्धुत से कहीं आग लग जाती है तो उसे पानी से नहीं बजाए जाता है पानी से बुजाने के लिए मना किया जाता है क्योंकि विद्धुत का उसमें चालक होता है और वो विद्धुत आप तक भी पहुंच सकती है और आपको नुक्सान पहुंचा सकती है आगे बात करते हैं कुछ दिरब विद्धुत के सुचालक इतना कोछ है इन चालक है जब टेश्टर के सुदन सरेपा एक दूसरे को नहीं चूते हैं संभाव है कि उनके बीच में बायु हो पहिली को गया थे कि बायु विद्धुत की ही इन चालक है परणु उसमें यह भी पढ़ा है कि तडित के समय बायु से विद्धुत आरा प्रवाहित हो जाती है वह जानना चाहती कि यह आवस्ता बायु विद्धुत की इन चालक होती है इसी से पिरीत हो कर बुजोदि यह भी जानना चाहता है कि क्या थी इन चालक हों की जयर्यी में रखे अन पढ़ार्वी विद्धुत की इन चालक सकती है यही कारानी की पदार्थों को चालकों तथा बिद्वत रोधियों के रोम में बरगी किद करने की अपिक्चा अच्छे चालकों सोचालकों तथा एंच चालकों के रोम में बरगी किद करने को अधिक मानता दी जाती है हमने टोटी के पानी द्वारा विद्धुचालन का परिच्छन किया आईए अब आसुचल द्वारा विद्धुचालन का परिच्छन करते हैं क्रिया के लाव 14 दिसमोर चाल 106 तथा सूखे प्लास्टिक या फिर रवड की धकम में लगवक दो चाय के चम्मच के बरावर आसुच जल भरिए आप आसुच जल को अपने विद्ध्याले की पिरेवक साला से प्राप कर सकते हैं आप किसी दवाई की दुखान या डॉक्टर या नर्स से भी आसुच जल ले सकते हैं टेस्टर का उलें करके परिच्चन कीजिए कि आसुच जल भिद्धु चालं कर्ता है या नहीं के आप क्या पाते हैं क्या नमक का गोल प्राप्थ होता है या बिद्धूत का अच्छा चालक है जो जल हमें नलों, हेड़ पंपों, कुओं, तालावों आधी से प्राप्थ होता है वहां सुद्ध नहीं होता है याद रखी इसमें अनेक लवट गुले हो सकते हैं खने लवडों की थोड़ी मात्रा इसमें प्राक्तिक रूप से बिद्धमान होता है इसलिए जल बिद्धूत का सुचालक होता है इसके विद्धित आसुच जल लवडों को से मुक्त होने के कारण हीन चालक होता है जल में थोड़ी मात्रा प्राक्तिक रूप से बिद्धिमान खने लवड मानो स्वास्त के लिए लवडों को चालक बना देते हैं इसलिए हमें बिद्धूत संदेप्तों का उपयोग कभी भी गेले हातों से अत्वा गेली परस पर खड़े होकर नहीं करना चालिए हमने देखा कि जब साधार नमक लवड को आसुच जल में घुला जाता है तो उसे अच्छा चालक बना देता है बेख कौन से अन्पदारत हैं जो आसुच जल में घुलने पर इसे चालक बना देते हैं आईए पता लगते हैं चेतावनी अंगले क्रिया क्लाब को केबल अपने अध्यापक मातापिता अभीवाबक अतवा किसी वर्सक बेत्ती की देख रेक में करियें क्योंकि इसमें अंगल का प्रियोक संब लेते हैं पितेक में लगबक दो चाय कि चमज के वराबर आसुच जल भरियें एक ढकन के आसुच जल में कुछ भूने नीवू के रस्ट या पिर तनु हट्रो किलोरी कम्र की मिलाई हैं अग दूसरे ढकन के आसुच जल में कास्टिक सोडा या पोटेसियम आयोडाइट जैसे चारट की कुछ भूने मिलाई हैं तीसरे ढकन के आसुच जल में थोड़ी चीची नीड डालकर गोली परिक्षण कीजिए इन बिलेयनों में से कौन सा बिलेयन बिद्धूत का चालन करता हैं और कौन सा नहीं आपको क्या पैडान प्राप्त होते हैं बिद्धूत चालन करने अधिकांस प्रफ अंगलों चारपों तथा लवडों के बिलेयन होते हैं जब बिद्धूत धारा की किसी चालन बिलेयन से प्रभावित होती है तो क्या हुआ है उस बिलेयन में कोई प्रभाव उत्वन कंटी है कि बाइद कलते हैं हगे हम लोग बिद्धुत्धार्ड कि रसायनिक प्रभाव को andare गजह देख गर्च्छा साथभी में हमने विद्धुत्धारा की कुछ प्रभावों कि बारे में सीख़ा था क्या आप इन प्रभावों की सूची बना सकती हैं resistance कि सालक बिलें से प्रभाय होती है तो यह क्या उत्वन प्रभाह उत्वन करती है आई इसका पता लगाते हैं रियाकलाग 14.6 दो वेकाल से सावधानी पूर्वर कारवन की छड़ें निकालें उनकी रातु की टोपियों को रेगमाल से साप करके इन तामों पर तामी के तार लपिटी है उन्होंने एक बैटरी से जोड़िया इन दो छड़ों को हम इलेक्टोर कहते हैं कारवन के छड़ों इस तरह से इदाहतु की टोपियों गई कारवन की छड़ों यह आफकार जलू है इस्थान पर आप लगवक 6 cm लंबी लोएं की कीलें भी ले सकते हैं कि इस्थान पर किसी कांच की गिलास या पिलाश्टिक की कटोड़ी में एक प्याला जल बरिये जल को और अदिक चालन बलाने के लिए इसमें एक छोटा चमाज बरिकर साधान नमक या फिर नीवू की र तेन-चार मिनिट तक प्रिच्छा दीए एलेक्टोडों को ध्यान पूर्वक्त देखिए क्या आप एलेक्टोडों कि सभी किसी गयल गेस के बुलबुले देख पाते हैं क्या हम बिलेन में कुछ हो रहे परीवत्नों को रसानिक परीवत्न कह सकते हैं कर्षा साथ में बिलेम निकल्सन नियाय दर्साय कि यदी एलेक्टोड जल में दूबे हों तथा उनके द्वारा बिलेम से बिद्धुद्दारा प्रभाहित की जाए तो ऑक्सीजन तथा हाइड्रोजन के बुलबले उत्फन होते हैं ऑक्सीजन के बुलबले बैट्री के धन तर्मीनल से ज क्याथा ज़स्तवरोगं और ग्रस्तिक बुलबले बन सकते हैं अलक्टौन ओन कर दहात्य निचे बिलेम के रंग में बिलेम के रंग में परिवतन हो सकते हैं यह सायनिक अभला श्रीचाय करणी बूजो ने यह परीच्छन करने कनिश्चे किया कि क्या कुछ फल या बनस्पती भी विद्वचालन करती है या नहीं उसने एक आलू को दो बराबर भावों में काटा और टेश्टर के तामिक तारों को इसमें निविष्ट कर दिया तब ही उसकी माने उसे बुला लिया और आलू में बेने निविष्ट किये गए सम परीच्छ यानि कि टेश्टर के तारों को बाहर निकालना बूल गया लगबक आदी गंटे के प्रश्चाट चबोर बापस आया तो उसना दिखा कि आलू में एक तार के चारों नीला ठरासा दब्बा बन गया जबकि दूसरे तार के चारों ओर ऐसा कोई धब्बा नहीं है उसे इस परीच्छन का बड़ा आश्च्य हुआ उसने पहली के साथ इस क्रिया के लाप को कईवाल बढ़ आया उन्होंने पाई कि हरवार धन टर्मिनल से सयुजित तार की चारों और ही नील कि पैचान करने के लिए कि आजा सकता है उन्होंने अपनी इस खोच को बच्चों की एक पतिका में चपवाने का यह याद रखिए कि बूजों ने इस पर इच्छन से पैरम किया था कि आलू बिद्दुत का चालन करता है या नहीं उसने पाया कि बिद्दुत धारा आलू म रसानिक करवाव उत्वन करती है उसके लिए यह अतन उत्तिजक खोच बास्तों में विग्ज्ञान में कभी-कभी ऐसे भी ऐसे भी होता है कि आप खोच किसी चीज की कर रहे हो और आप कुछ अन्न खोच कर लेते हैं अनिक मात्पूर्ण होजें इस पिकाल से ही आपकी हु होते हैं तदा पी यदि दोड़गतना वस इन में खरोच पड़ जाती है तो चमकदार पर उतर जाती है और उसके नीचे की सतर इतनी चमकदार नहीं होती है आपने कुछ मैलाओं को ऐसे यावूशन पहिंते हुए देखा भी देखा होगा जो देखने में सौने के पितीत होते हैं लगातार उपयोक सेनकी सौने की पर उपर यानि की उतर जाती है नीचे ची चांदी या पर किसी अनधात्य की सतर दिखाई देने रहती है इन दोनों कुछनी परिश्तितियों में एक दात्य के ऊपर दूसरी दात्य की परद चड़ोग क्या आप जानते हैं कि एक दात्य के ऊपर दूसरी भाट की परद जिखार किस परक निचे कर देने iyaa से स्वेम कर देखो क्यिकर्या कलाब 14.700 इस क्यिया कलाब के लिए हमें कोफर सलफे तथा लगवग 10 cm x 4 cm साइच की तामे की दो पिलेट चाहिए किसी स्वक्च तथा सूखे भीकर में 250 ml आसुत जल लीजिए इसमें चाय की दो चमबजबार कर कौपर सल्फेट गोलिए अधिक चालग बनानी के लिए कौपर सल्फेट बिलेर में कुछ बूनें सल्फेर और यह दालीओ नानी SImya की पिलेटों को रहत्यादות से इसाप किर वसी पानी में दो कर शुका है न में काईट प्रुपसर्स पॉलिय्च उने घ्लानी मोट जोन प्रूबरं कर कर नोगों अब बिलेयन में से एलेक्ट्रोणों को हटाईए तथा उन्हें सावधानी पूर्वत देखें क्या उन में से किसी एक में कुछ हंतर पाते हैं क्या आप इस पर कुई परत चड़ी देखते हैं इस परत करंग कैसा है बैटरी के उस टर्मिनल को नोट किए जिससे एलेक्ट्रो में बेखें हो जाता है सुतंत QoOРЕ कि तामाए वैक्ट्री के टर्मिनल से सेज्थित एलेक्ट्रोड के और आगार से तत्हा एक पर निच्चेपित हो जाता है लेकिन भेलेयन में 2700 कि पूर्ती कैसे होगे दूसरे ईलेक्टोड से जो तामी की प्याट से बिनाये समान मत्तरा कोपर भीलिययन में गुल जाते है इस प्यकार बिलियन से जो कौपर कम हुआ है वह पिलेयन में पुनाहा इस्ताफित हो जाता है यह पिक्रिया चलती रहती है इस कारत है कि हुआ कि इस विद्धुत लेपन पिक्रिया में एक एलेक्टोड से को पर दूसरे एलेक्टोड को इस्थान आलते उठता है का मुझे को तामे की और एक पिविआणे के इसलिए кусने क्रिया पिरेक्षा सम снथ को राओंजोषसस्थान पर पर कारवन की प्रसन के आंगे चलते और विद्धुत दहरा किसी पदार की सीर्च धात्युखे निच्प्रिय करने की पिक्रिया को की पता जोगतिए वस्ति क्प्था द्वारा्ण किसी पदार पर किसी बान्चित दातु की प्रत निच्षबित करने की पिक्रिया को क्या कहते हैं जो कि ży Höett करिया अकलाब बता रहे गया है यह बिद्धु धारा के रजानिक प्रभाव का एक सरवादिक सामन उपयोग है बिद्धु तलेपन अत्यंत उपयोगी प्रक्रमें उद्धोगों में धातू की बस्तुमों पर किसी दूसरी धातू की पतली परत बिलेपित करने के लिए इसका आप अनेक बस्तुमें जैसे कार के कुछ भावों इसनानगराय की टॉटी गैस बर्नर साइखल का इंडल पहियों के रिम आधी कप क्रोमियम का लेपन किया जाता है क्रोमियम चमकदार देखाईत होता है यह संचारे नहीं होता है यह खरोचों कपितीरोद करता है तदा भी क्रोमियम महगा है तथा किसी पूरी बस्तु को क्रोमियम से बनाना आर्थिक द्रश्टी से बिवारे नहीं होता है इसलिए बस्तु को किसी सस्ती दातु से बनाया जाता है और उस पर किवल क्रोमियम की परस्ती निच्चेवित कर दी जाते है आभूशन बनाने वाली सस्ती दातूं उपर चांदी इवं सोने का विद्धुतलेपन करते हैं यह आभूसन देखने में आपके चांदी या सोने की प्तीत होते हैं लेकिन वास्तों में आप एक चकेट बहुत सस्ते होते हैं खादबदारतों के भंदारण के लिए उपयोग किया जाने वाले 10 के ड्वुटों में लोहे के उपर 10 का विद्धुतलेपन यह आजबते हैं 10 लोहे से कम करियासिल होता है इस पिकार खादबदारत लोहे के संबर्क में नहीं आते और खराब होने से बच्टाते है पुलों तथा 140 बाहनों को प्रवल बनाने के लिए लोहे का उपयोग किया जाता है। तथा पी लोहे में संचारित होने तथा जंग लगने की प्रवित्ती होती है। अता इसे चंचारन पसंद जंग लगने से बचाने के लिए लोए पर जिंग की परत निच्छे बित कर दी जाती हुआ बित्तुत लेपन कारिखानों में उप्योग किये जा चुकि बिलेयनों कन्निप्टारा किया जा ना भी एक मुख समस्या यह एक पिदूसंकारी अपसिष्ट है तथा पर्यावन सरक्षन के लिए इस पेकार के पिदूसकों के निप्टारिक लिए बिश्रिष्ट देशाने द इन सब्चों सब्दों के वारे में जाना है आपने क्या सीख है कुछ द्रब बिद्धूत के सुचालब है तथा कुछ हीन चालब है यानि कि इन में बिद्धूत का चालन नहीं होता है बिद्धूत चालन करने वाले अतिकांस द्रब हम लों चारबों लवनों से बिलेयन हो मुने पर रसानिक इन्हायां होत clicking इसे विद्धुत्व herdaha कर रसानिक प्रभाव करते हैं विद्धुत्व के लिए विद्धुत्वि及 विद्धया के अच्छेएं और उनकी आपको देख लिए और रहा है जुए प्रसानिग्राम कर्या है जाकर देखें दाउनलोड करके रख लें अगर कभी टाइम मिलता है तो उससे बाद बार पढ़ लें आपका बेस मल्बूर करने के लिए सब इबोक्स आपको बताइए पढ़ाई जाती है वच्छे से पढ़िए निकल जाएए क्या आप जानते हैं LED प्रकास उत्सज डाइवर अनेक रंग जैसे लाल हरे नीले सपेद में उप्लब दे तता अनेक अनुपयोगों में इसका उपयोग बढ़ता जारा है जैसे ट्राफिक सिंग्नल लाइट में प्रकास के लिए LED का प्रयोग बढ़ता जारा है संट एक को एक गुज्छा एक साथ लगाने पर LED का एक पेकास रोग बनता है LED पेकास रोग और जा की कम खबत करते हैं एकल पेकास बलॉन तथा दीप नलिकाने ट्यूब लाइट से अधिक अवधीतर कालि करते हैं इसलिए धीरे धीरे पसंदिधा पिकास रोध बन रहे हैं। आप लोग भी अक्सर अपनी देने उपयोग में LED का ही प्रयोग करते हैं। तो यह आपका 14 वा चप्टर था। 15 वे चप्टर में हम देखेंगे कुछ प्राप्तिक घटनाओं के बारे में जहनेंगे। हेलो दोस्तों तो चलिए हम लोग बात कर रहें थे N-T-E-R-T 28 वी की बिज्ञान के बारे में। तो अभी तक इसमें हम लोग आपके 14 चप्टर खितम कर चुके हैं। यह आपका 15 वा चप्टर हैं। कुछ प्राप्तिक परिख नाओं के बारे में आलें लोग बात करकईगे। तो बनें रहे ये दहरी के साथ आपको सब को समझ में आजाएगा। कर्च्छा साथी में आपने पवन्थ तोभान तो था चक्वात के बारे में पड़ा था। आपने यह जानकारी प्राप्त की थी कि चक्क वाद मानव जीवन तो थां संपत्ती कवत्य थे छती पहुंचा सकते हैं। आपने यह भी जाना था कि कुछ सीमाओं तक हम इन विनासकारी परिगतनाओं से अपना बचाओं कल सकते हैं। इस अध्याय में हम दो अन्य विनासकारी परिगतनाओं तडित तद भुकम पर चलचा करेंगे। हम इन परिगटनाओं द्वारा किये जाने वाले विनासों को कम करने की उपायाओं पर भी चल्चा करेंगे। तडित बित्धुत के तार धीले हो जाने पर आपने बित्धुत खम्मों पच्चिंगारियां देखी होगी। यह अगर परिगटना उस समय बहुत अधीक हो जाती है जब पवन के चलने पर तार हिलते डोलते ही। आपने सौकट में पिलक के ठीपे होने पर भी चिंगारियां निकलते देखी होगी। तडित भी एक विशाल इस तरह की विद्धुत चिंगारी ही है अपनी। पराजीन काल में लोग इन जिंगारियों का कारण नहीं समझते थी। अताहबे तडित से डरते थी और सोचते थी कि उन पर भवान की क्रोध के कारण यह हुआ है। अब बास्तों में हम यह जानते हैं कि बादलों में आवेश के इकतित होने से तडित पैना होती ही। हमें तडित से डरना नहीं चाहिए। परन्तु इन घातक चिंगारियों से अपने बचाओं के लिए साधानी बरतनी चाहिए। चिंगारियां जिनके विसे में यूनानी जानते थी। 600 इसापूर्व से भी पहले पराचीन यूनानी यह जानते थी कि जब एमबर एक प्रिकार की राल को फर से रगड़ते हैं तो यह बालों जैसी हलकी बस्तूओं को अकरसित कर लेता है। आपने यह देखा हुगा कि जब आप उनी अत्वा पॉलिष्टर के बस्तों को उतारते हैं तो आपकी बाल खड़े हो जाते हैं। यदि या अंधिरी में इन बस्तों को उतारते हैं तो आप चट-चट धोनी के साथ चिंगारी तक देख सकते हैं। सन 1752 में अमेरीकी विज्ञानी बेंजामीन फैंकलीन ने यर्दसाया की तडित तथा आपकी बस्तों में संपन्य चिंगारी बास्तों में एक ही परिगटना हैं। परंतु इस्तत्री के साकार होने में 200 वर्स लगें। अब हम बिद्धुत आवेसों के कुछ गुड़ों का द्यान करेंगे। हम यह भी देखेंगे कि ए आकास में तडिस से किस पेकार संबन्दी थें। बिद्धुत आवेसों की प्रग्किती को समझने के लिए आईए कुछ किरियाकला करें। परन्तु पहले उस खेल को याद कीजिए जिसे आपने कभी खेला होगा। जब आप पिलाश्टिक के पैमानी को अपने सूखे बालों से रगड़ते हैं। तो प्रमाना कावज के छोटे-छोटे टुकडों को आकर से कर सकता है। आप बात करते हैं हम लोग रगड़ द्वार हां आविशन। इतनी साथानी रखिए कि रिपिल का रगड़ा गया से राथ। आपके हांतों अत्वा किसी धातु की वस्तु से नाज छुए। अपने क्रियाकला को छोटी-छोटी सूखी पत्तियों बूसे तता तरसों की दानों के साथ दोराईए। अपने पेक्षरों को नोट कीए। जब पिलास्टिक की रिपिल को पॉलिथन के साथ रगड़ते हैं तो यह कुछ बिद्धुत आविश अरजित कर लेते हैं। इसी पकार जब पिलास्टिक की कंगी को सूखे भालों से रगड़ते हैं तब यह भी कुछ बिद्धवत आविश अरजित कर लेती हैं। इन बस्तू由 का आविश्थ बस्तू है है धिते हैं। के रिपे तथा पिलास्टिक की कंगी को अवेसित करने की पिकरिया में पॉलितन तथा बाल भी आवेसित हो जाते हैं आईए जब आपकी जानी पहचानी कुछ अनौरस्थूओं को आवेसित करने का प्रियाष के साथ मों सायनी 15.01 में दी गई बस्तु हैं तसा पदार्थ 31 कि इनमें से पितिक बस्तु को सायनी में दिये गया अनुसार पदार्थ के साथ रगर कर आविसित कीजिए अपने अनुबहूं को नोट कीजिए आप इस सायनी में और अधिक बस्तु हैं जोड सकते हैं रेफिल, पॉलिथिन, उनी, बस्त, गुब्बारा, पॉलिथिन, उनी, बस्त, सुस्कवाल, याद रखे इस तरह के जो भी किरिया कलाब हुआ करेंगे इन्हें आप लोग पढ़के निकल जाये गरिए पैटिकल गर्थ की नहीं बैटनाया को कहीं मालू चला कि 2-4 साल इसी में बिदा दिया आपने पैटिकल में आगे हम लोग चलते हैं आविसों की पेकार तथा इनकी अन्यवन किरिया हम अंगले किरिया कलाब के लिए कुछ बस्तु हैं साइनियम में 15.1 से चुनते हैं किरिया कलाब 15.3 दो गुब्बारे खुलाईए इन्हें इस पेकार लटकाईए कि ए एक दूसरे को इस परस ना करें दोनों गुब्बारों किसी उनी कपड़े से रग लिए और छोड़ दीजे आप क्या देखते हैं आई अँर्फ हां इस पिंडिया कलाब को पेरे काड रिखलों के साथ दुई आए, एक रिखल को ऑ्ली इतन से रग लिए काज की ग्लास को स्टेंड की ब़ा फिर जो पिर पर तो यह उस बяти में इसे ग्लास में रखींए दूसरी इतन को भी फूली इतन से दूसरे रिफिल को पॉलीफिन से रगड़ी है तथा इसे आविसित रिफिल के निकट लाई हूँ सावधान परहिए कि रिफिल का आविसित सिराथ अपने हाथों से ना चुन क्या गिलास में रखे रिफिल पर कोई प्रिभाव पड़ता है क्या ये दौन और रिफिल एक दूसरे को आकर्षित अत्वा पिती कर्षित करते हैं इस क्रिया कलाब में हम ऐसी आविसित बस्तूओं को एक दूसरे के निकट लाएं थी जो उसी पदार्थ से बनी थी यदि इभेन पदार्थों से बनी दो आविसित बस्तूओं को एक दूसरे के निकट लाएं तो क्या होगा आईए इसका भी पता लगाते हैं एक रेफिल को पहले की बाती रगड कर दीरे से गिलास में रखे, गुबबारा की निकट एक पूला हुआ आविसित गुबबारा लाए, रेफिल की निकट एक पूला हुआ आविसित गुबबारा लाना है और पेक्षण करना है, आईए पेक्षणों का सारा जानते हैं, एक आवेसित गुबबारे एक दूसरे आवेसित गुबबारे को पितिकर्सित किया है। क्या हम यह कह सकते हैं कि सजातिया एक ही पेकार के आविज एक दूसरे को पिती कर से करते हैं जबकि बिजाती है भिन्य पेकार के आविज एक दूसरे को आकर से करते हैं मानतन की अनुसार रेसम से रगडने पर कांच की छड द्वारा अरजित आविज को धन आविज कहते हैं अंपकार के आवेश्ट को लोग बघट कें या देखा गया कि आवेश्ट कांच के छड को पॉलीधन से रगणे गए आवैस्ट से पिलास्टिक पी दिनि कत लाते हैं तो दोनों के बीच आकर्षन होता हैं आपके विचार से पिलास्टिक इस्टरा पर किस पेकार का आविस होना चाहिए। आपका यह अनमान है कि पिलास्टिक इस्टरा पर रिड़ आविस होना चाहिए। सही है। तो रगडने पर उपन बिद्धुत आविस इस्थेति होते हैं, बिस्वयम गती नहीं करते हैं, जब आविस गती करते हैं तो बिद्धुत दारा बनती हैं, कर्चा साथ चटवी में से ही बिद्धुत दारा की विशाय में अध्यन कर रहे हैं, परिफ़त में प्रवाहित होने वाली विद्धुतारा जिससे बलब जमकता है अतपतार गरम हो जाता है और कुछ नहीं वरन आवेशों का प्रवाई है बात करते हैं आवेश का इस्थानातर किरियाकला 15.04 मुरब्ब्बे की एक खाली बोतल लीजिए बोतल के मुह के साइज से कुछ बड़ा गत्ती का टुगड़ा लीजिए इसमें एक चित बनाईए जिसमें दातु की पेपर किलिट खुषाई जासे कि चित 15.04 की तरह इस तरह से अनुसार पेपर क्लेप को खुलिए एहरूनियम की पन्नी की लगभग 6 cm x 1 cm साइज की दो पट्टी काटी है चित्र में दर्साई अनुसार अन्हें पेपर क्लेप पलड़काई हूँ गत्ते की डटकन में पेपर क्लेप को इस पेकार घुमाई हूँ यह गत्ते की फुलिए टाए इससे पेपर क्लेप के सरे से इसपस कराइए फैक छर्ण कीजिए कि यह प्रणी की पट्स्तियों पenser को कि बत्ता अन्न आविसित बस्तूओं को इसपस कराईए क्या हरवार पन्नी की पट्टियां समाब रोग से विभार करती हैं क्या इस ओकर्ण काउप्यों यह पाइचान करने के लिए कर सकते हैं कि कोई बस्तू आविसित है अत्वा नहीं क्या आप यह इसपर्ट कर सकते हैं कि पन्दी की पट्टियां एक दूसरी को किया हो पिती करते हैं एलुमेनियम की पन्दी की पट्टियां पेपर कलेप से होते हुए आवेसित रेपेलमेट से आवेस प्राप करते हैं याद रहे कि धात्तु हैं बिद्धुत की अच्छी शालक होती हैं समान आविस वाली पट्टियां एक दूसरे को पिद्धुत करती हैं और वे खैल जाती हैं इस पेकार की उक्ति का उपयोग यह परिक्षण करने के लिए किया जा सकता है कि कोई वस्तु आवेसित है अत्वा तो मैं धाद्विक चालक द्वारा भीजा जा सकता है पेपर क्लेब की सरे को धीरे से हांस से पर्ष कीजिए एक सा करते ही आप पन्नी की पट्टियों में एक परिवर्तन देखें वे अपनी मूल इस्तिती में बापस आ जाती है पन्नी की पट्टियों को आविसित करने हमारे शरीर से होकर इत्वी में चला जाता है तब हम कहते हैं कि पन्नी की पट्टियों अनाविसित है किसी आविसित बस्तू से आप इसको इत्वी में बेजने की पिक्रिया को भू संपर्ण संपर्ण कर कहते हैं बिद्धु धारा की किसी भी कारण से लीख होने से उत्पन बिद्धु तागास से आमें बचाने के लिए भवनों में भू संपर्ट कर की विवस्ता की जाती है। बात करते हैं तड़ित की कहानी की अब रगड द्वारा उत्पन आविसों के अलार पर तड़ित की व्याक्षिया करना संब्वुर्ण। कच्छा साथवी में आपने यह सीखा था कि गरज वाले तूफानों के तंते समय बायू की धराएं उपर की ओर जाती हैं जकी जलकी भूने मीचे पूर जाती हैं। इन परवल गतियों की कारण आविसों का पित ठकन होता है। एक पिक्रिया द्वारा जिसे हम अभी पूर तर नहीं समझा सके। बादलों के उपरी केनारे की निकट धनाविस एकत्त हो जाते हैं। तथा रड़ाविस बादलों के निचले कनारे पर संचित हो जाते हैं। धर्ती के निकट भी धनाविस का संचय होता है। जब संचित आविसों का परिमाड अत्यदिक हो जाता है। तो बायू जो बिद्वत की इन चालक है आविसों के प्रवाव को नहीं रोप पाती है। तो रड़ात्मत तथा धनात्मा काबिश मिलते हैं। और पेकास की चमकीली धारियां तथा दोनी उत्पन होती है। इसे हम तड़ित की रूम में देखते हैं। इस फिक्रिया को बिद्वत विसर्जंग कहते हैं। इस फिक्रिया को क्या कहते हैं। बिद्वत विसर्जंग आगे चलते हैं तथा संपत्ती की हानी होती है अता हमें अपने बच्चाव के लिए कुपायल करने हावस्विक्न बात करते हैं तड़से सुरक्षन तड़े तेवं जन्जा गरजबाले तूभान की समय कोई भी खुलाय स्थान सुरक्षित नहीं होता है गरज सुनना किसी सुरक्षित इस्थान पर तुरंत पर पहुचने की चेतावन है अंतिम गरजब सुनने के बाद सुरक्षित इस्थान से बाहर आने से पहले कुछ देर की दिश्चा कीजिए अब हम लोग देखते हैं कि सुरक्षित इस्थान का पता लगाना कैसी लगाएं कोई मकान अतवा भून सुरक्षित इस्थान है यदि आप किसी कार अतवा पसवारा यात्रा कर रहे हैं तो बाहन की खिड़कियां बतरवाजे बंध होने पर आप उसके भीतर सुरक्षित इतवित जंजा की समय क्या करें क्या ना करें बाहर खुले में खुले में बाहन जैसे मोटर साइकल, टेक्टर, निर्मार कार, एतु मसीने खुली कार सुरक्षित नहीं है खुले मैदान, उचे वैक्च, पारकों में सरण रिस्तल, उचे इस्तान तड़िस से हमारी सुरक्षा नहीं करते हैं तड़ित जंजा के समय चाता लेकर चलने का विचार किसी भी दिरश्टी से अच्छा नहीं है यदि आप बन में हैं, तो छोटे वैक्च के नीचे सरण लीजें यदि आप किसी ऐसे खुले चित में हैं, जहां कोई सरण रिस्तल नहीं हैं तो सभी वैक्चों से कापने, दोरी पर खड़े रहें जमीन पर ना लेटें बलकि जमीन पर सिमट कर नीचे बैठें अपने हातों को गुटनों पर सिरिक ओ हातों के बीच रखें इस इत्तिती में आप आगात के लिए लगुत्तम लग्च बन पाईनें देखिए इस तरह से घर के भीतर, तडित टेलीफून के तारों, बिद्धू तारों, दातू के पाइपों पर आगात कर सकती हैं परन्तु यह बुद्धी मता पूर नहीं कि आप किसी ऐसे व्यक्ति को टेलीफून करें जो तारों से आपकी बात सुन रहा है बैते जल के संपर्प से बचने के लिए तडित जन्जा के समय इस सनाल से बचना चाहिए कम्प्यूटर टीवी आदे जैसे तुद्ध उपकरणों के फ्लेगों को सौफट से निकाल देना चाहिए बिद्ध बलवों ट्यू लाइटों को जलाय रखा जा सकता है इनसे कोई हानी नहीं होती याद रखना हैना है तो देनेख उपयोग में उपयोग करना देनेक चाहिए बात करते हैं तडित चालक, तडित चालक एक ऐसी उपती है जिसका उपयोग भावनों को तडित के प्रभाव से बचाने के लिए किया जाता है, किसी भावन के निर्मार के सबच उसकी देवारों में उस भावन की उंचाई से दिक लंबाई की रातू की छड़ स्थापित कर दी जाते हैं, इस चड़ का एक तरह बायू में खुला रखा जाता है, तथा दूसरे स्थे को जमीन में कापी कहराई तक दवा दीते हैं, दातू की छड़ बिद्धुत आव इसके जमीन तक पहुंचने के लिए एक सरभल पत्विदान करती हैं, भावन निर्मार में उपय ना करें, तांवे की ब्लेट, देखी होंगे इस तरह से सवाफियों, बात करते हैं भूकंब, आपने अभी तडित जंजा, तथा तडित के विशे में अध्यन किया था, कप्छा साथ भी में आपने चक्त बातों के बारे में अध्यन किया था, इपराक्ति परिगटनाय मान जीवन तथा संपत्ती का बड़े प्रमाने पर बिनास कर सकते हैं, सववाग बस कुछ हदित अकम इन परिगटनाओं के भविस्वाणी कर सकते हैं, मौसम विवाग कुछ चेत्रों में बन रही तडित जंजा के बारे में चेतावनी दे सकता है, यदि तडित जंजा होती है तो इसके साथ सदे उत्तडित तफन चक्कवाद की संभावना रहती है, अता इन परिगटनाओं से होने बाले च्छती से बचाव के उपायों के लिए हमारे पास समय होता है, तदा भी एक ऐसी परिगटना भी है, जिसके बारे में भविस्वाणी करने की चंता हम अभी तक यह भिक्सित नहीं कर पाया, यह है भूकम्प, यह विताल इसतर पर जन जीवन तथा संपत्ती को नुकसान यानि की चंती पहुंचा सकता है, आठ अक्पूबर 2005 को भारत में उत्तरी कस्मी के उरी तथा तन्यधार सहरों में एक बड़ा भूकम आया था, इससे पहले जन जीवन तथा संपत्ती की अपार चती के बारे में पूँच सकते हैं, इस समय के समाचार पत्रों पत्तिकाओं से इन भूकम्प द्वारा विच्छती को दसाने वाले कुछ चित्धिकटा कर सकते हैं, इन भूकम्प को द्वारा लोगों को विच्छती से समद्धि संचि चार्ट मना सकते हैं वूकम्प क्या है जब आता है तो किया होता है इसके पिरवाव को KM करने केरी क्या कर सकते यह कुछ इसे पिसर्ण है को अधियर करनेक है है पहले देख समट आखिर है क्या आ भूकम्प जो बहुत कम समय तक रहता है पितवी का कमपन अध्वा कोई जटका होटाया या पितवी की भूह परपटी के भीतर गहराई में गढ़वड के खारण उत्वन होता है भूकम्प हैल समय सब जगए आती रखते हैं तस्मीर में भूकम्प की आपकी तश्वीर है बिनासकर फ्रया इनको नोटिश नहीं किया जाता है विसाल भूकम्प बहुत कम होती है इब अपनों पुलों बांदों लोगों को असीम चती पहुचा सकते हैं इनसे जीवन तथा स संपत्ती की विसाल हानी सवत हो सकती है भूकम्पों से बाढ़ बोज खलंग तथा सुनामी आ सकते हैं 26 तिदंबर 2004 को हिंद महासागर में एक विसाल सुनामी आया था महासागर की चारों और की तटवर्ती चित्रों में अपार हानी हुई थी उसे किरिया कला 15.6 संसार का ए जिसका एक रेका मांचित लिए भारत में पूर्वी तटिय तथा अन्वान और निकुवार महादीपों की स्थिती ज्याद की हिंद महासागर ही चारों और के उन अन्य देसों को मांचित में अंकित की जने सुनामी से चती पहुंची थी अपने माता-पिता या अथवा पर प्राचीन काल में लोग भूकंप आने का सही गारण नहीं जानती थी अता उनकी धार्णत कथाओं जैसे बूजों की दादी में सुनाई थी द्वारां बिक्त की जाती थी संसार के अन्न भागों में भी इस पिकार की कथाएं पिछलित थी और कई चगे अभी पिछलित थी अब हमें जानते हैं कि पितवी की वीतर की सबसे उपरी सतय में गहराई की गर्वड की पारण भू इस पंद आती हैं पितवी की स्परत को भू परपटी इसे क्या कहती हैं भू परपटी यह आपकी पिरवार है यह आत्वा बाहे कोड है यह आपका आंतरिक कोड है यह आप है कि चलते हैं हम लोग आज GORDON कि पित्वी की यह पर एखुन में नहीं या है तुक्डों में विवाजित है पिते ईक चुक्डे को प्लेट कर से यह प्लेट ने अंतर गती करती रहे हैं जब एक दूसरे से ढ़ खाती है अत्वर टक करके कारण एक प्लेट दूसरे प्लेट के नीचे चली जा ती इस तरह से तकराती प्लेट प्रवड़ती प्लेट तो इसके कारण भूप परपटी में विच्छो पुत्पन होता है यही विच्छो पिद्वी की सतय पर भूपंक के रूम है आपके दिखाई देखिए यह है आपका प्यारा यह हमारा यह आपका उत्री अमेरिका नीचे आपका E 2017 यहां आपका हिंदमान सब्सकें इंहें पलेट अरुवेडिययन पिलेट यहां है आपका कि हिंदमान सब्सकें आगे चलते हैं लोग के ऊंच्दध रूप से जांतें तदहा हैं अभी तब यह संबवर नहीं हो कि आने वाले वोकंप के समय तथा इस्थान की वविस्वाणी कर सकें। पितवी पर वो इस्पंदर जो अलामुकी के फटने, अत्वा किसी हलिका पिंड के पितवी से टक्राने, अत्वा किसी भूमी गत नापकी विस्पोट के कारण भी उत्पन हो सकते हैं। परंतु अधिकास भूखंप पितवी की पिलेटों की गतियों के कारण आते हैं। अताहा जहां पिलेटू के सिमाएं, दुरबल चेत होती हुँ, वहाँ भूकमप आने की संभावता अधिक होती है। इन दुरबल चेतरों को भूकमपी चेत अतवा बियन्षेत भी कहते हैं। बारत के अती भूकम, आत, संकित, चित, कस्मी, पश्चमी तथा केंदरी हिमाले, समस्त उतरपूर्ण, कच्छ का रन, राजिस्तान, सिंद गंगा के मैदाने, दच्छन बारत की कुछ भाग भी खत्रे के चित में आती हैं आपके देखिए यह आपका तिब्बत, यह आपकी मांट एवरिष्ट कहा है, यह सिक्के में हापका, यह आपका गंगा मैदान हो गए, इंडियान बालेट होगे, यह आपका हिंदमानिक होगार है, आपका, किसी बूकम्प की सकती के परिमाड को रेक्टर परमाने पर वह किए रजता है अधिग बिनासकारी बूकम्पों का रेक्टर पिमाने पर परिमाड साथ से अधिक होता है बुरच तत्हां कस्मीर में आए दोनों यहांनि कि बिरुनास्कारी यह वह उस पंदन पिद्वी की सत्य पर तरण्य उत्मन करती हैं इन तरण्यों को भूकम भी तरण्य कहते हें इन तरण्यों को भूकम लेकी नामक उपकरणद्वाना रेकॉर्ड किया जाता है चित्ति पंदरेद समलों तीन देखिए से चार्टर पेपर, पैन, ट्रैप, डोरी, लोलक, ड्रेम यह उपकर्ण मात एक कंपायमान छड़ अत्वा लोलक होता है जो भूस्पन आने पर दौलन करने लगता है इसके कंपायान तंत के साल एक पैन जुड़ा रहता है यह पैन इसके नीचे गती करने वाले कागत की पट्टी पर भूकम पी तरंगों को रिकॉर्ड करता रहता है इन तरंगों का अध्यान करके बिग्याने भूकम का सम्प और मान्चित बना सकते हैं जैसा की चित्त पंदर समलों चार में दिखाए गया है यह पूकम की छती पहुंचा सकने की चमता गानुमान भी लगा सकते हैं भूकम का चित देखिए यह आपका पिद्वी के अंदर यह आपका अधी के अंदर यह आपका पौकस होगया यह पिद्वी का पेश्ट होगया यह भूकम पे तरहने होगया देखिए लिए बिग्यान में अन्न बहुत से पिर्माने की बाती डेसिमल एक अनुधार है रेक्टर पिर्माना रेकिक नहीं है इसका अलत यह है कि इस पिर्माने पर 6 परिमाड के भूकम की छती नासी उर्जा चार परिमाड के भूकम की 82 गुर्जा से डेड़ गुनी अधिक नहीं है बास्तों में परिमाड में दो की विद्धिकार थे एक हजार गुनी अधिक बिनासी गुर्जा इसलिए चार परिमाड की किसी भूकम की 82 गुर्जा चार परिमाड की भूकंब की दूला में 1000 गुनी अधिक होती है बात करते हें भूकंब से बचा उपरोगत चल्चा से हमने देखा क्या सी कहा भूकंब की विव्यस्वारी नहीं की जा सकती है हमने यह भी देखा है कि भूकंप अत्य देख बिनासकारी हो सकते हैं अता है यह आवस्तक है कि हम हर समय अपने बचाव के लिए आवस्तक साथ दोनी बड़ते हैं भूकंपी चेत जहां आप पर भूकंप आने की अदेख आसंका होती है मैं रहने बाले लोगों को इनका सामना करने के लिए विशेस रूप से त्यार रहना चाहिए सरप्तितम इन छित्रों के भूपनों का डेजाइन ऐसा हो कि बे बड़े भूकंपों के जटकों को सह सकते हैं आदोनीक बवन परदुपी की इसे संभाव बना सकती है किसी योग आर्किटेक्ट एवं सरजना इंजीनियर से क्या किजिए परामर्स अत्यादे भूकंपी चेत्रों में बहुण निर्माड में भारी पदालतों की अपेक्चा मिट्टी अत्वा इमारती लकडी कावपयों अधिक अच्छा होता है यह अधि धाचा गिरे तो अत्यादे इच्छती नहीं होती है अलमारियों इत्यादी को दीवानों के साथ जड़ना अधिक अच्छा होता है जिससे की भी आसानी से धाग रहे दीवार घडी फोटो प्रेम जलताफक गराईयन हादी की उदीवार में लटकाते समय साधानी रखी ताकि भूकम पाने पर ये लोगों के उपर नागरे चोकि कुछ भावनों में भूकम के कारण आग लग सकती है कि सभी भावनों बेसेश कर उंची इमारतों में अगनी समन की सभी उपकरण कारिकारी इस्तिती में होने चाहिए कि अंद्रिय भावन अनुसंदान सल्थान रोडकी ने भूकम पितिरोधी मकान बनाने के लिए कुछ जानकारी बिक्सित की है भूकम के जटके लगने किस्तिती में अपने बचाव के लिए नेपलिके तुपाय किजिए यदि आप घर में हैं तो किसी मेज के नीचे आसर लें यानि कि किसी मेज के नीचे चुप जाए जटकों के रुखने तक ओई रहें ऐसी उची तता भारी बस्तों से दूर हैं जो आप पर गिल सकते हैं यदि आप इस्तर पर हैं तो उठे नहीं अपने सिरका तकीज से बचाव करें यदि आप घर से बाहर हैं तो भावनों ब्यक्चों तता उपर जाती उपर जाती पिद्धुत लाइनों से दूर किसी खुले स्थान को खुजें इवं धर्थी पर लेट जाएं प्यादि आप किसी काहर रहत बावस में हैं तो बाहर ना निकलें ड्राइवर से कहें कि वह दिदे दिदे किसी खुले स्थान पर पहुंचें बुष्पंदन के समापत होने से पहले बाहर ना निकलें से तो इसमें क्या क्या देख लिए आपने बुपरवटी बिसर्जन आवेशित थान अंत्रम सुनामी और भूस खन इन सभी सब्दों की परिवासा देने में आप लोग सच्छम होंगें तो देखते हैं क्या सीखा इसका निसकर्स क्या रहा है चेप्टर का कुछ बस्तूओं को अन्न बस्तूओं से इराड़ कर आवेशित किया जा सकता है आव इस एक दूसरे को आकर्षित करते हैं रगड़द्वारा उत्पन बिद्धूद आवेशों को इस्थोर आवेश कहते हैं जब आवेश गति करते हैं तो बिद्ध्धारा मंदी कोई बस्तूओं से थे जा नहीं इसकी पैचान के लिए बिद्धूदर्शी का उप्यो किया ज विंद्धुत्विशजन के कारण तडित उत्पन होती हैं, तडित आगाद जीवन तता संपत्ती को नश्ट कर सकता हैं, तडित चालक भवनों को तडित के प्रवाव से बचा सकता हैं, इतफी के अचानक अपने अतवात धर ठनाने को भूकम करते हैं, वो परवती के भीतर ग इन चेत्रों को भरण्सॵ चेतं कहते हैं किसी भूकम्ब की बिणासकारी हो जा कि माग की जाती है दो र्यक्टर-प्रवानक्र कि इस अध्याय से संब्लदी तकि अभ्यात के लिए कुश्यण से दिये गए हैं इने देख सकती हैं और आपकी जो पीडिया पर टेलिग्राम पर उपलब दें वहां से डाउनलोड करके इसे अपने पास रख लीजिए और कभी टैम मिलता है तो इससे आप लोग पढ़ सकतें इन्हें अच्छे से पढ़िए और निकल जाईए जादध टैम भी इसमें बेकार मत करिए और जाद कि इसमें जो भी क데enta बेस बनाना है मतलब आपको सब्दों की परिवास जाननी के वारे में जाना है जिससे अगर कहीं आप इससाब जो निल जाती है तो आक इनके बारे में जान सकें तो यह आपका पंद्रवा चेप्टर था, 16 अबे चेप्टर में हम लोग बात करेंगे प्रिकास के बारे में, तो यह लाइट के बारे में, हेलो दूस्तों, तो चलिए हम लोग बात कर रहे थे, NCEIT कच्छा आटवी की विख्यान के बारे में, यानि की साइंस, तो इसमें तो आज हम लोग बात करेंगे प्रिकास के बारे में, संसार को हम मुख रूप से, अपनी ज्ञानिंदियों से जानते हैं, ज्ञानिंदियों में से दिरिष्टी एक सबसे मत्कूं ज्ञानिंद्री है, इसकी सायता से हम परवतों, नदियों, पेड़ पधों, कुरसियों, मन देखते हैं, हम आकास में बादल, इंदिधनों, तथा ओड़ते पक्चियों को भी देखते हैं, रात्री में हम चंदमा, तथा तारों को देखते हैं, दिरिष्टी द्वारा ही हम आप इस पेश्ट पर छपे सब्दों, तथा बाकों को, बाक्यों को देख पाते हैं, क्या आप जानते हैं कि यह सब देखना कैसे संभाव पाता है वस्तूओं को साध्रस कौन बनाता है वस्तूओं को द्रस आखर कौन बनाता है क्या कभी आपने सोचा है कि हम बेविन वस्तूओं को कैसे देख पाते हैं आप कह सकते हैं कि हम वस्तूओं को नेत्रों से देखते हैं ल ही देख सकते हैं यह उस बस्तू से आने वाला प्रिकास हमारी नेत्रों में प्रवेस करें कि यह प्रकास बस्तूम द्वारा उठसरजित हथ्वा उन से परावर्तित हुआ हो सकता है आपने कच्छा सार्वी में सीखा है कि कोई पॉलिस किया हुआ या चमकदार पेश्ट दरपण की भाती फैर कर सकता है दरपण अपने ऊपर पढ़ने वाले प्रिकास की दिशा को परिवर्थित कर देता है क्या आप बता सकते हैं कि किसी प्रिष्ट पर पढ़ने वाला प्रिकास किस दिशा में परावर्थित होगा आई इसे ज्यार करते हैं परावर्थन का नियम क्रिया कलाव 16.1 किसी मेज या ड्राइंग बोर्ड पर सफेद कागच की एक सीट लगाजें एक कंगाल लिए और इसक कि इसके बीच की दाते को छोड़कर सभी खुले स्थानों को बंद कर दिये लिए इसकार के लिए आप कालि कागच की प्रेयों कर सकते हैं कंगे को कागच की सीट के लमबग कड़िए एक टॉर्च की सायता से कंगे के कुले इस्थान पर एक और से पिकार डालिए टॉर्च और कंगे के थोड़े से समायोजन के वश्चाथ आप कंगे पे दूसरी और कागच की सीट के अनुदिस प्रकास की एक किरन देखेंगे कंगे तथा टॉर्च को इस इस्थी में इस्थे रखिए प्रकास करण के गमन पत के सामने समतल दर्पन को एक पट्टी रखिए आप क्या देखती है इस तरह से दर्पन से टकनाने के पश्चाथ प्रकास करण दूसरी दिसामें परिवर्टित हो जाता है किसी पेश्ट पर पढ़ने वाले प्रकास करण को आपतिक किरन कहते हैं कि प्रकास करण को आपतिक किरन कहते हैं प्रकास करण को परेवर्टित किरन कहते हैं अब देखिए इतनी इन दोनों सब्दों की परिवासा बताने के लिए पूरी कहानी गड़ी गई ती देखिए आपको सम्झाने के लिए वड़े साधारान सब्दों का इस्तिमाल किया गया है और अगर आप लोग अच्छे से धैर के साथ सुनते हैं तो आराम से समझ में आ जाता है प्रिकास करण का हस्तित एक आदर्स सी करण है जो अनिक केड़ों से मिलकर बना होता है साथा के लिए हम प्रिकास के संछिन किरण कुझ के लिए किरण सब्द का उफियोग करते हैं अपने मित्रों की साहता से कावयट पर संतर्दर्वड कीश्तिती तथा आपतित एवं परावर्टित केड़ों को दर्साने वाली रेखाए कीजी दर्पण तथा कंगे को थटाईए दर्पण को निरूपित करने वाली रेखा के जिस बिंदू पर आपतित केड़न दर्पण से टकराती है उस पर दर्पण से 90 डिगरी का कौण बनाते हुए एक रेखा खीचे यह रेखा परावर्टित के पेश्ट के उस बिंदू पर आपतित करन तथा अभी लम्म के बीच के कौण को आपतन कौण कहते हैं क्या कहते हैं आपतन कौण परावर्टित की रन तथा अभी लम्म के बीच के कोण को परावर्टन कौण कहते हैं क्या इसके रियाक्लाब को आप तन कॉन्ट परिवधित करके एवार दोहराईए प्रिच्छकों को साहनिं लिख सकते हैं परावरतन कॉन्ट और ये आपका आपतन कॉन्ट अभी लंग है कर दो कि आंगे चलते हैं है तो आप आथन कौन दूर्वर्अन कोड की पीच का कोई सम्द्थ देखते हैं क्या ये दॉने लगवाद बराबर है ये लुटि ये क्रिय कलाव 16.2 क्रिय कलाव 16.1 को दोबारा कीजी इस बार किसे सक्त कावत की सीट अत्वार चार्ट पेपर का उबेव कर कीजी सीट मेच के किनारी से थोड़ी बार निकली गूई होनी चाहिए सीट के बाए निकले भाग को बीश से काटिए परावर्तित किरन को देखे, सुनेश्चित की ये कि परावर्तित किरन कावच के बाहर निकले भाग पर भी दिखाई दे कावच के बाहर निकले इस उस आग को मोरिये जहां पर परावर्तित किरन दिखाई दे रहे क्या आप अब भी परावर्थित करण देख पाते हैं कागज को पुना आप प्रारमभी क वस्था में लाई हो क्या आप फिर से परावर्थित करण को देख पाते हैं इससे आप क्या निश्कस निकालते हैं जित्देग और चित्वी को देखते हैं आप्तित करण परावर्थित करण आप्तन बिंदू परावर्थित अभी लम एक ही तल में होते हैं जब मेज पर कागज की पूरी सीठ फ्हेलाते हैं तो यह एक तल को निरूखित करता हैं आपतित किरन आपतन बिंदू पर अविलम तथा परावर्तित किरन ये सभी इसी तल में होते हैं जब आप कागज को मोड देते हैं तो आप एक नया तल बना देते हैं जो उस तल से भिन्य होता है जिसमें आपतित किरन तथा अविलम इस्तित हैं तब आप परावर्तिक किरण नहीं देख पाती है8 या क्या निदेशित करता है यह दर्साता है कि आतीत करण के क्लेम के आतन बिंदू पर अभीलब्स तथा परावर्तिक कृण के सभी एक तल में होते हैं यह संप्रावर्त लोई के नियम हुए कच्छ के बाहर किया आप भी प्रकास रोध के रूम में सूर का उपयोग कर सकते हैं इन किरियाक लावों को किरन वर्ण रेखा उपकरेंड का उपयोग करके भी किया जा सकता है बुजो को याद आया कि उसने कच्छा साधवी में समतल दरपन द्वारा बने किसी बस्तू के पितीविम की कुछ लक्षणों का दिन किया था पहली ने उससे उन लक्षणों के समयट करने के लिए पूचा क्या पितीविम सीधा अत्वा उल्टा है क्या पितीविम का साध बस्तू के साध के बरावत था क्या पितीविम में दरपन के पीछे उतनी ही दूरी पर दिखाई दिया था जितनी दूरी पर बस्तू दरपन के सामने रखी थी क्या पितीविम में पितीविम को परदे परपरात किया जा सकता था आईए निम्लिकित क्रियाकलाब से समतल दरपन द्वारा इती में बनने के बारी में कुछ और आदिक समझें क्रियाकलाब तेरे दिसंबव तीन समतल दरपन पीक्यू के सामने एक पिकास का स्थरोर और रखा गया है दरपन पर दो करणे वे तथा ओसी आपतित हो रही है क्या आप प्रावरति ख्याणों की दिसा ग्यार कर सकते हैं देख लिए पहले इसके पीक्यू यह आपका हो हो गया समतल दरपन पीक्यू के पेष्ट के बिन्दू बिन्दूओं के तथा सी पर अभी लंग खीजिए थिरु विन्दू यह तथा सीपर परावर्ति करने कीजिए आप इन केणों को कैसे कीजिए परावर्ति कीणों को करमसब A.B. तथा C.D.C. निरूपित कीजिए इन्हें आंगे की ओर बढ़ाईए क्या A मिलती है अब इन्हें पीछे की ओर बढ़ाईए क्या A.B. मिलती है यदि ये मिलती है तो इस बिंदू पर A.E. अंकित कीजिए क्या परावर्ति केरने इपर इस्तित इस्तित किसी दर्सक के नेत को बिंदू आई से आती पिदीत होती है क्या परावर्ति केरने बास्तों में आई पर नहीं मिलती है बलकि मिलती हुई पिदीत होती है इसलिए हम कहते हैं कि बिंदू ओकावासी पिदीवम आई पर बनता है आपका अच्छा साधवी में पढ़ चुके हैं कि इस पेकार की बिदीविम को परदे पर प्राप्टनिल किया जा सकता है। आप इस मर्क याद करिए कि समतल जो दरपन बने होते हैं दरपन द्वारा बने पितीविम में बस्तु का बायाबाग दायोर तथा दायाबाग बायोर दिखाई लेते हैं। इस परिखटना को पार्स परिवर्दन कहते हैं बात करते हैं नेमित तथा बिश्रित परावर्दन किरिया गलाब 16.4 कल्ब ना कीजिए कि 16.6 में दर्साय अनसार किसी आनेमित पेष्ट पर समानतर करने आफ्तित इस तरह से आफ्तित होती हैं याद रखे कि पेष्ट के बिजएक बिंदु पर परावर्दन की नियम मानने पिभिंट बिंदुओं पर परावर्दिक केड़ों की रचना करने के लिए इन नियमों का उप्यों कीजिए क्या ये परावर्दन केड़ने एक दूसरे के समानतर हैं आप आये कि ये केड़ने भिन भिन दसाओं में परावर्दित होती है इस तरह से जब आप समानतर केड़ने किसी खुर्दुरे या पर आनीमित पेष्ट से परावर्दित होने के पर शाद समानतर नहीं होती है तो ऐसे परावर्दन को विश्रेत परावर्दन कहते हैं याद रखे कि कि विषेरित प्रावर्द्थन में Δ्रावर्टन की नीमों का सफलिता पुर्वा पालन होता है, प्रेकास का विष्ण गत्ति जैसे विषए परवर्थी पेश्ट पर नेमिताओं के खारण होता है। इसके विप्री दरपण जैसे चिकने पिष्ट से होने बाले परावर्थन को नेमित परावर्थन कहते हैं। चित अठारे सोले दसम लव आठ में नेमित परावर्थन द्वारा पितिविम बनता है। देख लिए। क्या हम सभी वस्तूं को परावर्थित प्रिकास के कारण ही देखते हैं। आपके चारों और की लगवग सभी वस्तूं में आपको परावर्थित प्रिकास के कारण दिखाई देती हैं। उधारन के लिए चंदमा सू से प्रकास को प्रावरतीत करता है, इस पिकार हम चंदमा को देखते हैं, जो पिंद दूसरी वस्तु के पिरिकास में चमकते हैं, उन्हें विदीप्त पिंद कहते हैं, क्या आप कुछ ऐसे अन्य पिंदों की नाम बता सकते हैं? कुछ हन्य पिंड हैं जो स्वेम का प्रिकास उठ्य करते हैं जैसे शूर हो गया मौमबत्ती की ज्वाला बिद्ध लेम इनका प्रिकास हमादी नेत्वों पर पता है इस पेकार हम इन पिंड़ों को देखते हैं जो पिंड़ स्वयम का पिकास उत्साजित कलते हैं वे दीप्त पिंड़ कहलाती है देखिए अब पोरिंग तो लगती है इतना दूद मानी है कर जो भी बेग्यान की कप्षाच चटवी से लेकर नौभी दस्वी तक हैं इनमें बड़ा बोरिंग लगता है लेकिन क्या करना पढ़ना तो पढ़ेगा क्योंकि इनमें किरिया कलाब ऐसे दिये हैं कि जो इन्हें करे बैठका उन्हें इंट्रेस्टिंग मतलब बड़ा मजाएगा लेकिन अपन लोग पढ़ते हैं तो बड़ा पूरा परिक्षा भी नहीं बैठने जा रहे हैं कि चार्वीगी परिक्षा देने हैं तो आपको जो पॉइंट पकड़ना है वहां से निकल जाना है प्रयोग जो भी क्रिया कलाब है इस तरह की तू पढ़के निकलो बात करते हैं परावर्तित पिकास को पुनाहा परावर् पट्षा उसने आपके पीच्छे की ओड एक दड़पन रखा था इस दूसरे दड़पन की साहता से आप सामने वाले दड़पन में यह देख सकते थे कि आप बाल आपके बाल के सी कटे क्या आप बता सकते हैं कि अपने सिर्फ के पीछी के बालों को आप कैसे देख पाते थी पहली को याद आया कि कक्छा छटवी में विश्तारित किर्याकलाग के रूम में उसने एक पार्द परीदर्सी बनाया था कि आप बता सकते हैं कि दो दर्पणों से परावर्थन द्वारां आप उन बस्तूओं को देकन है युक कैसे बना पाते हैं जैने आप सीधिस नहीं रख नहीं देख पाते हैं परीदर्सीयों का उप्यूग पंड़ुपियों टैंकों तथा बंदरों में छेपे सैनिक बाद करते हैं बभू पिति मेंअ के बारे में हम जानते हैं कि समतल दरपण किसी बस्तु का केवल एक ही पिति में बनाते हैं यदि दो समतल दरपण को सयोजन में उपयोग करें तो क्या होगा आईए देखते हैं क्रिया किलाब 16.5 दो समतल दर्बन लीजिए उन्हें एक दूसरे से समकोर्ण पर बनाते हुए इस पेकार रखिए के इनकी केनारे आपस में मिले रहे हैं इस तरह से इन्हें जोडने के लिए आप किसी टैप का उपियोग कर सकते हैं दर्बन की बीच एक सिक्का रखिए आपको इस सिक्के के कितने पिती में दिखाई देते हैं अब टैप का उपियोग करके समध दर्बनों को बिभिन कोड़ों जैसे 45, 60, 120, 180 आधी पर जोड़िए दर्बनों के बीच में कोई बस्तू जैसे मौमबत्ती रखिए पिते पिकरन में बस्तू के बनने वाले इती में की संख्या नोट कीजिए अंत में दोनों दर्बनों को एक दूसरी के समानतर खड़े कीजिए देखिए मौमबत्ती के कितने इती में बनते हैं क्या आप यह स्पष्ट कर सकते हैं कि केश पिसादक की दुखान पर आप अपने सिर के पीछे के बार को कैसे देख पाते हैं एक दूसरे से किसी कौण पर रखे दर्पणों त्वारा अनेक पितीवे में के बनने के का की दार्ना कावपयो बहुं मूर्ती दर्सी में भाती भाती के आकरसक पैटर्न बनाने के लिए किया जाते हैं आप स्वयम भी एक केलाइडो स्कोप बना सकते हैं बहुं मूर्ती दर्सी के लिया किलाप 16.6 के लाइडो इसकोप बनाने के लिए दर्पण की लगवग 15 सेंटी मीटर लंबी 4 सेंटी मीटर चौड़ी तीन आयातकार पठी लिए उन्हें चित इस तरह से चित 16.12 यह में दर्साहे अमसा एक पिजम की आक्ति में जोड़ियें इन्हें गत्ते या मोटे चार्ट पेपर की बनी एक बेलनाकार ट्यूब में दर्ड़ता से लगवगें सोनिश्चित कीजिए कि ट्यूब दर्पन की पट्टियों में से थोड़ी लंबी हो ट्यूब के एक स्रेफ को गत्ते की एक ऐसी डिस्क में से बंद कीजिए जिसमें भीतर का द्रस देखने के लिए एक शिद बना हो इस तरह से डिस्क को टिकाओ बनाने के लिए इसके नीचे पारदर सी फिलास्टिक की एक सीट चिप खा दिए ट्यूब के दूसरी सिरे पर समतल कांच की एक बित्ता का पिलेट दर्पनों को छूते हुए दिड़ ताफूर्वक लगाई इस तरह से इस पिलेट पर चोटे-चोटे रंगीन कांच के कुछ टुकड़े यानि कि रंगीन चूड़ीयों के टुकड़े रखे त्यूब के सिरे को जिसे अगुए कांच की पिलेट से बंदिकर रंगीन टुकड़ों की हल्चल के लिए परयाप्त जगह रहने देए आपको किलाइडो स्कोप यहार है,ंपका किलाइडोस्कोप यहार है जब आप खचित से ढट้े हीं तो् आपको tube में भाती-भाती के smartphone दिखाई दीती है किलाइडोस्कोप की एक रोचक उतले q presup कि आपका भीवी एक Spaceय नहीं कि प्रया दीवारों वाले कागजों तुथा आंबस्तों की design बनाने वाले कलाकार, किलाइडो इसकों कव्योंग नए नए पैटर्न की कलवपना करने के कलते हैं अपने क्लोने क्वाकर सक बनाने के लिए आप इस पर रंगीन कागज चिपका सकते हैं सूर का पिकास स्वेद या रंगी कच्छा साथ मी मैं आपने सीखा कि सूर के पिकास को स्वेद पिकार के रूम में जाना जाता है आप यह भी सिखा है कि इसमें साथ रंग होते हैं यह दर्साने के लिए सूर के पिकास में लेक रंग होते हैं कि एक और क्रिया क्लाप करते हैं क्रिया क्लाप 16.7 उप्युक्त साइट क्या एक संतल दर्पण लिए इसे चित 16.3 कि अनुसार दर्शाय अनुसार एक कटोरी में रखें कटोरी में जल्वारिये इस बेवस्था को किसी खिड़की के पास इस पेकार रखिये कि दर्पण पर किदा पड़े कटोरी की स्तिति को इस पेकार समाई जित कीजिए कि दर्पण से परावर्तित होने वाले पिकास किसी दीवार पर पड़े यदि दीवार सफेद ना हो तो इस पर सफेद कागज की सीट चिप गई है परावर्तित पिकास में आपको अनिक रंग दिखाई इसे आपने कप्छा साथ बी में अधन किया प्रिकास के अपने रंगों में बिभाजित होने की प्रिकास का बिच्च्िपन कहते हैं हैं इन धनोस बिच्चिपन को दरसा में वाली एक प्राक्तिक परियोटन है आपकी आँगे बढ़ते हैं हमारे नेत्तरों की सरचना क्या है हम बस्तुओं को केबल तभी देख पाते हैं जब उन से आने वाला पिलकास हमारी नेत्तरों में फ्रवेश करता है नेत्त हमारी सबसे मत्वों ग्यानिनियों में से एक है इसलिए इसकी सरचनक दा कार्विदी को समझना हमारे लिए विसेश्मात रखता है हमारे नेत की आखती लगवा गोलाकाद नेत का बाहरी आवरण सपेड या कठोर होता है ताकि या नेत के आंत्रेगवावों की दोरगटना से बचाव कर सकें इसके पारदर सी अकभाग को कौनिया या सौक्च मंदल कहते है देखिए यह आपकी बारिवा क्या है कौनिया यह आपका लेंस हो गया परिताइका पेशी यह आपके रेटिना यह आपका तंतिका प्रिकासिक तंतिका कौनिया के बीचे हम एक गहरे रंकी पेशीयों की सरचना पाते हैं जिसे परितारिका आईरिस कहते हैं आईरिस में एक छोटा सद्वार होता है जिसे पुदली कहते हैं पुदली के साई परितारिका की सिन्यंतित किया जाता है परितारिका नेत का हुए भाग है जो इसे इसका बिशेष्टर रंग पेदान करती है जब हम कहते हैं कि किसी बैक्ति के नेत हरे हैं तो वास्कों में हम परितारिका के रंग की बात करे हैं होते हैं परिताई का नेत्त में प्रिवेश करने वाली पेकास की मात्रा को नेतित करती है आई देखें यह कैसे खुद्धा फिरिया कलाप्स 16.8 अपने मेत्ति की आँख में देखिए पुदली की साई का अवलोखन कीजे एक टॉच से उसकी आँखों पर पेकास डाले आप पुदली का अवलोखन कीजे टॉच को बंद कीजे तता उसकी पुदली का एक बार पुना अवलोखन कीजे क्या पुदली के साईज में कोई परिवर्तन देख पाते हैं किस सिस्तिती में पुदली बड़ी थी क्या आप बता सकते हैं ऐसा क्यों हुआ किसी इस्तिती में आपको आंक से में अधिक पिकास बेजने की आवस्त है मंद पिकास में या फिल ती पिकास में पुतली के पीछे एक लेंस है जो कैंद पर मोटा है किस पिकार का लेंस कैंद पर मोटा होता है याद करिए कच्छा साथभी में लेंज के बारे में अपने क्या बढ़ाता है लेंज पेकास को आँख के बीजे एक परत पर फोक्सित करता है इस परत को क्या कहते हैं रेटीना द्रिख्टी पटर चित्त 16.14 तो रेटीना अरेक तंदिका कोश्काओं का बना होता है तंदिका कोश्काओं द्वारा नभाव की गई सम्मे धनाओं को द्रेक्ट तंदिकाओं को द्वारा मस्तिस्क दग पहुंचा दिया जाता है तंदिका कोश्काओं दो पेकार की होती हैं पहले संकू जो तीब केलिए सुगराई होते हैं। दूसरी सलह काएं जो मंद पिकास केलिए सुगराई होते हैं। इसके रbrand efect को एंड़ी लिए सुचनाए भी बेचते हैं। द्रक तंदिकाएं था रेटीना की संधी पर कोई तंदीका कोशिकात नहीं होते हैं। इस बिंदू को अंधि बिंदू कहते हैं इसके अस्तित्य को निवनिपकार से पेदर से किया जा सकता है किरिया के लाब 16.9 किसी कागज की सीट पर एक गोल्ड चिन तथा एक क्रॉस बनाएगे गोल्ड चिन ने क्रॉस के दाईं को होना चाहिए दोनों चिन्नों के भी 6-6 cm की दोरी होने चाहिए कागज की सीट को नेत से बोजा की दोरी पर पक्ड़े रखे अपने बायन नेत को बंद किए क्रॉस को कुछ देर तक लगाता देखे अपने नेत को क्रॉस पर इस दह रखते हुए सीट को धीरे-दीर अपने और लाइं आप क्या देखते हैं क्या गोल्ड चिन शीट के किसी दोरी तक आने पर आद्रस हो जाता है अब अपना दायन नेत बंद किए अब गोल चिन पर देखते हुए उपरुक क्रिया क्लाप को दोहराईए क्या इस बार क्रोस आदिस हो जाता है क्रोस अदबा गोल चिन का आदिस होना यह दर्थाता है कि रेटीना पर कोई ऐसा विंदू है जो पिकास गिरने पर इसकी सूचना मस्तिस की तक नहीं पहुंचाता है आँगे चुलते हैं रेटीना पर बने पितिविम का प्रभाव बस्तु को हटा लेने पर तुरंथ ही समाप्त नहीं होता यह लगवग एक वटे एक सोलवी वार सेकंड तक बना रहता है इसलिए यदि नेत पर पिती सेकंड सोले या इससे अधिक दर पर किसी गतिसी वस्तु के श्तिर पिती में बने तो नेत को है वस्तु चल्टित की बाती चल्टी फिर पी अनुवा होती है क्रिया कलाप्स 16.10 6-8 cm वजात का गत्य का एक बर्गाकार टुकडा लिए चित 16.16 में दर्साय अनुसार इसमें दो छित बनाई है इन दोनों चित्रों में एक धागा प्रोई है गत्य के एक और पिंजरा दूसरी और एक पख्ची बनाई है या फिर इसके चित्व चित्व काई है मरोड कर उसमें एठन डाले है अब धागे की दोनों सरों को खींचे ताकि दागे को एटन्स खुले बह गत्ता तेजी से गुमने लगे गत्ते के गूमते समय क्या आपको पक्ची पिंजरी के अंदर दिखाई देता है इस तरह से हम जो चल्चित देखते हैं वह बास्ताओं में कुछ भिण अगे चित्रों का उप्युक्त क्रम्में परदे पर पेक्चन है उन्हें नेत के सामने फ्रया 24 पिती सेकंड यानी कि 16 पिती सेकंड कि दर से अधिक कि दर से परिवर्टित होते दिखाया जाता है इस पेकार हम चल् प्रवेश से सुरक्चा देने के लिए प्रक्किती ने पलकें पिदार की है पलकें बंद होकर अनावसक प्रिकास को भी नेत्रों में प्रवेश करने से रोग देती है नेत एक ऐसा अध्वत्यान थे कि सामान नेत दूरी है दूर इस बस्तूओं के साथ निकट की सामानता नित द्वारा पढ़ने के लिए सरवादिक सुविदाजनक दूरी लगबग आके कितनी 25 सेंटीमीटर बते हैं कुछ मनुस से पास रखी बस्तों को इस पर्ष्ट रूप से देख सकते हैं परंत दूर की बस्तों को इस पर्ष्ट नहीं देख पाते हैं इसके बिपीत कुछ मनुस निकट रखी बस्तों को सो इस पर्ष्ट नहीं देख पाते हैं परंत दूर की बस्तों को इस पर्ष्ट देख पाते हैं उचित संसोदक लेंसों के उपेवगारा नेत के इन दृष्टी दोसों का संसुनन किया जा सकता हैं कभी कभी विशेश रूप से विर्धा वस्ता में नेत दृष्टी धुंगली हो जाती हैं या नेत लेंस के धुंगला हो जाने के कारण होता है ऐसा होने पर यह कहा जाता है कि नेत में मौतियाविंद विक्सित हो रहा है इसके कारण देख की कम्जोर हो जाती हैं जो कभी-कभी अत्यदिक गंबीर रोग ले लेता है इस दोस्त को कि चिकिस्सा संभाव है अपारदस्री लेंज को अटा गर नया किंतिम लेंद लगा दिया जाता है आधुनिक प्रुदुगी की नई इस पिक्रिया को और सरल एवं सुरक्षित मना दिया नेत्रों की देखवाल यह आवस्तक है कि आप अपने नेत्रों को की उचित देखवाल करें यदि कोई भी समस्या है तो आपको किसी नेत्र विशेशक्गे के पास जाना चाहिए नेत्रों की नीमित जाच कराईए यदि परावास दिया गया है तो उच्छ चश्मी का उपयोग कीजिए नेत्रों के लिए बहुत कम या फिर बहुत अधिक प्रकास हानी का रखे आपर याप प्रकास से नेप खिचाओ तता सरदर्द हो सकता है क्याप जानते हैं जनतीunk के नेत्र विभिण आकर्टियों के होते हैं कैकड़ी की नेत बहुत छोटे होते हैं परंदों इनके द्वारां कैंकड़ा चारों गो देख सकता है इसलिए यदि सत्रों पीचछे से विए उनकी उसकी और आता है तबी उसे पता लग जाता है तितली के बड़े नेध्र होते हैं जो सहस्थरों छोटे नेत्रों से मिलकर मनेथक पितीत होते हैं देख लिजैंघ नेध्र होते हैं या केबल सामने अदवाफ पास में ही नहीं बल्गी पीछे का भी देख सकती है उल्लू रात में वली भाती देख सकते हैं फरंतु दिन में नहीं देख पाते हैं इसके भी भी दिन के पिकास में सक्रिय पक्षी चील करो दिन में अच्छी पिकास देख सकते हैं लेकिन रात में ठीक से नहीं देख पाते हैं उल्लू के नेत में बड़ा कौनियां तथा बड़ी पुथली होती हैं ताकि नेत में अधिक विकास प्रविश कर सके हैं इसी कारण साथ साथ इसके रेटीना में बड़ी संक्या में सालकाएं होती हैं तथा केवल कुछ ही संकु होती हैं इसके विपरित दिन के पक्षियों के नेत्रों में संसको अधिक तता सालकाएं कम होती हैं। सूर्या केसी सकती साली पिकाश सरोत को कभी सीधा मत तेखेँ। अपने नेत्रों को कभी मत रगड़िये। यदि आपकी नेत्रों में कोई धूले अकड़ गिर जाए, तो नेत्रों को सवक्चजद से नुईए। यदि कोई सुधार ना हो तो डॉक्टर के पार जाए। पठन सामगरी को सदेव द्रश्टी की सामान दूनी पर रखिए। अपनी गुस्तक को नेत्रों के बहुत समीत लाकर अत्वा उसे नेत्रों से बहुत दूर ले जाकर मत पढ़िए। कच्चा छटवी में अपने आपने संतुले दाहर के बारे में सीखते। यदि भी भोजन में किसी अव्यव का आभाव है तो इससे नेत्रों को भी छती हो सकते हैं। भोजन में विटामिन A का आभाव नेत्रों के अनेक रोगों के लिए उत्तरदाई होता है। इनमें सबसे सामान रोग रतोंडी है। इसलिए हम अपने आहर में विटामिन A अवयव को संबले करना चाहिए। क्योंकि आपको बता है रतोंडी विटामिन A की कभी से होती है। कच्छी गाजत खोल होगी। हरी सब्दियां जैसे बालक होगी। तता कोड लीवर तेल में विटामिन A क की पिचोर मात्रा पाई जाती है। अंडे, दूद, दही, पनीर, मक्तन, एवं फल जैसे आम तता पपीथा विटामिन B आपके विटामिन से एसे भरभूर होते हैं। चलते हैं आगे, चार छोस ब्रक्रेती बाले ब्यक्ति पढ़ लिख सकते हैं। चार छोस ब्रक्रेती ब पढ़ लिख सकते हैं। कुछ ब्यक्ति जिसमें बच्चे भी सम लेते हैं। चार छोसी द्रश्टी संबंदी आच्छमता से पीड़ित होते हैं। उनकी वस्तों को देखने के लिए सीमित द्रश्टी होती है। कुछ ब्यक्ति जर्म से ही बिल्कुल नहीं देख पाते कुछ ब्यक्ति किसी बीमारी या किसी चोट के कारण अपनी द्रश्टी को देते हैं। ऐसे ब्यक्ति इस परस्ट द्वारा अथवाद धौनियों के अपको ध्यान पूर्वक सुनकर बस्तों को पहचानने का प्रतन करते हैं। बे अपने दूसरी ज्यानेंदियों को अधिक भिक्सित कर लेते हैं। तदा पी अत्रिक संसाधन उन्हें अपनी चंताओं को और अधिक भिक्सित करने में सक्षम बना सकते हैं। कि पता है आपको उपर वाला हर आदमे में कुष्छना हर ब्यक्ति में वज भी ब्यक्ति हुए। कुछ ना कुछ तो खास देता है। मैंने देखा है एक विखलांग को देखा है और एक आख से बिल्कुल अंगा दोनों आखे उसके नहीं थी वह पता है की पेड़फॉन होता था जब मैं कर चार्ट वी में बढ़ता था तो मैंने देखा कि वह पेड़फॉन नहीं आता था यही रियुक्त है रैद में बड़ेदू अखनाटे थी तो वह बिना आख में आखों से देखता था बससे था तो वह कोई भी नंबल पूनी लगाव दीटे़ था था द पताने केसी अर एक विखलान को वह इतना तेज चलता था मतलब एक पैसी विखलान था वो इतना तेख चलता है कि हम लोग मतलब दोड़ने टाइप का डंडे से चली आगे और हमारे बास तो दोनों पैर हैं आखे में हैं सब कुछ हैं फिर भी रोते रहते हैं कभी उनके वारे में भी सोचिए किसी ने क्या खू कहा था याद वो आपको क mesh सुनाओ वह इक लोग जूते के लिए रोंगग उनके खाल देखिए जिनके पास तैर तुभाई जो है अपने बास उसी में खुष रही है अगर दस रुपे हैं तो उसी में खुष रही है जो आ जाएगा उससे पर आंगे बढ़ते जाना चास छुस विक्रति वाले वेक्तियों पर आप एकासिक साधन तथा पिरकासिक साधन आप एकासिस साधन साधनों में चासुस साधन इसपस साधन इसपस की ज्यानिनिया कवपयों करके सरवन साधन सेवन की ज्यानिनियों कवपयों करके साधन को आवर्दित कर सकते हैं उचित तेपिता का प्रिकास विधान कर सकते हैं तथा सामगरी को उचित दूरी पर जुटा सकते हैं इस पर साधन जिनमें बेल लेकन पार्टी तथा सलाखा संबले थे, चासुस्त विक्रिती उक्ती, ब्थेक्तियों को पढ़ने तथा लिखने में सहाय करती हैं, सेवन साधनों में कैसे टेपरेपोर्डर, बोलने वाली पोच्टर कें तथा ऐसे अन्र साधन संबली थे, बोलने वाली केल्कुलेटर तत्हां कंप्यूटर जैसे एलेक्टोनिक साधन मी उप लखे हैं जिसे एनेक संगर्ना कार किये जा सकते हैं बंद परीबर तेलिवीजन भी एक एलेक्टोनिक साधन जो मुद्रिक सामक्तिरी को उचित भी फ्यार्व कंट्राश्ट तत्हां प्दीप्त के साथ आवर्दित करता हैं आजकल सर्वर्ट सीडी तथा कंप्प्यूटरों के साथ वाक्यंत भी वाच्चित भी सेखो सुनने के लिए सुनने तथा लिखने में अत्यदिक सहाएक है प्रिकासिक साथनों में दूइपॉक्सी लेंज संस इस्पर्स लेंज रंजित लेंज आवर्दर तथा दुर्वीन साथन संब्लेते हैं जबकि लेंज्टों पर सहीवजन चाच्छुस स्तीमावंधन के संसोधन के लिए उप्योग किये लगते हैं दुर्वीन साथन चौकबोर तथा कुछ कच्छा फिदर्सनों को देखने के लिए फुपलत आगे बात करते हैं बैल पद्दिती क्या है चाचुस बिक्रती युक्त ब्यक्तियों के लिए सरबादिक लोग प्रियर साथन बैल कहलाता है लुई बैल को जो स्वय में चाच बिक्रती युक्त ब्यक्ति थे ने चाच चौस ब्यक्रती युक्ति ब्यक्तियों के लिए पद्दिती विक्सित की थी तथा इसे 1821 में ब्यकासित किया वर्टमान पद्दिती 1932 में अपनाई दिए सामान भासाओं गड़े तथा बिग्यानिक विच्जारों के लिए बैल कोड है ब्रेल पद्दिती का उप्यों करके अनेक भास लिए बासाओं को पढ़ा जा सकता है बैल पद्दिती में 63 बिंदू के पैटन अत्वाब चापन पितेक चाप एक अक्चर अक्चरों के समुच्चर सामान सब्द अत्वाब व्याकरणिक चिन्नों को पिदरसित करती है बिंदू को उड़वा धर पंक्तियों के दो कख्चों में विवत्ति की अगयर पितेक पं अन्माला के कुछ अक्चरों तथा कुछ सामान सब्दों को पिदरसित करने के लिए बिंदू की पैटन नीचे दरसाएगा कैट को एंड कॉमा इस पैटन को जब बैल सीट पर उभारा जाता है तो ये चासुत बिक्रती युक्त बैक्तियों को चूपर सब्दों को बैचानने में साहता करते हैं इस पैस को आसान बनाने के लिए बिंदू को थोड़ा सा उभार दिया जाता है चासुत बिक्रती युक्ति बैक्ति ब्रेल पद्दिती को अक्ष्णों से सीखना प्यारम करता है इसके पश्चात विसेश्च छापों इवं अक्ष्णों के सहयुजन को पहच्चानता है त्यार किया जा सकता है आजकल टाइपर आइटर जैसे युक्तियां तता मुद्रण मसीने बिट सित की गईना है कुछ चासुष बिक्रती युक्त भार्तियों को महान उपलग्धियां प्राप्त करने का स्रेव दिवाकर नामक एक तीवा संपन बालक ने गायट के रूम में आश्च्चे जनक पिदर्शन किया जन्म से फूनता चासुष बिक्रती युक्त स्री रमेंद सींग ने इलाव स्री लाल आडवाणी जो स्वयं चासुष बिक्रती युक्त हैं ने भारत में विकलांकों के पुनलबास तत्मा विशिष्ट सिक्षा के लिए एक संस्था की स्थापन की इसके अतरिक तोनों ने उनेस्को में ब्रैल समस्याओं पर भारत का पितिनेजित किया अमेरिका की एक लेकी का एवन प्रादी प्रादियापक किला हैलन एक क्लेर सर्व बिदित हैं तथा पेरक चासुष बिक्रती युक्त मैलां अठारे महिने की आयू में उन्होंने दरश्टी को दी लेकिन उनके संकल्प तथा साहस की गालन वह एक विश्विद्यालेक से इ पादी गहन कर चुक है सकी इस्टोरी ओफ माई लाइफ 1903 में सहे तोनोंने अनेक पुस्त केमी लिखी है एलन एक लिड़र तो इसमें हम लोगोंने क्या जाना है प्रमोख सब्द आपतन को और देखा है परवर्तन को और देखा है अन्दिबिन्दु देखा है ब्रेल परितारिका आईश बहु मूलती दरसी के पार्स्परिवर्तन परावर्तन की नियम पूतली कि परावर्तिक के रन परावर्तन नेमित परावर्तन द्रिष्टी पटल रेतीना सलाकान अब देखिए वाही बोरिंग लगै चाहे कुछ भी लगी खाना तो पड़ेगा यानि कि पढ़ना थो पढ़ेगा कि अब आप देखिए ड़क्टर कितनी कड़ी दवाई देता था वच भाना थो पढ़ती थी तभी ठीक होती थी तो देखो पढ़ना थो पढ़ेगा बोरिंग तो लगती है में जानता हूं कि बोरिंग तो लगती है बोक्स लेकिन फिर अभी क्या कर सकते हैं आपने क्या सीखा रहे हैं प्रिकास सभी प्रिष्टों को से परावर्तित होता है जब आप प्रिकास किसी चिकने पॉलिस किये हुए तथा नेमित प्रिष्टों परावर्तित होता है तो नेमित परावर्ति हुआ घंधूरी पेश्टों से परावतन के दो नियम अंतं कॉंड परावतन कॉन के बरावरत गोगता है आपत्रीचरन परावरतक परावर्द क्रिम्च तथा पराव़तन पेश्ट पर कर दाता है सात रंगों से मिलकर बना होता है केकास अपने घंटक रंगों में विवक्त होने का को बिच्चे पन कहते हैं हमारे नेत के मत्पूंभाद गौनिया कि आईरिस पूचली लैंस रेटिना तर्फा द्रग तन दिखाए हैं जेश सामाननेत समीब तथां दूर की वस्कूंगों को इस पाश सकते हैं वरेयलपक्रदितरी का उपियोग करके 4-6 भ॥्यक्रिति युख्त बयक्ति पढ़ तते लेख सकते हैं चुर्स ब्यक्रति युक्त ब्यक्ति अपने पर्यावन से संपड के लिए अपनी दूसरी ग्यानिद्नियों को अधिक तीचना से बेखसित कर लेकिंगे कि इसी अध्याय से समद्धित आपके कुश्चन्स दिए हैं देख सकते हैं और जो आपकी पीडिया पर वो टेलीग्राम पर डाल दी गई तो वहां से डाउनलोग करके दाते लिए एक बार अच्छे से पढ़िए और निकल जाएं कि यूँकि बारवार किसी में दिमार मत खपाते रही है अर्फ यह जिए देखिए जो अगर ओपी देखिए पॉलिटी देखिए कितना मजा आता है पड़ने अगर साइंस को आउनलोग प्रक्टिकल करके देखें तो वह इसमें है मजा आएगा क्या आएगा मजा क्या आप जानते हैं कि नेत्तान किसी भी व्यक्ति द्वारा किया जा सकता है यह चासुत विक्रति यप्त कौनिया अंधिता से पीड़त व्यक्तियों के लिए एक बहुमूल बैट है न नेत्तान करने वाला व्यक्ति किसी भी लिंक लिंग का हो सकता है इस्तिरियों या पुरूस किसी भी आउक का हो सकता है किसी भी सामाजित फिस्तर का हो सकता है चस्मा पहने वाला हो सकता है किसी भी सामान वीमारी से पीड़त हो सकता लेकिन AIDS, Hepatitis B, C, जलवीती, Leukemia, Lymphoma, धनुस्तम, हैजरा, मस्तित, सोज से पीड़ बेक्ती नेतदान नहीं कर सकते हैं नेतदान मित्यू के 4-6 गंटे कंतर किसी इस्थान, घर, अत्वा अस्पताल में किया जा सकते हैं जो बेक्ती नेतदान करना चाहता है, उसे अपने जीवन काल में ही, किसी पंजी के नेत के बैंक के पास पितिग्या लेकर अपने नेत दरुवार प्रखने होते हैं अपनी इस पितिग्या के बारे मों से अपने निकट संबन्नियों को भी सूचित कर देना चाहिए जैसे उटकी मित्तिव के परशात आवस्तिक कारवाणी की जा सके तो यह आपका 16 एवा चेप्टर था अब 17 एवे चेप्टर में हम लोग बात करेंगे तारों के बारे में और सौर परिवार के बारे में हेलो दोस्तों तुछली हम लोग बात कर रहे थे कच्छा आटवी की विज्ञान के बारे में तो इसमें अभी तक हम लोग 16 चेप्टर आपके खिदम कर चुके हैं यह आपका 17 चेप्टर हैं याद रखिए आपको ही नहीं मुझे भी बोईन लगती है विज्ञान की वुक्स क्योंकि इसमें पैक्टिकल जो जिनके लिए अगर कच्छा आटवी की बच्चे पढ़ रहे हैंगी वह पैक्टिकल कर रहे होंगी तो उन्हें कि अधे में बड़ी साधारन और बड़ी सरल लग लग रही होगी लेकां हमारी लिए बड़ी टफ्व लगती हैं कि वह सब्सक्राइब बड़ी देखर के साथ सुनिये और आसमें में दादा दादी के गाउं गए रात्तिवी का भोजन करने की पश्चा वे घर की चत पर गए उस दिन आकास सवक्ष बादल नहीं थे वे आकास में अत्य देख संख्या में चमकी लिए तारे देखकर आक्ष्च चकी हो थे अपने सहर में उन्होंने ऐसा सुंदर द्रूस कभ नहीं नहीं देखकर देख लिए जी पहली यह जानना चाहती थी कि बड़े सहरों के आकास से गाउं का आकास इतना भिन निकिन उसके दादा जी ने एसपर्ष्ट किया कि चमकीले परकास धूएं तथा धूल के कारएं बड़े सहरों में तो स्वच्च आकास बेले ही दिख देखाई देती हैं उन्होंने रात्री तेस्त आकास में कुछ आकास यह पेंड़ों की पहचान कर उन उनसे सम्मधित जानकर कहानियां सुनाई रात्री के प्रिकास कावलोखन करना चिन चित्ता करसक वही हो सकता है जहां बातावर्ण स्वच्च हो तथा चमकीला प्रिकास नहीं किसी स्वच्च अंधेरी रात्री में आकास की और दर्ष्टी डाली आपको समस्त आकास में बिंदुओं के समान असंख तारे दिखाई देंगे इनमें कुछ बहुत चमकीले कुछ अपेक्चकित मंद्रों में इनका सावधाहिनी पूरवक पेक्चण कीजे क्या यह स तारी ग्रह चंदमा तथा आकास की बहुत सी अन्यपिंड आपके खागुली पिंड कहलाते हैं खागुली पिंड और उनसे समद्द परिखर्णाओं के द्धिन को खागुल की कहा जाते हैं प्राचीन भारत में हमारी पूरवज्यों ने आकास का सू विवस्थित रोप में अध्यन किया उस काल में खागुली की का उनका ग्यान उन्हत था सोज तार तारों चंदमा और ग्रहों की गति के समद्द में उनका सही ग्यान सही कलेंडर और पंचांग सर्जित करने में सहाइक रहा इनसे लोगों को अपनी दिन चर्या बनाने में सहायता मिली कलेंडर और पंचांगों से लोगों को फसलों के चुनाव उनकी बुवाई की समय के लिए जलवाई और बर्षा की पैटर्न की समझ में बढ़त रही तथा इस पिकाल से मौसम और परवों की तियों में भी निश क्रिया कलाब 17.01 राग्तरी में चन्द्रमा का इती दिन पेक्षाण कीजिए ज़ि संभा हो तो एक पूरिमा से दूसरी पूरिमा तक अपनी नोट बूक में हर राग्तरी वो चन्द्रमा की रोपरे का खीचे तथा पूरिमा के दिन से वित्तीत दिनों की संख्या को भी नो क्रिया कलाबों को बैठ करके बैठते रह गए तो पांस से साथ साल इसी में बैठ उन्या कल जाएगे पर पूरी पंच्छवरसी योजना सिर्ल सर्विस की तैयारी के लेका चला चाहे पर सब दिन आगे देखते हैं क्या चंद्रमा की आपक्रती में इती दिन परिवर्तन हो जब चंद्रमा की आपक्रती पूर्ता गोल पिदीत होती है क्या ऐसे भी दिन है जब स्वक्च आकास होने पर भी चंद्रमा को नहीं देखा जा सकता है उस दिन को जब चंद्रमा की पूर्ण चक्क्री का दिखाई देती है पूर्णिमा कहते हैं से इसके पच्चात पश्य अंगले दिन चंदमा का एक छोटा सा भाल आगास में दिखाई दिता है इसे भाल चंद कहते हैं इसके पश्चायत फिर पिती दिन चंदमा बड़ा होता जाता है पंदरवे दिन के बाद फिर से हम चंदमा का पूरा द्रस देखते हैं पूरे मायत दिखाई देने वाले चंद बारत में लगवक सभी परवों को चंदमा की कलाव के अनुसर मनाया जाता है उधारन के लिए दीपावली को अमावस्त्या पर मनाया जाता है बुद्ध पूरिमा और गुरुन नानक जैन्ती पूरिमा पर मनाया जाती है महा सिभराक्त्री को किश्ण पक्च की तियों दर्शी को मनाया जाता है बालि चंद सुकल पक्च की पिदिमा की दर्शन की अंगले दिन ईद उल्व कितर मनायी जाती है एक पूरी मां से दूसरी पूरी मां तक कि अवधी 29 दिन की से कुछ अधिक होती है बहुत से किलेंडरों में इस अवधी को एक मां है कहते हैं आईए यह जानने का प्रियास करें कि चंदमा की कलाएं क्यों दिखाई देती हैं अध्याय सोले में आपने यह पड़ा कि चंदमा सूर तथा अन्यतारों की वरांती अपना प्रिकास पन नहीं करता है हमें चंदमा इसलिए दिखाई देता है क्योंकि यह अपने पर पढ़ने वाले सूर के पिकास को हमारी पूर परावर्टित कर देता है इसलिए हम चंदमा के उसी भाग को देख पाते हैं जिस भाग से सूर का परावर्टित पिकास हम तक पहुंच पाते हैं रात, दिन, सूर, क्रिया के लाव 17.2, एक बड़ी गैन अत्वा घडा लीजिए, इसके आदे भाग को सपीर, तथा आदे भाग को काली पेनिट में होती है, अपने दो मित्रों के साथ खेल की मैदान में जाए, मैदान में लगों 2 मीटर, तिर्ज्या की कबिर्द कीजिए, चित्त, सत्तरह जासंब चार की तरह, इस ब्रित को आट बरावर भावों में माटी, ब्रित के गैंद पर खड़े होई है, अपने मित्त से गैंद को पकड़ कर, ब्रित के विवेने बिन्दूपर खड़े होने को किये, उसे कहिए कि वो गड़े के सफेज भाग को सदेव पूर के सामने रखे, यदि आप इस किरिया कलाव को परता कल समय में कर रहे हैं, तो गैंद के सफेज भाग को पूर के सामने रखना चाहिए, यदि आप इस किरिया कलाव को साय सामने के समय कर रहे हैं, तो गैंद को के सफेज भाग को पश्निम दे सामने रखना चाहिए, पितेक प्रिकरण में सफे तथा काले भाग को विभाजी करने वाली रेका उर्धवादर होनी चाहिए। बर्त के केंद पर खड़े रहकर गेंद के सफे दर्स भाग को कफेक्चन कीजे तथा इसकी आख्रिती अपनी नोट बूप में खीजे। इन आख्रितियों की तुलना चित्त सब्कर रजे समलोग पांच में दर्स आई गई चंदिगमा की कलाओं से करिये। अपनी कच्छा में चंदमा की स्थितियों एवं सम्मधित कलाएं। याद रखिए चंदमा पित्वी की परिक्मा करता है। पित्वी चंदमा से सूरी की परिक्मा करते हैं। यह आपकी पित्वी होगी, यह आपका चंदमा है, यह आपका सूरी है। देख लिए। पित्वी चंदमा की साथ सूरी की परिक्मा करते हैं। क्याव आप पूरिमा तथा अमस्तर अमावस्या के दिन सूर्चन्दमा तथा पिद्वी की सापेक चिस्तियों का अर्मान लगा सकते हैं इनकी स्तितियों को अपनी नोटूप में आरेकित कीजिए पूरिमा देखने के लिए आप आकास के किस भाग में देखेंगे बारिचन की पच्चाट पिद्वी से दिखने पर पिती बन ती दिन चंदमा की पिती बती बाग में गठता जाता है क्रिया कलाब 70 अपर 3 धरती पर लगवफ एक मिटर वियास का एक बरद खिंचे अपने किसी मित्द से इस बरद के केंद पर कड़े रहने के लिए करिे आप अपने मित्द की परिखमं इस पेकार कीजिए कि आपको आपका मुख सद्यो उसकी ओर ही रहे जाकरमने ताकि पीच देख सकते हैं एक परीप्टमा करने में कितने गुड़न पूरे किये हैं चंदमा पितिवी की परीप्टमा इसी धन्ग से करता है चंदमा पिद्वी की एक परिक्मा पूरी खन्य में अपने अच्छ पर एक गुड़न पूरा करता है चंदमा का प्रेष्ट कभियों तथा कहानी कारों के लिए चंदमा एक चित्ता कर सक पिणने है परन्तु जब अंत्रेक्ष यात्तियों ने चंदमा पर कदम रखी कि कि गीवन की संभाना हो सकती है het कि कीश जूलाई इनि इस अंधर को अमेरिका के इंत्रेक्ष छात्री ने पूराज नेल, आर्म, इस्टांगन ने सबसे पहले चंदमा पर अपने कदम रखे थे उनके बाद एडविन, एलरेंट चंदमा पर उत्रिक थे इस चंदमा पर अंत्रिक्ष यात्री है नासा, तारे अमेरिका की अंत्रिक्ष एजंसी है नासायार TTS शरोह हो अकनी एजसरोह है अंडिया की बत्रिक के कास में आप कौन सी बस्तों में देखते हैं आकास में असंक तारिय बड़े सहर से दूर Medical उठीए अन्दियाली रात को आकास का साफधानी गुर्वक पेक्षन कीजिए क्या सभी तारे समां रोप से चमकी ले हैं किया सभी तारों पर अएक जैसा है में बिंदू जैसे पितीत होते हैं कि सोर पितवी से लगभग आपका 15 करोड किलोमीटर दूर से कितना 15 करोड कि सोर के पश्चा दूसरा निकट तम तारफ प्रवक्सीत मां सेंचुरी हैं इसके दूरी पितवी से लगभग कितनी है चार चालीस अरब यह आपकी है यादर की चार प्रिकास वर्ष कितनी चार प्रिकास वर्ष अब इनके जीरो बिंते रहीएगा चलते हैं अंगों कि आखे कि आप इस दूरी को आसानी से बढ़ सकते हैं कुछ तारे तो इससे भी कहीं अधिक दूरी है इतनी अधिक दूरियों को लंबाई के अंद मात्रप प्रिकास बर्स में बैखत कते हैं यह प्रिकास द्वारां एक बर्स में चली गई दूरी है याद किजिए प्रिकास की चालब 30,000 km 30 second है इस पिकाल सूर की पित्वी से दूरी लगवग 8 पिकास में निट है हैलफा सेंचुरी लगवग 4.3 पिकास बर्स दूर है कितनी 4.3 पिकास वास्ताओं में दिन के समय भी आकास में तारे होते हैं तदा भी उस समय सूर किती पिकास के कारण भी हमें दिखाई नहीं देते हैं कुछ पिरमुक तारों तथा तारों के समुक आकास में लगवग 2 गंटे अथवा अधिक समय तक पेक्षण के लिए आपको क्या पता चलते हैं क्या आकास में तारों के स्थितियों में कोई परिवर्टन होता हुआ पाते हैं आप यह पाएंगे कि तारे पूर से पश्चिम की ओर गद्धी करते पिती थोड़ें कोई तारा जो सूर्यास्त होने की ही होते ही पूर में उदर होता है सामानता सूर्य उदर से पहले ही पश्चिम में अस्त हो जाते हैं तारे पूर से पश्चिम की ओर गद्धी करते पिती क्यों होते हैं आई इसका भी क्रियाकलाब बदा लगाते हैं किरिया कलाव 17.4, किसी बड़े कमरे के बीच में, खड़े उकर गूरन कीजिए, कमरे में रखी बस्तुओं किस देशा में गति करती पितित होती हैं, क्या आप इन बस्तुओं को अपनी गति के विक्री देशा में गतिमान पाते हैं, पहली याद करती हैं, जब वोई किसी चल का अर्थ हैं, कि पित्वी पश्चम से पूर्ण देशा में गूरन करती हैं, अब समझ में आया कि सूर पित्वी में पूर्व में उदय होता है, तो था पश्चम में अस्त होता है, हुआ क्यों पितीत होता है, ऐसा पित्वी अपने अक्षपर पश्चम से पूर्ण देशा सब्सक्राइब करने के कानद पुद्द है किरिया कलाव 17.00 माच एक छाता लीजिए इसे खोलिए कागज को काटकर लगवग 10 से 15 तारे बनाएगे चाति केंद्रिय चड़की इस्तिती पर एक तारा चिपकाईए चाति के पिते एक तार इस्पोक के सिरके निकर कपड़े पर अन्य तारों को चिपकाईए इस तरह से अब छाति केंद्रिय चड़की को अपने हाथ में पकड़कर नुमाईए चाते पर चिपकाईए सभी तारों का पेक्षण कीजिए क्या कोई ऐसा तारा है जो गलती करता पितित नहीं होता है यह तारा कहा इस्तित है यदि कोई तार कि वहां इस्तित होता है यहां अकास में पितवी का अच्च मिलता है तो क्या वह तारा भी इस्तित होता है दोर्ब तारा बास्तों में दुर्प तारा एक ऐसा ही तारा है जो पितवी के अक्ष की देशा में इस्तित है यह गत्ती करता पितीत नहीं होता है देखेए जो बात करते हैं तारा मंटल कुछ समय तक आकास का पेज़कन कीज़े क्या कुछ तारीच चित्य सत्रे दिसमलाव 11 में दर्शाय अंसर आक्रती के समय बनाती हुए पितीत हो पहचाने जाने यूग आक्रतीयां वाली तारों की समय कुछ तारा मंटल कहते हैं प्राचेन काल में मनुस ने आकास में तारों को पहचानने के लिए तारा मंटल की अभी कल्पना की तारा मंटलों की आक्रतियां उन व्यक्ति हुए सुप परचित बस्तों के सदिस थी रात्तरी के आकास में कुछ तारामंडल की एक आसानी से पहचार कर सकते हैं इसके लिए आपको यह जानना होगा कोई विशिष्ट तारामंडल कैसा दिखाई देता है रात्तरी के आकास में उसे कहां दिखना होगा ग्रेट बियर, औरोयन, किसी उप्या, लिव मेज़र सर्व विख्यात तारामंडल में से एक विख्यात तारामंडल सबतर सी है जिसे आप गर्मियों में रात्तरी के पित्थम पहर में देख सकते हैं इस तारामंडल को बिख टीपर, ग्रेट बियर, अतवा आरसा मेज़र भी कहते हैं इस तारामंडल में साथ सुषपष तारिफ होते हैं यह बड़ी खलची, अतवा पिश्ळत चिन जैसा पित्थ होता है इस कलची की हथती में तेन ततनल ख़त हैं में चार तारिक होते हैं, सभी प्राचीन संस्क्रितियों में बिविन नक्चतों के संबंद में दिल्चस्प फुराणिक कताएं पिचले थे प्राचीन काल में जल पीने के लिए उपयोग होने वाली कल्ची सब्तर्सी साथ पिसिद प्राचीन भार्ची संतों या रिसियों के नामों के साथ समढ़ते हैं, जैसा की नीची दीए चित में दर्स आएगे प्राचीन पुराणिक कताओं के अनुसार सब्तर्सी नक्षत बेदों के सस्वस्त ज्यान को एंगित करते हैं मरीज, वसिष्ट, सेंग्रिशी, अर्त्री, पुलससत, रितू, पुलै, अलकारत, मिजार, अलियोत, मेकेज, फैकदा, मेरग, डफे कुछ घंटों तक इस तारा मंडल का पेक्चन कीजिए, क्या आप इसकी इस्तिती में कोई परिवर्तन देखते हैं क्या आप इसकी इस्तिती में कोई परिवर्टां देखते हैं। आप यह पेक्षण करें। करेंगे कि इस तारा मंडल की आकटी समा देती। आप यह भी पाएंगे कि यह तारा मंडल पूर्खे पर्चम की और गती कलता पिती होता है। किरिया कलाब 17.07 इस किरिया कलाब को गरिमियों में रातरी के समय लगवक 9 बजे उस दिन कीजिए जब आकास में चन्दमा ना हो। आकास के उत्तरी वाग का पेक्षण करके 17.07 को पहचानिए। इस कार में आप अपने परिवार के बढ़िये बढ़ों की साहता ले सकते। 17.07 की सरे के दो तारों को देखिए। चित 17.13, 17.13 दो तारे की श्तिती ज्याद करना। 17.13 में दर्साय अंशा इन दोनों तारों से बज़नने वाली सरलेका की कल्पना कीजिए। इस काल्पने करेखा को पतर देशा में आमभी बढ़ाई। इन दो तारों की बीच की दूरी का लगवग पांच बना। यह रेका एक ऐसे तारे पर पहुंचती है जो अधिक चंकीला नहीं है। यह द्वप तारा हैं। द्वप तारे का कुछ समय तक पेक्षण कीजिए। नोट कीजिए कि यह तारा अन तारों की बाती फूर्व से पश्चिम की ओद गति नहीं करता। क्रिया कलाप 17.08 गरिमी में किसी दिन रातिरी के समय दो से तीन गंटे के अंतराल में 17 सी का तीन से चार बार पेक्षण कीजिए। हर बार द्वप तारे का अस्तान भी निर्धारित कीजिए। क्या 17 सी पूर्षे पश्चिम की ओद गमन करता है। क्या ये दौफ तारे की परिक्मा करता दिखाई देता है। अपने पेक्षण कि दौलना 17.04 सी के में दरसाई श्तितियों से ही कीजिए। भास्तों में सभी तारे, धौफ तारे की परिक्मा करते की परिक्सी होते हैं। द्यांदीजे के कुछ तारा दक्षणी गोलाद से नहीं दिखाई देते हैं। सब्तरसी जैसे गुत्री गोलाद के कुछ तारामंडल भी दक्षणी गोलाद के कुछ इस्थानों से नहीं दिखाई देते हैं। और रोयन एक अन्रविख्यात तारामंडल हैं। जिसे हम सर्दियों में मद्द रात्री में देख सकते हैं या आकास में स्तरवादी भख तारा मंडलों में गिना जाते हैं इसमें भी साथ अधवा आठ चमकीले तारे हैं और रोयन को सिखारी भी कहते हैं इसके तीन मद्द, तीन मद्द के तारे सिकारी की बेंट पेटी को निरुपित करते हैं, चार चमकिले तारे चतरोजित की रूमें विवस्ति दिखाई देते हैं, आकास में सबसे अधिक चमकिला तारा सीरियस लोगधा कर, और वैन के निकट दिखाई देता है, सीरियस को अनुदिर्स आपको एक अत्यान चमकीला तारा दिखाई देगा यह सर्दियों में रात्री की पिथम पेहर में दिखाई देता है यह अंगरेजी केक्चर डबलू अथबा M की पिगडे बिक्र रोग जैसा दिखाई देता है क्या आप चानते हैं किसी तारा मंडल में केबल 5 से 10 तारे नहीं होते हैं इसमें बहुत सारे तारे होते हैं तदा भी हम अपने नंगी आँखों से किसी तारे तारा मंडल के केबल चमकीले तारों को यह देख पाते हैं जिन तारों से मिलकर कोई तारमंदल बनता है, बेसबं से समाधूरी पर नहीं है, बेहाकास में केवल एकी द्रस प्रेखा में हैं, देखिए, असंक तारे दिख रहे होगे, सौर परिवार, सौर तथा इसकी परिक्मा करने वाले खागुलिये पिंडों से बलकर सौर परिवार बना है, इस परिवार में बहुत से पिंड हैं, जैसे ग्रह हो गया, धूमकेतिव, छुद ग्रह, तथा पुलका हैं, सौर तथा इन पिंडों के भी गुरुत्वा करस्न पलके हैं, कारण ये पिंड सौर की परिक्मा करते हैं, जैसा आप जानते हैं, कि पितवी भी सौर की परिक्मा करते हैं, यह सौर परिवार की एक सदस है, यह यह ग्रह है, इसके अतरिक साथ अंद ग्रह हैं, जो सौर की परिक्मा करते हैं, रहते हैं, सौर से दोरी के अमसार है, इनके करम इस पिकार हैं, बोद, सुख, पितवी, मंगल, बैस्पती, सनी, यूरेनस और मंगल उसके बाद व्यस्पति सनी यूरेनस और नेक्ची सोर परिवार है सोर परिवार का यूजनावर्ट द्रस दाता है क्या आप जानते हैं कि सन 2006 तक सोर परिवार में नो गरह थे कितने नाई पिलोटो परिवार का सूर से दूर्टम गरह था सन 2006 में अंतराथिया खाबूलिय संग ग्रह की नई परिवासा को अपना है जिसके अमसर पिलेटो ग्रह की शैनी में नहीं आता है अब ये सौर परिवार का ग्रह भी नहीं आईए सौर परिवार के कुछ सदसों के बारे में जानक्यारी प्राप करते हैं सूरे सूर हमसे निकट तम तारा है या निरंतर बिख साल मातरा में उस्मा तथा पिकास और सर्जीत करता है इतिवी की लगभग समस्त उर्जा का सरोथ आपका सूर ही है बास्तों में सभी ग्रहों की उस्मा तथा पिकास की उर्जा का प्रमुप सरोथ सूर है बात कबते हैं ग्रह की बारे में ग्रह तारों की बाती पितीत होते हैं परन्तु ग्रहों में अपना पिकास नहीं होता है कि याद रखना कि इस पॉइंट हूं कि गिरहों में अपना प्रिकास नहीं होता हूं कि वेकेबल अपने उपर पढ़ने वाले सूर के प्रिकास को परावर्खित करते हैं कि आप तारों और गिरहों में भेद कर चुक सकते हैं गिरहों तारों में अंतर करने की सरुतम भी यह है कि तारे टिम्टमाते हैं जब कि गिरह ऐसा नहीं करते हैं तारों की सापिच सभी गिरहों की स्थिती भी बदलती रहते हैं पिते गिरह एक निश्चित पत पर सूरी की परिक्मा करता है इस पत को कहच्छा पेती हैं किसी भी ग्रह द्वाना सूर की परिख्मा पूरी करने में लगे समय खूँ उस ग्रह का परिख्मर काल कहते हैं ग्रहों की सूर से दूरी बढ़ने पर उनके परिख्मर काल में भी बिट्थी हो जाती है किरिया कलाब 17.9 अपने चार-पांच मित्रों के साथ खेल के में नार में जाएए चित 17.8, 17.8 इस तरह से दरसाय अमसार एक मीटर, 1.8 मीटर, 2.5 मीटर, 3.8 मीटर, तिर्जार इस साख के अंदी बिट्खींची अपने किसी एक मित्र से केंद पर खड़े हो का सूर को निरूपित करने के लिए करिए आपके अन्नमित, बुद्ध, सुख, पित्वी, मंगल को निरूपित कर सकते हैं अपने मित्रों से अपनी कप्छाओं में वार्मा वामा बर्द दिशा में सोरी की परिख्मा करने के लिए कहिए क्या उनकी एक दूसरे से टक्कर होती है इस तरह से सोरी की परिक्मा करने के साथ साथ ग्रह लट्टू की बहाती अपने अक्षपर गुणन गती भी करते हैं किसी ग्रह द्वारा एक गुणन पूरा करने में लगने वाले समय को उसका गुणन काल कहते हैं ग्रह लट्टू की माती अपने अच्छ पर गुड़न करते हैं कुछ ग्रहों के ग्याद उग्रह चन्दवा हैं जोन की परिक्मा करते हैं किसी खागुलिये पिंड की परिक्मा करने वाले अन्न खागुलिये पिंड को पहले खागुलिये पिंड का उग्रह कहते हैं पितवी को सूर का उपगरे कहा जा सकता है। यक्पी सामान ताहमें इसे सूर का गरह कहते हैं। गरहों की परिक्मा करने वाले पिड़नों के लिए ही उपगरे सब्सक्राइब करते हैं। चंदमा पितवी का उपगरे, पितवी का एक मात उपगरे चंदमा है। से बहुसे मानंने इंवित वब्रें की प्रहिकमा कर रहें, इसे कंदिम वब्रें कर से लिए। खावोलकी में त्री भारतिये बिद्वारों का युगदा रहा है, मुक्ता ग्यात खावोल गुन मैंसे एक आरवट्थेया थी, खावोलकी पर आरवट्थ के युगदान का बढ़नों की रजना आरवट्थियम में उलिके थी, जिसे उन्होंने 23 वर्ष की आयू में 499 CE में ल आरवट्थ ने सुझाया कि पिद्वी गोल है, तता यह अप नक्ष पर गूडन करती है, पिद्वी के नक्षत काल के लिए उनका अनुमानित मान तेज गंटे 56 मिनिट और 4.1 सेकंड बटमान में ग्यात मान की बहुत निकटता, चंदमा दतना ग्रह सूर के पेकास की गर्णों को भी बिज्ञानिक ब्याक्या दीती है, जब पिद्वी की चाया चंदमा पर पड़ती है, तो चंद गेहन की परिगठना होती है, और जब चंदमा की चाया पिद्वी पर पड़ती है, तो उस सूर गेहन परिगठना होती है, आरवट्ट के अनुसाल, पिद्वी और चंदमा के बीच की दूरी का मान वरत्मांस में ग्याद दूरी के बहुत करीब है अब हम लोग बात करते हैं बुद्ध ग्रय के बुद्ध ग्रय सूर से निकट्थम ग्रय यह हमारे सौर परिवार का लगुद्धम ग्रय क्योंकि बुद्ध सूर के अतिन्द निकट है अताहा अधिकान समय तर सूर की चकाचों में छपा रहने के कारण इसका पेक्षण करना अतिन्द कटे नहीं तदापी सूर से तुरंत पूर्व अत्वा सूर्यास्त की तुरंत पर शाथ इसे चेतिच पर देखा जा सकते हैं अता यह वही देखाई देता है जहां बैक्षों तथा भावनों द्वारा चेति को देखने में कोई वाधा नहीं आती है बुद्ध का अपना कोई उपगरे सूर्य ग्रहों में सुक्ष पिथवी का निकटतम पड़ोसी ग्रह है रात्री के आकास में यह सबसे अधिक चमकीला ग्रह इसलिए से चमकीला ग्रह भी बोलते हैं कभी-कभी सुक्ष पूर्व आकास में सूर्य उद्व से पूर्व दिखाई देता है कभी-कभी सूर्य आर्ष के तुरंत पर्षा यह पर्ष्य में ही आकास में दिखाई देता है इसलिए इसलिए प्रभात तारा यानि कि प्रदाता तारा अध्वा सांधत तारा कहते हैं यह की यह तारा नहीं है, रातिर के आकास में से दुमुन्या की प्रयास किना, सुक्ष का अपना कोई उगर है, यानि की चंदमा नहीं है, इसकी अपनी अर्च पर घूरन गती कुछ आसाधारन है, यह पुर्व से पश्चम की वो गूरन करता है, जबकि पित्वी याद रखन पुर्व से पुर्व देशा में की और गती करता है, पित्वी आपकी पुर्व से पूर्व देशा में, क्रिया कलाव 70.30, किसी समाचार पर पच्चान अत्वा जनत्री में, देखकर पता किजिए कि आकास में किस समय बग्ष दिन सुक्ष दिखाई देगा, आप सुक्ष ग दुर्वीन द्वारं बड़ी आसानी से कर सकते हैं, याद रखिए कि सुक्ष को आकास में अधिक पूचाई पर नहीं देखा जा सकता है, आपको याद तो सुर्वी द्वारं से एक से तीन घंटे पूरू, अत्वा सुर्यास के एक से तीन घंटे परश्या कि यादी में सुक्ष की कलाओं का पेक्चन करेंगे, सुक्ष की कलाएं, अब बात करते हैं पितवी, पितवी ही सौर परिवार का एक मात ऐसा गरा है, जिस पर जीवन का अस्तित्य यानि कि जीवन है, पितवी पर जीवन, बिदमान होने तथना उसकी निरंता बनाय रखने के लिए जर्की उपस्तिती, उप्युक्त बायू मंदल तथा ओजोन का आवरन बना से रहे हैं, अंतरिक्ष से देखने पर पितवी के ब्रहस्पती पर जल तथा भूमी से ब्रकास के प्रावल्तित होने की गारें, वह नीली हरी पितवी होती है, पितवी का गूडन अक्ष इसकी जुकाव पितवी पर रितु परिवर्तन के लिए उत्तर दाई हो, पितवी का केबल एक ही उगर है बुख्याव का चन्दमन, जो आपका रितु परिवर्तन होता है ये पितवी की जुकाव वे कारण होता है चलते हैं आगे, अंगला आपका ग्रह है, मंगल अंगला ग्रह है जो पितवी की कच्छा की बाहर का पहला ग्रह है वह मंगल है ये हलका रखता अपितीत होता है इसलिए इस ग्रहे को लाल ग्रहे भी कहते हैं मंगल के दो प्राक्तिक उग्रहे मंगलयान की बाद बारे में बात कर लेते हैं मंगल के दो प्राक्तिक उप्राइन मंगल यान भारती अंत्रिक चनुसुन्दान संकठं इसरों ने भारत का पहला मंगल कच्चित और वेटर मिस्सन मंगल यान 5 नवंबर 2013 को फिक्चित किया 24 सेप्टमबर 2014 को मंगल की ग्रह यानि कि कर्च्चा में सफलत प्रूबत पहुंच गया इस प्रकार भारत अपने फित्म परियास में ही इस कारी को करने वाला विस्त में पहला देश बना है यह यारत करते हैं बैश्पति बैश्पति सोर परिवार का सबसे बड़ा गया है यह ग्रह इतना बड़ा है कि लगवग 1300 इत्वियां इस बैशाल ग्रह की वीज़तर रखी जासे परन्तु बैश्पति का द्रमान इत्वी के द्रमान का लगवग तीन सो अठारे गुना है यह अपने अक्षपड अक्तिती बगति से बूढ़न करती हैं याद रखना इसके 79 या विजबत बिड्ज से बढ़ चते हैं विशबत बिड के तल को फिदवी का विश्पतिय तल कहते हैं व 위에 तल जीसमें पिदवी स्वह की परिखमा करती ए उसे पिदवी का कच्चीय तल कहते हैं यह दोनों तल एक दूसरे से 23.5 डिग्री की कोंड पर युगी है इसका तत्प बैस्पती के बहुत से प्राक्तिक उप रहे हैं इसके चारों को दूंजले बलाय भी है आगास में अत्य दिप चंकीला पितीत होने के कारण आप इसे आसानी से पहचान सकते हैं यदि आप इसका पेपचन दुर्वीन के साहता से करें तो आप इसके चार पिरमुख बड़ी चंदमावी यानि के उग्रय भी लेख सकते हैं बात करते हैं सनी ग्रय के बैस्पती के परेश सनी जो रंग में पीला सा पितीत होता है इस ग्रय के रमणिये बलय इसी सौर परिवार में आदुतिये बनाते हैं या बलय नंगी आँखों से दिखाई नहीं देते हैं आप चोटे दूर दरसक वारां इनका पेक्षण कर सकते हैं सनी के भी बहुत आपके पराफ्तिक उग्रय हैं पहली पता है बैस्पती के सबसे जान्दा उग्रय हुआ करते हैं यह कि अभी 20 नए सनी के उग्रय हुझ भीए इस पकार उ सनी के बारे में एक रोचक बात आए कि सभी ग्रहों में या सबसे कम सगन है इसका गनत जल के गनत से भी कम है अब बात करते हैं लोग यूरेनस और निप्चिव यह सौर परिवार के बाहतम ग्रय हैं इनकेबल बड़े दूर दसकों की सायता से ही देखा जा सकता हैं सोर की साती यूरेनस भी पूर्ट्रे पश्चिन की देखा में गुगुडण करता है इसकी बिलक्षण बिसेश्ता इसकी इसका अत्यदिक जुखा गुगुडण है इसके पैडाम पर रूप यह कची है गती करती सुमें अपने पेश्ट पर लोड़कता सबितीत होता है सौर परिवार के पिथम चार गरह बुद्ध सुख पिथवी मंगल अन्चारों गरहों की तुरला में सूर के अत्यंत निकटें इसे इन्हें आप लोग आंत्रिक गरह करते हैं बुद्ध सुख पिथवी मंगल को आंत्रिक गरह करते हैं आंत्रिक गरहों के बहुत कम चंदम दूर है इनने बायवृ ग्रहेकिते हैं इनके चारों ओर बले निकाल्य है बायव ग्रहों के अदिक संक्याप में चम् knapp होते हैं कि बात कर लेते हैं सौरपरिवार के कुछ अंन्य सदस्य ग्रहों के अ त्रिक्त सूर की परिख्मा करने वाले कुछ अन्य पेंट लगी हैं यह भी सौर परिबार के सदस्य आईए इन में से कुछ कि विशाय में जानकारी प्राफ्त करें चुद्ध ग्रह मंगल दथा बेश्पती की परक्षाओं के बीच काफी बड़ा अंत्राल है चित देख रहे हैं आप 17.25 यह आपके चुद्ध ग्रह हैं बेश्पती और मंगल के विशाय में इस अंत्राल को बहुत सारे ऐसे चोटे-चोटे पिंड्नों ने गेज रखा है जो सूरी की परिख्मा करते हैं इनाय चुद्ध ग्रह कहते हैं चुद्ध ग्रह को किबल बड़े दूरदसक द्वारा पर वलिय कप्चाओं में सूर के परिख्मा करते हैं परन्तु इनका सूर का परिख्मा काल सामानता काफी अधिक होता है सामानता धूम के तुचम के लिए सिर्फ तता लंबी पूंच वाले होते हैं जैसे जैसे कोई धूम के तुच सूर के समीत आता जाता है इसकी पूंच कि आकार में बढ़ती दाती किसी धूं के तू की पूंच सद्यों ही सूर से परेवती हैं ऐसा बहुत सी दूम के तू ग्यात हैं जो समय समय पर एक निश्चित काल अंतराल पर दिर्ष्टी गोचर होते हैं हैलेखा दूम के तू एक ऐसा ही दूम के तू जो लर्बग आपका हर्थ 26 वर्ष के अंतराल में दिखा गया था इसे सन 1986 में पिछली बार देखा गया था क्या आप बता सकते हैं कि अंगली बार एक कब देखा जाएगा तू च्छासी में छेटर जोड़ दीजिए तो कितना हो गया 6212 और 8 हो साथ 1516 यानि कि 2062 हैं इतना ही हुआ देख लिए त्याइं गलत हो जाए मुझसे आप लोग कहें कि गलत बताती है दोहजार वासटना हैं धूमकेतियों के विशाय में अंध्विश्वास कुछ ब्यक्तियों ब्यक्ति यसा सोचते हैं कि धूमकेतु घोर बेपक्तियों जैसे योद्ध महमारी वार आदी के दू संदेश भाग हैं परन्तु यह सम्मिथक हैं कल्पित मानता हैं तथा अंध्विश्वास हैं दूमकेतु का दश्टी गोचर होना एक प्राक्ति परिगठना इनसे भैवीत होने का कोई उचित नहीं है उलका हैं और उलका पेनी रात्री के सब्सक्राइब में जब आकास दिखाई दे रहा हो तो आप कभी-कभी आकास में प्रिकास की एक चमखिली धारी सी देख सकते हैं इसे सूटिंग इस्टार साथ पूटता तरह कहते हैं यक्पी यह तारह नहीं है इन्हें उलका कहते हैं उलका सामनता छोटे पिंड होते हैं जो यादा कदा पिद्वी के प्रिवेश कर जाते हैं वह संमय छोटनी देखरिच्टाय इकतत होकर जल ऊक्ते हैं और चमक के साथ सबी वाजपित हो जाती हैं यही कारण है कि पिकास की चमकिली धारी अती अल्व समय के लिए ये द्रिष्टी गोचर होती है इस तरह से कुछ घुलकापेंड आगाथ में इतनी बड़ी होती है कि पूर्धता बास्पित होने ने से पूरोभी ये वेपिद्वी पर पहुंच जाती है वेपिड्ड जो पिद्वी पर पहुंचता है उसे उलका पिंड कहते हैं, उलका पिंड विग्यानिकों को उस पदार की प्रक्किती की गोज करने में सहायता करते हैं, जिससे सौर परिवार आपका बना हुए है, उलका विष्टी, जबके तिभी किसी धूनकेतु की फूच को पार करती है, तो उलकाओं के जून्दे दिख दिखाई देने की समय का पता लगा सकते हैं, बात करते हैं किंतिम उग्वराओं के बारे में, आपने यह सुना होगा कि यह से बहुत से किंतिम उग्वरें हैं, जो पित्वी की परिख्मा कर रहे हैं, आप यह जानना चाहेंगे कि किंतिम उग्वरें प्राक्तिक परिक्मा करते हैं भारत ने बहुत से किंतियं वुगळों का नहीं और पिर्मोचन किया और भारत का पितम वुद रहे था झाल कुछ उन्द भारती अगुड़ाई इनसेट आई आरेस, कलपनाफल, फश्ट, एडूसेट, एजूकरिशन के लिए था आधी किंतिंग ओगरों के बहुत से वेवारिक अनुक्योग, इनका उपके उपके मौसम के बहुत समारी, रेडियो, तथा टेलीविजन संकेतों के पेस्टन में भी किया जाता है इनका उपक दूर संचाद, तथा सुदूर संविधन के लिए ही रिए जाता है देखिए हैं कुछ भारतियोगोगरोग तो सध्याय में आपने क्या क्या जाने है देख लीजे कित्य मुग्रह देखें, छुद्ग्रह देखें, छुद्ग्रह, कैसी युपिया, खावुलिय पिंड, दून के दू, तारा मंदल, पिरकास वर्ष, उलका पिंड, उलका के बारे में जाना है, प्राक्तिक उग्रह, कप्छा के बारे में जाना है, औरोयन, चंदमा की कलाओं क के बारे में द्रह के बारे में जाना है तो अगर आप अध्याः पढ़ने की बात इन सब्दों की परिवासा देने में सक्छम हैं आपने क्या सीखा है सद्याय में? चंदमा की कलाओं की गजना का कारण यह है कि हम चंदमा का केवल वयभाग ही देख सकते हैं जो सूर के पिकास को हमारी और परहवर्थित करता है तारे अपना पिकास उत्सवजित करने वाले खागुली पिंड है हमारा सूर भी एक तारा है तारे की दूरियों को पिकास बर्व में वर्ष में बैक्त किया जाता है तारे पूरुप से पश्चिम की और गती करते पितीत होते हैं पूरुप से पश्चिम पित्वी से देखने पर धुट तारा इस तर पितीत होता है सौर परिवार आट गरों, छुद गरों, धूम कितियों, एवन उलकाओं के जुण से मिलकर मना है किसी ऐसे पेंड को जो किसी अन्य पेंड की परिक्मात करता है उगरे खेती चंदमा पितिवी का प्राक्तिक उगरों के प्राक्तिक उगरे होते है सुख्ष गरै रातरी के आकास में दिखाई देने वाला सबसे चम्म्कीला गरै सॉर परिवार का स्यवड़ा गरै बहष्पती पित्वी की परिक्वात करते हैं एक चल्मा की तुल्ला में पित्वी की बहुत की बहुत निकट्थ हैं किंते मुग बराय का उपेव मोसम की वह विस्वाणी दूर संचार तता दूर संबेधन मन किया आजबता है अब इसी अध्याय से जमन्दी ते आपके questions दिये गए देश लिए आप भिहास के लिए पीडिएप आपकी टेलीग्राम पर डली हुई है उसे अपने पास रख लिए निकाल के अगरकर कभी लगे या प्रिभी मन लगे कि आप समझ में नहीं आया है तो उससी पढ़त करते हैं आप लोग एक बाद मन से पढ़िए ऐसा कोई भी सब्द नहीं मिलेगा जिसे आप लोग समझना सबूंगे बस बड़े धैर के साथ पढ़ना है क्योंकि जो हमारे सब्सब्द होते हैं तो हमें बड़े बोईंग लगते हैं तो इसलिए अच्छे से पढ़िए हो निकल जाएं इन्हें देख लिए परीविर मढकाल है दिरहों का गुड़न काल है जैसे आपकी पित भी है 365 में दसमलो 25 दिन में परीविर मढकाल करती है 24 घंटे में अपना गुड़न करती है क्या आप जानते हैं प्राचीन काल में एमानता थे कि पितिवी विस्व के कहंद परिस्ते थे तथा चंदमा गिरह सूर तथा तारेश की परिक्मा करता हैं लगवाग पांसव वर्श पूर पोलेंड के पादरी तथा खागोलक जिसका नाम निकोलस कौपर निकस्त था निय में अउलेकिया की सौर और सौर परिवार के ख 시청 परक्रते हैं तद। गijeक की परिक्मा का या इक राधिकारन की ठाइपन समय अपने इस कारी कोला फिए कोल प्रीभ शे में जैजक अनुबाव कर रहे थे हैं अपने दूर दसक द्वारा गेलिवियों ने बैस्पति के चंदमाओं सोखे की कलाओं तथा सनी के बनेओं का पेच्छन किया उन्होंने यह भी प्रिमाडित किया कि सभी गए सूरी की परिक्मा करते हैं इस परकार आप देखते हैं कि विच्छार तथा धार्णाएं बिक्सि परिसक से नही धानाओं को अपना लेती हैं कल्पना चावला अंतरिक्ट में आपके पितम भारती महला पितम भारती महला अंतरिक चार्पी जिनका जनम करनाल हर्याना में 17 मार्च 1962 कुगल उन्होंने पंजाब इंजिनिरिंग कॉलेज चंडिगड में से अपनी बिग्यान क पिशना तक अपादी एरो नॉटिकल इंजिनरिंग में से पराप्त की 1982 में उस तक वह सयुक्तरा जमेश का चलीनी और टेकसास विस विद्ध्याले से एरो स्पेस इंजिनरिंग विग्जान की मार्टर दिगरी तक कोलोराडो विस विद्ध्याले से एरो स्पेस इंजिनरिंग में पराप्त की 1988 में उन्होंने नासा में कार करना आरंग किया 1996 में पहली उडान के लिए चायनित की वह अंतरिक्ष में उडान वानने वाली बारत में जन्मी पहली महिला दूसरी भारती बेखती है दुर्वाग बस फरवरी 2003 को अंतरिक चान कोलंबिया हादसे में जान का बाने बाले साथ अंतरिक चात्रियों में से वह भी थी वह विस बार में युगा महिलाओं के लिए एक आधर्स महिला है तो यह आपका सब्तरवा चर्प्तर था लास्ट चर्प्तर वच्ता है अठारवा उसमें देखें हम लोग बायू तथा जल्ब की दूसर के बारे में जाहिए नमस्कार दोस्तों तो चली हम लोग बात कर रहे थे NCRT बुक्स के बारे में करच्छा अटवी की विज्ञान देख रहे हैं यह विज्ञान का अभी तक हमों लोग 17 चर्पटर कतम कर शुके हैं यह आपका अठारवा चक्तर है विज्ञान का लास्टवा चैप्तर या लास चुके हैं कल से हम लोग अच्छा नौवी की बुक्स के बारे में बात करेंगे कि कौन-कौन सी हमें बुक्स पढ़नी है ठीका और उने भी हम लोग पढ़ना सुरूं करेंगे तो चली अठारवा चप्टर हम लोग देख लिते हैं याद रखिए इसे बड़े द्याय के साथ स संसार के साथ आश्चर यानि के अजूवों में से एक है परंत हुए सुनकर भी दुखी भी थे कि सपेद संगमंगर की इसे मारत की बबिता को इसके चारों और के छेत के बायू पिदूसक से पिदूसर से खदराये बेया जाने के लिए उस्तक थे कि बायू तथा जल पिद पिदूसक से निपठने के लिए क्या किया जा सकता है हम सब जागरूख हैं कि हमारा पर्यावाण जब वैसा अब वैसा नहीं है जैसा पहले था हमारे बड़े बूरे नीले आकार तथा सवक्च जल्ब एवं सुध्य बायू के विशह में बास्चीत करते हैं जो उनके समय म उपलत थे हैं जर्सांचार की साधन परयवाइट की गुडबत्ता में नियंतर हो रही गिरावट के विशै में नेमित रूप से जानकारी देते रहती हम स्वयम अपने जीवन में बायू जल्ब की गुडब्ता में हो रही गिरावट के दूस्रक्र और अनुपभव करते हैं उधारन के लिए सुसन रोपों से पीटित बैक्तियों की संख्या में नेनतरविती हो रही है हम उस समय की कलपुना मात से ही भैवीत हो जाते हैं जब हम स्वेक्ष बायू तथा जल पुपलद नहीं होगी आपने अपनी पिछली कप्छाओं में बायू इस अध्याय में हम अपने आसपास होने वाले हानीकारक परिवर्तन हमारे जीवन पर इसके प्रभाव के विशाय में अध्यन करेंगे बायू पर दूसर हम कुछ समय तक भोजन के बिना जीवित रह सकते हैं परन्तु बायू पर बिना तो हम कुछ भी कुछ छड़ भी मत हूं है आप यह जानते हैं कि बायू गेसों का मिस्रण है आयतन के अनुसार इस मिस्रण का लगवग आपका 78% यानि कि 78% नाइट्रोजन लगबग 21% आपका ऑक्सीजन है कारवन डाय ओक्साइड ओर्गन मैथन जलवास भी बायू में अल्ग मात्रा में वो बस्तित हैं आपने दुवा उगलते हीट के भट्टे की निकट से गुजरते समय अपनी नाग को ढखा हुआ आपको भीडवाली सड़कों पर चलते समय खांसी आई होगी अपने अनवहों के आधार पर नीचे दिए इस्थानों प्रभायू की वड़कता की तुलना कीजिए ओप वल तथा भीडवाली सड़कों आवासी चित तथा उद्दोवी चित दिन में में समय पढ़ जैसी प्रात्यकाल दोफर सायकाल साम की समय भीडवाला चौरह गाओं तथा सहर सहर की बीडवाली बीडवार वाली सड़की वह पर क्रिया कला में आपको यह प्रेक्षण भी हो सकता है इवाई मंदल में दुए की मात्रा में अंतर है क्या आप जानते हैं कि यह दुए कहां से आया हो इस प्रिकार के पदार जैसे उद्दोवों बस सौचालत बाहनों से निकलते हैं वे दुए के मिल जाने से बेन बेन इस्तानों के बायु वंडल की प्रक्तिती एवं संगठन में बदलाव आ जाता हैं जब बायु यसे अंचाहे पदार्तों के द्वारा संदूसित हो जाती है जो सजीव तथा नेजीव ज्वनों के लिए रानी का तो इसे बा बायु पिदूसक कहते हैं कभी-कभी ये पिदूसक प्राक्तिक प्रोतन जैसे जो आलाम की तपटना बनों में लगने वाली आग से उठा धुआ अत्वा धूल द्वारां आ सकते हैं मानवीय कि रिया कलापों के द्वारां भी बायु में पिदूसक मिलते रहते हैं इन बा आहांगी बात करते हैं क्रिया क्लाफ 18.02 आपने समाचार पत्रों में पढ़ा हुआ कि बच्चों में सोसन समस्याइं दिन पिती दिन बढ़ती जा रहे हैं सोसन समस्याओं से कितने बच्चे पीड़ते हैं इसे ग्याद करने के लिए आप अपने मित्रों तथा पडोस और पासपडोस के घरों कर सर्विक्षण कीजिए बहुत सी समस्याओं बायू पिदूसक के कारण होती हैं आईए यह जाने का प्रयास करें कि पिदूसित वायू में कौन से पदाल अतपाप पिदूसक उपस्तित पूरते हैं क्या आपने कभी यह द्यान दिया है कि हमारे सहरों में कितनी तेजी से बाहनों की संख्या बढ़ रही हैं वाहन अधिक मात्रा में कार्वन मोनोकसाइड, कार्वन डायोकसाइड, नाइटोईजन ओकसाइड धूआं उत्पन करते हैं परटोज तथा डेजल जैसे हींदनों की अपूण दहन से कार्वन मोनोकसाइड उत्पन को दिया हैं यह एक आपकी विशयलिया से यह रोधिर में ऑक्सीजन बाहन भाहत चमता को घटा जेती हैं यह रोधिन में ऑक्सीजन बाहर चमता को घटा जोती लेकिन किस तरह ऐसे फिट्र दुवा छोड़ता जाता है क्या आप जानते हैं कि यदि दिल्ली में पंजी के बाहनों के बाद एक लाइन में खड़ा कर दें तो यह संसार की दो सरवादिक लंबी नदियों नील और अमेजन की सेवत लंबाई के लगए बराबत लंबी हो जाएगी बुजो को बिस इस तया सरदियों में वाइग मंडल में दिखलें वाली कोहरे जैसी मौटी परत त्याद है यह धो कोहरा होता है जो दुएं तथा कोहरे से बनता है धुएं में नाइट्रोजन के औकसाइड उपस्की सकते ही जो अन्य बायू की दूसकों तथा कोहरे की सयुक से धो कोहरा बनाते हैं इसके कारण इसके कारण सांस लेने में कटना आई बाले रोग जैसे आपका दमा हो गया खासी हो गई बच्चों में सांस के साथ हर हरावट होती है उत्वन होती है बहुत से उत्वग भी वाईव पिदूसर के लिए उप्तर दाई हैं पैटॉलियम परिस्करन सालाएं सलफर दाई ओक्साइड तता नाइट्रोजन ओक्साइड जैसे गयसी है पिदूसकों की प्रमुक्त सरूर होती है बिद्धु सैजन्तों में कोईला जैसे इनन के दहन से सलफर दाई ओक्साइड उत्बंद होती है यह फैंपड़ों को इस्थाई रोप से चतिगरत करने के साथ सा दोसन समस्याएं भी उत्बंद कर सकती है अपने अध्याय पांच में जीवास में इनन के जलाने के पिसे में पढ़ लिया है आने पिकार के पिदूसक किलोरो कलोरो कारवन यानि कि CFC जिसका उपयोग रेफिजेरेट्रों एर कंडिशनों तता एरोस और वार में होता है CFC के दवार में वाई मंदल की ओजोन परत छती ग्रिस्त हो जाती है याद कीजिए ओजोन परत सूर से आने वाली हानि कारव परावेगनी प्रेणों से हमें बचाती है क्या आपने ओजोन चिद्दी के बारे में सुना है इसके बारे में जानने का प्रियास कीजिए इन गेसों के अत्रिक्ट डीजल तथा प्रेट्वल की दहन से चलने वाली सोचालेज बाहनों द्वारा पत्यंच छोटे कड़गी उत्वन होते हैं जो अतितिक समय तक बायुग में नीलंबीत रहते हैं ये दरश्ता को घटा देते हैं सांस लेने पर सरीर की भीतर महुचक रोग उत्वन करते हैं एकड़ इस्पात निर्माठ तता खनन जैसे उद्विक्रमों द्वारा भी उत्वन होते हैं विद्धू सयंतों से निकलने बाली राख के अती सूख्छिम कड़वी वाईवंडल को इदूसित करते हैं विशिष्टर्थ हैं ताज महिल पिछले दो दस्कों से अधिक समय में से प्रयाटकों द्वारा को सरबादिक आकरसित करने वाला भारत के आगरे आगरा सहर में से ताज महिल चिंता का विश्षय बना हुए विशिष्षकों ने यह चेतावनी थी कि बायू पिदूसक उसके सपेद संगमर्मार को बदरन कर रहे हैं अताहा बायू पिदूसक द्वारा केवल सजी भी प्रभावित नहीं होते हैं कितु भवन इसमारत की दिमाएं जैसे नेजीब बस्तुमें भी प्रभावित होती हैं आगरा तथा इसके चारों इस्तित रवड प्रिक्रमड सौर्चालत बाहन रसायन इसे इसकर मतराक तेल परिसकरणी जैसे उद्व सल्फर डाई उपसाइड तथा नाइट्रोजन उपसाइड जैसे पिदूसक को उत्पन करने के लिए उत्ताजाई प्रहें ओपस्तित जल वास्त से अभी किरिया करके वर्षा के करण इस नार्क की संगमरमर का संचारण होता है इस बगर परिगटना को संग मरमर कैंसर भी कहिंते हैं मतुरा तेल परस्करणी से उत्सवाजित काजल कड़ से जैसे नीलम्बित कड़ों का संग मरमर को पीला करने में युगदाने ताल मही को सुरक्षित करने के लिए सरवोच नियालय ने बहुत से उपाई दिये मानिय नियालय द्वारों यह आपका देख लिए यहीं से ताज मही की दरसंग कर लिए नियालय द्वारों को दोगों को संपीडित प्राप्तिक गयस एलपीजी तैदित पेटॉलियम गयस जैसे इंधन स्वक्षी इंदनों काउपयों करने के आदेश दिये इसके इतरिक ताज के छेत में मोटर वाहिनों को सीसा राहत पेटॉल काउपयों करने के आदिस दिये अपने बड़े बूरों से चर्च प्राप्त करने का प्रयाश की hem. अब बात करते हैं पौधा, घर प्रभाव और कुछ भाग आपके परावर्तित होकर बापस संत्रिष्ट में लौट जाते हैं परावर्तित विक्रणों का कुछ भाग बायू अंडल में रुक जाता है यह रुका हुआ विक्रण इतवी को और गरम करता है यदि आपने किसी पौदसाला यानि कि नरसरी अत्वा अन्य कि इसी स्थान पर पौदागर्द को देखा हूं तो याद कीजिए कि सूर की उसमा पौदागर में प्रवेश्ट करते हैं पर इससे बाहर निकल नहीं निकल पाती है यहीं रोकी हुई उसमा पौदागर को गरम करती है पित्वी के बायु वंडल द्वारा रोके गए यही कारण है कि उसे पौध पौधागर पिरभाव यानि की ग्रीन हाउस एफेक्ट कहते हैं इस पिक्रम के बिना पित्वी पर जीवन संभाव नहीं हो सकता है अब यह पिक्रम जीवन के लिए खत्राव मन गया है इस फिर पिरभाव के लिए हवा में CO2 की यानि की कारवन डा पौधों के लिए कारवन डायोकसाइड की गूंता का भी आप अध्यान कर चुकों है परन्तु यदि बायू बायू में CO2 की यह दिखता हो तो यह पिदूसक की भाती कार्य करती है क्या पहली कि पिसंद का हल ग्याद करने में उसकी चाहिता कर सकते हैं एक और तो मानवी ए संसलेशन के लिए बायू मेंडल से CO2 कावटेव करते हैं जिससे कारण बायू में CO2 की मात्रा कम हो जाती है बन उनमूलन यानि की बनों के खतम की कारण होने के कारण बायू में CO2 की मात्रा बढ़ जाती है क्योंकि CO2 की खपत करने वाले ब्यक्षों की संख्या घट जाती ह इस पेकार मानविय किरिया कलाब बायूमंडल में CO2 के संचय में एवदान देते हैं CO2 उसमा को रोक लेती हैं और उसे बायूमंडल में नहीं जाने देती हैं वायूमंडल के औसतार्थ में नेंतर बिद्धी हो रही है इसे बिस उस्णन यानि की गिलोवल वार्मिन कहते हैं मैथेन, नाइटर्ट वॉकसाइड, जलवास जैसी अन्न गैसें भी इस पिरवाव में यगदान करती हैं CO2 की भाती ने भी पौदागर गैसें कहते हैं बिस उस्णन एक गंभीर संकत बिस उस्णन के कारण समुद्धतर में आश्चर जनक बिद्धी हो सकती हैं कई स्थानों पर तट्टिये पिदेश जलमदन यानि की जल से तूप जाएंगे बिस उस्णन के विस्तत प्रभाव बर्सा पिती रूप, किर्सी, वन, पौदे, जन्तुओं पर हो सकते हैं यही में ब्राप्त मौसम परिवातन की रेपोर्ट के इन साथ पौदाघर गैसों को बरत्मान इस्तर तक रखने के लिए हमारे पास सीमेच समय नहीं अन्ता सताबदी के अंदर तक दो डिगरी सहसियत तक ताप में बित्धी हो सकती है जो संकटकारी इस तर है सरकारों के लिए बिचानी विसर बनी गया है बहुत से देशों ने पौदाघर गैसों के उत्सरजन में कमी करने के लिए एक अन्वं किया है सयुक्त राष्ट सम्मेलन के अंतरगत कायोत प्रोटोकॉल एक ऐसा ही अन्वं ने जिस पर बहुत से देश अस्ताफ्चर कर चुके हैं बूजों को यह जानकर अश्चर हो रहा है कि पितवी किताब में केवल जीदो दसम्मों 5 डिगरी सर्ष्य जितनी कम बिद्धी के इतने गमदीद पढ़ाम हो सकते हैं पहिली इसे एह बताती है कि अभी हाल ही में समाचार पत्रों में उसने एह बढ़ा था कि हमाचल हिमाले के गंगुत्री हिमनद बिस उष्णन के कारण पिगलने आरम हो गए हैं क्या किया जा सकता है वायू पिदूसन को कम करने के लिए हम क्या कर सकते हैं पिदूसन के विरुद हमारी लडाई में सफलता की अनेक कता हैं उधारन की कुछ बार्स पूर दिल्ली संसार में सरवादी पिदूसित नगल था या पैटॉल तो था डीजल से चलने वाले मौटर बाहनों से निकलने निकले दूए के कारण दमगुर्टू यासनी के स्वास रोधी वातवन था बहानों को सीशा रहत पैटॉल सी यंजी जैसे अन इंधनों द्वारां चलाय जाने कर नेड़े लिया गया इन उपायों द्वारां सहर की वायू अफेक्षकेत क्या है सहर की वायू अफेक्षकेत स्वक्ष हो गए हैं आप भी बहुत कुछ ऐसे उधारन जानते होंगे जिनसे आपके चित में वायू की दूशन को कम किया जा सकते हैं इन उधारनों की चल्चा अपने मित्रों के साथ कर सकते हैं क्या आप विद्यालाय में बच्चों द सब्सक्राइब लादिया सरकात अन एजंसियों द्वारा विवेन इस्थानों पर वायू की गुर्वत्ता का नीमित मौनीटर किया जाता है इन आकड़ों का उपयोग कर हम अपने मित्रों तथा पड़ोसियों में वायू की दूसर के पिती जागुरूप का उपन कर सकते है हमें अपने अपनी उज्जा की आवसक्ताओं की पूर्ति के लिए जीवासमी इंधन के स्थान पर विकल्प इंधन को अपनाने की आवस्ते हैं ये विकल्पे की इंधन जैसे सौरूजा, जलूजा, पवनूजा हो सकते हैं किरेया कलाव 18 दर समलाव 4 विद्यालाय पहुंचने के लिए आपके पास विभीन विखल्प हैं जैसे बैदल चलकर, स्राइकिल चलाकर, बस अधवा अनसारवजनिक परिवान द्वारां यात्रा करके, बैक्तिगर्द कार द्वारां अधवा कार में सांजेदारी करके, इन कि पेड़ बैक्च लगा था सकती है पड़ोष में लगे बैक्चों का पोसन कर सकते हैं क्या आप महत्त्स के विख से में जानते हैं जब जुलाई माय में पिति बहुर्वाट लाखों बैक्च कि यह जाती है कि लेकिन किया है हमारी समस्या है कि सबसे जाने के B हो जाएगे ये सब्द ज्याला आता है कि कोई हर कोई सोचता है कि मेरे करने से किलाम मनता हूं कि जो सवक्षभारत अभी आप चलाता है इसके शबब होने कारण है का नीचे की तब इसे लेकर ऊपर के तक सभी इ W обर अगडार है नीचे की तपकी को मैं जान्दा मानता हूँ जिम्मेदार क्योंकि उन्हीं ने साथ किया इसलिए इसे हम लोग सफल बना पाए बूजों तथा पहली एक बार ऐसे इस्थान से गुजर रहा गुजरे जहां कुछ लोग सूखी पक्तियां जला रहे थे उन्हें खासी आने लगी क्योंकि समस्त चि पहली ने सोचा कि जलाने से अच्छा विकल तो इन्हें कंपोस्ट पिटम में डालना हो सकता है क्या आप जन्द सोच सकते हैं जल के दूसर तक्षा साथमी है आपने सीखा था कि जल एक बहुमूल संसाल है सोची है तो था उनकी रियाकलापों की सोची बनाई जिन के लिए हम जल की आवसकता होती है हमें हमने देखा कि जन्संक्या बिर्दी लोगों तो था किरसी में उपयों के लिए कारण जल दोनल गंदला हो जाता है इसका यह एरत है कि जल में हम कुछ ऐसी पदार्द मिला देते हैं जो उनकी गुर्वत्ता को कम करके उनके रहों और गंद को भी बदल देते हैं जब भी वाहत मल विसेले रसाइन गाल आदी जैसे हानीकारक पदार्द जल में मिल जाते हैं तो जल पिदूसक हो जाता है जल को पिदूसित करने वाले पदार्दों को जल पिदूसक करते हैं क्या गेते हैं जल पिदूसर करते हैं जल कैसे पिदूसर हो जाता है विशिश अध्य गंगा भारत की पिशिद नदीहों में से एक है यह अधिकांस ता उत्तर के अंदर यह तधा पूरी भारत की जनसंख्या का पोसंड करती है देखिए आपकी गंगा यह गोमुक से निकल र अधिकार है द्वार उत्तरविदेश में कानपूर नई दिल्ली में तो यह अमना नदीवैथी उत्तरविदेश इलावाद वराड़सी पटना यहां की वंगाल की खाड़ी में गर रही है यहां की वहम्पुत्था रही है करोनों बैक्ती अपने देने आवसकताओं और जीविका के लिए इस पर निर्वार है परंतु हालिये में प्रक्किती के लिए विश्वया की कोस्त डबलु डबलु एक्टों किये गया अध्यन में आया पाया गया कि गंगा संसार की दस ऐसी नदियों में से एक है जिनका अ पिदूसन इस्तर में कई बरसों से नेंतर विद्धी हो रही है इतने पिदूसन इस तर तर पहुंचने का कारण यह है कि जिन सहरों एवं बस्तियों में प्रबाहेज ज्यानी की उभज़ती है वहां की निवासी अत्यदिक मात्रा में खूड़ा करकर अनुपचारित बाहे इस नदी में फेक रहे बास्तों में कई स्थानों पर विदूसर इस्थर इतना आधिक है कि इसके जल में जलजीव जीवित नहीं रह पाते हैं वहां यह नदी निर्जी निर्जीव हो गई है उद्EX सो पचासी में इस नदी को बचाने के लिए एक महत्त्काकां छी परियोजना आरम कि जी से गवाणा कार्प लिजेओं परन्तु बढ़ती जन संख्यात था उद्धोगी करण ने पहले से इस महासक्ति साली नदी को काफी हानी पहुंचा दिया 12 सरकार ने 2016 में एक नई प्रिस्ताव का सुभारं किया जिसे स्वक्ष गंगा भारत मिशन की नाम से जाना जाता है और इस मिशन के अंतरगत कार प्रगती पर है अब देखते हैं कब तक कार प्रगती पर रहता है सुनाथ संग्जन के एक बिशिष्ण उधारन लेती उड़ार उतरपदिश की कांपूर सहर में इस नदी का सर्वाधी पितुषी पहला हैं कांपूर उतरपदेश की अक्यसिथी जंशंख्या वाले सहरों में यह यह अग्ये गंगा नदी का कि दूसर थेलाओ नदी में प्लेक आगया उद्दोविक आप सश्ट नदी में लोगों को इस्तनान करते कपड़े दोते मलमूत त्याखते दिखा जा सकते हैं त्था रसायनीक अपसृष्ट का नदीों में कूदा आनिमनी करन में decision करते हैं कि उपयोगत तत्थों के आधार के सूचिए नीची दिए प्रिसनों के उद्दर नदी के जल के पिदुस्टन के लिए उप्तरदाई कारक क्या है गंगा नदी की पूर गरिमा को प्राप करने के लिए क्या उपाई किये जा सकते हैं कोड़े करकट आधी का किस नदी किस पेकार नदी के जीवित प्राणियों को प्रभावित करते हैं कि बहुत सी उद्दोगी के गाईयां हानिकारक रसाइनों का कुन नदीयों ततंधालों में प्रभावित करते हैं इसके गारण जल पिदूसन होता है इसके उदारण तेल परिस्कंड सालाएं राइड होती हैं जिनसे पौधों तथा पसुओं में आप इसक विस्ता उत्पन हो जाती हैं इसे रोकने के लिए सरकार नहीं दिनियम बनाएं इनके अनुसार उत्दोगों को अपने या उत्पन आप सिश्टों को जल में प्रभावित करने से पूरु उप्चारित करना चाह आसुद जल से मिल्दा भी प्रभावित होनती है जिसके कारण उसकी अमली था क्रेमियों की बिद्धी में भी परिवतन हो जाते हैं हमने अध्याय एक मेर्या देखा था कि फसलों की सुरक्षा के लिए पीड़क नासी तक था आप अप तरन नासी कितने में तो हुए एक सभी रसाइन जल में गुलकर खेदों से जलासे हूं नदी नालों आदी में पहुनचाते हैं ये भूमी में स्रिसकर भी बहंजल को पिदूसित करते हुए क्या आप ने ऐसे तालाओं को दिखा है जो दूर से दिखने पर हरेपिती होते हैं क्योंकि बहुत से सेवाल उसमें उबरहे होते हैं यह और वरकों में उपस्तित नाइट्रिट एवन फासपेटों जैसी रसाइनों की अधिक मात्राओं के कारण होता है यह रसाइन सेवालों को फलने फूलने के लिए पोसक की भाती कारण करते हैं जब यह सेवाल मर जाते हैं तो जीवानों जैसे घटकों के लिए भोजन का कारण करते हैं यह अत्यदिक ओक्सीजन का उप्यों करते हैं इस से जलमें ऑक्सीजन की इस तरह में कमी हो जाते हिं जिससे जली ये जीव मर जाते हैं कि आपने कच्छा साथभी में अपने चित में बाहित मल निप्टान विवस्ता की जार की थे क्या आपको याद है कि आप गर से वे वाहित मल कैसे इकत्यत किया गया था फिर कोई कहां गया था कभी कभी अनुपपफ़ अनुपचारित बाहित मल सीधी ही नदियों में प्रवाध कल दी जाता है इसमें खालत अबसिष्ट्ट हमारीं सूख्छंजीव आदी पूते हैं क्या हो मदल वाहित मल दौरां पिद्स संदोसित जल्में घिवाड क bloss कवग पर जीवी Bu हो सकते हैं जिसे हैजा म्यादी उखा तथा पी लिया जैसे रोख हो सकते हैं अब देखिए आपका इलावात का कुछ पहले बहुत हिस्सा एक बहुत बड़ा गंदा पानी डारे गंगा में मिल जाता है ऐसे ही बढ़ाग आपका कानपुर का अब तो बहुत कंट्रोल हो रहा ह इस्तंदारियों के मल में उपस्तित जीवाडू जल की उडवत्ता की सूचत है यदि जल में ऐसे जीवाडू है तो इनका इसका यह जल मल एक उत्पदार द्वारा संदू से थे यदि इस पिकार के जल का हम उप्योग करते हैं तो हमें बिविन संक्मर हो सकते हैं क्या आप जानते हैं गरम जल भी एक विद्वू सक हो सकता यह जल प्रेया विद्व सेन्तों तथां वुद्दोवण से आता हैं इसे नदियों में भाया जाता है यह जलासेयों के ताब में विद्धी कर देता हैं जिससे उसमें रहने वाले पेड़ पौदे जीव जन्तूं पर पित साथ आये देनिक जीवन में उप्यों होने वाले सरल पदार्तों से जल प्रिटर बनाते हैं एक पिलाष्टी की बोतल लेकर उसे 20 से दो बराबर भावों में काटी इसके उपरी भाग को उल्टा करके कीप के रूम में नीचे के भाग से में रखी इसमें बीतर कावेट की परत बनाई इसके उपर रोई रेत तथा फिर बजरी की परतें बिचाई हैं अब इस फिल्टर पर गंदला जल उड़े लिए फिल्टर इस जल का पेक्षण कीजिए निवलिकित पिस्नों पर अपने मित्रों अध्यापकों पर किसाथ चर्चा कर सकते हैं पीने से पहले हमे अपने घर में उप्यों होने वाला पीने का जल आप कैसे पराथ करते हैं यदि हम पिदूसर जल पी हैं तो क्या हो बूजो बहुत परिशान है वह पहली से कहता है कि उसने जो जल पिया था वह देखने में सौच था तथा उसमें कोई गंद भी नहीं थी परन तो फिर भी बीमार को कहते हैं पहली इसपष्ट करती है कि देखने में जो जल सौच पितीत होता है उसमें रोख वहाख सूप चुझी अत्वा गुले हुए अफदेफ हो सकते हैं अता पीने से पहले जल को सुद्ध करना अबस सकते हैं उधारन के लिए हम जल को वाल कर सुद्ध कर सकत पीने के लिए उपयुक्त जल को पेजल कहते हैं पीने के लिए उपयुक्त जल को क्या कहते हैं पेजल आपने देखा है कि किस पिकार बेविन बहुत है तथा रसायने की क्रियाओ द्वारा जलासम में गराने से पूर वाहित मल उप्चार सहयंतों में जल को सुद्ध किया जाते हैं इसी पेकार नगर नेगम अत्वा नगरबालिक हैं घरों में आप उर्थी करने से फूर जल का उच्छार करते हैं क्या आप जानते हैं संसार की 20-25 टीशत जन्सम क्या को निरापत पे जल नहीं मिलता है यानि की सुद्ध जल नहीं मिलता है आवे देखते हैं जल को पीने के लिए निरापत कैसी बनाया जा सकता यानि की सुद्ध कैसी बनाया जा सकता आप यह देख चुके हैं कि जल को कैसी फिल्टर करते यह अप दिर्वों को दूर करने की बहुत एक विद्य है आम पिछली धैल्ली फिल्टर, केंडल फिल्टर होता. बहुıs से घरों में नेरापत जल को प्राप्ट करने के लिए उबालने की भी धीखाओ के हो, किया जाते है. उबालने में चे जल की उपस्तेती उपस्ते जीवानों मर जाते। जल को सुद्ध करने की सामानना रसाइनिक भी दी किलोरीनिक करण है या जल में किलोरीन की गोलियां अत्वा बिरंजक छूट मिला कर किया जाता है हमें सावधान रहना चाहिए हमें किलोरीन की गोलियां को रिजिस्ट मातरा से नहीं डालना चाहिए क्या किया जा सकता है क्रिया कलाव 18.8 पता कीजिए कि आपके छित में लोगों का जल पीदूसर्ण के बारे में जानकारी का इस्तर क्या है पीने के जल के स्रोथ तों तथा वाहित मल जल के बेहन की बिदियों के आपड़े 31 कीजिए समदाय में जल द्वारा होने वाले सामार रोग कौन से हैं इसके लिए आप किसी स्थानिय डॉक्तर स्वास्त करवचारी से प्रावर्श ले सकते हैं इस चेत में कादर सरकारी तथा क्यार सरकारी संस्थाओं को कौन कौन सी हैं जन्ताव में जाग्रिती उद्वन करने के लिए इनके द्वारां क्या उपाय किये गए आंगे चलते हैं उद्धोगी किकाईयों के लिए बनाए गए नीमों को सक्ती से लागू किया जाना चाहिए ताकि पिदूसित जल को सीदे ली नदियों अत्वा जीलों में नहीं बाहर जा सके सबुई उद्धोगी चित्रों में जल उप्चार से जल इस्थापित किये जाना चाहिए बैक्तियत इस्तर भर में निश्ठा पूर्वक जल की भच्चत करने चाहिए उसे बेकार नहीं करना चाहिए कम उप्योग पुनाह उप्योग पुनाह चक्रण पुनाह पराप करना उप्योग करना यानि कि खायबार हमारे मूलमंत होना चाहिए अपनी देन चर्या पर विचार कीजिए आप जल की बच्चत कैसी कर सकते हैं दोलाई तथा अन घरेल उप्योग कार में उप्योग हो चक्चत के जल को कि पुनाह उप्योग संबन्दी नए नए बेचारों के बारे में हम सोच तके हैं उधारन के लिए सब जीवोग दोने के लिए इस्तेमाल जल का उप्योग पौधों की सचाहिए किया जा सकता है परियावाण हितेशी के ख्रमों का उप्योग आरम नहीं करते हैं तो हमारी पितवी की उत्तर जीप्ता संकट में है जल का उप्चार से अंदर देखिए क्या आप जानते हैं जब आप नल को खुला चोड़कर अपने दातों में गुरूस करते हैं तो कई लीटर जल बैठ हो जाते हैं जिस नल से 30 से केंड एक एक भून जल टपकता है उस नल में एक बरस में कई हजार लीटर जल नश्ट हो जाता है इसके बारे में सोचिए तो इस सिद्ध्या में क्या क्या देखा है बायू के दूसर के बारे में जाना है रसाइनिक संदूसर के बारे में जाना है विस उष्णन के बारे में जाना है पौधा घर प्रभाव के बारे में जाना है पे जल के बारे में जाना है जल पिदूसर क के बारे में जाना क्या सीखायस में वायू की दूसर अप दरवों द्वारा वायू का यह साथ संदूसर जिसका हानिकारत प्रभाव सजीव एवं नेजीव दोनों पर हो सकता पीदूसर बेपदार के जो बायू तथा जल को संदूसर करते हैं कारवन मोन अपसाइड नाइट् के बढ़ते इस्तर से बिस्तूसर हो रहा है जल पिदूसर जीवन के लिए हानिकारत बतारतों द्वारा जल का संदूसर वाहित मल किरसी रचाइन उद्दोगिक अपसिष्ट कुछ पिरमुख जल पिदूसर है स्वक्षित था पीजय योग जल को पेजल कहते हैं जल एक अन और पीडियाइफ आपकी टेलिग्राम पर डली हुई है वहां से डाउनलोड करके रख लें और जब भी अगर लगता है कि नहीं समझ में आया तो एक बार उससे जरूर कट लें ठीक है और निकल जाए यह आपकी कुछ परिवासिक सब्दा वली है इन्हें देख लें या तो आप लोग इसकीन सोट ले लीजिए या फिर वहां से पिदिएप डाउनलोड करके रख लिजिए पिदिएप डाउनलोड कर लिजिए चरह यह यह जैसे अंग और न मतलब अंगूता एसेड रेंड अमलवर्शा टिसू उतक लेड एड लेड लेड अंत्रिष निशेचन निशेचन इंटर्नल फेटिलाजि़जिशन टाइम आवर्थ का लियानी की टाइम पिरियड इनन फीवूल रडाव इस निगेटिव चार्ज और बिट कप्छा होगे कोक कोल हो गया कोल कोईला कोल गयस जीन बैक्टेरिया जीवास वायोडर्वसिटी डाइबर्सिटी जैबिवता एलिमेंट तत्थ हो गए है ठीक है पिलेटनेस गरह हो गया आपकी दापेसर दाव कंडेक्टर चालक चुमकियेवल मेगनेटिक पोस्स पॉजिटिव चार्ज धनाविस मेंटल धातु नेचूरल गया यानी की प्राप्तिक गयास क्रॉप असल एटम प्राइटम प्राइब प्रमाडू फोर्स बल मल्टी स्लूलर यानी की बहुपोस की बैल पसुपालन एनिमल असल बैंडरी एस्ट जाइगोट रायू बिरियम पिकासवर्स यानी की लाइटी है पिलास्टिक नेशनल पार्क हो गया रोडस हो गया कि इस पर्म हो गये बेंड़ पाइप या अपका फ्लोरा ठीक है को निया हो गया वाइक्स बॉक्स हो गया कॉन्स यानी की संकूप तो यह थी आपकी एन्थी की राटी काच्छा आटवी की बिट्टिया थी तो काच्छा शटवी में हमें चार्वक्स जो पढ़नी थी काच्छा शटवी की बिट्टिया थी तो काच्छा आटवी की बिट्टिया थी तो काच्छा नौवी की जो भी वुक्स हैं उनके बारे में बात करेंगें चीजिए करेंगे हैं आट नौबवी की बिट्टियाओ और शटवी की में जरत पमान झाल्ड़ीट मmental थी तो काच्छा शटवी तो झाल झाल